शीताराम शीताराम कहिए जाही विधी राखे राम ताही विधी रहिए शीताराम शीताराम कहिए जाही विधी राखे राम ताही विधी रहिए शीताराम शीताराम कहिए जाही विधी राखे राम ताही विधी रहिए जाही विधी राखे राम ताही विधी रहिए मुख में हो राम नाम राम सेवा हाथ में तू अकेला नहीं प्यारे राम तेरे साथ में विधी का विधान जान आनिलाभ सहिए जाही विधी राखे राम ताही विधी रहिए जाही विधी राखे राम ताही विधी रहिए जाही विधी राखे राम ताही विधी रहिए जी शीताराम जै शीताराम किया भिमान तो फिर मान नहीं पाएगा होगा प्यारे वही जो श्री राम जी को भाएगा हल आशा क्या अग शुभ काम करते रहिए जाही विधी राखे राम ताही विधी रहिए जी शीताराम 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 कहिए जाही विधी राखे राम काही विधी रहिए जाही विधी राखे राम काही विधी रहिए जाही विधी राखे राम काही विधी रहिए जिन्दगी की डूर सुन हाथ दीना नाच के मेहलों में रखते चाहे जोपडी में वास दे धन्यवाद निल्विवाद राम कहते रहिए जाही विधी राखे राम काही विधी रहिए जाही विधी राखे राम काही विधी रहिए जै शीताराम जै शीताराम एक आशा राम जी से दूजी आशा छाल दे एक नात राम जी से दूजे नात तोड दे साधु संग राम रंग अंग अंग रंग ये जाही विधी राखे राम काही विधी रहिए सीताराम सीताराम काही विधी रहिए जाही विधी राखे राम ताही विधी रहिए जाही विधी राखे राम ताही विधी रहिए सीताराम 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 काही विधी राखे राम ताही विधी रहिए सीताराम सीताराम काही विधी विधी राखे राम ताही विधी रहिए जाही विधी राखे राम ताही विधी रहिए जाही विधी राखे राम ताही विधी रहिए रामायन राम कथा राम जग का सार है राम प्रभु के नाम की महिमा प्रमपार है अल्युग में नाम यही मुक्ति का आधार है नाम जपिया नाम सुने दोनों का हुद्धार है श्री राम जे राम जे जे राम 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 महराज जग के राम है जग राम का दर्वार है न्याई दया लुना राम सा कोई राम सा न उदार है धन की व्यवस्था राम के घर कर्म के अनुसार है प्रभु कर्म कोट नहार उनका नाम तर नहार है राम नाम अम्रित का ख्याना अमर हो गया पीने वाला राम है संसार मैं राम मैं संसार है राम प्रभु के नाम की महिमा प्रमपार है कल युग में नाम यही मुक्ति का आधार है नाम जपिया नाम सुने दोनों का उधार है राम क्रिपा से भक्त सिंदु पर से तु बना देते हैं राम के बल से अंगद पग लंका में जमा देते हैं राम करे सब का मुशे यह भक्तों को दिला देते हैं राम नाम था अंकित जिन पर लगे तैरने जल में वो पथर राम सुमिरने वालों का जग से बेडा पार है कल युग में नाम यही मुक्ति का अधार है श्री राम जे राम जे जे राम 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 राम कथा है पावन गंगा जिसने इसमें स्नान किया श्री राम जे राम जे जे राम तन निरोग मन निरमल करके जग में वो निश्पाप जिया श्री राम जे राम जे जे राम एक निश्च हो भक्ति भाव से जिसने राम का नाम लिया यहां दिया सम्मान तो अपने धाम में स्थान विशेश दिया भव जलतारी सीता माता सिया राम सब के सुखदाता जो बोले शिया राम की जे उसकी जे जेकार है रामायन राम का था राम जग का सार है राम प्रभु के नाम की महिमा अपरंपार है अलयुग में नाम यही मुप्ति का आधार है नाम चपिया नाम सुने दोनों का हुद्धार है श्री राम जै राम जै जै राम चल में राम थल में राम अंबर के याँ चल में राम श्री राम जै राम जै जै राम जै जै राम चिनतन में आवास में राम आती जाती श्वास में राम दीन जनों की आस में राम, मिलते है विश्वास में राम श्रिष्टी के कनकन में राम, कान में राम, ठन में राम अरपन में तरपन में राम, भनतर के तरपन में राम श्री राम जे राम, जे राम, जे राम जग है आचक दाता राम, बंधु सखा पितु माता राम दात करो धन धान मिले, स्तेह करो संतान मिले श्री राम जे राम, जे राम स्याग करो निर्वान मिले, भक्ति करो भगवान मिले मंगल भावन अमंगल हारी द्रबहु सुदसरत अजिर विहारी राम सिया राम सिया राम जय जय राम ओरा बायन सुर्तर की छाया दुख भर दूर निकट जो आया राम सीया राम सीया राम जै जै राम राम से बड़ा राम काना बनाए सब के दिगडे काम शी हनुमान जबे अविराम शी राम जै राम जै जै राम कारण करता कर्म है केवल राम का नाम भत्तों को माध्यम बना राम करें सब का जद की जूठी माया तज के राम को पालो राम को भज के राम सीया राम सीया राम जै जै राम नाना भाति राम अब तारा राम यन शत कोट अपारा हरी अरंत अरी कठा नंता कहां ही सुन ही बहु बेधी सब संता राम सीया राम सीया राम जै जै राम राम सीया राम सीया राम जै जै राम राम शीया राम शीया राम जय जय राम राम शीया राम शीया राम शीया राम शीया राम जय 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 राम राम शीया राम शीया राम शीया राम नारायन नाम है चार अक्षरों से सुसजीत, ना नाश करने वाले दुर्जनों की, रा राखने वाले अपने प्रण की, या यत्र तत्र सर्वत्र अना प्रणव की मध्य विराजमान विश्णु। नारायन जिनके गुण रत्नों से संपन्न है रामायन, पुराणों ने हरी के प्राकट्र के कई हितु बताये हैं। कल्प कल्प में जब-जब रावन के विकल्प आये हैं और उनके अत्याचारों से धर्ती, धर्म, सुर्णर्मनी अकुलाये हैं। तब-तब संभवामी युगे-युगे का वचन निभाने श्री हरी ने विविद रूप बनाये हैं। कुछ मी रहे हो उन रावनों और रामों के नाम परिभाशा इतनी सी है जो दुष्ट वहरावन, जो भद्र वहराम। जगतपाल, प्रणतपाल, अकारण कृपाल, श्री विश्णु के दो द्वारपाल थे जिनके नाम थे जय और विजय। वे दोनों ब्रह्मा जी के मानस पुत्र सनकादिक के श्राव से तामस देह धारी राक्षस हुए जिनने हम हिरने कश्यपु तथा हिरन्याक्ष के नाम से जानते हैं। हिरने कश्यप के वंश में जन्मा विश्णु का अनन्य भक्त प्रहलाद जिसकी प्राण रक्षा भी हरी के प्राकट्टि का हेतु है। जब नारद ने श्री हरी से उनके ही रूफ की याचना की तो हरी ने हरी अर्थात वानर का रूप नारद जी को दे दिया। जिसके फरस्वरूप विश्व मोहिनी से विवाह की कामना मिट्टी में मिल गई और नारद जी के हाथ लगी घोर निराशा। नारद जी ने नारायन को शाब देती हुए कहा कि तुम भी स्त्री जनित कष्ट उठाओगे और वानरों की सहायता के बिना संग्राम में विजय प्राप्त नहीं कर पाओगे। भक्त परायन ने भक्त का शाब सत्य करने के लिए एक और अवतार लिया। नारद जी के वानर रूप पर हसने वाले शिवजी के दो गणों को भी देवरिशी ने शाब देडाला। वे भी समय पाकर अच्यंत बल्शाली राक्षस हुए जिनके प्राण भी युद्ध में श्री हरी के द्वारा ही हरे गए। जालंधर नाम के अजय राक्षस को तेपरारी शिवजी भी नहीं मार सके क्यूंकि उसकी स्त्री पतिवता परमसती थी। वह अपने पति को जब का अभेद्य कवच पहनाई रखती थी। विश्णुजी ने चल से उसके जब में व्यवधान डाल दिया। और अवसर पाकर शिवजी ने जालंधर का संधार कर दिया। वही जालंधर कालंधर में रावण हुआ। जिसके लिए नारण को एक और अवतार ने न पड़ा। प्रवल प्रतापी महराज प्रताब भानु ब्राहमनों की समुह द्वारा श्रापित हुए। किन्तु उस श्राप में यह वर्दान सन्निहित था कि वे बंधु बंध्धों सहित श्रीरामजी की हाथों मृत्यू को प्राप्त हो मुक्ति को प्राप्त करेंगे। यह रावायन जिन श्री राम की कथा है वे इनहीं राक्षसेंद्र रावन का संघार कर स्रिष्टी को बचाने धर्म की धोज़ा भेहराने तथा सत्य को विजय दिलाने के लिए प्रकट हुए थे अधिकतर तपस्वी तपस्या करके राम का परमधाम प्राप्त करना चाहते है परन्तु मनु और शत्रूपा अधिती और कश्यप ऐसे तपस्वी थे जिन्होंने राम को अपने धाम में पाना चाहा वेह भी पुत्र रूप में अपने भक्तों को दिये हुए वर्दान का मान रखने के लिए श्री राम सूर्य वंश में धर्म परायंड महराज दश्रत तथा महरानी कोशलिया के फुत्र बन कर प्रकट हुए श्री राम के अवतार इन कुछ नामों तक ही जीमित नहीं कहते हैं कि नाना भाती राम अवतारा रामायंड शत्कोटिया पारा राम कथा शिव जी ने अपने मानस में संजो रखी थी सुवशर पाकर माता पार्वती के संवख प्रस्तुत की यही कथा काक भुशुन्डी जी ने गरूर जी को सुनाई रामायंड वे अथाह सागर है कवी और कथाकार जिससे गागर भर भर कर लाते रहे हैं भक्त जनों की प्यास बजाते रहे हैं हमने भी सियारामजी की कृपा से वह कथा कहने का प्रयास किया है यह प्रयास एक बालक के जल में चंद्रमा का प्रतिविम पकड़ने के समान है आपका मनोयोग से कथा श्रवन करना ही हमारी सेवा का परस्कार होगा पूजू मात सरैस्पती सुमिरू सिथ गणेश जिन के सुमिरं मात्र से जड़ता रहे नशेश जड़ता रहे नशेश शर्था प्रतिमा पार्वती शंबुरूप विश्वास दिन की कृपा विना नहो विगता गत आभास पूर्ण नहों कोई याज ग्रहमा विश्ण वहेश सम जिन गुर्वर का स्थां विनती है मुझे वेकरें सम्यक ज्यान प्रदान राम कमल के कुंज द्रवित हो मुझे दीन पर जेदो सद्गुण पुंज सिया राम गुण गान को वालमी की गुरु जेष्ठ राम पथा के प्रधम कवी बंदों तुलसी शेष्ठ जिन का जीवन राम मय उत्पतिस सिति संहार कारिं आध्या करमा तत्त विचारिं राम रमा पति कुंज विहारिं नमह सीतांग भवसिन गुचारिं भक्ति शक्ति के धाम है रुद्रूप हनुमान दोक्षमता मैं कर सकूं सियाराम गुणगान यूसियाराम का वर्णन करना गागर में जूसागर भरना राम हरे जे राम हरे सीतां पति शी राम हरे ओ निगम राम को अगम बतावें राम की माहे मां हम क्या गावें राम हरे जे राम हरे सीतां पति शी राम हरे ये रामायन श्री राम की अमर कहानी है मवतार ने दुकहार ने जग कल्यानी है जो वालमी की ने प्रतम लिखी तुलसी जी ने अत्सेज कही वही कथा में दोहरानी है ये रामायन श्री राम की अमर कहानी है ये राम श्री राम की अमर कहानी है ओ श्री जी कहते सुनो भवानी ऐसे कर्म करें जो प्रानी वे सब असुर्वंश अवतंश मानवतन दानवों के अंश धर्म के लिए अनास था पाप बड़े दिन रात ऐसे जन को वेहन कर व्याकुल धर्ती मात जै श्री राम धर्ती धैर्य धारिनी कहती है परंतु उसके धैर्य की परीक्षा कुछ कम नहीं ली जाती है हर आवण जैसे आतताई शच्छ श्यामना को जबरक्त रंजिता करने लगते हैं तब वस्मति के धैर्य के मोती भिखरने लगते हैं श्री हरी भी अत्याचारियों को अत्याचार करने का पूरा अवसर देते हैं निर्दोशों के वद्का कलंक अपने सर कदा भी नहीं लेते हैं प्रित्वी का भार कम करने को सुर्व नर्मुनि के संकट हरने को कृत संकल्ब है नारायन और उनके संकल्ब की फून रुपेन पुष्टी करती है रामायन प्रिठ्वी पर बड़ा असेय भार कब आओगे करुण वतार अब सर से उपड़ पानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है धरती सोटे वाक्ष पर धारण कर संसार पर ग्रोही एक असुर से कम है जग का भार पूचे पिथिवी बोज की मारी गिरिभारी या दानव भारी एक और दानव का भार एक और सारा संसार ओ रिक्ष मूल मुझे मध्य समाए तो भी मैंने तर न गिराए एक और दानव का भार एक और सारा संसार ओ मानव पशु वाहन हल चलते वे भी खल समान नहीं खलते एक और दानव का भार एक और सारा संसार रखा मांटी रूप में जीवों का इतिहास दुष्टों की दीत्रास से कम मृतकों की त्रास ओ सरिता सिंधु वहे मेरे आगन उनसे मुक्ती गई नहीं मागन एक और दानव का भार एक और सारा संसार धर्म विरुत्धा चरण से धर्ती दामा डोल रावन से भय भीत कुछ किन तु सके नहीं बोल असरों के भय से सुरगन जहां बैठे थे अपने को छुपा के धर्ती मात वहां पर पहुची गव माता का रूप बना के सोचा था कुछ भार घटाले देवों को दुख अपना सुना के किन्तु हुआ नहीं लाभतनिक भी दीन सुरों की शरण में जाके वे तो स्वयों ही घायल थे क्या होता उनको घाव दिखाके सुरगन धर्वर मुनि जन मिलकर प्रह्मा जी के लोक में आये संग भया कुल व्या कुल धर्ती मा को गव के रूप में लाए ब्रह्मा जी वस्तु स्थिति सारी जान गए बिन बोले बताए पर उनके वश में नहीं कुछ भी ये पीडा उन्हें अधिक सताए रावण को जो दिया था कभी वर आज वो वर दे कर पच्चताए ब्रह्मा बोले धैर्य धारिणी इतना शीग्र न धैर्य गवाओ तुम जिन की दासी हो उन्हीं अविनाशी हर का ध्यान लगाओ वचन परायन शर्णागत वचन परायन शर्णागत वचन को अपनी पीर सुनाओ वेही हमारे तुम्हारे सहायक होंगे उन्हीं को टेर बुलाओ शेश शयन को जगाने हे तु फिदय में रेम के भाव जगाओ सारे सुरगन बैठ कर करने लगे विचार शीहर को पाएं कहां कहां सुनाएं पुकार ओ कोई कहें बैकुंठ निवासी कोई कहें छीरोद धिवासी हरी तो यूं अंतर में लुप्त सीपी में ज्यूं मुक्ता गुप्त शिव बोले गारी सुनो कहीं जो मैंने बात ब्रहम सहित सुनकर उसे पुलकित सब के गात भीगे लोचन पात हारी माय जगत जगत माय श्रीहरी यत्र तक्त्र सरवत्र वही बसते नदियों में जल रूप पृत्वी पेथल रूप नक्षत्रों में जोती रूप पुश्पों में हसते पास वेश्वास के हैं तर्क से हैं दूर हरी उन्हें नहीं मिलें भ्रमजाल में जो फसतें इस उससे जो पूछें नीज घट में न ढूडें ऐसे मून हरी के दरस को दरस ते हो प्रसन शिव कथन से जोड के साधर हाथ हर की सुति करने लगे प्रह्मा प्रेम के साथ सुर्गण के स्वामी अंतर्यामी आदिन वध्यन अंता निज प्रण के पालक जग संचालक जयती जयती श्रीकंता तुम शांताकारं विश्वाधारं गगन सद्रिश विस्त्रित हो जय दिव्य शुभांगं मेग सुवर्णं भुजग शयन में स्थित हो ए ब्राहमन प्रियहरी गोधन प्रियहरी असुर तुमें नहीं भाते सुर्शंत दरित्री धर्म स्विष्टि तुमसे ही आश्रय पाते सुर्दल के स्वामी अंतर्यामी आधिन भध्यन अंता निजु प्रण के पालक जग संचालक जयति जयति श्रीकंता जय अगम अगोचर परम परातपर सर्वो मय सर्वेश्वर अभिनव अभिनाशी आनंद राशी सत्भाशी योगेश्वर एक रिपा स्वभावी डया स्वभावी अपनों भीरत संभारों जो तुम पर आश्रित हरिउन कोहित चित में तनिक विचारों सुर्गर के स्वामी अंतर्यामी आदिनमध्यन अंता निजप्रण के पालक जगसंचालक जयति जयति श्रीकंता नहीं नारत शारत वेद विशारत रंच मात्र तुम्हें जानें तुम उनके रिदये निवास करों जो शद्धानत हो मानें तुम्हरे अगणित गुण बरनिन पावें शेश सहस मुख द्वारा चतुरानन ब्रह्मा कैसे बरने सुयश अपार तुम्हारा सुर्गण के स्वामी अंतर्यामी आधि नमध्य न अंता निजप्रण के पालक जगसंचालक जयति जयति श्रीकंता तुमने जगनायक बिना सहायक सकल स्विष्ट उपजाई विनकारण हो तैजवित दीन पर हमको हो सहाई जेजेव दयार्णव श्रेष्ट गुणार्णव आर्णव के जामाता श्री सहित जोध्याता शरण में आता मनवांचित फल पाता सुल्गलगे स्वामी अंतर्यामी आधिनमध्यन अंता निजु प्रण के बालक जग संचालक जयति जयति श्रीकंता ओम नमो नारायनम जगकारणस्यकारणम विविधावतारधारणम मंगल मूर्ति जनार्धनम प्रहमा की विनती मर्म स्परशी मर्म हरिका छूगई तज योग नित्रा जागुठे प्रभुले प्रकृति करुणामई भयभीत सुरगण त्रस्त प्रित्वी जान ग्रस्त विशाद से आकाशवाणी नात नेकी भोर गहन निनाद से सब हो उठे संतुष्ठ धीरज युक्त वचन प्रशाद से ओ जनिडर पहुठ सुरसित सुरेसा तुम ही लागि धरि हो नर बेसा सत्यसनातन श्री भगवान बोले बचन स्नेह मेसान ओ अनसन सहित मनुज अवतारा लेहों दिन करवंस उदारा सत्यसनातन श्री भगवान बोले बचन स्नेह मेसान नारद जी के बचन को देने सच प्रमान प्रगटूंगा मैं भूमि पर करने जग कल्यान ओ भूदेवी मा को समझा कर प्रहमा बोले धीर बधा कर हर लेको हर तेरा भार निशित ही लेंगे अवतार ओ ब्रहमा ने जब धीर बधाया तब विश्वास धरा को आया गगन गिरा सुन अपने कान गए देव गण निज निज स्थान ब्रहम गए निज लोक दे सुरकन को आदेश हरे की सेवा भूमी पर करो धार कपी वेश ले उद्देश विशेश निज निज लोक को सिधारे सारे देव गण विदय में रख प्रहम देव के कथन को मूल रूप भूदेवी ने विधर लिया तज के तुरंत को माता के थन को उसके पालन में विलंब न तानिक किया ब्रहमा जी ने दिया जो आदेश सुरकन को अतुलित बल हर कार्य में कुशल प्रतिपल बेकल बस राम के मिलन को ओ अपनी अपनी सेन्य बना कर वन परवत पर छागय वानर सप गुण धर सारे बलवान देव और देवों की संतान जाई श्री राम ब्रहमा जी के आदेशानुसार महराजा के शुभागमन के पूर्व उनके कर्म दल सदस्य यथा स्थान अवस्थित हो गए चारो ओर से व्यवस्थित हो गए परंतु समय की खाई को समय ही पाड़ सकता है अब धैरे धर कर पतिक्षा करने की आवश्यक्ता है रावन के कोप से रिववन आतंकित है दुख ग्रस्त त्रस्त असुरक्षित विस्था पित है रिश्मुन शैल कंद राश्रित है धर्म लूप्त है पाप उदित है बढ़ रहे संकट घट रही तितियां बन रही हर आने की स्थितियां उस दिन का पत देखे प्रेता आएंगे जब धर्म प्रणेता शीखिस युग में युग युग संभव आने वाले बन कर मानव सुरगन को तो अप वर्ग दिया एश्वर्य भोग सुख सर्ग दिया अब नर्की कीति बढ़ानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है ओ शिव बोले अब सुनो भवानी बीच में छोड़ी थी जो कहानी अवद पुरी नामक शुभ सानी जन्म को नेशित किया भगवान ओ वहां के द्रिप रघु कुलमनी दशुरत धर्म धुरंधर कर्म में समरत तोने को उनकी संतान वचन बध थे श्री भगवान जय श्री राम जब मृत्य लोक में प्रकट होने का निरने लेते हैं रुवन भूप तो चुनते हैं स्थान पात्र एवं वंश अपनी गर्मा के अनुरूप श्री राम जी का वंश भी उच्छ कोटी का वंश है इसके मूर में जगत पिता ब्रह्मा मरी जी कश्यप विवस्वान वैवस्वत चोदहवे कुलकर नाविराई जी के सुपत्र श्री रिशवदेव राम जी के वंश का आदिनाम एक्श्वाक महराज होए अयोध्या के प्रथम शासक तदो परांद कुक्षी विकुक्षी बान अनरण्या प्रिथू महराज प्रिथू ने पूर्ण प्रिथवी का दोहन कर दिया था त्रिशंकु जो सशरीर स्वर्ग जाना चाहते थे रिशी विश्वामित्र ने उन्हें स्वर्ग की ओर उचाला परंत हुए अवे आज भी स्वर्ग और प्रिथ्वी के मध्य कहीं अधर तंगी हुए हैं दुंदमा युवनाश्व मानधाता मानधाता को पुराणों ने अत्यधिक मान दिया है इन्हें समय का मापदंडी भी मानते हैं सुसंधी द्रोवसंधी भरत असित तथा महराज सगर साट सहस्र पत्रों की पिता होने का गोरव इन्ही को प्राफ्त था असमंजस अंशमान दिलीब तथा भगीरत भवाने तुम जिन वैश्णेवी गंगा को मेरी जटार्यूट में बंदिनी देखती हो वे इन्ही महराज भगीरत की अत्यंत कठिन तपस्या पर प्रसंद होकर प्रिथ्वी लोग वधारी थी भगीरत के पश्चात का कुच्थ तथा एक श्वाकवश को एक और नया नाम देने वाले महराजा रगु इन्ही से जिनसाधान जानता है रगु को लिएती सदा चले आई फ्राण जाएं पर भचन न जाएं रगु के वश्चात कलमाश पात शंखन सुदर्शन अगनी वर्ण शीगरग मरू प्रशुश्रुप अंबरेश नहुश ययाती नाभाग अज और महराज दश्रत राम जी के समस्त वंश धर, धर्म परायं, प्रनत पाल, शर्णाग द्वतसल तथा वंश को महमा मंदित करने वाले थे है जम्बू द्वीप में भरत ख्षेत्र सुखदाई, शब्दों में आर्या भरत की होन बढ़ाई है आर्या मर्द में भारत देश अनूठा, इस देश के आगे स्वर्ग का वैभव जूठा भारत में है अयोध्या नगरी, हर आत्मा जहां धर्म की गगरी युद्ध में कोई जीत न पाए, नगरी अयोध्या यही कहाए पुण्यवाहिनी सर्यू बहती, कथा राम के वन्ष की कहती जिसकी कीलती त्रिजग व्यापी है, राम ने भूमि वही छांटी है नक्षक्त्र गगन में ही खिलते, अब तारों को उचे कुल मिलते, यह बात फुरान प्रमानी है ये रामायन श्री राम की अमर कहानी है ये रामायन श्री राम की अमर कहानी है दश्रत के उर्वे बसा शारंग पानी स्वरूप हरी से ही एक आत्म हो, निशी दिन रहते भूप रूप अनन्य अनूप कोशल्या सुमित्र कै कैई दश्रत की इनोरानियां पवित्र चरेत्र वाली थी राजा पर गर्वित नाएं पे हरशित पती पे समर पित प्रेम की प्याली थी विश्णू की आराध काई सावरे की साध काई जप तप व्रत में सुत्रिढ थी निराली थी सुक इतने थे के समाते ना थे आँचल में दुख था के पुत्र रुपी फुष्प हीन डाली थी हार चुकी थी आस यद्यपी तीनों राणियों तदपी उन्हें विश्वास था श्री हर की देन पर निज्वगिया के भूल निपति प्रजाजन जानते चुभती थी वन शूल किन्त कही निर्वन्षता मनुशत रूपाव अधितिक अश्यप दशरत को शल्या हुए कर तप इनको तो राम निधी पानी है ये रामयन शीराम की अमर कहानी है ये रामयन शीराम की अमर कहानी एक शुआक वन्ष में अनेक स्वनाम धन्य राज़ा हुए हैं हम कथा का शुभारम महाराज दश्रत से करने जा रहे हैं दशरत जी दिगविजयी चक्रवर्ती समराट जिनका सामराज्य विराट वैभव विराट उनकी कीर्दी कौमदी से जगत जगमगा रहा था परंतु राजभवन में घोर अंधकार छा रहा था कोई कितना ही धनाद्य क्यों न हो उसका कोश संतान रपन के विनाप परिपूर नहीं होता है उसका सब कुछ वर्तमान में ही विलीन हो जाता है वह हविश का मुख तक नहीं देख पाता है तेरा जाद अशरत आयू के चोधे पन में खुल दीप नहोने की पीडा लिये मन में चिन कित्त अवध पर शासन कोन करेगा क्या उनके आगे रग कुल नहीं बढ़ेगा दशरती ने गुरु वशिष्ट को बुलाया उन पर अपनी चिंता प्रकट की और वन्ष की विर्धिका अपाय पूछा गुरु वशिष्ट ने मार्ग सुझाया शिंगी रिशिका पता बताया राजा ने जोगी को मनाया सुत का मेश्ट यग्य करवाया देह विष्य राजा को जोगी बोले आशा पूरन होगी वह हविष्य राणियों ने पाया पुत्र जने और बंश बढ़ाया कामेश्ट यग्य का फल पाकर राजा राणियों के मुकडों पर सजित मुसकान सुहानी है ये रामयन शीराम की किसी भी तीर्थंकर युगपुरुष महापुरुष अथवाद दिव्य अवतार के आगमन के पूर्फ स्थितियां स्वयम सुखद हो जाती हैं प्रिकृति प्रिधिवी को सर्वांग समारने लगती हैं ऐसी ही आनंद मई स्थिति में हैं आज एयोध्यां उध्यां शहरित के फल से परिपून हैं सरिताएं अम्रित सलिला हो गई हैं अयोध्या मानु साकेत का परियाय बन गई हैं परिवेश सुमधुर वातावरण इश्वर के आगमन के अनुरूप हो गया है मानव सुलब इर्शा द्वेश कष्ट प्लेश वैमन स्यहिंसा इन सब के तो कहीं चिन समय मध्यान न अतिशीत न घाम लोग कर रहा है विश्राम धराधाम को धन्य करने जन्म कृहन करने वाले हैं शीराम सारे ग्रह थे उच्च के लगनवार अनुकूल सैक्र शुक्ल नवमी सुथिती प्रगटे मंगल मूल संबत सर आरंभ शुभ हर नव वर्ष प्रवेश संकट हर ने घूमी के अगै राम रमेश दे जे राध रमेश राम नवमी सुहानी मन भावनी राम जी को संग लेके आई राम जनम पर धर्ती को अंबर भेजे रे भेजे बधाई बधाई रेत नवमी कल्यानी बरदाईनी राम जी को संग लेके आई रेत नवमी कल्याने बर जाईनी राम जी को संग लेके आई अरिने निज बचन निभाएं वे सूर्य बन्ष में आएं रत सूर्य देव ने रोका और आगे बढ़ना पाएं एक महीने तहा दिन ही दिन एक महीने तहा दिन ही दिन संध्या पड़ी ना दिखाई दिखाई राम नवनी सुहानी मन्य भावनी राम जी को संग लेके आई भै प्रगट कृपाला दिन दयाला कोशल्या हितकारी हरशित महतारी मुनिमनहारी अदभुत रूप निहारी कोशल्या दशुरत से जगने कोशल्या दशुरत से जगने दिव्य परम निथी पाई रे पाई रेत्नवनी कल्यानी बर दाईनी राम जी को संग लेके आई रहर महादे शिव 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 महादे बाल रूप के दर्शन करने शिव जी आयो ध्याधाम पधारे राम लला के जन मुझ सब में देवी देव जुड़े यहां सारे प्रभु सुर्वर मुन के बिगडे सब काज सवार में आये भू देवी प्रसन के भगवन मेरा भारुतार में आये नाच के गाके तीनों लोकों ने नाच के गाके तीनों लोकों ने रभु मी की महिमा गाई रगाई राम नबनी चुहानी बन भावनी राम जी को संग लेके आई राम नबनी कल्यानी बर गाई राम जी को संग लेके आई इस तिथ में जो काम करो वो होता शुब फल शुब फल दाई राम नबनी चुहानी बन भावनी राम जी को संग लेके आई चेतना भु मी कल्यानी बर गाई राम जी को संग लेके आई राम जी को संग लेके आई शीहरी धर्ती पर आए हैं और तीन भ्यात संग लाए हैं आनंद मगन रजधानी है ये रामयन शीराम की अमर कहानी है आज हरी के नाम करन संसकार का दिन है गुर्वर चारों भ्रात के लाए नाम निकाल राम चंद्र कहलाएंगे कोशल्या के लाल हूंगे जग प्रतिपाल कोशल्या जी ने पूछा कई कई के सुपृत्र का नाम क्या होगा कई के ई के पुत्र को भ्रत मिला शुभ नाम राम जोड इने जगत से नहीं होगा कोई का भ्रत त्याग के धाम अब सुमित्रा के पुत्र युगल के नाम और गुण सुनिये लाल सुमित्रा के लखन से वकरख शक्दास छाया बन कर राम की सदा रहेंगे पास जैसे पुश्प स्वास सबने पुछा सबसे छोटे को क्या कहेंगे गुण धर चारो व्रात में हैं शत्रुघन कनिष्ठ हो न सकेगा शत्रु से इनका तनिक अनिष्ठ ये भी वीर बलेष्ठ नाम करण संसार हो गया चारों भ्रात का पाएगा संसार शुब भल इनके नाम ले राम लला का संदर्य कोटी कोटी काम देवों की कांती को निस्टेज कर देने वाला है नन्हे नन्हे चरणों में पैंजनी जिसकी धोनी सुनकर मनिजन भी मोहित हुए विना नहीं रहते कोमल कट भाग में कमनिय करधनी उदर पर अंकित तीन रेखाएं मानों प्रभु के त्रिवुवन पती होने की कथा कह रही है आजान भुज अनेक मनी रतनों से सुसरजित वक्ष स्थल पर अंकित ब्रेगु रिशी के चरण चिन शंक की भाथी उतार चड़ावाला सुमदुर कंट मुख मंडल पर छविमान समस्त ग्रहन अक्षत्रों की दिव्य प्रभा कमल जैसे नैन देखकर माता कोशल्या ने नाम दिया राजीव नैन भक्त जनों की पकार सुनने के लिए सदईव सजग करण युगल समस्त प्राणियों के सुख दुख आग्राण करने वाली नासिका ललाट सूर्यवंश की कीर्थी की भाथी विराट जन्मजात गूंगर वाले केश श्यामल तन पर पीतामबर धारन की होए राम आपाद मस्तक शोभा के धाम तीनों अनुजभी अत्यंत लावणय में विश्म की जियोती से ही प्रकाशित उन्ही के अन्ज रिशी मुनी तो क्या स्वयम सदाशिव भी ध्यान समाधि में रामलला के इसी रूप को सर्याई रखते हैं राम जी की किस लिला का वर्ण किया जाए समस्त लीलाएं वर्ण से परे हैं कहने को बाल लीलाएं हैं परंतु बड़े वड़ों को ब्रहमित, चकित और विश्मित कर देने वाली हैं तनिक्त माता कौशल्या के स्थिती देखिये नहला दुला कर बालक का श्रिंगार किया फिर पालने को अर्फित पालनहार किया इश्ट देव को कर नईवेद्य नईवेदन फिर चौके का करने गई निरिक्षन ठाकुर घर में लोट के देखती क्या है भोग लगाते बैठे राम लगा है माता निकट पालने के जब आई शिशु को निद्रा मगन देख चक्राई मा की दशा देख रभुबर मुस्काए अपने तन में सब ब्रह्मान देखाए हाथ जोड सुत से बोली महतारी कभी नव्या बेमाया मुझे तुमारे कहत थास्तु विहसे रगवीर क्रपाला मा की स्मिती पर विस्मिती का पट डाला दश्रत जी बुलाते रह जाते राम बालसकाओं को छोड़ कर ना आते मईया का आदेश नहीं ठुकराते ठुमक ठुमक चल उनका मन भरमाते मा कहती करचीक से भुजन बीटे भागते वे मुख से दधिव हात लपेटे उसे पकड़ने दोड़ी जाती माता छोर न जिसका हाथ किसी के आता बोध गम्य जिस परब्रह्म की माया काम्य उसे मा के आचल की छाया प्रभु के हर आचरन में है एक लीला देख देखो स्नेह से अंतर गीला यहां हर मानव को विद्या ग्यान पुनेह अर्जित करने पड़ते हैं चाहे वह अवतार ही क्यों न हो बाल लीलाएं करते करते राम जी की भी शिक्षा दिक्षा का समय हा गया दशुरत के मन जागी इक्षा राज कुमर अब पाएं शिक्षा गुर्वशिष्ट से किया निवेदर बच्चों को दी विधिवत शिक्षन गुर्देव ने विद्यारा मुथे पूर्व यग्यो पवीत संस्कार किया यग्यो पवीतं बलमस्तु ते जहर यग्यो पवीतं बलमस्तु ते जहर ओ देखके बच्चों को सन्यासी माओं के मन गहनु दासी ओ चले राप्त करने को शिक्षा मांग मांग माओं से भिक्षा भिक्षाम बेही भवती भिक्षाम बेही आतह भिक्षाम बेही भवती भिक्षाम बेही जो पलबल को नहीं दूर हुए उन्हें जाते देखके महलों से माताओं के नेनों में पानी है ये रामायण शीराम की अमर कहानी है ये रामायण शीराम की अमर कहानी है उन्हें ज्यान पाने चले जगपति विद्यानाच पाले गुरु कुल के नियम रभु निष्ठा के साथ राम यहाँ न नारायण है न राजकुमार केवल गुरु के आग्याकारी शिशे है शेश की शया पे सोने वाले भूमी पे आज शयन करते हैं करते हैं पशुओं की सेवा शीहरी गोचारण करते हैं सारे जग के पालन हारे सारे जग के पालन हारे भगवन भिक्षाठन करते हैं विद्यार्थी के लिए जो उचित है वो सब नारायण करते हैं श्री राम को बालपने से ही मर्यादा का बोध है वे जानते हैं गुर का स्थान क्या है ज्यानी बनाने में उनका योगदान क्या है उन्हें देने योग्य शिश्योचित सन्मान क्या है ये वही गुरु वशिश्ट हैं जिन्होंने राम जैसा स्वयोग्य शिश्य पाने के लिए वर्षों रगकुल की पुरोहिताई की है प्रभु ने भी उन्हें गुरुपद की पूर्ण गरिमा दिये है गुरु वशिश्ट के साथ गुरु माता अरुण धती भी अपना दायत बड़ी कुशर्टा से निभाती है बालकों को ममता का आचेर उढ़ाती है अन्नपूर्णा की भाती भोजन कराती है मधर मधर गीद काकर सुलाती है गुरु देव देते हैं कठिन कर्म की शिक्षा तो गुरु माता बालकों के हिर्दय में सुकोमल भावना जगाती है राजकुमारा को उनकी माताओं का अभाव अनभव नहीं होने देती है गुरकुल में बह रही है वातसले की अविरल धारा उस धारा में सानुज स्नान करा है प्रिया राम हमारा ओ गुरु के बचन राम दोहराएं लीला देख शंभ मुस्तकाएं ओ प्रभु गुरु संग शिवराग्पी मनाएं पंचाक्षरीगा शिवकोरिजाएं नमः शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय ओ नमः शिवाय शास्त शस्त्र के दे दिये गुरु वर ने गुरु मंत्र घर ले जाने अब इनी आ गए आर्यस मंत्र कुवरों के ज्यान प्रदर्शन पर महराज गए हैं गर्व से भर गुरु वर की रिणी हर रानी हैं ये रामायन शीराम की हमर कहानी हैं जिश्वर विश्वामीत्र जो योग सीधी की खान। दश्रत के घर आ गए हैं मांगन को भगवान। गोलें रिपत देदो हमें सुत किशोर गुण युक्त। खर गर का हो नाश और सुर्णर मुनी भय मुक्त। विश्वामीत्र जी ने तो मानो राम जी के मन की बात कह दी हैं सुर्णर मुनी को भय मुक्त करना जीवात्माओं को धर्म संयुक्त करना पिथिवी से आसुरिय शक्तियों को मिटाना उसे प्राणियों के रहने योग्य बनाना यही उद्देशे लेकर तो राम जी ने अवतार लिया है परन्तु वे दश्रत जी के पुत्र भी तो हैं पुत्र भी ऐसे जो आशा हार जाने के कगार पर प्रकट हुए माता कौशल्या को तो श्री राम ने अपना चतरभुज विरार रूप दिखाकर नारायन होने का बोध करा दिया था किन्तु दश्रत जी वे तो उन्हें फुत्र रूप में ही जानते हैं उनके परब्रह्म होने का विश्वास दश्रत जी को तब हुआ जब गुरु वशिष्ठ ने उनकी माया का सहस्रांश बखान किया ग्यानी गुरु देव के श्री राम को ईश्वर सिद्ध कर देने पर भी फुत्र के प्रती पिता का मोह कम न हुआ राम जी अभी भाताओं के साथ गुरु कुल से लौटकर विश्रांभी नहीं ले पाए थे माता पिता उन्हें स्नेह के कुछ पल भी नहीं दे पाए थे कि विश्वा मित्रजी ने हटाता कर अपनी अनूठी मांग रखती रिश्वर ने ऐसी निधी मांगी जो किसी मूल पे जाए न चागी कोमलांग शिशु खूलू जैसे दुश्कर कार्य को भेजें कैसे हट कर विश्वा मेत्र खड़े हैं पिता धर्म संकट में पड़े हैं बोले दशुरत खल दलने को रिश्वर हम प्रस्तुत चलने को कहें वशिष्थ भय मत करो तुम इनको लगु जान करें पुत्र की भूमिका स्वयम विश्व भगवान कुछ उत्तर दिया न दशुरत ने जब है तुब बताया गुर्वर ने तब विश्वा मेत्र की मानी है ये रामयन शीराम की अमर कहानी है ये रामयन शीराम की अमर कहानी है ओ बंधु युगल धन बान सजो कर चल दिये रिशी के अनुगत हो कर ओ विश्वा मेत्र कहें सुन रधुवर असुरों से भरा यह बन प्रांतर नाम ताल का राक्षसी काया प्रहताकार मुनियों का तप भंध कर निध्य करे संधार दमन आसुरी शक्तियां करने प्रग का राम मेरे पहले बान पर लिखा ताड का नाम ऐसे ही ताड का का नाम लिया राम ने वैसे ही आ गई वो वयम प्रभु के सामने लक्ष साज पर छोड दिया वो ताड का नाम का था जो बान प्रान उड़े तन हुआ भूमिगत हुआ राक्षसी का कल्या विश्वामित्र ने राम को आयुध किये प्रगां मुनि संग आश्रम आगए सानुज श्री भगवां बोले कृपा निधान निर्भय हो मुनि जन करे अब यज्या नुष्ठान नहीं पड़ेगा यज्य में कोई भी व्यवधान कर दिया अभय प्रदान ओम अधने स्वाहा इदम अधने इदन्नममा ओम सोमाय स्वाहा इदम सोमाय इदन्नममा ओम प्रजापतये स्वाहा इदम प्रजापतये इदन्नममा ओम अधन राय स्वाहा इदम अधन्नममा श्री राम ने विश्वामितर जी का मनुरत पूर्ण करने के लिए एक अध्वत कारे किया आश्रम के उपर रखुननदन ने छपपर छा दिया बाणों का कम ताके न तूटे विश्वामित्र के शुभय ज्ञानों श्ठानों का जिन साधु संतु जन की रखवाली सानु जुश्री भगवान करें वे निर्भय हो निर्विख्न पून विधिपूर्वक यज्य विधान करें ताड़का के बद से क्रोधित दोनों भाई आश्रम तक आप होँचे देहना के प्रत्शोध में गए सुबाहु के प्रान दूर गिरा मारी चुजाद आविन भर का बान धन्य राम भगवान रिशिराज विश्वामित्र यग्यों में सफल का पा गए दुल लब अमोग अलब्य आयुध यग्यफल बन आ गए वे यग्यफल गुरु देव ने प्रभु को समर्पित कर दिये सद्गुण से सजित राम शस्त्रों से सुसर्जित कर दिये जनक जी के दूद द्वारा मिठल आने का आमाद चुन पाकर ओ बोले विश्वामित्र के राघव देखें चलो धनुष यग्योद सब ओ धनुष यग्य की बात सुहाई मुनिवर संग चले दव भाई रही जनक पुरीमानों पुकार शीघाओ दशरत के कुमार तुम्हे दीला यहां रचानी है ये रामयन शीराम की अमर कहानी है ये रामयन शीराम की अमर कहानी है जनक पुर की यात्रा के प्रथम चरण में ही राम चरण की रच का चमतकार देखनों को मिला मार्ग में पढ़ा एक आश्रम जहां न कोई मानव न जीव जन्तु न फल मूल न जल दिखाई दी तो केबल एक निश्प्रान शिला रखुवर ने गुरवर की और जिग्यासा भरी दृष्टी से देखा तो विश्वामितर जी ने स्थान और शिला दोनों के विशे में बताते हुए कहा यह जन्विहीन आश्रम तब करते थे किसी समय यहां रिशी गोदम शिला तुम्हारे आगमन से अवगत है इसी लिए युगों से प्रतिक्षा रथ है विश्वामितर जी और राम जी को शिला की विथा और मूल कथा बताने लगे है राम सुनो ये अहिल्या है रिशिवर गोदम की विहनारी नीरव निश्चल निश्वरान पड़ी पति से शापित हो बेचारी धर के गोतम का रूप अहिल्या से किया इंद्र में छल भारी तुम रखो शिला पर पदपंकज है जिन की धूल चमत कारी राम जी बाणों से प्राण देने वाले तथा चरण रज से प्राण देने वाले हैं जन्मों पे संचित पुण्य से संजोग यह अद्भुत मिला शीराम प्रभ की चरण रज से तर गई शापित शिला वर्दान बन गया पति से पाया शाप आज उसके लिए जप तप से जो दुर लब हैं उन रघुनाथ के दर्शन किये वही अभिनव सौंदर्य वही दिव्य सुवर्न अनूप मात अहिल्या पा गई रभु से मूल स्वरूक दिया आशिरवाद अहिल्याने ये राम तुम्हें वो शीग्र मिले जिसके तंग प्रीत पुरानी है ये राम तुम्हें शीराम की अमर कहानी है अहिल्या का उध्धार कर राम जी पाप नाशिनी पतित पावनी मुक्तिदाईनी भागी रुठी के धटपर आप पहुँचे यहां बैठकर रिशी विश्वामित्र ने गंगा जी की संक्षित गाथा राम जी को सुनाए सुनो राम ये गंगा मातुशी नदियों की रानी है पावन तम सुर सरी वैश्न बी जग कल्यानी है सुर नर्मनी है इसे नतमस तक महराज सगर से सागर तक इसकी अश्पूर पहानी है सुनो राम ये गंगा मातुशी नदियों की रानी है पावन तम सुर सरी वैश्न बी जग कल्यानी है जिग विजय का ध्यान सगर के मन जब आया तब अश्वमीध का भारी यक्य कराया ए महराजा सगर के बेटे साथ हजार अश्वमीध का अश्वले है चल दिये राज कुमार सुनकर सगर की इति का गायन कमकित हुआ इंद्र का आसन इर्शावश वह अश्व चुराकर बाधाया पाताल में जाकर तब करते जहां कपिल मुनी नैन मूद धर ध्यान अश्व खोजते सगर की वह पहुँची संसान पाताल में अश्व को देख राज कुमारों के आश्यरे का छिकाना न रहा वे परस पर कहने लगे जिसके लिए व्याकुल पे सारे जिसको धूंध धूंध कर हारे अश्व मुन के निकट बंधा है रिशी ने काम निक्ष्ट किया है लगे व्यंग्य के तीर चलाने भोली से अगनी परसाने शांत धील में परे जो पत्थर जान समाधी से उठ गए मुनिवर ना समझोंने उनको चोर कहा रोधित हो उनने शाप दिया वुई सब की जीवन हानी है उन सगर सुतों की शेश अब भस्म निशानी है और मुक्ति है तु आखाश से गंगा लानी है तीन पीडियां सगर की मना मना आगई हार विनय भगीरत की हुई गंगा को स्वीपार गंगा बोली भगीरत मेरे प्रायंकारी वेग को संभालने की क्षमता एक मात्र शिवशंकर में है तुम उन्हें मनाओ गूतेश्वर प्रसीद हस्मेश्वर प्रसीद गोरिवर प्रसीद ओ नमस्षिवाय शिवशंकर ने गंगा का वेग सभाला उसे अपनी जटाओं के बंधन में डाला संसार का पहला बाद जटाशंकर की हर की प्यारी बंधिनी हुई शिवशंकर की पाप ताप और शाप से मुक्त करे संसार इसलिए ही मगिरी पर उसे शिव ने दिया उतार शेल सुता गोमुक से गोंगुत्वी पराई और शने शने अपना माल्ग बनाने लगी रत पे भगी रत आगे आगे पीछे चली गंगा की धारा लाए भगी रत इसलिए जाए भगी रत कहकर इसको पुकारा जल के स्पर्ष से शाप मिटा कर सारे सगर पूत्रों को उतारा स्वर्ग से आई सुर्षरी ने फिर स्वयम को भी सागर में उतारा पावन तम इस संगम को गंगा सागर कहता जग सारा ये विश्ण चरण की धारा है अम्रित भी इससे हारा है इसे लोग समझते पानी है सुनो राम ये गंगा मात श्टी नदियों की रानी है पावन तम सुर्षरी वैश्ण वी जग कल्यानी है राम जी ने अपने पूरवज़न द्वारा प्रिथवी पर लाई अपने ही श्री चरणों से बहाई हुई वैश्ण वी नाम धारनी गंगा में स्नान किया तत्पश्चाथ गुर्देव के साथ निर्दिष्ट स्थान की और प्रस्थान किया जनकपुर के निकट पहुँचकर विश्वामित्र जी ने एक फल संपन्ना अमराई को देखा जो मुनी जन की आध्यात्मिक स्वास से स्वासित हो रही थी गुर्देव ने रामजी से कहा इस सुरम्य अमराई में निवास करना सुखकर और सुविधा जनक होगा रामजी बोले जी गुरुवर महाराजा जनक ने जब मुनिश्वेष्ट विश्वामित्र जी के आने का समाचार पाया तो सचिव सेनिक और धर्मबंत शतानंजी के साथ अगवानी के लिए स्वयमों पस्तित होएगा मुनिवर को सादर प्रणाम कर आशिरवाद प्राप्त किया इस अफसर पर उनका पधारना कल्यान कर जान आनन्दित होएगा देखा जनक ने मुनिवर के संग दो ते जस्वी कुमर पधारे उनका परिछे पूछा तो विश्वामित्र ने ऐसे वचन उचारे राम ओर लक्ष्मन दश्रत नंदन ये हैं रघुकुल के उजियारे निखलाने सीता का स्वयंबर लाए हम इन्हे संग हमारे देखने को ये भव्य स्वयंबर आए अवद के धिव्य सितारे शतानन्द गुल या अभिवादन महल में ले गए शीनों को राजन विश्वा मेत्र के चरन पखाडे उमरों के लिए आसन डारे राम लखन रविशश सम्प्यारे करने लगे चहुँ दिसी उजियारे बंदु युगल को जो भी निहारे अनायास उन पर मन हारे कहते नर नारी निथि लाके रच रहे स्वयंबर बर पाके राजा की बुधि रानी है वाहां पहुच गए शी विश्ण जाहां लक्ष्मी रानी है ये रामायन सिया राम की अमर कहानी है यद्य भी सीता राम दोनों ही जानते हैं कि वे लक्ष्मी और नारायन हैं तथा पे ऐसी लीला कर रहे हैं मानुव मानव और मानुवी साधारण है अपने मिलन का बड़े रोचक ढंक से सही उजिन किया है राम सानुज पूजा के लिए पुष्प चुनने आये हैं तो सीता सक्षियों के साथ गोरी पूजन को दोनों के ही मिलन का माध्यम फवित्र पूजा है पुष्प चुनने गुरु की आग्या सिरधारे पुष्प वाठिका में आ पहुचे राम और लकन सखारे माली से अनुमत मांगे जग बगिया के रखवारे वंदनी यहें मर्यादा पुर्षो तमराम हमारे जिस वाठिका में प्रभु पुष्प चैन को आए हैं उसी वाठिका में मनो कामनागी पूर्ती हेतु गोरी पूजन कर रही सीता सक्षियन संग एक सकी कहने लगी भरूच सा उमंग में बगिया में दिथ के आई शामल गोर की शोर सुहाली दिव्य सुदर्शन अत्याकर्शत दिखत ही नेरे नेन जुड़ाली नेन में जिवान जिवामे नेन है फिर उनकी छवी कौन बखाने खुन में एक तेरे अनुरूप स्वयम चल देख जो मेरी नमाने पनुप वुत्रिबुवन वुप स्वयम चल देख जो मेरी नमाने चर्दीसिया सक्की कर आगे नेन नेन निधी खोजन लागे शामल गौर राम लक्ष्मन उलता भवन से प्रगट ऐसे रविश श्मेग खटा कर जैसे राम सिया को सिया राम को अपलक देख रहे हैं युगल खीर सागर के वासी पुश्पों बीच मिले हैं नयन मार्ग से रिदेवे रख कर रगवर सा रंग पानी पाए प्रान निधी जट पट दीने पलक पाठ सयानी सीता ने बड़ी चतुराई से किसी ने किसी देवी देवता का आधार लेना पड़ता है तराथना करने पड़ती है किसी ने किसी से पिता का प्रंड कठिन शिव जी का धनुश कठोर यही सोचकर महालक्षमी मानवी की भातिशी घरता से चल दी गौरी मंदिर की ओर आपोंची गिरिजा सदन मांगन को रघुनात पोरी सुथी गाने लगी सियाविने के साथ दक्ष प्रजापत के भवन सती था तेरा ना गौरी पारवति युमा तुही मदिर के धान ओ आत्या परमा शक्ति स्वरूपा अमितान्यो तमा अनूपा जै गौरी मा तिरी जै हो गौरी मा महा दीवी तिरी जै हो गौरी मा ओ निगमा गब तव पार न पावे ब्रह्मा विष्णु शंभु तो है दावे जै गौरी मा तिरी जै हो गौरी मा महा दीवी तिरी जै हो गौरी मा माता कहा तुझसे छुपी मेरे लिदे की कामना बोले बिना करती मनोरत पूर्ण तू मन भावना शिव दन करे वही भंग जो राघव करे शिव साधना कामेश्वरी अपने सिया की कर सपल आराधना मातेश्वरी अपने सुता की कर सपल आराधना विनय प्रेम वश्मात की मूर्ति हुई जीवन्त गिरा पुष्व गलमान से हुई प्रसन अच्चन्त सुन सीता तुझे को मेरा है यह शुब आशिश आए पति के रूप में तू रगपती चगदेश यह मेरा शीश करुणायतन पंकजनयन शामल वरण सुख धाम से निश्चित है मधुर मिलाप तेरा अवध नायक राम से सुन्तर भवानी के वचन जलनयन तन पुल कावली पुनि पुनि उमापद पूजी सीता मुझेत मन निजग्र हचरी पुनि पुनि उमापद पूजी सीता मुझेत मन निजग्र हचरी ओ आज नगर में हल चल भारी निजवर सुनेगी यह सुख मारी ओ जनक ने बंदी जन बुलवाएं विर्दा वली कहत चले आएं जनक राज के वन्श का क्रम शह किया वखां अब दृप तक कालीन का करने लगे गुणगान कैसे जनक मान देती राजा को प्रजा कर स्वरूप जोदान जनक राज उससे करें जन जन का कल्यान एसे इन्रिपति महान राज धर्म को पूण तहन पाले जनक विदेः रखे प्रजा पर सर्वदा निज संतति समस्नेः धनी धनी जनक विदेः धर्मात्मा गुणवान जनक राज को जान के बन इन की संतान महलक्ष्मी प्रगटी स्वयं वंदी जन्ने जनक राज का कठिन प्रेंट्स वहां अपस्थित राजन्य वर्ग तथा सर्व साधारन को कह सुनाया सुनो सकल महिपाल भंग करे जो शिव धनुष् जालेगी जैमाल सिया उसी के कंठ में सीता स्ट्रिपुर सुंदरी अतुलनिया अनिंजिका सखियां सजीव सौंदरी को लिये चलिया रहे हैं त्रिववन की शोभाले सारी रंग भूमि में सिया पधारी सोच रही मिथले शुकुमारी सुनो है भोला सुनो भवानी नहीं मेरी स्थित तुम से अजानी धनुष की गुरता को अब घटा दो श्री रामजी को विजय दिला दो शक्ति परिछा दे ठके राजे राज कुमार हार गए सिया हार का पान सके उपहां यो धाओं को देख पराजित जनक हुए शोका कुल चिन्तित शोका कुल बोले यहवानी वीर विहीन मही में जानी उपित लखन बोले जहां रघुवन्शी कोई हो ऐसे अनुचित वचन तहां कहे न ग्यानी कोई ओ विश्वामेत्र तब इंगित की ना रघुवर को यह आयशु दीना ओ उठो राम धन पान चड़ाओ जनक राज का शोक मिटाओ शिवजी तो श्री राम के पहले ही अनकूल आकर उनके हाथ में धनुशु आजियू खूल ओ प्रत्यांचा कब राम चड़ाई एंचत चाप पड़ा न दिखाई ओ भोरनात जब गूजन लागा तब जन जन तंत्रा से जागा जागा विवेक सजग हुए सब नेन लगे उभाडने चारों दिशाओं के बंजे दिगज लगे चिंगाडने ब्रहमांड सारा जुक गया मुद्रा में विनय प्रणाम की चहु और से ध्वन आ रही श्री राम जै श्री राम की चहुं और से धन्या रही श्री राम जै श्री राम की जै माला पहना कर सीता श्री राम की हो गई पर लीता अब व्याह की रीत निभानी है ये राम जै श्री राम की हमर कहानी है व्याह की रीती सहज भाव से निभाने में बड़ी कछिनाई है अरशुराम जिनके आराथिदेव हैं शिवशंकर शिवधनुष के तूटने का भान होते ही यग्यशाला में विद्युत की भाती पहुँच गए और बादलों की भाती घरज में लगे परशुराम जी के हाथ में परशु, मन में योगशक्ति, तन में पौरुश, खोश में अनेक सिधियां तो भी साधक अपने क्रोध पर अंकुष न रख सकी परशुराम सियाराम की महिमां से अनजान शुब विवाह के कार्य में दाल रहे व्यवधान तूटा शिवधन देखकर नेत्र हो गए लाल लगे गरज कर पूछने किसका आया काल परशुराम और लखन में छिड़ गया वाध विवाध लगे डालने अगनी में भित लक्षमन समबाध महच गया यूँ चरम पर परशुराम का क्रोध व्यंग वचन सुन लखन के गये बुद्धी और बोध तब शिराम मध्य में आये परशुराम के सुगुन गिनाये ओ आप सुवीर परम तब धारे मुनिवर आप के महिमा भारे मैं दोशी मुझ से हुआ दनुश भंग का दोश दंडित मुझ को कीजिये त्याग लखन पर रोश मुनि बोले तेरा अनुझ उश्रिंग खल बाचार तू भी कम नहीं बुन रहा मधुर बचन का जार समझूं तेरी चार परशु राम ने राम के करमे धनुश थमाए कहा के हर के धनुश पर दे यदि चाप चड़ाए तो संशय मिट जाए तब प्रभुधन पर चाप चड़ाया मुनिवर से बोले रघुराया बान अमोग व्यरत नहीं जाता लक्ष सिद्ध करके ही आता आप है द्विजी और मैं करूं द्विजगन का संबाद विश्वा मित्र के मित्र है तो हर नहीं सकता प्राण मन की गति से गमन की आप में शक्तिय पार तपसे अरजित पुन्य का अक्षय है भंदार ओ शक्ति हरुम्या कुण्य मिताओं कहिए किस पर बान चलाओं ओ बान प्रभाव जान मुनिराई रगुवर को यूँ विनय सुनाई हम यह पिठिवी कर चुके कश्य प्रिशी को दान शक्ति गमन की नश्ट मत कीजे कि पानिधान शक्ति गमन की यदि खो देंगे तो हम कठिनाई में पड़ेंगे नित महेंद्र परवत पर जाकर रात्र शयन हम कर तेर गुवर जप तपसे जो पुण्य कमाया उसे नश्ट कर दूर घुराया पुण्य मिटा तो दंभ मिटेगा दंभ मिटा तो ग्रोध घटेगा तोध घटा तो वचन से नहीं निकलेगी आज जागेगा मन में सहज प्रभु के प्रति अनुराद यही रमापति विष्ण है यही शिव के प्रियराआँ परशु राम ने राम को शत शत किये प्रणाँ श्री जनक राज ने लगन लिखा दशरत को दिया सादर न्योता बारात अवध से आनी है ये रामायनशी राम की अमर कहानी है ये रामायनशी अराम की अमर कहानी है दशरत गए पधार मिठिला में बारात ले कर आधर सतकार जनक विनेवश कहे रहे ओ नहीं सकती देव किसी विध हम में आप में समता यहां आप को लाए हैं सैयोग स्नेह और ममता दशरत नाम में चार अक्षर हैं बड़ी आप की प्रभता जनक नाम में दीन अक्षर हैं सिथ करें जो लगता दशरत जी ने प्रेम वश बोले ऐसे बोल जिन बोलू के भाव थे मोती से अनमूल हम में कैसी समता भगवन हम या चक तुम दाता देले वाला सदा भिक्षु से उची श्रेणी पाता कन्यारत्न की प्राक्ति है तुम हम धोली खड़े पसारे कर दो कन्यादान जगा दो सोए भाग्य हमारे एक भगवती के पिता एक भगवत के तात एक दूजे को कह बढ़ा भूले नहीं समात विधी ने भी कैसा सठीक गनित बिठाया राम के लिए सीता भरत के लिए मांडवी लक्ष्मन के लिए उर्मिला और शत्रुख्र के लिए शुत्यकीर्थी को बनाया एक ही घर की चार कन्याओं को जाएगा अब एक ही घर में पठाया इस अफसर पर सुर नर्मनी तो क्या माता भूदेवी कर दे भी फूला नहीं समा रहा उसकी पुत्री के विवाह का मंगल गीत गाया जा रहा है परंत उसकी विवश्टा तो देखो वह अपने स्थान से हिल भी नहीं सकती सुजन संबंधियों से मिल भी नहीं सकती हाँ इस आनंद से अवश्य अभी भूत है कि यह शुव विवाह उसके आंगन में हो रहा है सिया दाम पिया की साथ फिरन लागी हरे हरे फिरन लागी भावरिया मन हरे शीत पुल कीच बाच फिरन लागी हरे हरे फिरन लागी भावरिया सिया दाम पिया के साथ श्री जूसागर विश्न को सोपी हिम गिरिगारे शिव संध व्याही जनक ने दियो राम को सीता दिन यशील दुन भती पुनेता दोकरीत से मंगल पर लै करसी और खुनाथ फिरन लागी हरे हरे फिरन लागी भावरिया सिया राम पिया के साथ फिरन लागी हरे हरे फिरन लागी भावरिया सिया राम पिया के साथ यद्य पि दोनों मीत कुराने तद पि बने पुनी पुनी अलजाने पुनी माला पड़ पुनी गत बंधर पुनी भावर फिरन लक्ष्मी नाराया मांचित वरदानी पर द्वारा सिंदूरी हुआ हाथ बुरी को मिले हरे हरे बुरी को मिले सावरिया जबी देखत रैन जुडात बुरी को मिले हरे हरे बुरी को मिले सावरिया जबी देखत रैन जुडात सीता ने बर लिया राम को लक्षमन ने भ्याही उर्मिला शत्रुगन और शुक्त की उतिकामन परस पर मिलकर किला जाही भरत ने मान भी छोडे बले तैसे भले सानंद दशरत चार बतु हो को अयोत्रा ले चले सानंद दशरत कुत्र बतु हो को अयोत्रा ले चले बारात अयोत्या आ पहुची वर बधमों का परिखन करती आनंड मगन धर रानी है ये रामायन सियराम की अमर कहानी है जैश्री राम प्राध्यस मरणे हैं महराज़ दशरत परम प्रणम्य हैं माता कोशल्या जिनकी तपस्या के फलस्वरूप स्वयम नारायन उनकी संतान बनकर प्रकट हुए भरत लक्ष्मिन शत्रुग्न इनकी क्या प्रशंसा की जाए ये तो नारायन के ही अंश है अयोध्या की भूमी की तुलना यदि आकाश से की जाए तो अतिशयों की न होगी अस सौभा के शालिनी ने राम लला की बाल लिलाओं का अपभुग किया और चुमन लिया रभु के नंह नंह चरण कमल का धन्य धन्य है पुण्य सलिला सरीव माता शीर सागर के निवासी ने जिसके जलका सेवन किया राम जी की बाल लीला माता कोशल्या के आग्रह पर रुदन से आरंग हुई राम जी ने तारका एवं सुवाहु का बद कर असुर विनाश का पहला शगुन किया विश्वामित्र के आश्रम में मनिजन की रक्षा कर परित्राणाय साधुनाम की पुष्टी किया श्रापित अहिलिया को तारकर अपने तारनार होने का प्रमान दिया है मिथिला में शिवजी का कठोर धनुष सहज भाव से भंग करने पर उनका परम शक्तिशाली होना सर्व विदित हुआ फिर हुआ जनकननिनी सीता के साथ मंगल परिणे परिणे अर्थात विवाह विवाह का परियाइबाची शब्द है दायत्व दायत्व कांधों पर पढ़ते ही बालकांड स्वतेह समाफ्थ हो जाता है यहां बालकांड का आपचारिक समापन कर आईए आयोध्या कांड में प्रवेश करें आल सोय कंथे गरल नाग वक्षे विभूशित अत्यद्भुतं पाहे मामा शुतोशं वर्परशुभव प्रदतम युगपदांबुज सुख प्रदयशब प्रदतव युगकरांबुज करुणा जले सिक्ट शुब युगद्रिगांबुज पुरुवासरिदयांबुजे सीताराम हर्ष नराज तिलक सुनकर नहीं विशाद बन गमन पर समभा वस्कित निरलिर्टं मेरा घब कुरुकुरु किपांबुज जामल बर्ण को मलांगम वावांगे सी अशोबितम। बाणपूरित धन शहस्ते रगुखुलनात नमाम्याम। जहां श्रीरामजी हैं वहां धर्म जहां धर्म है वहां सुरक्षा जहां सुरक्षा है वहां अभय जहां अभय है वहां शांती जहां शांती है वहां संतोश और जहां संतोशी आत्माय निवास करती है उस पुणियमई नगरी का नाम है अयोध्या श्री रामचंद सुभाव से ही आनंदकंद सबको सुख देने वाले आज उन्हें सुख देने वाली साक्षात भगवति सीता उनके साथ सब्त बदी करके उनके नाम का सिंदूर अपनी मांग में भरके उनकी जीवन संगनी की रूप में मिथला से अयोध्या चली आई है और सा में तीन भ्राताओं के लिए उनकी वध्यों के रूप में अपनी प्यारी प्यारी तीन बहनें भी लाई है चारों यूगल मूर्तियों के दर्शन नेत्र यूगल के लिए परम सुखदाई है महाराजा दश्रत के जीवन से पुत्रियों का और माताओं के मन से पुत्र वध अधुआ का भाव सदा के लिए मिठ गया अयोध्या नगरी की सीमाइं हो सकती हैं परन्तु अयोध्या निवासियों के आनंद की आज कोई सीमा नहीं ओ चारों भ्रात बधूटिया लेकर जब से लोटे हैं अपनी घर ओ रेन दिवस आनंद घन बरसें सब करिदर प्रेम तर सरसें ओ औरी धिसीति आचल भर भर कर देती फिरें सुख संपति घर घर ओ अपलक जन सी अराम निहारें युगल मूर्थि पर जीवन वारें श्री संपन्द हुआ अवध पाकर सीतामात वहां अभाव की पैठ कांद जहां लक्ष्मी साक्षात श्री संग है श्री नात भक्गन महरानी कोशल्या के महल के मधुमय परवेश में घड़ी भर को चले अंगना में कंगना चूडियां नूपूर का मधुमय स्वर सुना आनंद दश्रत जीने चोथे पन में पाया चोगुना निजपुत्र बदों पर निछावर आज तीनों रानियां घमरों के मुख से सुन रहे हैं पुष्प प्रेम कहानिया बच्पन यौवन वार्धक्या ये सब गतिमान समय के पिथक पिथक नाम हैं आज महाराजा दश्रत का समय भी बढ़ते बढ़ते उन्हें सोथापन पार होने के कगार पर ले आया है महाराज श्री ने राजकाज से अवकाश रहेंड करने का मन बनाया है श्री राम उनके उत्तराधिकारिय हूं इस निर्णे पर विचार विमर्ष करने के लिए अनेक राजाओं रिशिमोनियों विद्ध्वानों तथा मंत्री मंडल को बुलाया है यदि यह निर्णे महाराज अकेरे करते तो पुत्र के पक्ष में केवल एक विथा का होता इस पर सर्व साधारन का समर्थन प्राप्त करना राजोचित मर्यादा का पालन करना है पार हो चला है चोथा पन फ्रेत केश जलका है दरपन यह विचार करते अब राजन राम को सूपे राज सिंहा सुन मंत्रि सभासद और प्रजाजन भिन भिन नगरों के राजन दशरत का संदेश सुना कर मांग रहे सब कामत गुरुबर शुभ मुहूर्त मंगल लगन शुभ ग्रह योग मिलाए राज तिलक की राम के दीवुर सुतिथी बताए दशरत के संद सभी चाहें वे अबध के राजा बन जाएं रिभुवन जिन की रजधानी है ये रामायन स्री राम की अमर कहानी है ये रामायन स्री राम की अमर कहानी है गुरुदेव वशिष्ठ ने कोमल वानी में परिचारकों से कहा शीर सागर के निवासी नारायन के अभिशे खेतु सर्व तीथों का जलेकतित किया जाए अभिशिक्त करके युवराज को सिंग हसन पर स्थापित किया जाए पृधिवी पर राम राज की स्थापना हो, धर्म की संस्थापना हो, जनजन का कल्यान हो इससे अधिक मंगल में कार्य मेरे हाथों दूसरा नहीं हो सकता यह पृधिवी के लिए भी परम गौरव प्रदान करने वाला संबाद है राजा दश्रत के इस मनुरत का विधिना की अद्रिक्त सभी ने मुक्त कंट से अनुमोदन किया ओ समाचार बैला जन जन में हर शोलास सभी के मन में हूँ सबने दश्रत जी को सराहा यह निर्णे सब का मन चाहा हूँ सब उस दिन की राह निहारें सिंगा सन जब राम पधारें कैकेई को रामत प्यारें राम पे वो सरवोनी धिवारें दश्रत जी ने जब कही राज तिलक की बात सुनकर परमानंद से भर गई के कैमात यह शुभ शुभ संबाद कांदिया से बात कर लेकर हर्ष प्रशाद बहिर हमन दश्रत किया और हर्षाति रेक से भर कर कई कई ने नवरत नो काहार तुरत उतारा खंच से शुभब सरपरवार बोली येले मंतरा परन तुन जाने क्यूं और किस कारण से किया नहीं स्वीकार दासी ने उस हार को देखके ये व्यवहार रानी अच्छरज में पड़े मंतरा यदि इसमे दासी होती तो रानी के दिये हुए नौलखा हार को कंठ में जुलाकर सारी अयोध्या में नर्तन करती फिरती बहुमूल्य निधी का प्रदर्शन करती फिरती परंत वहतो देवताओं की कटफतली बने हुई है उसके बोल सरस्वती प्रदत्त भूमिका दैव प्रदत्त योजना नारायन प्रदत्त ऐसे में ऐसा करने के अतिरिक्त और वह क्या करें कैकेई को मन्थरा रही ये भेद बता राजन मीठा बोलकर कड़वा रहे खिलाए तुमको समझनाए मन्थरा बात को आगे बढ़ाते हुई बोली भरत और शत्रूग्न हैं दोनों ही न निहाँ राज तिलक की योजना ऐसे में एक चाल कोशलया की चाल कई कई सचमच कुछ नहीं समझ पा रही थी मन्थरा देव प्रेजिद बातें कहे जा रही थी राम राजा बनते ही भरत बनेगा दास तुम कोशलया की दासी बन जाओगी उसकी ही आज्यामान उठोगी बैठोगी और उसी की दया का दिया पेहनोगी खाओगी बैह गई यदि भावनाओं के प्रवाह में तो दिन रात बैची बस आसु ही बाहाओगी राज तिलक यदि राम का हो जाएगा तो भरत को राजा कभी देख नहीं पाओगी जैसे महाराज को मैं प्रिये मुझे राम प्रिये वैसे ही भरत मेरे राम को प्यारा है अग्रज प्रथम अधिकार होता राज का अधिकार लेना अधिकार नो हामारा है मंसरा अकेली एक तुही दिनो लोक में है अप्रिच का सिंधु राम लगे जिसे ठारा है मंद मती तेरे को वचन सुन लगता है नियती ने तीर तेरे सुमती पे मारा है रानी ने रोश में भखकर दासी से पूछा राज तिलत क्यों राम का तुझे को रहा दलाए बहुत नरगल बोलकर मत मुझे को भरमाए लूगी जीव खिचाय मुझे सूली दो चड़वाए मुझे से मेरे भरत का अहित न देखा जाए सोचू कोई हुपाए अरी गुरुपा यदि राम का राज तिलक तुझे खल रहा है भरत के लिए मन जल रहा है तो उपाए भी तू ही बता मन्थरा देव प्रेरित कुभुधि को यू उपयोग में लाने लगी हित भरत का है क्या करने में रानी को यू कि सुझाने लगी दोवर के लिए दशरत की दिये बचनों की याद दिलाने लगी कई केई भी धीरे धीरे उसके प्रभाव में आने लगी देव योजना बनाएं सरसुती सहायता करें तो सफलता में संदेह कहां रह जाता है अंगों से आभूशन उतार वह कोप भवन में जा बैठी दिखरे के शोर मलीन वस्त्र कुछ अदभुत वेश बना बैठी यह गशा देखकर दशरत जी पर जैसे उलका पात हुआ जड़ हुए चरण और कंठ शुष्क मन चिंतित कमपित गात हुआ दशरत जी समझ नहीं पा रही थे कि रंग भवन की नायका को भवन में क्यूआ बैठी है उन्हें सर्वधा तुष्ट करने वाली प्रेकारणी रुष्ट क्यूं हो गई है क्या कोई अपूर मांग उसे यहां ले आई है या विधना ने नई यूजन बनाई है वे लगे पूछने रानी से क्यूं ऐसा वेश बनाया है किस कारण है मन खिन प्रिये तुमें किसने दुख पहुँचाया है कहो किस निर्धन को राजा कर दूँ किस राजा को दीन करूँ तुमें किसने रुष्ट किया भोलो मैं किसको जीवन हीन करूँ दशरत जी के पूछने पेवे हैं उच्तर को रही कंठ में रोके हाथ से हाथ कस परश किया तो हाथ जटक दिया निष्ठूर होके काम ना आई कोई मनुहार तो अंत में बोले धीरज खोके राम शपत सब तुम पे निछावर चाहो जो मांग लो निर्भय होके पहले जैसी सजो समरो फिर चाहो जो मांग लो निर्भय होके राम बहुत प्रिय दश्रत जी को राम की शपत नहीं साधारन यह वेश्वास लिये मतिमंद लगी करने आभूशन धारन दश्रत के दिये आश्वासन ने कर दिया हर शंका का निवारन मांगने में है विलंब नहीं वर पाने में कोई विलंब का कारण राम शपत ने कर दिया मानू मन की हर शंका का निवारन कै कै यू प्रस्पत हुई कर दोले सिंगार भिलनी जू म्रिग के लिए अंदा कर तया नेन बेन और सेन से त्रिया सुलब रच स्वांग चतुराई छल से रही दशरत से वर्मांग नहीं दुराग्रह साधिकार करती धुन वेदन दो पहला वर्दान भरत को राज सिंगासन कर्म निष्ठ है भरत आचरन से है यूगी राम को भी इस निरने पर आपती ना होगी महराज मैं जानती हूँ रगुवंशी प्राण हारते है बचन नहीं हारते यही विश्वास रखकर दूसरा वर्दान भांग रही हूँ राजन चोदे वर्ष का राम को दो भनवास रहना तापस विश में वर्जित नगर निवास कई कई ने निप पर किया कथिन कुठारा घात चिन्तन ग्यान और चेतना हुए बिलुप्त हठात सोचत पार नपावे यानी किस दिन का बदलाल यारानी आशात अरु था भरने वाला उसे समूल नश्ट कर डाला घात किया निर्ममन ऐसे बाज बटे रुपे जपटे जैसे सह में दिप कुछ कह नहीं पाएं बरक पात्र को दे पच्चताएं दशुरत जी के मोन पर भरवानी मेरो चुन चुन कर देने लगी उलाहने और दोश क्या नहीं बरत सुपत्र तुम्हारा राम को चाहा उसे बिसौरा मेरे वर देने में उदासी क्या समझा मुझे को प्रत दासी सोच समझ कर ठावर देना समझे थे मांगूंगी जबेना या तो अपने बचन निभाओ या जग में अपकी ती कमाओ हाँ बोलो या ना कहो किंतु रहो मतमोन दोबर के लिए जनम भर मुहता के गांपोन कई कई का रुख देकर दश्रण जी कोई समझ से देर न लगी वर दिये बिना अब मुक्ती नहीं बचने की कोई युक्ती नहीं विधना ही आज रिसानी है ये रामाएंशी राम की अमर कहानी है ये है रामाइन श्री राम की अमर कहानी है विधिना की अंतर ने हित लीला कुछ और है मंध्रा ये कई दश्रत ये तो किवल उसके महरे हैं कई कई सजीव निठुराई तनिक दया दश्रत बिनाई देती रही अप जात की धमकी निप के मन बिजली सी चमकी रहे भोर तक दोनों लजे कैसे भी न समस्या सुलजे कै कैने वहबान चलाया जड़ुई बानी निर्बल काया सूर्योदै होगी गया जागा नगर समस्त दश्रत के दर्शन बिना जन जन किन्ता ग्रस्त राज काज की पूछने करने निच्य प्रणाम महल में आकर सुमन्त जी की संदेह जनित चिंता और भी बढ़ती जा रही है महल तथा परवेश भया वे है कैकेई का वेश भया वे है सुद बुध ज्यान चैतना खोकर भूपती पड़े भूमिगत होकर भेद दूर बुधी की पकड से मानुवरिक्ष उखड गया जड़ से कोई कुछ बोले न बताए यह रहे स्य बढ़ता ही जाए सुमंत्र के जिग्यासा भरे प्रश्ण को पढ़कर वह कहने लगी नहीं भोजन विश्राम नहीं नहीं हास्य नहीं बैना राम की सुधि में विकल रिप जागे सारी रैना जाओ सुमंत्र तच्छण जाओं दश्रत की रांपु ले आओं ये मीन है और वो पानी है ये रामाइन श्री राम की अमर कहानी है ये है रामाइन श्री राम की अमर कहानी है चत्र सुमंत्र ने जान लिया कै कैई नहीं ये कुछाल चली है राम का राज तिलक होगा यह सुनकर वो सरवांग जली है किन्तु सुमंत्र समझ नहीं पाए किन्तु सुमंत्र समझ नहीं पाए देवों की रणनी चिपली है दशरत को चलने वाली रानी की मतिविध नाने चली है कोप भवन में बैची हुई कै कैई की मतिविध नाने चली है सुमंत्र जी ने आज से पहले न ऐसे दशरत जी देखे थे ना ऐसी कई-कई कई-कई के कई-कई रूप जिन पर दशरत जी बलिहारी जाते थे आज का रूप और वेश उनसे सर्वता भिन था जिसे देखकर सुमंत्र जी का मन अत्यंत खिन्न था सुमंत्र जी को जिन देवी देवताओं के सुमंत्र स्मरन थे वे उनका जाप करने दगे ताके उन्हें जिस अगठन के घठने की आशंका है अभेटर जाए महाराज की दुर्दशा देख तो था कई कई का आदेश सुन सुमंत्र जी चल तो दिये परंद राम के कक्ष की ओर सुमंत्र से एक भी पाउँ धरा नहीं जाए अटके हों यदि कंच में बोलतो केवल जिवा कैसे बुलाए दशरत जी की दिन दशा जो देख के आया वो कह नहीं पाए किस स्थिती में किया मरण पिताने सचिव बताने में सक चाए कैकेई की कुटिलता दिपकी दुरबलता बरनी नहीं जाए सुमंत्र राम के कक्ष तक पहुँचतो गया है किन्तु किन कर्तव या विमूड सा खड़ा है रघुकुलमनिराम का सुमुत निरक क्या कहने आया भूल गया संकुचत भाव से राजाग्या दी राम को फिर मंत्री ने सुना संकुलित राम मंत्री के संग पगधर पे चले हसंयत से ये देख के जन जन चिंतित है बस राम ही परिचित आगत से महाराज अश के पुत्र तीन रानियों के पति चार पुत्रों के पिता अवत के कर्णा धार क्या यही दशरत है वह सूर्य वन्ष का सूर्य प्रकर निस्टेज भूमी पर बड़ा हुआ दशरत की यह दुरदशा देख आशर्य राम को बड़ा हुआ गतिमान जो सिंग समान रहा आज उसकी ही गतिवाधित क्यूं जो देवासुर संग्राम लड़ा वो जित संग्राम पराजित क्यूं राम जी कभी जाल में खजे विवश्पिता तो कभी जाल विछाने वाली निर्दई माता को देख रहे हैं अंतर में ज्वाला मुखी लिये आँखों में भर कर अंगारे कैकेई सनमुख यूं बैठी यूं कोध स्वयम काया धारे कभु आद्रचित कोमल सभाव विद्वाणी में यूं पूछ रहे मैं यत्न करूं दुख कम करने का दुख क्या है यदि कोई कहे दुख इनका सबसे बड़ा तुम पर अधिक सने है चाण रूप हो राम तुम दश्रत के बल दे है मोह कश्ट का गेह कई कई ने कहा के देवासुर संग्राम में दिये हुए थी दश्रत के कोश में मेरे दो घरदान मांग लिए मैंने वही आज सुख सरजान दुभी था में श्रीमान दैव प्रेरिता कहके अपने पक्ष में बोलती जा रही है राम संयत होकर सुन रहे है राम तेरे लिए चोदवर शोका वनवास। मैंने जो मांगा तो गई मुखडे की लाली रे धरत के लिए मांगा अवध का राजबार मांग एसी कोन सी थी अजब निराली रे मैंने तो सुना सारा घुबंचियों ने प्राण देके दिये हुए वचनों की आन सदा पाली रे तेरा राजा की जीवन नहीं आटूबेगी जो तूने नहीं सूच संकोच के भवर से निकाली रे दाईव ने केकई को कैसा निर्भीक बना दिया है उनके चरित्र में आमूल परिवर्दन ला दिया है तभी तो ऐसा कह रही है ओ तेरा मोह तष्ट का आरण तू ही कर अब तष्ट निवारण ओ राजा क्या पड़ शेश चुखा दे बुझ ते दीपती जोती बढ़ाद ओ वन को जा पन के सन्यासी हो नामत कहीं नगर निवासी ओ व्रत लेकर बोलन कर व्रत का निशकन तत हो राजभरत का माता अब मेरा मनोभाव सुनों कुपुत्रो जाये क्वचिदपी कुमाता नभवती अर्थात पुत्र कुपुत्र हो सकता है माता कदापी कुमाता नहीं हो सकती और फिर मैं तो बालेकाल से ही तुम्हारे सनेहका पातर रहा हूँ और ये भी भली भाती जानता हूँ कि तुम मेरा अहित चिंतन स्वप्न में भी नहीं कर सकती मेरा मन वन गमन का तनिक भी विरोध नहीं करता वरन मुझे तो इस बात की पसंदता है कि जो सौभाग्य आयू के अंतिम चरण में प्राप्त होता है वह तुम्हारी अनुकमपा से इसी चरण में प्राप्त करने जा रहा हूँ सुन माता तुने कही ममहित की हर बात आज्या देवन गमन की व्यरत विकल है तात मेरे दृष्टी और मेरी समझ में पुत्र वही बड़ भागी अनमन और बचन से जो पितु मातु चरण अनुरागी पिता और माता को मैं शिव पार्वती सम्मानूं उनकी आग्या उनकी इच्छा को सर्वों पर जानूं भरत को देख अवद का राजा जो आनंद मिलेगा तेन लोग का राज भी मुझे को वो आनंद न देगा नहीं इतना कृतक न जो तेरे रिल से आँख चुराग तुझसे मिला अपार स्नेहमा किस कारण विसराग गुरु अशिष्ठ की गण नामे थी शत प्रतिशत सचाएं जो शुभते थी शुभकार यहे तो शोधे थी वह अब आएं बेत न जाए बेला संत मिलन की असुर दलन की मात पिता दो शिग्र विदा मुझे गोध पुकार वन की दर्शत जी ने विधना के प्रभाव के कारण कैके के दवाव के कारण रगवशियों के सभाव के कारण और आत्मवल के अभाव के कारण राम जी को वन जाने की आग्या तो दे दी अब अपने वन्ष के अधिश्ठाता सुर्य देव से उदय न होने की प्राथना कर रहे हैं वे जानते हैं कि कल का सूर्य यदि उदय हो गया तो ये उद्या में चौदह वर्ष के लिए अंधकार छा जाएगा और उनके प्राणों का आधार डगमगा जाएगा इसलिए वे अशक्त होकर शक्ति मानों की शरन में आवेठे हैं दशरत यह विनती करें ब्रहमा से कर जोड़ ऐसी मत्य दो राम को जाए न बन ग्रिह छोड़ ओ आशुतोश में तुम्हें मनाँ जल प्रिय जल नैनों का चड़ाँ ओ राम करिदय प्रेर ना भर दो मेरे वचन से मुक्तु से कर दो ओ दोश्वचन खंडन का शंकर लेता हूं में अपने सिर पर ओ चाहे अप यश्च जग में कमाम तन तज भले नर्क में जाम ओ जी सकता तुस सेह दुख सेह कर जीना कछिन राम बिन रहे कर ओ राम जन्म का हे तु पूर्ण कर शिग लोट आऊंगा पितु वद तात पूर्वजों के सुने जितने पुण्य प्रसंग कभी किसी ने भी दिया वचन किया नहीं बन कट जाएगी शेग्र अवधिवन की कर बचन भंग मुझे गुरुजन की मर यादा नहीं घटानी है यह राम एंशी राम की अमर कहानी है यह राम एंशी राम की अमर कहानी है श्री राम प्रण को प्रानों से अधिक महत्त देने वाले रखुवन्ष के वंशज हैं वै मानव रूप में पिता का वचन निभाने दैव प्रेरिता माता को सुख पहुचाने नारायन रूप में भूदेवी तथा देवों के संकट मिटाने पूर्व निर्धारित लीला रचाने वनकी और चले हैं सुख के दिन कितने शीघर ढले पर आस मिटी सब सपन जले चाहे मानव हो या इश्वर हो पर कर्म की गति टाले न टले तापस वेश बना करवन को चले है राम रघुराई पित का प्रण पूरण करने में माके वचन पालन करने में तनिक नजेल लगाई तापस वेश बना करवन को चले है राम रघुराई राम सिया की सेवा रक्षा करने को पूत्र सुमीताने सूपा लखन कवच बन संग चलार सीता संग चली बन चाया बोली सुमीत्रा लखन से अब तेरे राम पिता सिया माई तापस वेश बना करवन को चले है राम रघुराई रभु पोशल्या के द्वार खड़े वन गमन की आज्या मांग रहे निज पीर नयन का नीर छुपा मा दे के विदा रघुवर से कहे वन में सिया को जतन से रखना जनक दुलारी को जतन से रखना राम लखन दो भाई तापस वेश बना करवन को चले है राम रघुराई पित दशुरत के प्रान चले है माता के अभिमान चले है सुख आनंद अबध के जन जन के भगवान चले है रोके रुके नहीं राम तो संग में सार्ययो जब आई तापस वेश बना करवन को चले है राम रघुराई पित का प्रण पूरन करने में मा के वचन पालन करने में तनिक ना देर लगाई तापस वेश बना कर वन को चले है राम रघुराई संग में लक्षमन भाई चले जान के माले पथ में जब तमसा घर आया तब राम जी ने तमसा नदी के तट पर आश्रे लिया संग आयस नहीं जनों को बहु प्रकार समझाने का जतन किया राह चलने का श्रम राम विरह का शोक तथा देवताओं की माया ने राम प्रेमियों को निद्रा की चादर उढ़ा दी दो प्रहर रात्री व्यतीत हो जाने पर प्रभु सुमंत्र जी से बोले हम यदि अभी नहीं चले तो कदाचित कभी नहीं जा पाएंगे आर्य रत्को ऐसी चतुराई से हां किये कि पईयों के चिन्हों से दिशा का बोध न हो सुमंत्र जी वचन परायन होना बड़ी बात है परन्तु आत्मिय जनों का स्निह खोना उससे कहीं बड़ा अभात है रात्री ढल गई सूर्योदे हो गया और अयोध्या में चा गई चोदेह वर्षों के लिए घंगोर निशा शिंग वेर पुर है बसा गंगाजी के तीर पहुचे यहां सुमंत्र संग सिया लखन रघुई गंगाजी के तीर जब सुना निशादने की रामजी पधारे रामजी पधारे सिया रामजी पधारे पूलना समाया अनंद के मारे जब सुना निशादने की रामजी पधारे बंधु बांधव संग गुलाके फल पुलों से ठाल सजाके प्रभु के समीप आया जंगा गिनारे राम लखन सीता की आरती उतारे बोला तुम्हारे भक्तों की नहीं गिनती छोटा सा दास करे छोटी सी भिनती शिंग वेर पुरमाही पधारो राजपाट स्वामी सी कारो तुम रेसने हसे मन ये डोले धर्म विवश हो पर यू बोले नगर्वास वर्जित है नगर्वास वर्जित वन धर्म में हमारे मान दिया तुमने हम रेनी है तुम्हारे कंद मूल फल कर ग्रेहन सान जुसिय के साथ दूर नगर से तरकले रेन विटाई नात ओ भोर भय बोले रघुराई मित्रब के वट देह बुलाई ओ जो अपनी नईया में बिठाव है गंगा पार हमें पहुचाव है श्री राम के पास श्रय का अक्षय भंडार है जिसे वे अपने संसर्ग में आने वालों को उदार फिदय से बाटते चलते हैं जो स्वयम प्राणियों को भवसागर से पार कराने वाले महानाविक हैं उन्हें अपने ही चलणों से प्लावित गंगा पार करने के लिए आज एक केवट की आवश्यक्त पड़ी है यह प्रसंग श्री राम और केवट के आध्यात्मिक संबंध का परचायक है यहां राम भगवान बनकर केवट को आग्या नहीं देते अपितु एक पठिक की भाति गंगा पार करा देने का आकरह करते हैं यदि कोई जब तब किये बिना व्रत उपवास रखे बिना वेद पुरान पढ़े बिना परमात्मा को सहज रूप से पा जाए तो उनके धाम जाने का अफसर कहा छोड़ेगा केवट ने प्रभू से कैसी चतुराई से सुधा किया तनिक आप भी सुने आज्या पाए निशाद ने केवट दियो बुला पर केवट ने राम को दी यह मांग सुनाए पहले चरन पखारूँगा उनकी रजगो जारूँगा पान करूँगा चरन आमरिक नाव पे तब बैठारूँगा ऐसा कहते हैं सब लोग के जादू भरी पदरज है तुम्हारी इस बदरज पास परश हुआ तो मौन शिला बनी सुन्दर नावी मेरे पास है बस एक नईया सारे कुटुंग की पालन हारी ना हो बनी यदिनार तो आएगा मुझ निर्धन पे संकट भारी एक नारी का कचिन है पालन कैसे पालूगा दो दो नारी केवट प्रभ के पाउं पखार नहे तु कठोती में जल भर लाया पाउं पखार पी आचर नामृत फिर प्रभ को नौका में बिठाया गंगा पार पहुँच कर जब गंगा पार पहुँच कर जब उत्राई देने का अब सर आया देने लगी वैजे ही अंगूठी तो नामे सर के वटने हिलाया सुनू मेरी बिन की राम सरकार राम सरकार शिया सरकार नाई धोबी धी मर के वट और लुहार सुनार हर एक दूजे से ले नमजूरी जिनका एक व्यापार मैं नदिया का के वट तुम भव सागरतार नहार राम प्रभू मेरी मजदूरी तुम पर रही उधार आउ में जब घाट तुमारे कर दी जो बेडा मेरा पार सुनो मेरी बिनकी राम सरकार राम सरकार सिया सरकार के वट ने जो मांगी उतराई मन ही मन प्रण की अरगुराई उतराई अवश्य चुपानी है ये राम प्रण शीराम की अमर कहानी है के वट को वचन देकर मुस्कुराते हुए विदा लिखकर सिया सहित वन मार्ग पर चल दिये युगल किशोर भोल या संग निशाद भी बधा लेह की डोल सानुज सिया सहित रगुननदन गंगाजी का करके बंदन भरद्वाज के आश्रम आये मुनि को बिन ये प्रणाम जनाई रिशिन प्रभु को रिजय लगाया अकत्निय परमानंग पाया कुशल पूछ आसन बैठारे पद पूजत मुनि भैस भारे कंद मूल फल परस कर खत प्रसन रिशिराद ज्यान ध्यान टप जोग जप सफल भै सब आज करुन से सत्संग प्रभु किय तोरेन प्रवास तंद्रा आवस्था में हुआ आध्यात्रिक आभास ओ प्रात नहाय उर्ण्यत्रिवेनी सर्तात्रय मुद्मंगल देनी ओ राम प्रयाग महात्न बखाना तीथे पर यह सरस सुहान ओ नाम प्रयाग यज्य हुए अगणित्र कन कन मन्तों से अनुबुंजित्र ओ तीथे श्वर की मह मागा कर आश्रम में उन्याय रगुवर शुभाशीश मुनिराज से मांग रहे जगदीश पूछ रहे वनवास को जाएं कहा मुनिश मुनि बोले तुम में जगत बसा तुम विद्यमान सर्वत्र सदा तुम को क्या राख सुझानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है ये रामायन सीराम की अमर कहानी है मुनिवर भरत द्वाज के कथन में कोई अतिशय योगती नहीं थी सारे पंथ श्री राम जी के पिंड से निकल कर पुने वसी में भी रिन हो जाते हैं मुनिवर भरत द्वाज ने चार सो योग य ब्रहमचारियों को परब्रहम की सेवा में भेजा जिने राम जी ने यमना तट पर पहुँचकर विदाई दी बास का बेड़ा लखन ने यहां किया तयार छोटे के श्रम से बड़े उतरे यमना पर यहां श्याम वर्ण राम जी ने श्याम वर्ण यमना में सब के साथ स्नान किया यमनासनान के फलस्वरू रामजी की भीट एक अलोकिक तापस से हुई कोई उसे ध्यानस्त तुलसी दास पताता तो कोई अनुमान कर अनुमान कहता तापस ने लक्षमी नारायन तथा शेश रूप को दंडवत प्रणाम किया निशाद का प्रतिप्रणाम ग्रहन कर वे वहीं अंतरधान हो गए ना इतिपूर्व न ततपश्चात उन्हें किसी ने देखा अब रामजी ने सखा भाव से स्नेह सिक्त स्वर में समझा कर निशाद राज को भी विदाई थी राम लक्ष्वन सीता रूपी त्रिवेणी जिस पच से प्रवाहित होती दर्शक गण उसके अमरिद सेलिल में सनान करते जाते वरिद उनकी कथा का बखान करते जाते श्टोता रस्पान करते जाते राम जी प्रयान करते जाते एक मेला सा लगा रहता राम लक्ष्वन सीता की चारोगोर कोई विदी की निश्टोता पर खेद प्रकट कर कहता कि कैसे सुकोमल चर्णों को भेज दिया कंटक भरे मार्ग पर चलने को कुछ दर्शक अपने भाग्य की सराहना करते हों कहते कि यदि इन्हें बनवास न दिया जाता तो हमें इनके दर्शनों का अलभे लाफ कैसे होता अब श्री राम अपनी कथा के रचाईता रिशी वालमी की के आश्रम में आप पहुँचे अपने कावे के पात्रों का धर्शन कर रिशी ने जो आनंद पाया उसका वर्रन कौन कर सकता है प्रणाम प्रति प्रणाम की शिष्टा के पश्चाथ रिशी ने अतिति सत्कार किया उन्हें यथा स्थान बिठाया तथा कंदमूल भलका आहार कराया तनिक विश्टान तिले कर रामजी बोले हे महा मुने आप त्रिकाल दर्शी हैं विश्व आपकी हथेली पर रखे हुए बेर के समान है अपने वनवास का कारण कहकर हम आपका समय नश्ट नहीं करेंगे इतना कश्ट अवश्य देंगे कि हमें वह स्थान सुझा दें जहां रहकर हम अपने वनवास की अवधि निर्विग्न ब्यतीत कर सकें मनिवर ने प्रशन के उत्तर में प्रशन करते हुए पूछा प्रभू पहले तो आप मुझे वह स्थान बताएं जहां आप नहीं हैं फिर भी आप पूछते हैं तो सुनिए जिन श्रोताओं के कान आपका कथामरित पान करते नहीं भरते जिनके नयन निरंतर आपके दर्शनों के अविराशा करते हैं जिनकी नासिका आपके विग्रह पर चढ़ाए पुश्मों की सुरभी आग्रान करती है जिनकी चर्म की जिववा आपके नामों चार से स्वर्ण मई हो गई है जिनके कर योगल स्वप्ण में भी आपकी सेवा में संलगन रहते हैं जिनके चर्ण आपके तीर्थों में भरमन करते नहीं धखते जो जाती पाती धन धर्म बढ़ाई प्रिय परिवार सुख देने वाला घर इन सबसे विरत्थों कर केवल आपके चर्णों में अनुरत्ती रखते हैं जिनके मन में काम, क्रूत, लोग, मोह, मद, मद, सर, राग, द्वेश, दंभ और नमाया है आप सीता लक्ष्वन सहित उन्हीं के रदयों में निवास कीजिए वही मंदिर आपके योगे हैं श्री राम मुनिवर के स्नेह पगे वचन सुनकर बोले उन सब कुलों से मंडित तपो मूर्तितों केवल आप ही हैं जिनके दर्शन मुझे देवी सीता तथा लक्ष्वन को न जाने कितने पुणियों के फलस्वरू प्राप्त हुए हैं अब कृपा कर भौतिक निवास है तू कोई लोकिक स्थान बताई है मुनिवर ने वहस्थान सुझाया जिस पर है देवों की चाया चित्र कूट रमडी यसुहावन मधुर मनोहर परवत पावन चित्र समान सुसद्जित सुन्दर चित्र कूट सुखदाई नए सरगिक सुन्दर यनियारे सिया संग रघुराई पयत स्विनी के तीर लखन ने परण कुटी शुब चायी बन कर भील की रात देवगन लखन को वे सहाई प्रग्विति के अंक में दिन लगे कटने अब अधी लगी वनवास की घटने शिंग वेरपुर लोटकर निशाद ने देखा कि समंत्र जी को जहां छोड़ा था वहीं बैठे अर्धविक्षित अवस्था में अपने आप से बाते कर रहे हैं महराज ने कहा था कि राम लक्ष्मन सीता को थोड़ा सा वन भ्रमन कराकर अयोध्या लोटा राना इस प्रकार रगुकुल का प्रण भी नहीं तूटेगा और मेरे प्रांधन भी मेरे पास लोट आएंगे अब सुमंत्र जी अकेले अयोध्या लोटने का साहस नहीं जुटा पा रहे हैं वे विरह भार से अचेत हुए जा रहे हैं घोडे दक्षिन दिशा की ओर देखकर हिन हिना रहे हैं अरत को दश्रत जी की ओर ले जाने में सकुचा रहे हैं निशाद को सुमंत्र जी की दशा देखकर आंतरी के विशाद हुआ। उन्होंने अपने चार सोयोग्य सेवकों को मंत्री के साथ अरित पर बिठाया। वे चारों सेवक मानों धैर्य, सांतोना, साहस और आत्मबल के प्रतीक थे। सुमंत्र जी का विशेश ध्यान रखकर उन्हें आयोध्या पहुचाकर श्रिंगवेरपुर लोटाए और सुमंत्र जी। लिये घोर निराशा गानिक शोभ दुख मन में वे जैसे तैसे पहुचे राज भवन में वहां प्रश्न भरी दृष्टियां पुठी मन्त्री पर सब पूच रही कहां सीया लखन कहां रघुवर। प्रश्न भरी दृष्टियों से दृष्टी बचाते हुए बोजल से चरंग बढ़ाते हुए। सच्चिव भूप के कक्ष में आए संग संदेशा राम का लाए राम लखन सीय को कहां छोड़ा कहां से रत फिर अवध को मूड़ा थोड़ी थोड़ी कथा सुनाएं रुक रुक आगे बढ़ते जाएं भावों में डूबें उतराएं अपनी दशा राजा से छुपाएं दशुरत जुन को था लगा सुत्विछोह का तीर सब बृतांत सुनने लगे लिये नयन में नीर जब ततम रात सोए तमसा के तट पर दिरतम रहते ही चले वहां से उठकर आए थे जो संग में उनको सोता छोड़ श्रिंग वेर पुर आ गए स्वजनों से मुखमूर रुक जाओ प्रभु रात ना करता रहा निशाद वेह भी लेकर रह गया मन में विरह विशाद मुझे को व्याकुल देखकर बोले नहीं राम ले याओ संदेश ये व्यच्चित पिता के नुम ओ चिंता सिया राम लक्षमन की करन बढ़ाए पीडा मन की ओ छोड़े यदि पतवार की वैया कैसे पार लगे फिर नहीं या ओ पितु पर आश्रित है माताएं स्थिर रहकर उन्हें धीर बनाएं ओ मम संग लखन शेश अवतारी महलक्ष मीसिय जनक दुलारी ओ आपके पुण्य प्रताप किछाया क्रिपा अनुग्रह लेकर आया ओ आपका आशिश कवच बनेगा वन में सब विधी कुशल रहेगा रगवर का सुनकर संदेश बेसुद होने लगे नरेश राम राम हा राम कहे राम राम हा राम रान त्याग पितु राम प्रिय गए राम के धाम सीय राम के बिना भवन सून दशरत बिन सिंगा सन सून उजडी उजडी रजधानी है ये रामायन शी राम की अमर कहानी है ये रामायन सिय राम की अमर कहानी है चड़ा रहे थे सूर्य को अर घ्राम भगवान इतु दशरत महराज का सहसा आया ध्यान ओ आज किति जाने क्या बोले मेरा मन अधीर हो डोले ओ आशंका से हो आशंकित सहसारे दय हो रहा विचलित श्री राम की आशंका मिठ्या कैसे हो सकती है उन्हें चित्रकुट में छोड़ कथाब अयोध्या आ गई है शत्र गुन भरत ननिहाल में जाकर धाम अयोध्या लोटाए वन गमन राम का मरन पिता का सुनमन ही मन पच्छताए अपने पुत्रों की अनुपस्थिति में महारा जाने प्रान तजे हम भाग यहीन अन्ति मुक्षण में तुलसी दल भी उन्हें दे न सके फिर भरत पूछते के केई से कारण पित के मरने का क्या भेद राम लक्षमन सीता के विपिन गमन यूं करने का कहने लगी ऐसे बचन नैन में भर भर कर आंसु जूठे जो बचन भरत के भावुक मन में इक्षण शूल जैसे भूटे मैंने अपने दो बचन दशरत के लिए मांग राज पाट देरे लिए राम है तू ग्रहे जाग लिए दू बचन मांग काम कर गई बुद्धी मन्तुरा प्रेरिच तेरा राश्तिलक होना था निश्चित बोली राम व्योग में भूप गए सुर्धां राजन के यूं निधन से आधे रह गए कां बिगडे बन पेकों भरत जी क्रायत अर्ध विक्षुप्त से होकर कई कई से कहने लगे पूज पिता दश्रत जी मेरे राम लखन प्रियब्राता पुण्यो दैसे पाई मैंने सिया भगवती मां था मिली अयोज्या जन्म भूमी और गुर वशिष्ट के जैसे तेरे गर्भ से जन्म लिया ये पाप कौन से ऐसे प्राइश्चित अब यही है मेरा परित्याग करता में तेरा तेरी भी ममता करसेगी मा संबोधन नहीं सुनेगी भरत जी जन्म दाइणी माता का परित्याग कर निरापद आश्रे दाइणी माता कोशल्या की कख्ष में आई तो माता ने कहा फुत्र अब पिता के अंतिम संस्कारा कांख्षित शरीर को और प्रदिक्षा न कराओ अब तुम ही तो हो जिसे राम का दाई तुने भाना है जहां पिता महराज का पार्थिव रखा शरीर वहां अंतिम संस्कार को पहुचे भरत अधीर जीवन के इस महादर्शन से मुख नहीं मोडा जाए हो मृत्यू तो है धुब सत्य में हर मृत्यक यहीं समझाए हो जीवन के इस महादर्शन से मुख नहीं मोडा जाए हो कितने दिन तक दशरत का तन पेल में रखा डुबाए हो चार मुत्र पर एक निखट नहीं सत्यक कौन कराए हो मृत्यू तो है धुब सत्य में हर मृत्यक यहीं समझाए हो जीवन के इस महादर्शन से मुख नहीं मोडा जाए हो चार दिशा में विजय पता का जो राजन पहराए हो काल से हार के यूं सोए फिर जागे नहीं जगाए हो मृत्यू तो है धुब सत्य में हर मृत्यक यहीं समझाए हो जीवन के इस महादर्शन से मुख नहीं मोडा जाए हो कुट्म कबीला मृत्यक से से अपनोंने निभाए हो पहले जला कर भस्म करे फिर जल में भस्म बहाए हो मृत्यू तो है धुब सत्य में हर मृत्यक यहीं समझाए हो जीवन के इस महादर्शन से मुख नहीं मोडा जाए हो जीव तो जग में आए जाए विधिका लिखा निभाए हो आत्मा के संग धर्म चले और कर्म ही अमर बनाए हो मृत्यू तो है धुब सत्य में हर मृत्यक यहीं समझाए हो जीवन के इस महादर्शन से मुख नहीं मोडा जाए हो भोनी को स्विकार कर भरत ने विधि अनुसार करद अपितु की देह का उत्रोचत संसकार महाराजा जीवन हीन हुए तत्कों में तत्कविलीन हुए पर की तिन जग से जानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है भरत जी पिताश्री को अंतिम विदाई देकर एकांत का आश्रे लेकर कुछ पल के लिए मौनधारन करके बैठे तो उनका ध्यान निर्प विहीन सिंगहासन अनात प्रजा तथा राम लक्ष्मन सीता विहीन अयुद्या पर किंद्रित हो गया वे विचार करने लगे जहां दश्रत नहीं लखन नहीं नहीं सीता नहीं राम ऐसे उजडे अब अध में क्या सुख क्या विश्राम राम मेरे अब लंब मुझे अब लंब वहां जाना है नेन मीर से चरन कमल दो शमा दान पाना है शमा प्रार्थना का विचार जैते ही आया मन में रुचिना तनिक भी रही भरत की सूने राज भवन में परजन पुरजन सचिव सिपाही लिए भरत हुए बन के राही ओ संग चली दिनों माताएं प्रियवर मिलन की ले आशाएं भरत के आद मन का जब निशाद को पता चला विशाल सैन्य साथ है सुना तो प्रोध से जला निशाद रहत कौन राम जी पे वार कर सके ये वो करे जो शिंग वेर पुर को पार कर सके वुड़ा एक निशाद से बोला भरत चरित्र को उसने खोला राम निश्ठ और लखन पिये सियका भक्त पवीत्र नहीं गूजार गुवल्ष में भरत तमान चरित्र व्रिध के मुख से भरत का सुन निशाद गुणगान रामान उज्ठ को रामसं दिया मान सन्मान किया भरत का सादर अभिवादन कर भरत में रघुबर के दर्शन नैनों में निशाद के पानी है ये रामायन श्री राम की अमर कहानी है निशाद राज राम जी के दर्शनों का लोभ संवरन न कर सके वे रामोर भरत के अपूर्व मिलाव के साक्षी बनने चल पड़े भरत जी के साथ चित्र कूट पहुचे भरत मल्डा किनी के सीर सारुज जहाँ विराज ते सीता संग रघुवीर सुनकर आना भरत का लखन को आया क्रोध दिया राम ने तब उने भरत के प्रतिये बोध राम लखन शत्रूखन से होंगे भरत अने प्रेम बूर्ति निस्वार्थ है भरत जगत में एक चित्रगूट नैसरगिक सौंदर्य का अधितिय धाम है हर्द रिष्य नैना भिराम है राम जी के समान तटस्त खड़ा है कामद गिरी गुहुराज निशात के साथ भरत जी यहां प्रवेश कर चुके हैं मन्दा किनी जो गंगा का एक और नाम है उसमें अवगाहन भी कर चुके हैं यहां देखने के लिए कितना कुछ है भरत जी की द्रिष्टी किन्तु राम जी को ही खोज रही है ऐसे जैसे अजस्त्र वर्षा होने पर भी चातक केवल स्वातिनक्षत्र की बूंद को ही खोजता है निशाद की पारदर्शी द्रिष्टी ने सघन बन के अंधेरे में एक अलोकिक उजारा देखा और बोला भरत जी हो ना हो वही है राम जी का अश्रम राम अश्रम में भरत ने यूही किया प्रवेश रिशी मंडल में राज ते देखे रमा रमेश गए शोक भैकलेश सीता संगयू सोहते रघुवर आनंद खंद ज्यान सभा के मध्यजू भक्ति सच्चिदानंद प्रणाम राघुवर प्रणाम अग्रज प्रणाम प्रभुवर दूर से राम के दर्शन करके भरत नम्रता स्वरमी भरके बोले करो दिन पर दाया रक्षमाम अक्रज रघुराय। भरत का स्वर लक्षमन पहचाना राम को करें प्रणाम ये जाना। भरत आगमन रभु को बताया उठी तुरंत भाय रघुराय। भरत बचसल राम जी की दशा कुछ ऐसी हुई। कहीं वस्त्र तरकश कहीं कहीं धनुष कहीं पान। भरत मिलन की व्यक्रता कहीं चरण कहीं ध्यान। भाता को बरबस उरसे नाथ लगाया। दूनों ने अनिर भचनी परम सुख पाया। यू राम से मिलकर शीतल हो गई काया। यू चंदन के संसर्ग ने ताप मिटाया। यू राम भरत का मिलन विहंगम। क्या गोर प्रेम का अनुपम संगम। एक पुर्शोतम एक ब्रातोतम एक सर्वोतम एक अन्योतम। अंतर में जो प्रेम समाहित। नैनों से ओ चला प्रभाहित। ओ यू प्रसन हुए मिलके भियोगी। यू परमातु प्राप्त कर योगी। स्नेही भक्त निशाद से मिले मित्वत्रां। भेटे सब लग-लग रिदय कर-कर विनय प्रणां। बार बार सीता की पदरज धरे भरत मस्तक पर। दिया मंधला शीश मात ने कर से मस्तक छू कर। जब यह अनुबव किया भरत ने सान कूल है सीता। भय संकोच गानी चिंता दुविधा से मन हुआ रीता। गुहराज निशाद ने राम जी को सुचित किया। गुरुव शिष्ठ के संग माताएं परिजन पुरुजन सारे। मुकदर शन की अभिला शाले आये निकट तुम्हारे। सीय के पास शत्र गुन को रख कर रगुवर सारंग पानी। ले लक्षमन को साथ चले करने सब की अगवानी। प्रथ महिं प्रणाम प्रभु गुरुव शिष्ठ को की ना। पुनिय था योग्य सन्मान सभी को दीना। कई के मां को पहले शीष जुकाया। निज सरल प्रकृति और भक्ति से उन्हें भिगाया। पद से लिपटे यूँ दो उब्राता। हर्ष विभोर सुमित्रा मां था। ओ कोशल्या माता को पाकर। चरण में सानुज बैठे रधुवर। ओ किये अरुन धत के पद वंदन। मिला अशीष ओ कीर्थी चिरंतन। ओ जो विशिष्ट गुरुजन द्विज आये। उन्हे रामजी आश्रम लाए। सवे नयकिया प्रणा सीता सुगुरुवशिष को सदा संग रहे राम आशिष मिला मुनींद्र से। अरुण धती के संग सीयवंदी मुनिपत्नियां। भर भर हिये भुमन शुभाशीष सबने दिये। ओ जब सासुन को बंदन आई। नैनमूद सीता अखुलाई। ओ महल में जिन सुहागन छोडा। बिछड गया कब उनका जोडा। ओ किन से पूछे कौन बताए। सब के सुमुक कमल मुरजाए। ओ सबको संबोधित कर गुरवर। शांत किया उपदेश सुना कर। मुनिवर ने घोशिक किया दश्रच का देहांत। सुनकर मरमाहत हुए लखन सिया सिया कांत। ऐसे विकल हुए जन सारे। यो निप आज ही स्वर्ग सिधारे। मुनिवर ने रघवर को बुलाया। दिन भर निरजर व्रत रखवाया। व्रत रखा केवल प्रभुजीने। साथ दिया पर व्रत में सभीने। भोर भय मंदा किनी तीरे। जुडे सभी जन धीरे धीरे। गुरु बोले तुम हो जेष्ट पुत्र रघुनंगन। पितु आत्म शांति केवे तु करो अब तरपन। जिस वेद रीति से समझाया मुनिवरने। वैसे ही पिता का शाध लगे प्रभु करने। गुरु को विनती भरत सुनाएं। ऐसा कोई जतन बताएं। जिससे राम अयोध्या जाएं। अवद निवासी राजा पाएं। वशिष जी ने कहा। सुनो भरत तुम और रिप सूदन। ऐसे निभाओ रगवर का प्रण। तुम दोनों बन में रह जाओ। राम लकन सिया अबध पठाओ। गुरुजन बुधुजन के गरे नहीं उत्री यह बात। और नहीं इस बात से थे सहमत रगुनात। जनक राज भी आ गए सभा मिलेने भाग। किया समर्थन सत्य का त्याग राग अनुराग। जनक जी के समर्थन से राम का मनुबल बढ़िया। दूपते को मानो इनके का आधार मिल गए। प्रियपुत्र व्योगन सेह पाने पर दशरत ने तन प्याग दिया। और पित के वचन निभाने को शीराम ने भी वनवास दिया। वचनों पे लुटाएं प्रान ये रघु कुल रीत सदा चलियाई है। अब भरत को क्या कोई समझाएं वह स्वयम विवे की आई है। राम का दुलार है हट करने के भरत को अजिकार है। रभु को अयो ध्याले जाने के हट पर भरत अड़े हैं। राम चंद्र की मर्यादा के नियम परंतु कड़े हैं। भक्ति भरत की वचन राम के वीच वशिष्ट खड़े हैं। जनक पे निरणय छोड़ा दोनों पुल में वही बड़े हैं। जनक जी सुभाव से विदेह धर्मज्य उन्होंने भरत के प्रेम तथा राम की मर्यादा को ग्यान की तुला पर तोला तत पश्यात। गये जनक जी निकट भरत के कहा के द्रिढ तुम धर्म और व्रत के। राम ज्यान गुण तुम्हें विदिक हैं। वेद्रुबतारे जैसे स्थिक हैं। राम आग्या मस्तक पे चड़ाओ जो नहीं संभव मत मनवाओ। नेह घना है राम का तुम पर राम का भार घटाओ प्रियवर। भरत ने राम जी से अपने संबंध किनाते हुए कहा। वे अग्रज में अनुज हूं वे स्वामी में दास। वे भगवन में भक्त हूं वे अम्रित में प्यास। यद्यपी मेरे दोश अक्षम्य हैं। तद्यपी। शमाशील श्री राम जी हैं प्रकृतिस्त उदार। वे जैसी आग्या करें भरत को हैं स्विकार। इसने ही राम ने भरत को समझाते हुए कहा। तुम पर नराज ग्रह धन का भार पड़ेगा। हर कार्य सुगम गुर्वर का प्रभाव करेगा। शिव करेंगे मंगल उमा आपगा भक्षन। माताओं का आशिश देगा संद्रक्षन। जनक जी जिनका वरग हस्त हम सब के मस्तक पर हैं। उनसे भी मार्ग दर्शन लेते रहना। राम भरत के प्रेम के कारण थे अत्यंत भया कुल सुरगण। दासी से शर्यंत्र कराया अब यश कैके यी को दिलाया। इंद्र को लगा के कुछ ही पल में गई योजना सारी जल में। राम ने हित करवचन सुनाए हो निशिंत देव हरशाए। प्रभु ने उन्ह भरत को संबोधित कर कहा। हमवन में तुम भी यही स्वर्ग लोक में ताक। सिंहासन सुना पड़ा रिप बिन अवध अनाक। भरत तुम तो स्वयम धर्म मूर्ती हो फिर मुझे धर्म संकट में क्यूं डालना चाहते हो। अपने पश्टाताव की धारा में क्यूं बहार देना चाहते हो। पुल की कीर्ती, पिताश्र की वचन और राम की मर्यादा। ऐसा करना तुम्हारे जैसे वेकवान व्यक्ती के लिए कदापी उचित नहीं। यदि तुम्हारी मुझे पर तनिक भी प्रीती है तो उसका ऐसा मूल्य न मांगो। जिसका चुकाना मेरे लिए संभव न हो। अब तुम्हारा कर्तब यही है कि अबद का राज स्विकार कर, हम वनवासियों का संभल बनो और सहियोग करो हमारे ब्रत वालंग करने में। राम जी के वचंग भी उनके अमोगवान सिद्ध होए जिनसे उन्होंने भरत की मनो कामना आग रह हट तीनों का वत कर दिया। भरत जी कहने लगे आपका कथन सत्य है आग्या शिरोधारिय परंत भगवन। हम रदवर राजा विशेख को तीर्थों का जल लाएं। नाथ कहें अब उस जल को किस जल में मिलाया जाएं। गुरुवर बोले यह जल अब उस कूप के मध्य रहेगा। और उस कूप को भरत कूप जग कालांतर में कहेगा। दिन पांच भरत किया चित्र कूट अवरोकन। सर सर ता परवत मंदिर मंदिर बंदन। छटवे जिन सब से मिल मिल कर रघुराई। संकोच भाव से देने लगे विदाई। भरत न की विनती के प्रभू दो ऐसा आधार। चोदे हैं वर्षों की अवजी कर लू जिस से पार। राम जी ने भरत की अंतरदशा जानकर। उनकी भाव भरी विनती मानकर। चरण पादुकाएं स्नेह में सानकर। अपने प्रतीक के लूप में अनुज को प्रदान की। यही पादुकाएं पहन वन आएं शीरां। भरत संग अब जा रहीं लोट अयो ध्याधां। ओ यो पदपंकज भव जलतारण। करपादुकाँ उनको धारण। ओ अब ये सिंघासन पे सजींगी। प्रतिनिधित्व प्रभुवर का करेंगी। ओ रामसिया के करपद बंदन। लखन को देखर स्नेहा लिंगन। ओ भरत लोट चले अब अध को ऐसे। देख चले कोई सपन जैसे। ये चरण। पादुकाण घुबर की। है वस्तु मांगलिक आदर की। सिर्धैर ने योग्य निशानी है। ये रामयन शीराम की अमर कहानी है। ये रामयन शीराम की अमर कहानी है। भरत जी तो शीराम के वरदानी खड़ाओं पाकर सनात हो गए। परंतु अयोध्यावासि अनात कहे थे अनात ही लोटे। एक कहने लगा कि रामजी की प्रजावत सलता क्या होई। महालक्षमी सीता की ममता कहां खो गई। दूसरा बोला क्या कई कई ने वनवास के साथ इन्हें अपनी निश्ठुरता भी दे दी। एक बुद्धिमान बोल उठा कि तुम नहीं जानते है। रामजी ने वचन की मर्यादा पालन करने के लिए ऐसा कड़ा रुख अपनाया होगा। सीता ने पलकों से बाधा होगा उमरती हुई ममता की गंगा को वे रोए भी होंगे तो सुखे हासों से। एक ने अपना मरूरत ऐसे प्रकटिया कि भाई अंतिम समय मेरे नेत्रों को निकलवा कर किसी नेत्र विहीन को दे देना ताके रामलक्षण सीता के अयोध्या लोटने पर यदि मैं नहीं तो मेरे नेत्र उनके दर्शन कर अपनी प्यास बज़ा सके। भाति भाति के अनुमान लगाते हुए स्वयम को स्वयम समझाते हुए। राम सिया की चवि मन धारे अवध्य लोट आये जन सारे भरत मिला अप जिनोंने देखा उनके मन खिचि स्वृति की रेखा। मन है वन में देह नगर में वही प्रसंद चले घर घर में। गुरु अशिष्ट से भरत जी पूछें कब पादु का सिंगा सन राखें। जान सु गुरु से भरत ने सुति थी सुलगन सुबार। राम चरन की पादु का पूजी बारंबार। जिर उहें सिंगासन पर साधर साबित कर दिया। तज महल भरत आये नंजी ग्राम। यू रहने लगे जूबन में राम। कोई इनसा ना त्यागी ध्यानी है। ये रामयन श्री राम की अमर कहानी है। जय श्री राम। आयोध्यकान कहते सुनते मुझे यह पंक्ती बार बार याद आई। करम गति टारे ना ही टरे। विधना नर से नारायन तक सब पर वार करे। सत्यवादी हरिश्चंद्र से लेकर मर्यादा पुर्शोत्तम राम्चंद्र तक नियती ने सब की कठिन से कठिन परिक्षा ले। परंतु परिक्षा देने वालोंने हार नहीं माने। मेरी दृष्टी में भरत जी का स्थान राम जी से कुछ कम उचा नहीं राम जी को तो पिता के वचन निभाने के लिए बन जाना पड़ा परंत भरत जी के लिए ऐसी कोई विवश्टा नहीं थी उन्होंने केवल अग्रज के खश्टों का अनभव करने के लिए सर्व सुखों का त्याग किया ग्रह में रहते हुए वनवासी राम के जैसा जीवन जीया श्री राम और भरत दोनों ही प्रेम के रंग में रंगी त्याग की जीवन्त प्रतिमाये हैं नमन है मर्यादा पुर्षोत्तम राम जी को, भगवती सीता को, सेवा प्रतधारी लक्ष्मन जी को, प्रेमूर्दी भरत को, भरत जी का चरित्र सर्व पापों को हरने वाला है, भवसागर से पार करने वाला है, इसे पूज्य भाव से सुनना चाहिए। राम अयोध्या में प्रगट, राम में है ब्रह्मांड, राम संग ब्रह्मांड में अमर अयोध्या कांड। शाम कले वर पीतां वरा बृतं, इंदी वर लोचनं, कटि निशंग सारंग हस्ते विभो, जटा जूट सुग्यवस्थितं, राज्यं ग्रिहं संपदा मत्यजत, तापस वेशद्धरं, गच्षति सानुझ वेदेहिवन पथे, तम्रामं नमाम्याहं। जो नारायन आदि मध्य अवसान से परे हैं, जिन्होंने इच्छानसार विविध अवतार धरे हैं, उनकी मानव लिला देखकर, इंदर के पुत्र जैंत को, उनके इश्वर होने पर संदेवत्पन हुआ। और वे काग वेश धर कर, श्री राम की शक्ति परिक्षा करने चला आया, छोच मार कर आहत कर दिया जानकी जी के चरण को। तब छोड़ा श्री राम ने सरकंदे काबान, खत भागा कागा चला, दुरत बचा कर प्राण, कहीं न पाया त्राण। उसके पिता इंद्र ने भी उसे स्वर्ग में स्थान न किया, नारत जी को उस पर दया आई, और उन्हीं ने यह युक्ति सुझाई। राम जी के चरणों में स्थान मिल जाएगा तो अपने भी घर तुझे स्थान मिल जाएगा। तेरे पिता कर देंगे तेरी धिष्ट ताको क्षमा, तुझो क्षमादान प्रभु राम जी से पाएगा। राम के चरण धर भूल स्विकार पर राम अपनाएगे तो जग अपनाएगा। रक्षमाम ख्षम्यताम मन से जो कहेगा तो यही एक भाव क्षमा राम से दिलाएगा। जयन्त की ख्षमा याजना पर राम जी ने उसका दंड न्यून तम कर दिया। दीन बंदु श्री राम ने सुन कर वानी दीन। कर दिया ख्षमा जयन्त को कर एक नेत्र विहीन। भरत मिलाप जयन्त के प्रकरन के पश्चात। हे तु पूर्ती में विघन पर चिंतित हो रघुनात। सोच रहे यह बात। चोदे है वर्ष बिता दिये यदि हमने एक स्थान। तो कैसे कर पाएंगे निश्चित कार्य प्रधान। कल करता आहवार। गए लोग सब जान। मेरे यहा निवास को। कही और प्रस्थान। सियाह में करना चाहिए। सियाह रामजी के मन पर चित्र कूट का चित्र अंकित हो चुका था। प्रकृति और पुरुष दोनों को प्राकृतिक सौंदर्य अपने लावर्णे अरस में भिगो चुका था। परंतु वर्तमान को भवेश की ओर तथा कथा को आगामी घटनाओं की ओर जाना ही पड़ता है। यही सोचकर राम जी ने स्थान अंतरण का निरने किया। ओ चित्र कूट की माया तज कर वहां पहुँचे जहां अत्री रिशिवर। ओ समाचार जब रिशिने पाए तब प्रभु के दर्शन को धाए। राम लखन ने अक्त्री को सविने किया प्रणाम। रिशिने रिदे लगा लिये भ्रात युगल गुणधाम। ओ नाना भाति राम गुणगा कर। उज रहे प्रभु के पद मुनिवर। राम हरे जय राम हरे। धन्यकिया ममधाम हरे। ओ राम लखन सिय लागत कैसे। ब्रह्म जीव और माया कैसे। जय राम हरे जय राम हरे। धन्यकिया ममधाम हरे। देखके यहां सती अनुस्विया। बोल उठा मन मैया मैया। धन्य सती और धन्य यह आश्रम। धन्य सुमुनिय त्रियन्योतम। जनकनंदिनी को हुआ। सुख प्रद यह आभास। अनुस्या के रूप में जो कोशल्या पास। ब्रहमा वेश्नु महेश जूलते जिनके आंगन पलना। उन्य अनुस्या के पदबंदन करे जनक की ललना। अनुस्या ने दिये सिया को ऐसे वस्प्राभूशन। जिन की कांते न धूम मिल हो जिन छुए न धूल न दूशन। सिया प्रसंद ही रहन कर यूँ वस्प्रा लंकार। पुत्री जैसे प्राप्त कर मासे स्ने हो बहार। अनुस्या ने सीता जी को अपने निकट बिठा कर। नारी जाती की चार शेलिया कहीं सहज समझा कर। उत्तम नारी उस नारी को वेद पुरान बताएं। जिसके चिंतन ध्यान सप्न में भी पर पुर्शन आएं। मज्ञ मुश्रेडी की नारी औरों को देखे ऐसे। पिता वयस्क समवयस भाता और लगु पुत्र के जैसे। धर्म और कुल की मर्याता से निक्रिष्ट डर्ती है। मन बाहर जाने पर भी नहीं पग बाहर धर्ती है। लोक लाज से या फिर अवसर नहीं मिलने के कारण। वे हैं अधम नारियां जो रहती हैं स्वामी परायन। पति व्रत धर्म में जो नारी तेरा अनुसरन करेगी। पोगी वे हैं महिमा मन्दित। तेरी भांति पुझेगी। सीता तू तो भगवती सत्यों का शिंगात। ये कौन की शेयन्यां जो साधा रणनार। सुन सीता यह सीख है तेरे ध्यान के योग। यू रहन सज सवर कर पति को लगे मनुग्य। ये पगतल से भाल तक जितने भी शिंगात। रखना उनसे स्वयम को तू सरवंग सवार। आवद समान लगी आश्रम में जितनी आवद ही विताई। राम सिया रिशी अनसिया से लेकर चले विदाई। मुनि जन से सत संग किया कई खल को पाठ पढ़ाया। करविराध कावद प्रभु ने उसे अपने धाम पठाया। मुनि जन प्रभु का पत देख रहे। क्या सोंती क्या सुपकार कहे। अभी कितनी देश लगानी है। ये रामायन श्री राम की अमर कहानी है। इधर श्री राम जी ने अत्री रिशी तथा माता अंस्विया से लखन और सीता सहित विदाई दी। उधर मुनि जन के विरोधी विराद को संसार से विदाई दी। सुपकार किया आवाहन मुनि शर्भंग का जो नजाने कबसे धारण की वैठी थी चोला राम रंग का। करें प्रतीक्षा राम की कबसे मुनि शर्भंग दीप स्वयं पहुचावां याकुल जहां पतंग साचा प्रेम खारंग। दीर्ग प्रतीक्षित श्री राम आगये शर्भंग को और क्या चाहिए था। बोले शर्भंग कर राम को प्रणाम प्रभु तुम शिवजी के प्रिय मानस हंसाओ। मंगल कारण हो वचन परायन हो भक्त प्रति पालन असुर दल ध्वंसा हो। मुख पर गगन का सारा भा मंडल है नाम में है चंग्र रभी बंस अब तंसा हो। बड़ा मेरा भाग्य जो ले आया मेरे पास तुम्हें भाग्य की प्रशंसा हो के तुम्हरी प्रशंसा हो। ब्रह्म लोक को जा रहा था में तज यह धाम ठेहर गया यहां जब सुना आओगे तुम्हराम कमल नयन तन शाम। नैन जुड़ाय हुआ शीतल रिदय कर। दुरलभ दर्शन अबध विहारी के। जाने किन जन्मों के पुण्य से सुभुख देखे लक्षमन वीर और जनक दुलारी के। बचन निभाना ही था दरस दिखाना ही था आश्रम में आना ही था मुझ्य हच धारी के। अब यहां कब तक रहना है जब तक एक न हो जाएं प्राण रभु आप जारी के। राम जी यहां पहुचने में विलंब का आभास कर शर्भंग से बोले। जो विलंब हमसे हुआ आने में मुनिराज। उसके बदले मांगुलो मनवांचित वर आज। कहो करें क्या काज। ओ बोले मुनि जो तपसे हर जित। आप गवे सब पुण्य समर्पित। राम हरे जे राम हरे जे दो भख निश्खाम हरे। ओ सर्ग मोक्ष से नहीं प्रयोजन। केवल सगुण रूप के धर्शन। राम हरे जे राम हरे दे दो भख निश्खाम हरे। ओ राम चरण में रख कर मन को भस्म किया योगागनी सितन को राम हरे जे राम हरे मुनि पहुँचे हरिधाम हरे। मनवांचित शर्भंग को दे कर जब रघुनात। आगे चले तो हो लिए कई कई मुनि साथ। मुनि जन श्री राम को दंडकारने में होने वाले असरों के उत्पात से अवगत कराने लगे। साधु बिंद पर होने वाले उनकी अत्याशार गिनाने लगे। राम जी जब और आगे जाने लगे तो उनके चलन सहसा डगमगाने लगे। पड़ी जो राम जी की द्रिष्टि अस्थियों के डेर पर सहम गए छे ठग गए चरण वही गए छहर। पूछते हैं राम संग आए साधु बिंद से यकिन की अस्थियां हैं जो भरी है तब सुगंध से। साधु बिंद अरल्य की स्थिति का वर्ण करते हुए प्रहु से बोले। बड़ा अनत राक्ष सोने प्रभु अरण्य मैं किया वधिक की वाति वध के दिव्य साधु पुखा लिया। करता हूँ मैं यह प्रण भुजा उठाकर धरती पर हैं जहां जहां तक निसिचर। वहां वहां तक पहुँच कर लूंगा उनके प्राण। खल खंडन के हे तु हैं यहतर कश ये बाण। प्रिथ्वी को निश्चर विहीन करने का प्रण करके प्रहु आगे बहे तो उन्होंने दिव्य चक्षनों से देखा। सुमुनी सुतीक्षन तपो बलधारी राम पे रखें भरोसा भारी। जब जाना के राम यहां आए ज्यान समाधी से उठकर धाए। इधर उधर खोजे मुनिराई राम परंतु पले न दिखाई। देख अर्ध विक्षिप्त अवस्था की प्रभुनेयु मुनी की व्यवस्था। प्रगट हुए मुनिराज के रिजय मध्य रघुवीर। राम त्रशित को मिल गया राम दरस का नीर। यूं बैठे जूं निर्धन चिन्ता मनि पाकर। मनि को सहेज कर उनेह समाधि लगाकर। मुनिवर्न जगे रघुवर्ने लाख जगाया। जब रूप चतर भुझ विष्ण विराट दिखाया। जब जाना के मिले उने राम स्वयम साक्षा। सर्वस हार के गिर पड़े प्रभुपद पर मुनिनात। ओ पदपंकज का करके पूजन। अभे प्राय यह किया निवेदन। ओ हे नारायन हे पुरुशोतम। चलिए मुनि अगस्त्य के आश्रम। गुरुदेव ने मुझे पर प्रगट की यह अनूठी कामना। गुरुदक्षणा में राम का दर्शन करामन भावना। सादर सुतिक्ष लिये चला सियसंद सानुजुराम को एक शेश्य ने पहुचा दिया गुरुधाम तक गुणधाम को। नैनों के आगे खड़े अंतर सा पित्राम। चक्त मुनीश्वर देखकर प्रभु को अपने धाम। सविनयकिया प्रणाम मुनी को सानुजुराम ने। विदय लगा लिये राम। मुनीवर ने लक्षमन सहित। आसन देकर रिशिवर ने की पदपंकज की पूजा। बोले भाव विभोज के तुम सम देव दयालू न दूजा। सब मुनियों के सनमुख होकर बैठे आनंद कंदा। सबने अनुभव किया के सब को देखे रघु कुल चंदा। राम जी मुनिश्रेष्ट अगस्त की प्रशंसा करते हुए बोले। विदित तुम्हे है सब मुनिराया किस कारण में बन में आया। ऐसा जतन बता दो मोहिं नश्ट करू जाते मुनि द्रोहिं। मुनि बोले तुम पूछत ऐसे एक अनभेग्य मनुज हो जैसे। है मुनिवर है अंतर ज्यानी ममहित लाग कहो कछुबानी। सिध्धा युध मुनिराज ने प्रभु को किये प्रदान। बता दिया उनिवास को पंच बटी शुबस्थान। प्रभु वर को लगा परमप्रिय पंच बटी का नाम। चले अब अधि बनवास की वही विताने राम। पंच बटी को जात मिला जटायू मार्ग में। गिथ राज सेनात परम फ्रेम पूर्वक मिले। पंच बटी पहुचकर एकांत और सुअफसर जान लक्षमण जी ने कुछ प्रश्ण उत्तर की अपेक्षा से राम जी के संद्मुक रखे। श्री राम ने केवल लक्षमण ही नहीं। अपितु सुर नर्मुनी सबको लाभानवित करने हैं तु। उन प्रश्णों के उत्तर लोक कल्यानी परावानी में दिये। लक्षमण जी ने पूछा। लक्षमण पर अनुराग राख दास सुत भक्त संद्म। माया ज्यान विराग भगवन परिभाशित करो। राम जी ने पहले माया का भेत खोला। ओ मैं और तू तेरा और मेरा। किन से बना माया का घेरा। ओ माया की दो बहने मानो विद्या और अबिद्या जानो। ओ विद्या द्वारा जग है विरचित। रखे अबिद्या सब को मोहित। ओ सब में ब्रहम को देखे ग्यानी। हो जाए प्रकृति के जैसे पानी। मत अनेक है किन तुदे एक ही जान विवेक। गवे ना ना रंग की रंग दूध का एक। लखन अब सुनो की बैरा की क्या है। सत्र जितम गुण संग हो सर्व सिध का ट्याग। राग अनुराग से जो प्रिथक रखे वो बैराग। वैरागी की द्रिष्टी में है संसार असार। तन मन धन सुख भोग से कही न जोड तार। लक्ष्वन जी ने को नहें पूछा। इन मैं से आ सकती किन पर रखनी चाहिए। लक्ष्वन अब जीव ईश्वर और भक्ति के भेद सुनो। चीश्वर माया और जो स्वयम से भी अनजा। जीव उसी को जान ये कहते वेद पुरा। जीश्वर है सारे कर्मों का फल राता। वही परब्रहम परमेश्वर भाग विधाता। छह आश्वरियों से युक्त है सरवेश्वर है। जीश्वर ही सत्य है शिव है वही सुन्दर है। अब भक्ति और भक्ति को संचेत में निरुपित करता है। भक्ति स्वतंत्र ना आश्रय मांगे। ज्यान विज्यान विराग को चागे। एक निष्ट रखे भक्त को अपने। भ्रम और भ्रांति को देना पन अपने। चल प्रपंच पाखंड विरत हो। वेद विहित कर्मों मेरत हो। द्विज्विद्वान संत जनसारे। सादर इनके चरण पखारे। राम शरंग की राम की तनमन बचन मेरा। रुदय में ऐसे भक्त के सदा मेरा विश्रा। कोई शांत लखन की जिग्यासा। दुर लब तथ्यों की परभाशा। प्रभु करके सेज बखानी है। ये रामयण शीराम की अमर कहानी है। पंचवटी के वातावरण में फैली आध्यात्मिक सुगनत। मन को सम्मोहित करने वाले नैना भिराम द्रिश्य। विकल भक्त जनों की कल की चुनता दूर करने वाली कल-कल बहती हुई गोदावरे। यहां के परिवेश में हुआ अभूत पूर्व आभास अपनी प्रशंसा के शब्द स्वयं प्रदान कर देता है। और मन अनायासी गाने रगता है। मधुर मनोहर सब विधि सुन्दर रंदक वन में पंचवटी। पंचवटी के रूप में मालो नाच रही यहां प्रक्ति मती। मधुर मनोहर सब विधि सुन्दर रंदक वन में पंचवटी। पावन सरिता गोदावरी मेर नहीं अमरित से भरी। द्रम्ब केश शिवजी का स्थान माने राम जिन्हे भगवान। पंचवटी की कुटियां में रहे कर छविवय कुंठ की मन से हटी। मधुर मनोहर सब विधि सुन्दर रंदक वन में पंचवटी। रावन की बहना शूट बनखा। राम लखन का रूप जब लखा। माया निर्मित रूप बना के कहने लगी श्री राम से आके। तुमसा पुरुषन मुझ सीनारी। बहुत सजे की चोड़ी हमारी। मेरा मरण कर लो रामन। तुम्रे ही कारण यहां प्रगटी। मधुर मनोहर सब विधि सुन्दर रंदक वन में पंचवटी। हे सुन्दरी लखन पर जाओ। वह कुमार पती उसे बनाओ। लक्षमन निकट गई मदमाती। बोले लखन वचन एही भाती। राम मेरे स्वामी मैं स्वामी का दास। दास कैसे पून करे भला तेरी आस। सर्व मनोरत वही फून करने वाले। जा उन्ही के पास उन्हें भक्तिते मना ले। बोले राम के सुनू मतवारी। मैं हो एक पत्नी व्रतधारी। ये है जनक नंदिनी सीता। मम परणीता परम पुनीता। सहम गई भैसे सुकुमारी। निश्चर जो सीता की ओर झपटी। सुनो लखन मेरी आज्यामत और विलंब लगाओ। पुचित बंड दे उनमा दिनी को बाधा दूर हटाओ। जो धित लखन के हाथों उसके चान गए और नाक गटी। किसी एक घटना के कार आगे की हर घटना घटी। खरदूशन निश्चर के भाई। उन्हें जाए सब कथा सुनाई। सुनते ही रोज से जलेवे। लेने को प्रत्य शोधु चलेवे। खरदूशन चल दिये दलबल बणा सजागे। खरदूशन चल दिये दलबल बड़ा सजागे। बड़ योधा माया धारी निकले कोध में आके। खरदूशन चल दिये दलबल बड़ा सजागे। बड़ वीर खरदूशन के साथ है। शस्त्रों से भरे भरे असुरों के हाथ है। प्रतिशोध राम जिस से लेने को अधीर है। जाने नहीं राम कौन कैसे उनके तीर है। राम के बानों को मिला धनवांचित आहार। सब के सब दिये राम ने भृच्चु के घाट उतार। काल घेर कर ले आया इने राम का दास बना के। प्रभु ने अकेले ही असुरों को माटी किया हरा के। हर दूशन का दल रख दिया राम मिटा के। चूर्पन का भ्राता रावन के दरबार में आई। रोती हुई दिफरी हुई सिंघिनी के जैसी कहने लगी धीरज खोती हुई। ठिकार है लंकेश ठिकार है तुम भोग विलास पे डूबे हो कुछ राज-काज का ध्यान नहीं बनते हो ग्यानी। बनते हो ग्यानी पर सिर पे आए हुए शत्रु का ग्यान नहीं। बोला रावन में राजा हुँ मुझको अपना दायत को पता। कहनाक कान कटवा आई किसने काटे यह बात बता। दो वीर सुदर्शन पंच्वटी में सुंदर स्त्री संग वास करें। मैं जान गई वे चाहते हैं। असुरों का जड़ से नास करें। उस राम के छोटे भाई ने मुझे नाक और कान सहीन किया। और राम ने खर दूशन त्रिशिरा को बाण प्रहार से मार दिया। उस पर्म संदरी के जैसे रति भीर मरी अपनों के नहीं। रहयों के तुम्हारे महलों के उस पर्ल कुटी के योग नहीं। रावन शुर्पनखा के भढकाने से नहीं। वरन अपने विवेक से स्थिती का विवेचन करने लगा। राम यदि मानव हैं तो उनका वद करने में कोई कठिना ही नहीं। यदि वे नारायन हैं तो उनके हाथों मरने में कोई बुराई नहीं। उसने समझ लिया धर्दूशन से भट विकट हम जैसे बलवान मार नहीं सकती उन्हें मानव की संतार हम राम से हट कर बैर करेंगे सुनले बात हमारी भी चुक जाएगा तेरा भी बदला हर लाएंगे उसकी नारी भी बैर करेंगे युद्ध करेंगे यदि हम हर के हाथ मरेंगे तामस देह से मुक्त मिलेगी आत्मा स्वर को प्राप्त करेंगी यह विचार कर चला वहाँ पर बसता था मारी चुजहां पर वानी में फिर मधुरस घोला रावन यू मारी च से बोला मातुलमम प्रणाम स्वीकारो उठकर बिगडे काज सवारो रूप बदलने में यश्रे तुम्हारा बिग बनना तुम्हे माया द्वारो रावन की बात सुनकर मारी च ने कहा छदूवेश धरले की कला मैं कपका छोड़ चुका हूँ सबसे नाता तोड एक आंत से नाता जोड़ चुका हूँ अब मुझसे ये काम नहीं होगा मारी च की ना सुनते ही रावन ने आवेश में आका कहा ना सुनना नहीं मुझे सुआता अनतिम बार तुम्हें संझाता आग्या मान के तुम करो या तो मेरा काम पुहुचा दूंगा अन्ठ तुमको यम के धाम रावन के क्रोज की चिंता न करते हुए मारीच ने कहा मर कर तेरे हाथ से क्यूं भोगू मैं नर्क बधे राम तो स्वर्ग से सीधा हो संपर्क इधर मारीच पंचवटी के लिए निकला उधर लक्षमर जी निकले कंदबून फल लाने के लिए उचित अफसर जानकर राम जी ने सीधा जी से कहा प्रिये अब हमारे एक और लीला रचने का समय आ गया है मैं जब तक पित्वी को असुर विहीन करके न लोटूं तुम अग्नी देव के संदक्षन में निवास करो ऐसा कहकर राम जी ने अग्नी देव का आवाहन किया और कहा हे पवित्रतम मैं पावंता की जीवन तुमूर्ति सीता तुम्हें सौप रहा हूँ इन्हें सहने योग्यतापमान में सावधानी से रखना जो हविशान यज्य में मुझे अरपंड किया जाए वह सीता को फरिवेशन करते रहना अग्नी देव ने सहर्ष स्वीकृति प्रदान की सीता जी ने भी रची एक अपूर्व लीला अपनी अनुकृति अपने ही जैसी रूपवती गुणवती धर्म शीला प्रकट करके स्वयम पावक में निवास करने चली गई इस अत्यंत गोपनिय योजना का लक्षमर जी को भी पता नहीं चला माया म्रिग बनके मारी चवन में आया श्वर्ण मैं मनोहत वास्तव से सुन्दत छल बल से सीखा का मन भर माया माया म्रिग बनके मारी चवन में आया बिनती सुनो रगु वीर क्रपाला लादो म्रिग मन हरने वाला किसको यो ध्याल जाओंगी सब का वहा मन बहलाओंगी मान के आग रहे रान प्रिया का माया म्रिग के पीछे माया पति धाया माया म्रिग बनके मारी चवन में आया कभी ओ जल कभी सन मुक आके ले गया राम को दूर भुलाके राम ने बान अचूक चलाया अंत समय मारी चुकाया उसने करण स्वन में बुगारा आ लक्षमन आ चीते शीक्र शीक्र मेरी सहायता को आओ लक्षमन सुनो ये आत नात कैसा शीक्र जाओ राम जी पे संकट आया लक्षमन कहें सियसे के सुन मामाया वे सब के संकट हरते हैं वे दोने भेद ये बत लाया शीराम को छू नहीं सकती है अनचाहे संकट की चाया ब्राताशी मुझको सौब गए है भार तुम्हारी रक्षा का मैं कैसे उलंगन कर सकता हूं अग्रज की आग्या का जो सब के रक्षक तुन उनकी रक्षा के लिए अक लाती हो माह माया होकर भी उनकी माया क्यूं समझ न पाती हो इस ओर तुम्हारी रक्षा है उस ओर भात की आग्या है कैसी दुविधा में बड़ा लखन ये कैसी कचिन परीक्षा है है जिष्ट विवश पढ़ पाने में विधना का निर्धारित लेखा भाभी में कीचे जाता हूं यह अभी मंत्रित लक्षमन रेखा यह रेखा है मर्यादा की यह रेखा पार नहीं करना आग रहे सुनकर या करके दया पग्सीम पार नहीं धरना इस अभी मंत्रित लेख को करेगा जो भी पार जल कर वह दुसा हसी हो जाएगा ख्षार लक्षमन जी ने लक्षमन रेखा खीच दी और निवेदन किया महावाया सीता जी से उसे पार न करने का स्वयम मायावी मरिक की करुण पुकार के चलावे में आकर वहां से दूर चले गए लक्षमन के जाते ही बाहर सुलब हुआ रावन को अवसर पुटिया के द्वारे पर आया याचक बनकर वचन सुनाया भिक्षाम देही भवति भिक्षाम देही जोगी द्वारे आया जानके देने चली दान वैदेही रावन बोला बन ही हुई विक्षा लेना हमे स्विकार नहीं बाहर पगधर ने चली योही सीता मात त्योही रावन ने किया सीता हरन बलात सीता को बिठा बरवसरत पे ले चला दुष्ट नभ के पत पे शोका कुल राम की रानी है ये रामयन सिया राम की अमर कहानी है मैंनों में आंसू लिये अंकर में संता आप बहे लिया के जाल में हिरनी करे भिनाप सुन सिय का क्रंदन करुण जान रिदय का शोक उड़ते हुए जटाई उने ली अपनी गती रोक वे जान गए कि विलाप करने वाली रगकुल तिलक राम जी की जीवन संगिनी सीता जी है उन्होंने रावन को ललकारते हुए कहा रे रे दुष्ट वही ठैर जाए मेरे प्राण रहते तु जानकी जी का हरन करके नहीं लेज़ पाएगा गिधराज ने रत पर आक्रमन कर रावन को विरत कर दिया और चौच मार मार कर उसके सारे तन को घाओं से भर दिया वह घड़ी भर के लिए मूर्ची धोकर जागा तो कर्तन करने लगा जटायू के पंकों का उसने पंक भले ही काड़ दिये परंतु जटायू की राम जी के प्रति भक्ति सीता के प्रति सने और कर्तवे के प्रति निष्ठा नहीं काट पाया गिधराज भूमिगत होकर दूर गामी दिश्टी से रत के गमन की दिशा देखते रहे उधर रत दूर निकल गया इधर लक्षमण जी आप पहुँचे राम जी के निकट ओ राम ने देखा लक्षमण आता लगे पूछने बोलो भ्राता ओ वन में हिन्सक पशोर निशिचर छोड़ी सिय किसके आश्रय पर ओ आश्रम छोड यहां क्यों आए जिसका रण दायत्व भुलाए सीता मात धमित हुई सुन कर नाद कठोर प्रोध विवश हट कर मुझे भेजा आप की ओर तुम जो आए हो यहां मेरी आज्या टाल सुनो तात इस बात में विधना की कोई चाल द्रिष्टी गोचर हुआ आश्रम जबके सिया विहीं राम रोने लगे जैसे मनुझ कातर दी मन विरह वेदना से है भारी पूछो किस से कहां प्राण प्यारी परवतो पंचियों तरू लताओ जान की का पता कुछ बताओ जान की का पता कुछ बताओ ग्रिष्टी चारो दिशा धूंड हारी ग्रिष्टी गोचर नहो प्राण प्यारी पहुच गए सिय खोजते ब्रभु जटायू के पास राम मिलन को रोक कर रखी जी उसने श्वास राम को देखते ही बोला दक्षिन दिशी में रत पे बिठा कर सिय को ले गया रावन निश्च मैंने बल प्राणों का लगाया परसीता को छुडा न पाया इतना कहकर दिटायूने प्रांट छोटी माना बहुत चटायू का रगवर ने आभार पिता तुल्यसन मान दे किया अगनी संस्कार राम जी प्राणे मातर से प्यार करते हैं जिसका जैसा रोग उसे वैसी ही औशदी देकर उसका उफचार करते हैं राम जी ने देखा कि शिलाखंड की समान एक कलेवर पड़ा हुआ है वे जान गए कि यह कबंध है किसी समय का गंधर्म रेशी दुर्वासा के श्राफ के कारण इस अवस्था को प्राप्त हुआ है राम जी ने कबंध का संघार कर उसे श्राफित तन से मुक्त किया कबंध का उचित प्रबंद कर राम जी आगे बढ़े तो एक तबस्वीने की आध्यात्मिक सुरवी आग्रान करने लगे कौन है यह प्रतिक्षा की सजीव मूर्थी कौन सी काम ना लेकर बैठी है करवी है जिसकी पूर्थी पंथ प्रभु को ले जाने लगा शबरी के आश्रम की ओर अर्थात राम रूपी चंद्र जाने लगा जिधर प्रतिक्षारत है शबरी रूपी चकौर गूरु मतंग के बचन पर लेकर जिड़ विश्वास शबरी देखे राम पत ले दर्शन की आस युग युग की है प्यास धन्य किया शबरी का धाम भत परायण जैश्री राम शबरी फूली न समाए नीर ननस बहाए बार बार करे पुण्य प्रणा भत परायण जैश्री राम प्रेश्टी हते नहीं मुख मंदल से हाथ हते नहीं करण कमल से प्रेम दिवानी प्रेम सिंधु को भोग लगाए जूठी फल से प्रभु रुची रुची खाए माद भक्ति का उठाए प्रभु रुची रुची खाए साद भक्ति का उठाए बेर नहीं जैश्री नीथे आम भत परायण जैश्री राम राम जी रिशी मतंग के कहे अनुसार आपके दर्शन तो हो गए परन्तु ना मुझे भक्ति आती है ना पूजा कृपा कर एक उपकार कीजिए मुझ पर भक्ति का रहस खोल दीजिए मात शवरी तेरे भावों में समस्त भक्तियों का समावेश है फिर भी तुने पूछा है तो तुझे नवदा भक्ति का ग्यान देता हो सुन दीशवरी प्रथम भक्ति है संतों का सत्संग हो दूसरी भक्ति के प्राणों से भी प्रियम मकता प्रसंग हो तीजी भर्ति के गुरू चरण सेवात जिः अभीमान चाथी भर्ति के निश्कपट ममगुण पुंज बखान राम मंत्र का जाप निरंतर और भरोसा राम पर ये है पंचम भक्ति के जिसकी महिमावे दोवे मुखर छटी भक्ति है इंद्रिय वशकर मन बहु कर्म विरत हो सद व्यवहार में धर्माचार में संतों के अनुरत हो भक्ति सात वी ओ समद्रिष्टा जगत राम में मानना संत जनों का आदर करना मुझसे बढ़कर जानना अश्टम भक्ति के जो मिल जाए उस पर ही संतुष्ट हो अपने गुन और दोश पराए सपने में भी मत गिनों नभी भक्ति है सदलता कपट रहित व्यवहार हर स्थिति में रहना अचल लेकर रामा रा ग्यान भिलनी का पढ़ा के नभधा भक्ति सिखा के ग्यान शबरी का पढ़ा के नभधा भक्ति सिखा के देदी रामने भर्ति किदा भक्त परायन जेश्रीरा पूछे राम बता कुछ माता कहां मिलेगी जनक सुजाता उसकी खोज में बन बन डोले कुछ भी नहीं चराचर बोले शबरी बोली जाए पंपा सरको नाथ चरसो ग्रीव से मीत चाँ बने की बिगडी बात शब ही के वायु बन प्राण चले और राम प्रभु से जाए मिले यू जोत में जोत समानी है ये रामायड श्री राम की हमर कहानी है ये रामयड श्री राम की हमर कहानी है जै श्री राम राम जी के चित्रकूर से प्रस्थान के फश्चाथ पहला पड़ाव था अत्री रिशी का आश्रम यहां राम लक्ष्वन सीता ने रिशी से आश्रवाद तथा सकी अनसुया की आश्र से वाजसले और मम्ता के मरी मुक्तब राप्त किये रहें मुनी जनों को दर्शन देकर अनुग्रहीत किया प्रिथवी को निश्चर विहीन करने का संकल लिया रावण की वहना शूप नखा को विकलांग तथा खर दूशन और तृश्रा को दर्वल सहित अकेले ही नश्ट कर रावण को रामावतार की सूचना भेजी महा प्रतापि महा बली शिव के अनन्यभक्त रावण के पुणियों का क्षय आरंभ हुआ सीता हरण के दुराचरन से सीता हरण के पश्चात हमने देखे पत्नी के विरह में रोते हुए मानव राव जटायू के निकट मिले प्रानी मातर पर द्रवित होते दयालू राम प्रेम का नाता अटूट नाता है सर्वोत किष्ट जाती है भक्त की भिलनी शवरी के हाथों जूठे बेर खाकर यह सत्य प्रमानित कर दिया भक्त परायन भगवान राम ने प्रभू के पंपासर पहुचने पर दिवर्शी नारत उनके दर्शनार पढ़ा रहे और सबीने बोले प्रभू वेद कहते हैं आपके अनेक नाम हैं सब एक से बढ़कर एक मुझे यह वर्दे कर अनुगरहीत कीजिए के राम नाम सब नामों में सबसे महत्फून तथा तुरंत फल देने वाला हो जो जन जब तब योग वेराग्य कुछ नहीं जानते साधना के मार्ग से सिधी तक नहीं पहुँच सकते उनके पाप रूपी पक्षियों के समूह नश्ट करने में राम नाम वधिक जैसा काम करें यही नाम कल युगी धीवों के कलुश रूपी अंधकार को मिटाने में सुर्य के समान हो राम जी ने कहा एव मस्ति कल युग में होगा यही राम नाम आधार इसी नाम को स्मिर्जन उतरेंगे भववार प्राणी पथ भूले पथिक भव है विकट अरण्य इस अरण्य में राम का हर आचरण वरण्य एक गोर एक शान गंगा यमना जल सब्रिश ज्यान विज्ञान के धां राम लखन वंदू सदा धनुर विद्या प्रवीन शक्ति अपरिमित के दनीन सिया खोज मेलीन बंधु युगलु निज्भक्ति देन सिया मिलन का सूत्र बता कर चल दी शबरी माई सूर्य वन्ष के सूर्य राम ने किरन आस की पाई रिश्य मूक पर बत तक आ गए सिया खोज ते रगवर वानर पति सुग्रीव सेन्य संग करे लिवास यहीं पर रिश्य मूक परवत किश्किन्धा क्षेत्र का अरमनिय स्थान है यह राम जी के प्रवास से अनुग्रहीत होना चाहता है अपने जड़ पाशाणों को राम रस में ड्बोना चाहता है विरही राम की विरह व्यथा अपने कणकण में संजोना चाहता है यहाँ श्री राम की भीट अपने परम्प्रिय श्रिव के ग्यारहमे रुद्रहनुमांसि होगी तथा सूर्य पुत्र सुग्री भी यहीं मिलेंगे जो ठहरी हुई कथा को गती प्रदान करेंगे देखे वीर पुरुश बलधारी भै सुग्रीव को उपजा भारी हनुमत से बोला तुम जाओ उनका परचे लेकर आओ सुनकर शीहनुमान जी राजा का आदेश रगुवर से मिलने चले धर ब्राहमन का वेश ब्राहमन प्रिय श्री राम प्रभु के जब यह ब्राहमन सनक आया पीछे परचे पूछा प्रभु ने पहले दिज को शीश जुकाया राम और हनुमान को देखो समय ने कुछ सुभाती मिलाया चिर जीवी होने का आशिश भगवन ने निजभक्त से पाया चिर जीवी होने का आशिश राम ने युम अनुमान से पाया कपी ने पूछा भगवन का शुभ नाम नाम है मेरा दशरत नंदन राम राम नाम सुनते ही कपी का रोम रोम किल गया पपी है को बूद हन्स को मोती मूक को वानी अंध को जोती जीन ही नियाचक को जैसे पारस्मनी मिल गया रह गए प्रश्न धरे के धरे अश्रुधार नैनों से ज़रे बेसुद से हो गए पवन सुत देख के राम रमा पति हरे सन्क पाकर राजिव लोचन हत प्रभ रहे गए के सुरी नंदन जर्शन कर हनुमान शक्ति का महाशे लहल गया अति लगू है परचे मेरा सुनिये क्रिपानी धान जिसमी झल के राम छबी वहदर पण हनुमान भेजा है सुग्रीव ने मुझे आपके पास मंत्री में सुग्रीव का और आपका दास इन चर्णों का दास अच्छा अब सुग्रीव से भेंट करा दो समाधान तक जिक्यासा पहुचा दो राम जी के आकरें तथा हनुमान जी के मनुरत की मैत्री ने दो मित्रों की भेंट का मार्क सुगम कर दिया सेवत नेक विलंब किया नहीं नाथ की सेवा का अवसर पाके पवन की चाल चले हैं पवन सुथ भ्रात युगल कांधे पे विठा के श्री हरी और शेश आवतार को श्री हरी और शेश आवतार को रिश्मू परवत पर लाके अनमत हरशित गरवित हैं राम और सुग्रीव की भेट कराके अनमत हरशित गरवित हैं राम और सुग्रीव की भेट कराके राम कथा सुनकर सुप्रीव ने अपनी व्यथा सुनाई अक्रजबाली के रखो कुसे मुझे पे आपदा आई एक रात मैदानव का सुत आया नगर के द्वारे बाली के बल से अन जाना बाली को लल चारे बल के घमंड में रहने वाले बाली साहस हो तो मैदानव सुत मायावी का सामना कर बाली जो अतुलित बल शाली शत्र का वचन लगा उसे गाली खल के पीछे दोड़ा बल धर दानव छुपा दुपा में जाकर गया बंधुनू मुझसे कहकर पंद्रह दिन यदि नहीं लोटू घर समझना यूध समाप्त हुआ रे बाली मृच्चु को प्राप्त हुआ रे खड़ा गुफा के द्वार पर रहा मैं पूरे माह जाना बाली का मरण देख के रत प्रवाह मैं गुफादवार पर एक शिलाधर आया दानव के भय से मार्ग बंद कर आया बाली के निधन का समाचार जब पाया तदकाल प्रजाने राजा मुझे बनाया लोटा वाली निश्यर बदकल देख के मुझको सिंगा संपत क्रोज से हो गया आग बबूला भाई का नाता भी भूला अत्याचार किया फिर भारी छीने राज संपदा नारी बाली के भै से आतंकित लिये भिरू में प्राण अरक्षित करुणा सभाव चित को मलने रगवर शर्णागत वसलने शर्णागत की गत जानी है ये रामायड शीराम की अमर कहानी है ये रामायड शीराम की अमर कहानी है रामजी की गति कोई नहीं जानता परंतु रामजी जिसकी गति जान लेते हैं वह दुर गति ग्रस्त नहीं रहता उन्होंने भक्त की आफदा को अपने आफदा जानकर मित्र के शत्र को अपना शत्र मान कर सुग्रीव को आश्वासन देती हुए कहा रामबान की लक्ष सिध्ध से सारा जग परिचित है मेरे हाथों अन्याई बाली का वधनिश्चित है मेरी वानर जुलभ चपलता शक्ति परिख्षा मांगे दो ब्रमान जिससे बाली वध में संधेह न लागे मृत जुंदु भी असुर ठोकर से दस योजन पहुचाया साथ शाल के ब्रिक्षों को एक बान से बीध गिराया समझ गया सुग्रीव यही है अकिल निखिल के सामी हो निशिंत चरण गह बोला राम नमामी नमामी अनुप्राणित हो राम से लेकर राम आधार रोश में भर कर अनुज रहा अग्रज को ललकार दुसा हस सुग्रीव का देख के बाली कृद्ध एक निजबल एक राम बल लेकरने चला युद्ध बाली ने सुग्रीव पे छोड़ो नहीं कोई घात कहतियार चोटा भाई जान किया बस चोटा सा एक मुष्टि प्रहार मुष्टि प्रहार पड़ा तो मुख से बहने लगी रक्स्ट की धार प्राण बचा कभी रण से भागा भूल गया वो रामादार बोला हो ना दे राम से बोला तुम हो अच्छे क्रिपानिधान सहायता सही योग पिया नहीं उल्टे करा दिया अपमान सुनो मिच्ट्र मैं कर नहीं पाया किसलिए बाली की पहचान धूप रंग कर चाल ढाल में तुम दोनों हो एक समान लक्ष्मन लो मेरे कंठ की माला दो सुग्रीव के कंठ में डाल आखिन हो घम की स्थिति पैरा वचन सकू मैं अपना पाल बाली क्या सुग्रीव का होगा काल से भी नहीं बाका बाल राम हार जो पहन के निकले उसकी हार का कहा सवाल राम जी ने पनेह सुग्रीव के मनोबल को बढ़ाया पहले से कहीं अधिक शक्ति और साहस लेकर बाली को सुग्रीव ने उनेह दिया ललकार बलशाली के रोध का रहान पारावार सुन ललकार युद्ध को बाली जो पग लगा बढ़ाने बुध्धी मती पत्नी कारा यू लगी उसे समझाने पलबर पहले युद्ध भूमी से प्रान बचा जो भागा पलबर में ही कौन सा ऐसा साहस बल ले जागा सफी तारा ने विनैपून आग्रेह करते हुए कहा अंगद के मुख से सुना मैंने नात प्रसंग रामचंद्र की निक्रता उई सुभीव के संग मेरी विन की मान कर दोईस युद्ध को टार ताके सुहाग सिंदूर से सजा रहे यह भाल यदि सपन में भी कोई बाली को ललकारे युद्धा तुर होके तो चरण वीरवर के नहीं रुकते कोई कितना ही रोके विन की अमान्य कर तारा की वह युत भूमी को निकल पड़ा वह बैठा कैसे रह सकता जिसके सर पर हो काल खड़ा तारा के समझाने पर भी बाली कुछ न समझा बंधु युगल में छिड़ गया फुने है तुमल संग्राम युद्ध विक्ष की आड से देख रहे शीराम शेश अभी परिणाम जब बाली की शक्त का पाया और न छोड़ खातर हो सुब्रीव ने देखा प्रभ की ओर कहा रक्षा करों किया धनुर्धर राम ने ऐसा शरसंधा जिसके लगते ही गिरा बाली व्रिक्ष समान रिदय भेद गया बान बान रिदय में विधा हुआ है यम्राज शीश पर खड़ा हुआ है परन्त उसके मन का अक्रोश जियों कत्यों है घायल अवस्था में भी संभल के उठ बैठा बल शाली पूछने लगा ये प्रश्ण राम से आपका तो अवतार धर्म है तु हुआ फिर अप्यश क्यूं लिया वहे लिये के काम से बालिवा सुग्रीव एक तरू के दो भूल फिर नाता क्यू निभाया बस एक ही नाम से इस गुन अगुन पे मैं देरी सुग्रीव प्यारा काहे मोहे मारा कुछ जानू गुन धाम से सीता जी की सुधुलान कौन सा बड़ा था काम सौपके ये काम कभु मुझे को परकते लेके वीर हा की पीर होके व्याकुल अधीर रघु वीर ऐसे वन वन ना भटकते रावन से दंभी सिर के बल चले आते मांग देक्षमा सिर पाओं में पटकते बल शाली बाली से जो कर लेते महित्री तो त्रिबुवन पती मुह की सिखा न तकते राम पर अभी ऐसे दुर्दिन भी नहीं आये कि तुझ जैसे दुर्जन से महित्री करें और महित्री के नाते को लजाएं बड़ी बड़ी बाते करें राम से भी नहीं डरें कामुक मदांध तेरा दुस्सा हसभारी है बहन बेटी हो पुत्र वधु की अनुझ वधु इन पे कुद्रिष्टी डाले वो तो पापाचारी है नातों की जो मर यादा जाने बिन भोग करें उनके संधार की तो नीती हमारी है प्राण छोड़ते हुए भी छोड़े ना कुतर्क अरे भभी मानी पशो तेरी मती गई मारी है कहा अपने पशु मुझे तो सुनिये श्री नात नाता रखते ही नहीं पशुनातों के साथ कहिए तनिक विचार कर जगपत जग के बीच क्या मैं ही कामांध पशु अधम पतित खल नीत सीता जी की खोज और रण का सैन्य प्रवंध करने को किया आपने बानर से अनुबंध मेरे गले यमफन राम जी ने अपना पक्ष रखती हुँ था मिले एक को दंड तो शेश सभी उद्दंड प्राणों के भय से तजे दुश्कृती पाप घमंड तुझ में दंभ प्रचंड दंभ दुर्व्यसन दुस्ताहस दुश्कृत्य वास्तव में ये मेरे इह तैशी हैं यही तो आपको मुझ तक लाए हैं अब तो पतित है और पतित पावन दुर्वल नैना हैं और तुरलव दर्शन मुनि जनम जनम करने पे जतन नहीं राम अंत में कहपातें जो राम को अंत समय भूलें सुधि राम भी उनकी विसरातें एक करणान धी कर्मानुसार में जिन जिन गत्यों में जाओं अनकम पासे वन्चित न रहूं इन चर्णों की छाया पाओं शी राम जै राम जै जै राम जै जै राम बाली की विने सुम राम ने उसका कर्से मस तक सफर्ष किया तन से जाती हुई आत्मा ने यूं प्राप्त चरम उत कर्श किया प्रभु क्रिपा से बाली ने अनुभव नहीं किया वृत्यू की ज्वाला का यों हस्ती को आभास न हो मस्तक से गिरती माला का भी राम जै राम जै जै राम भी राम जै जै राम बोला बुझते हुए नैनों की ये विन की लेना मान प्रभो अंगद अब आपकी शरण में है बालक का रखना जैन प्रभो बाली के निधन पर बाली के परजन ने बहुत बिलाप किया तब राम ने उनको धैर्य बढ़ा जीवन का सचा ग्यान दिया राजा हो या रंक हो निर्बल या बलवान आया है सोजाएगा विध का यही विधान या असार संसार में अजर अमर को नाय अपनी अपनी भूमिका निभा के सब सोजाएग प्रजनन की क्रिया रुके न कभी मरघट की आग बुझे न कभी दुनिया तवानी जानी है ये रामायन श्री राम की अमर कहानी है एक प्राणी के निधन से कोई भय मुक्त होता है तो कोई दुख गृस्त तारा जिसे हम सत्यों की श्रेणी में स्मरन करते हैं स्वामी के निधन से उसकी अपून क्षती होई वह राम जी से पूछ भी न पाई कि आप तो वट वरिक्ष के समान सब को च्छाया प्रदान करते हैं फिर बाली के प्रण वरिक्ष की आड़ लेकर क्यों लिए ये तो थी तारा की लोकी क्वेथा वास्तव में वह राम और बाली के मर्म को जानती थी यद्यपी रखुकुल तिलक राम जी का राज तिलक किनी विशेश कारणों से संपन्द नहों सका तथा भी उन्होंने कई राज तिलक संपन्द कराए जिनमें पहला राज तिलक था सुग्रीव कर राज तिलक सुग्रीव कहो गया लक्षवन जी के हाथ अब सुग्रीव के दिये वचन को स्मरन करें रखुनार मुझे दिखा कर सियके फेंके अलंकार और चीर आश्वासन भरकर वचनों में बोला दे कर धीर सीता की चिंता का बोज़ा मित्र उतारा अपने मन से ढूंड निका रेंगे हम उनको तीन भुवन से लाक जतन से गगन हुआ है सगन के बर्शा रबलवेग से आ रही पिया ही इन मेरे विरही मन की पीड़ा और बढ़ा रही राज और लक्षमी मद और नारी इन में कप भर माया उसक तगन सुब्रीव ने प्रभु को दिया वचन बिसराया जो राज महल में बैठा है यूवन में मुझे को बैठा कर जाओ लक्षमन उसे ले आओ तुम यहां डरा कर धमका कर तब लक्षन धनुष पर बान चला कर पिश्किंधा में पाउधरा सब वानर हो गए धितर वितर यह रूप देखकर रोध भरा करके प्रणाम तब अंगद ने लक्षमन का बहुत सन्मान किया लक्षमन के शोर्य और रगवर की अनकंपा का गुंगान किया लक्षमन का आना सुनकर किश्किंधा पतिभय से काप उठा अपनी लगुता और राम लखन की पूचाई को माप उठा जो बान चलाया बाली पर वहबान कहीं मुझ पर न चले अनुमान करो कुछ जतन तुमी जिससे यह घोर्विपत की टले अंगद थारा हनुमान को लेकर गमल किया सुक्रीव वहां गत चार माह से सीता के दिरहा में जलते राम जहां पहले लक्षमन को शांत किया फिर ख्रमा राम जी से मांगी बोला प्रभु भोग लिपत होकर मैंने सारी सुबुद्धि प्यागी मेरे सिनिक दल बना बना अब दिशाद शामें जाएंगे सुधि जनत नंदिनी सीता की शीग्रात शीग्र ले जाएंगे सुग्रीव अपनी स्थिती राम लखन के आगे स्पष्ट कर ही रहे थे कि घन घोर गर्जना के समान भीशन ना दूज उठा वानर भालू लंगूरों के दल के दल एकत्रित होने लगे कार्य जगत पति का था खोज जगदंबे सीता की तो सिवा का उसर कौन छोड़ सकता था यदि धर्ती का पत्र सागर की सियाही दिशाओं की लेखनी तथा तारों के शब्द बन जाएं तो भी वहां उपस्थित सेनिकों की संख्या बताना संभव नहीं सुग्रीव ने रामजी से कहा कि भगवन आदेश करें इतने वीरों का उपयोग कैसे किया जाएं और रामजी ने कहा पहले यह पता लगाया जाएं कि रामण का देश कौन सी दिशाओं में हैं और सीता इस समय कि सवस्था में सुग्रीव ने दलों पर दल पती नियुक्त किये फिर उन्हें चारों दिशाओं में जाने का आदेश दिया साथ ही यह चेतावनी भी दी कि यदि सीता की सुधिय लेकर एक महा की अवधि में न लोटे तो मेरे हाथों मृत्य को प्राप्त हो गया सुग्रीव के निर्देशा नुसार पूर्व दिशा में अपने दल के साथ पस्थान किया महावली विनत ने फश्टिम दिशा की खोच का दायत दिया तारा के पिता सुशीन को उत्तर दिशा का अन्वेशन अपने दलवल सहित करने गए सुग्रीव के व्यक्ति गतमित्र शतवली दक्षिन दिशा में सीता के मिलने की सरवाधिक संभावना लेकर चुने हुए युद्धा जिन में जामवंत, हनुमान, अंगद, नल, नील, दुईविध, मयंद, गज, गवाक्ष, गवय अित्यादि बड़े उत्साह और विश्वास के साथ गतिमान हुए गमन के पूर्व राम जी ने हनुमान जी को संभोधित करते हुए कहा अनुमत सरवाधिक मुझे तुम पर है विश्वास ले जाओ यह मुद्रिका प्राण प्रिया के पास राम निशानी राम की रानी चक पहुचाई शेग्र मुझे दो पवन सुत सीता की सुधिलाई शी जाम बन्त हनुमन्त चले अंगद नल नील तुरंत चले तो साहित हर सिनानी है ये रामायन सिया राम की अमर कहानी है वन शैल कंदरा खोज खोज कपिहारे अब प्राण सुखने लगे रिशा के मारे सीता जी की सुधि लगे असंभव लाना परनिशित है अब नीर बिना मर जाना नदी ताला जल प्रपात इन सब जलदाताओं का जैसे इस वन से कोई नाता ही नहीं परवत पर चड़ पवन कुमारा दूर दूर तक रिश्टी पसारा बगुला चक वाहंस निहारे उड़त फिरे सब पंख पसारे सब को संग लिये मावीरा पहुच गए निर्मल सर तीरा देखा सुन्दर सर जल पूरित जल में मन हर कमल प्रपुलित सर समीप बिन दीप एक मंदिर जग मग हो बैठी यहाँ स्वयम प्रभा इन कर ही मग जोई उस तपस फिनी योगिनी से आग्या पाकर सब क्रिवत हुए जल पीकर और भल खाकर जब धन्यवाद देने को लोट के आए तब सुयम प्रभा ने अपने भाव सुनाए मैं नजाने कफ से शीराम जी के दर्शनों के लिए व्याकुल हूँ उनके दर्शन कर जनम लेने का फल पाना चाहती हूँ शीग्र मुझे जाना है वहां पर विश्णु रूप रगुनात जहां पर तुम सीता की खोज में जाओ मूदो नैन सफलता पाओ नैन मूद जब नैन उगारे पहुँच गए सब सिंध किनारे योगिन पहुची राम चरन में राम ने भेजा बद्र का बन में सागर तट पर हो गई संपाती से भेट दीजटायू के भ्रात ने इनकी शंका में अनुमान को उसने दिखा दिया बैठी अशोकवन बीच सिया बाधक शत्योजन पानी है। ये रामयन शीराम की हमर कहानी है। ये रामयन शीराम की हमर कहानी है। जामवंत जी को स्मरन हो आया। हनिमान जी को साधुम द्वारा दिया गया श्राप्त जिसके कारण वे अपने बल को भूले रहते थे। परंतुस मरन कराने पर उसे पनहे प्राप्त कर लेते थे। और इच्छा नुसार लगु विराट रूफ धर लेते थे। जामवंत बोले सुनो अंजनिमा के लाल। तुम से नहीं विशाल ये गहरा सिंधु विशाल। सूरज लील गए फल जान के सिंधु को बिंदु समझ पी जाओ। पुरने का वरदान तुमें कपी राम के नाम के पंक लगाओ। वजरंगी महवीर महभट अपने मूल स्वरूप में आओ। संकट मोचन नाम की हारो कपिनिज नाम की लाज बचाओ। राम ने आपनो काम दियो तुम्हें देख के भक्ति तुम्हारी। शीराम की तुम्हे विशेश पिपा अनुमान महावल धारी। अपने बल को कचु जान करो अनुमान महावल धारी। सागर लांगि पहाड छलांगि के रावन की लंका में जाओ। मारग की बाधा जो बने उन्हें मारग दा मारग से हटाओ। राम तुम्हारे जीवन प्रान है, राम के संकट बेग मिटाओ। संकट मोचन नाम तिहारो पिनिज नाम की लाज बचाओ। संकट मोचन नाम दियारो, पत्निज नाम की लाज बचाओ, सीता मा की खोज करो, सब शक्तिन के अधिकारी, पीराम की तुंपे विशेश पिपा, अनुमान महा बल रारी अपने बल खोकचु जान करो, अनुमान महा बल रारी जय श्री राम, चित्रकूर्ट तथा पंचवटी की भादी, राम जी ने किश्किंधा को भी अपनी उपस्थिती से प्रितार्थ किया, रिश्यमूद परवत, सुगृव के निवास, तथा राम जी के प्रवास की कथा कहता है, यहां राम जी की सेवा के लिए स्वयम सदाशिव ने श्री हनुआन जी का रूपधारण किया, और जिनें हम वानर रिच्च के रूप में जानते हैं, वे सब देवताओं के अंच थे, नर्वानर की मैत्री का अश्रुद पूल उदाहरण है किश्किंधा, राम जी ने वी उन्हें मित्रता कारिन कैसी होता रहा, इस प्रसंग को सुनकर आश्चरे भी होता है और रोमांच भी है, महावीर, महाभटों, महाबलियों से वैभवशाली, किश्किंधा की कथा सर्व पापों की हरने वाली, जिसके भाग्य में यश ही यश है, तनिक नहीं है निंदा राम परायन भक्तों से परिपून है वै किश्किंधा स्वामी सत्यम वदं ब्रह्मा पूजित शंकरा राधितं शेष सहसमुख वर्नितं निजमाया कित राम रघु कुल मनिल्व वन्दे करुणा करम अतुलित बलधामा पूरण कामा एम शेर तन धारि असुरों के वनकों अग्नि समाना अगणित गुण भन्दारि अंजनि सरपंकज के सरियात्मज रुत्र रूपति पुरारि रघुवर प्रिय भक्त वान राभीश्वर गति मति सब से ज्यारि जय पवन देव के धर्म पूत्र जय अतिशय अच्य रजकारि महवीर महाभट मंगल कारण मंगल के अबतारी भक्त प्रधान नमो नमा मावलबान नमो नमा भव जल्यान नमो नमा जय हनुमार नमो नमा जामवंत ने जब किया कभी बल का गुणगान बजरंगी को आगया बिसरे बल का घ्यान यूं बोले अनमान जब तक न मैं लोटूं यहां सुधिले के सीता मात की अलमूल खा रहना यही गड़ना न कर दिन रात की शीराम जय जयराम के बिस्तार तन का कर लिया फिर उड़ चले उसके नगर जिसने सिया को हर लिया देवताओं को तो अपनी ही पड़ी रहती है दूसरों का बलाबल मापने की धुन चड़ी रहती है परिक्षा लेनी की लालसा हर घड़ी रहती है तभी तो हनिमान जी जैसे भक्त शिरोमनी शक्तिमान महात जस्वी के पत्मे भी उनकी उपस्चित की हुई कोई न कोई बाधा खड़ी रहती है संबद्र का इंगित पातर उड़ते हुए हनिमान जी से युम बोला मैनाक गिरी मुझे बहुत प्रियरां राम दूत कर लो यां पल दो पल विश्रां फिर करना कुछ कां सिंदु और मैनाक को कपी ने किया प्रणां बोले सेवक के लिए वर्जित है विश्रां प्रमुख राम का कां खड़ी हो गई मार्ग में सुरसा बदन पसार प्रगट नाग माता करें देवों का आभार भेज दियार हनुमान जी सुरसा नामक आपदा से मुक्ति पाने के लिए उसे ऐसा वचन देने लगे राम काम करके इधर से मैं लटूँगा तो स्वयम बनूँगा ग्रास तेरे भोजन का सुरसा न मानी और दोनों में विस्तार की होड रग दे जितना पसारा मुख सुरसा ने उससे विगूणित किया विस्तार का पितन का धरलगू रूप कपी मुख मैं ब्रहमन कर लोटे जब मुख किया शत्योजन का बोली सुरसा के मैंने रोका नहीं पत तेरा कार क्रम ये तो था बनाया सुर्गन का सुरसा ने हनुमान जी की भली भादी परिक्षा ली और पूरे पूरे रंक दिये जान गई सुरसा के हैं कपी बलबुधी निधान राम काज सा फल्यका आशिश किया प्रदान हो गई अंतरधान कोई भी महतवपूर्ण कारे निर्विगन कहा संपन हो सकता है सुर्चा गई तो सिंग ही का गई राक्षसी एक सिंधु में रहती उड़ते हुए खगों को गहती पकड के छाया मार गिराये किरून को आहार बनाये जान गए कपी उसकी माया बाधा को मालग से हटाया पवन तनय हनुमत बलवीरा पहुँच गए सागर के तीरा लंका के द्वार पर जाकर अनुमान जी ने देखा नाम लंकिनी नगर रक्षणी डटकर खड़ी धुर्ग के द्वार नगर प्रवेश की योग का पिचाही मसक समान रूप लगुदार कहे लंकिनी कहां चला तु धूर मेरी आँखन में डार दो रख तू नहीं जाने जग पे साले चोर मेरे आहार कपने मारी एक मुष्टिका मुख से बहीर धिर की धार गिरी भूमिधन मनी इथी फिर अपने तन की सुरत संभार बोली रावन पर ब्रह्मा ने जब खोला वर का भंडार तब मुझको संभोधित करके बोले ऐसे बचन उचार जब कोई वानर लंका आए मार मुष्टिका तुझे गिराए तब तु समझ ना बिना बताए असुर विनाश के दिन अब आए वह कभी को प्रणाम कर बोली राम दूत का तुमको गोरव कुछ न तुम्हारे लिए असंभव तुम अंतर में राम को धरके निर्भै जाओ बीच नगर के अनुमत ने नगर प्रवेश किया माया के नगर में कहां सिया अब लंब ये खोज लगानी है ये रामायन शीराम की अमर कहांनी है विचित्र देश विचित्र परिवेश सारे परिवेश में जैसे माया का समावेश राम का आदेश दायत विशेश लेके राम दूठ लंका में घर घर जाता है किन्तु सीता कहीं तिश्री को चर नहीं होती रावण के मैहल में करता प्रवेश जहां नित्रा निमगन एक नारी को पाता है सिया बन वासिनी मेहल में मिलेगी कहां विरही नेनों से कहां नीद कनाता है राम जी की परिणीता ये नहीं कदा किसीता लेके ये विश्वास हनुमान लोट आता है हनुमत देखा भवन एक भवन सर्व से भिन्न तुलसी के पाधे यहां और रामा युध चिन्न ओ अच्रज में के सरी नंदन कहाने श्चरागार में सजन ओ राम राम कही जगा विभीशन वे निशिंत के सरी नंदन ओ कपि ब्राहमन का वेश बना के भीते राम निश्च से आके ओ पूझें करके नमन विभीशन विप्रत हो आए किस कारण ओ क्या तुम हरी के दास हो भाई मन चाहे करूं तुम से मिताई ओ क्या तुम राम चलण अनुरागी दिया दरस मोहे किया बढ़ भागी राम कथा हनुमत कही और कहा निजना धन्य विभीशन देख कर राम भक्त निजधा तुम सुनो पवन सुत लंका में कुछ ऐसी रहनी हमारी है जैसे दातों के बीच रहा करती जिवा बेचारी है रघुनात वो दीनानात अनात पे चाक कभी प्रिपा दिखाएंगे क्या किसी जन्म के बुन्य कभी मुझे राम का दरस कराएंगे मैं तामस देही निश जरू हूँ मन किंतु राम से जुडा हुआ प्रभु भेद करें नहीं भक्तों में ये उनके विशय में सुना हुआ कपी बोले मुझे को ही देखो कहाँ उँची जाति कुली नुह में फिर भी हूँ उनका कि पापात चंचल सभाव मती ही नुह में रटे विवीशन नाम राम की छवी देखे बिना अनुमत राम के काम करें भक्ति निश्खाम लें रंगे राम के रंग एक हुए दो भक्त मन कह सुन राम प्रसंग दूबे परमानंद में राम दूत ने राम भक्त को राम की व्यता सुनाई मनुज समान जिरह में कैसे व्याकुल हैं रगुराई कहा मिलेनी जान की माता मित्रब शीक्र बताओ राम काम में बन सही योगी अक्षय पूर्ण कमाओ सीता जी की दशा बताते हुए खिविशन ने कहा सुनो मित्र वो राम चंद्र की प्या सिया विदेह नंदिनी अशोक वाटिका में है सशोक दृष्टी बंदिनी पता सिया का प्राप्त कर खपीश पल को खो गया उसे लगा कि जैसे आधा काम सिद्ध हो गया सुमिरन करके शीराम लला बजरंग बली उस और चला जहाँ बंदिनी राम की रानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है रामभक्त विविशर ने रामभक्त धनुवान जी का मार्क दर्शन किया सीता जी की पहचान बताई और ये भी कहा कि रावन महालक्षमी जगदंविका के सभीव जाने का साहस ही नहीं जुटा पा रहा है उसकी अवस्था गरजते हुए उन बादलों जैसी है जिन में बरसने की ख्षमता ही नहीं हनुमान जी विविशर के बताई मार्क पर फूट सहित होकर चल पड़े युक्ति विविशन ने जो बताई काम वही अनुमान के आए तरप लब में छुप गया जाके दरस हुए वहां सीता मांके क्रिश काया मुख तेज मय जो गिन सी निश्काम नैन मूद सी अजप रही राम राम अविराम उसी समय रावन वहां आया निश्चरियों का दल संगलाया बहु प्रकार सिय को समझाया किन्त सती को दिगा न पाया तिनके की ओट लेकर सीता रावन को लक्ष बना कर बोली दश्मक तुझको कौन बताये जुगनू ने कब कमल खिलाये चोर की भाती विपिन में आया मुझको सूने में हर लाया तेरी जान की शत्र जान की सुधि नहीं तुझको राव पान की सुईता जी ने जब सूर्य से राम को और जुगनू से दावन को तो तो दम्भी उन माद में भरकर और भी कटुक बचन बोला वैदे ही तूने किया बहुत मेरा अपमान भूल गई तू है मेरे हाथ में तेरे प्रान सुईता एक सत्य की भाती दिर्ण स्वर में बोली यार घुबर भुज दंड का पहनोंगी मैं हार या देदोंगी राम के नाम पे शीश उतार परन्तु तेरी छाया भी मेरी काया का स्पर्ष नहीं कर पाएगी सीता जी के विपरीत बचन सुनकर रावन का क्रोथ और भी बढ़ा कहा दासियों से सब आओ बहुविद कास इसे पहुचाओ मास दिवस में यद नहीं मानी तो होगी जीवन की हानी रावन की दी हुई धमकियों से आपदा रूप निशरियों से जगदंबे नहीं दरानी है ये रामायण शीराम की अमर कहानी है ये रामायण शीराम की अमर कहानी है निश्चरियां देने लगी शीय को बहुविधित्रास लगी कराने स्मरन सब रावन का एक मास रिजटा नाम की निश्चरी जिसने अपना मन शीराम के चरण कमलों में समर्पित किया हुआ था रावन प्रेडित निश्चरियों को एकत्रित कर बोली सब साब्धानों सुनो सुनाओं सपन कल का सपने में देखा सर्वनाश असरों के दलका आ गया कहां से जाने वीर बली एक वानर सारी लंका को रख दिया उसने अंगारों पर दिख बजयी महराज रावन गधे पे चड़कर घूम रहे हैं उनके दसो सिर मुड़े हुए हैं वी सो भुच कटे हुए हैं हर बाहर कोई किसी स्थान पर नहीं सुरक्षित संकट में सब के प्लान सभी कफिसे आतंकित अब यह सपना सच होने में नहीं कोई शंका मिट जाएगी राक्षिस जाते और जल जाएगी लंका भय पाकर लिजटा के कथन से लिपट गई सब सिया चरन से लिजटा से कहसी तामाई इस विपदा में तुम्ही सहाई लाओ काथ अब चिता बनाओ चिता बनाकर अगनी लगाओ अगनी वो मेरे तन को जलाने विर्हा की अगनी से बचाने त्रिजटा ने सियसे किया ब्रभु का सुयश बघा बोली भज रघुवीर को शीतल होंगे प्रान नीलांबर पर जगमग करते ये चंद्र और अनगिन तारे ये सब के सब मिर ही मन को लगने लगे जैसे अंगारे इन अंगारों से सिया अगनी के है तु प्रार्थ ना करने लगी जीवन से ऐसी हार गई मरने की काम ना करने लगी जब पवन पुत्र ने देखी माता जीवन से रूठी रूठी हो द्रवित गिरा दी सियके निकट आधार रूप में अंगूठी अंगूठी पा अंधियारे में जैसे सहसा हुआ उजियारा अंगारा ऐसा शीतल और इतना प्यारा नहीं यह तो और ही कुछ है लिखा हुआ राम नाम देखा जो अंगूठी पे तो पड़ गई वैदे ही बड़ी ही उलजन में सोचने लगी के ये अंगूठी उनकी है जिन है जीत नहीं सकता है कोई त्रिभुवन में हर्ष से भर गया रिदय विशाद से छल छल कर उठे अश्रुनयन में बार बार मुत्र का को मस्तक से स्फर्ष कर रभ को प्रणाम किया मन ही मन में चनका सीता मात की समाधान पाजाय जिस कारण कहने लगे राम कथा कप चिराय रहे राम गुणगाय मन योग से सुनो सुनो है सीता जनक सुजाता ध्यान लगाकर सुनो सुनो है सीता जनक सुजाता हरी अनंत हरी कथा अनंता मैं संखिफ्त सुनाता कथा यह जग कल्यानी है नायक राजाश्वी राम नायका सीता रानी है प्राण प्रिय दोनों मेरे हैं दुख संकट हरने वालों को अभी संकट घेरे हैं दुख संकट हरने वालों को अभी संकट घेरे हैं फ्री राम अयोध्या में प्रग्टे विथिला में प्रग्टी देविशिया सीता की भगिनिया दीन राम ने दीन भ्रात संग जन लिया आये प्रभुसिया स्वयंबर में और शिव के धनश को तोड़ दिया दश्रत नंदन ने जनत नंदिनी का शुब पाणि ग्रेहन किया लक्ष्मी नारायन का जोड़ा सीता राम कहा था हरी अनंत हरी कथा अनंत मैं संचिप्त सुनाता हर्ष से भरी राजदानी की तीन तीन सा सोन चार बधों की अगवानी रंग भर दिन है सुकदाई देम भर दिन है सुकदाई उच सव का वातावरन मांग लिक बाजे शहनाई उच सव का वातावरन मांग लिक बाजे शहनाई सुक के रंग फीके पड़े विधना हो गई वाम सुक के दिन फीके पड़े विधना हो गई वाम बहुत दिनों आनंद से चहन सके सी आराम राम जो था सब का प्यारा कई कई को सब से प्यारा वनवास दिलाया उसे पिताशी दशुरत के गवारा वनवास दिलाया उसे पिताशी दशुरत के गवारा पिता के वचन निभाने को चल राम लखन सिय संग विपिन में कश्ट उठाने को भगवान भगवती चले विपिन में कश्ट उठाने को प्रभु चित्र कूट में वास किया तदनंतर पहुँचे पंचवटी यह शूर्प नेखा मदमाती की रक्ष्वन के हाथों आख कटी चल से सीता का करके हरन लंका लाया रावन खपटी देखोगी शीगृतम धर्ती से रावन नामक आपदा हटी बैट्य दमन को राघव का अवतार हुआ है माता हल खंडन को राघव का अवतार हुआ है माता हर अनंत हर कथा अनंता मैं संचित सुनाता राम का दूद मुझे जानो नात का दास मुझे जानो मुद्र का राम जी ने भेजी लो मैया पहचानो मुद्र का भेद ये कहती है मुद्र का भेद ये कहती है रगवर के रिदय में सिया फ्रेम की गंगा बहती है आया हूँ मैं छोड़ कर सेना सागर तीर शीग्र यहां दलबल सहित आएंगे रखवीर बोज धरती कहताएंगे प्रास देवों का मिटाएंगे कर रावन का बध तुम्हे संग प्रभु लेकर जाएंगे रावन को देकर मुक्ति मुक्त प्रभु तुम्हे कराएंगे रिदय में धीर धरो मैया रिदय में धीर धरो मैया प्रभु और प्रभु जी के सेवक पर विश्वास करो मैया श्री राम और हनुमान पे तुम विश्वास करो मैया कपी ने अब तक की कथा कह दी आद्यों पांत सुनकर सीता कार देहें वातनिक स्थिर शांत सीता जी ने भावक होकर कहा अम्रित भी ने बोल जिसके श्री मुख से सुनी देदर शरान मोल बहत तार्थ मुझे को करें प्रगट हुए हनुमान अपने मूल स्वरूप में वास्तव से अनजान सिय बैठी मुख फेर कर तब हनुमान जी ने राम जी की सौगंध बीच में रखकर अपने रामदूत होने का विश्वास दिलाया विश्मय मेरा करो धूर ये बता के मुझे कैसे मिताई हुई नर्वानर में कपी बोले आपको ही खोजते सानुज प्रभू मिल गए मुझे रिश्मूक की डगर में कैसे पार पाएंगे समर यद छीड गया नर्वानर हो विराट नी शर्में रूप विराठ तब दिखा दिया हनुमान पगधरती पेतो शीष अंबर में अनुमान जी का विराठ रूप देखकर सीता जी ने पल भर में उनकी शक्ति और शम्ता का हनुमान कर लिया वैद ही हनुमान से बोली स्नेह भरी मिदुबानी भूल हुई मुझ से के पुत्र मैं ही न तुझे पहचानी तू साचा तेरे रग हर साचे साचे राम निशानी राम निशानी पानैनों से छलक उठारे पानी माताश्री ने अनुवान के पति ऐसे आशिर वचन कहे पुत्र यशस्री वीर हो तू बलबुद की निधान सदा सदार तुझ पर कृपा करे राम भगवान अंजनी मात सपुत्र संबोधन सीता मात से सुन कर प्रेव मगन अनुमान हुए और नेन हो गए निरजर लंका आने के शब का फर मिला मात दर्शन कर आज्या दें तो वे फल खालू जिन से लदें तरवर शुधातर पुत्र से मम्ता मही माता बोली फल खाओ आनंद से पर रखो ये ध्यान सजग प्रहरियों से भरा है अशुक उद्यान असीम विश्वास में भरकर अनुमान जी ने कहा नहीं उनका भय आप दें आग्या हो सुप्रेशन वे छल से संपन तो मैं बल से संपन रावन की बगिया में खा रह जी भर के फल पवन को मार खल के फल पच जाएं इसलिए व्रक्ष जड़ों से रहे उखार रोक टोक को आने वाले कुछ मारे कुछ दिये पचार बचे कुछे जो थे रावन के निकट बुकरने लगे बुकार हनुमान से हारे योधाओं ने रावन से जाकर कहा महराज अशोक वाटिका में न जाने कैसे एक अत्यंत बलशानी मरकट प्रवेश पा गया है लगता है जैसे महाकाल का दूत आ गया है उसकी गति कहती है कि पवन देव का पूत आ गया है उसके उत्पातों का वणन करना संभव नहीं उसकी गतिविधियों से लंका की सुरक्षा पर प्रश्ण चिन लग गया है रामण ने हनमान जी की विशेन और अधिक जानना चाहा तो वाटिका के प्रहरियों ने कहा एक मरकट उध्यान में आकर मार काट करता अविराम सुभट पछारे व्रिक्ष उखारे गरज के बोले जैश्री राम सो में से दस पाज बचे हम शेश आ गए ककिके काम रावण ने अक्षय कुमार संग भेजे योधा जित संग राम अक्षय का अक्षय कर दिया लेकर उसके प्रान यूरावन का एक सुत घटा दिया हनुमान उद्यान के रखवालों ने समाचार दिया कि महराज हनुमान के हाथों अक्षय कुमार का वध हो गया रावण सुत वध सुनत रिसाया इंद्र जीत बलवान पठाया कहा के बानर मार न देना मिलते ही बन भी कर लेना अनुमत देख महाभट आया कट कटाये गर जा और धाया इंद्र जीत कर बहु विधि माया आरा तो ब्रहम मास्ट चलाया आदर कर ब्रहम मास्ट का बन गए पवन कुमार इंद्र जीत के संग चले रावन के दर्वार काटें बंधन कर्म के जो कि पानू रघुरा कहें मासे शिव बना दूत उन्ही का आज देखी जब डर्वार की शोभा यह विचार कर कपि मन शोभा इतना वैभव ऐसी प्रभूता पर चरित्र में कैसी लगूता ओ कपि को देख हसा अभिवानी बोला व्यंद भरी कटवानी रे मरकट रे वानर रे दुस्साहसी यह अक्षम में दुस्साहस तेरा क्रोध बढ़ाता जाए मेरा क्यों फलदाई व्रिक्ष उखारे निरप राध क्यों श्चर मारे तीन लोक मुझसे आतंकित क्या तु नहीं मेरी कीर्टी से परचित अनुमान बोले भली भादी परचितूं जग में फैला सुयश तुम्हारा सहज बाहु ने तुम्हें पचारा दावे रहा कांख में बाली सुनते रहे तुम उसकी गाली और श्री राम जी का सुयश वबरणनती थे जिन से पेरित हो रचे ब्रहमाने ब्रहमांड जिनका इंगित पाकरे माया नित नवकांड धर्म धरिप्री संत सुर इनका हो उद्धार इस कारण आते रहे वही विविध तन धार पाकर जिनका लेश बल तुझ में प्रचुर घमंड वे अब अश्य ही आएंगे देने तुझ को जंग ओ अंत नहीं जिनके सद्गुन का मैं छोटा सा दूत हूँ उनका ओ तू पंडिक वेदों का जानी बुद्ध तेरी कैसे बोरानी ओ फेर दे सीता उन्हें मना ले लंका को मितने से बचा ले ओ सुन का पिवानी गर जारावन बोला रोख यर्थ संभाशन करके जब दंडिक तुझे पुनि-पुनि मारा जाए तब जाकर होगा तेरे अप राधों से न्याए हमारे घर में आके सीत हमको ही सिखा रहा कई दिनों से मूढ अपनी मित्य को बुला रहा कहा निशाचरों से अब विलंब मत करो चलो दुराग्रही दुरंत के तुरंत प्रान काढ़ लो रावण द्वारा हनुमान जी को प्रान दंड देने की आग्या मान कर प्रान लेन जब निश्चर धाये सचिवन सहित बिभीशन ओये बोले साधर शीश नवाकर सुनिये ज्याए निपुन लंकेश्वर नहीं दूत का बधन्यायोचित राजन निर्णै हो मर्याजित तब सचिवों ने राह सुझाई अंग भंग की युक्ति बताई वानर अपनी पूँच से करे बहुत अनुराग रावन बोला पूँच में चलो लगा दो आग रावन के आग्याकारी अनुचरों ने हनुमान को नगर फिराया फिर फेल में पूछ डुबाई फिर पूछ में कपड़ा बांधा कपड़े में आग लगाई ज्वाला जलती देख कपि लिया रूप लगुधार चड़े स्वर्ण अट्टाल का एक उछट्टा मार उसी समय हर की इच्छा से बेहन लगे उनचास कवन अट्ट हात कर घर जे कपि वर बढ़के छूने लगे गगन पल भर में हनुमान के द्वारा स्वर्णि मलंका हुई देहन चीतकार हर और भयानक का हिताहि के साथ रोधन नहीं जलाया राम दूत ने भक्त विवीशन का घर द्वार बन अशोक तक गही नलपते जिसमें सीता रही पधार निश्चरियों में जली नत्र का जिसको था सीता से प्यार शीराम जैराम जैजैराम प्रताप से बच गए पवन कुमार रावन की नगरी जला दे असुरों को त्रास पूछ बुझा कपी सिंधु में पहुचे सिय के पास विनतियूं कर जोड सुनाई प्रभु के लिए कोई चिन्ध दमाई ओ भक्त शिरोमनी तू हन मनता सिया शिरोमनी है श्री कनता ओ चिन्ता दूर करे चिन्ता मनी कह कर देना यह चुडा मनी ओ तेरी भाक्ति अचन प्रभु पर हो सुत जग में तू अजड अमद हो कहना यू श्री राम से करके मेरा प्रणा पास दिवस में सुधी मेरी यदि नहीं ही नीरा तो मैं यार अधिक सबैं रखना सकूंगी प्राण सानु जाए शेक्रवे देने मुझ को त्राण सीता जी को हनुमाजी यू मिले जैसे डूपते को तिनके का आधार तिनका भी ऐसा शक्तिमान कि जिसके भय से जंजावात अपना मारक छोड़कर पलायन कर जाए जिसका स्वर्ण निर्मित परवताकार शरीर देखकर परवता को लज्जा का बोध हो परंतो इस समय तो वे सीता जी के दुख से करणा विभलित हो रहे हैं माता को धहर्य क्या दें वे तो स्वयम ही धहर्य खो रहे हैं जाने की आज्या मांगने पर सीता जी बोली तुम भी कहते हो अब जाओं कहो सुत किसका आश्रे पाओं तुम्हें देख साहस किया संग्र है फिर वोही दिन वोही निशा भयाव है बार बार चर्णन सिरनाया धीरज देशिय को समझाया आएंगे सानुज भगवन्ता यूं कहेगा मन कियान मन्ता चूड़ा मनि परम पुनीता की सुधी और निशानी सीता की रघुनायक तक पहुचानी है ये रामयन शीराम की अमर कहानी है रामजी की प्रेम निशानी मुद्रिका सीता जी को देकर सीता जी का स्वहाक चिन्ध छूणा मली लेकर हनुमान जी ने जब लंका से प्रत्यागमन किया तो उनके मार्ग में कोई बाधा उपस्थित नहीं हुए क्यूंके वे महालक्षमी सीता का आशीरबाद लेकर लोटे थे पवन पुत्र के मन में जाते समय राम काज करने का जोश तथा आते समय सीता के दर्शनों का संतोश था कहना कठिन है कि आवागमन में किस समय वे अधिक शीगरगामी थे वेगवान मारत सुत धीरा आए लांगे जलधि गंभीरा किल किलाए जब नाद सुनाया मानो नया जनम सब पाया पूछत कहत नवल इतिहासा पहुच गए सुग्रीब के पासा हनुमता दिवीरों को लेकर कपी पती आ गए जहां थे रघुवर सब ने रभ को सबी ने प्रणाम किया और जामवन्त ने रघुवर को अनुमत के सुख्रित गिनाए कैसे लांगा सिंधु जला कर लंक सिया सुधी लाए अनुमत बोले सिंधु को लांगा और जो लंक जराई राम प्रताप से सब हुआ संभव मेरी कोन बढ़ाई श्री हनुमान जी की वे नमबरता से अब ही भूत होकर हे अंजनी सुत हे बजरंगी महाशक्ति के धारी सुर नर्मुनी में कोई न मेरा कुझ जैसा उपकारी मेरे काज समारन में तो कभी तनिक नहीं ठकता सुत में तेरे उपकारों से उरिन नहीं हो सकता जब चूडा मनिलाय अनुमत ने दीरां को यूली रिदय लगाय जैसे वैदे ही स्वयम भगवान ने भक्त को स्निह से रिदय लगाया बिर हात पकड़ कर अपने में कट बिठाया पूछा किसी आ जो मुझे प्राण धन कहती मेरे दिन कैसे प्राण बचाए रहती हनुमान जी ने श्री राम को ही सीता के जीवी त्रहने का अत्रदाई बताते हुए कहा जागरित पहरी नाम तुम्हारा जनकनंदिनी का रखवारा ऐसे ध्यान का पाट लगे हैं तन में प्राण उन्ही से रुके हैं नेन ग्रिष्ट निज चरणों पर है चारों और से पंद डगर है रोकने वाले हों जब ऐसे प्राण पठेर उने तो कैसे पूच रही थी मात श्री नैनों में भर नीर दासी को किस दोश पर विसराया रघुवीर भावक होकर बोले रघुवर शिया प्राण प्रिया को विसराकर अपनी ही सुधि विसरानी हैं ये रामयन शीराम की हमर कहानी है ये रामयन शीराम की हमर कहानी है शीराम और हनुमान जी कुछ समय युही भावनाओं के सागर में डूपते उतराते रहे सहसा हनुमान जी को स्मरन हो आया माता को दिया हुआ वचन ये रामजी शीक्रात शीक्र आएंगे हाथे वुनों न शीराम से सेना सजाकर लंका प्रयान की विन्ति की रामा ग्यापा कर सुब्रीव ने सैना को आदेश किया बोल राम की जै समने लंका की और प्रयान किया जै गोरी जै सिद्ध गनेश जै तिरमा बतिराम रमेश जै जै आद देव श्व शंकत हर हर महादेश हर हर महादेश अथों में के सरिया घजे शीष पे राम चरण की रजे जोश में भरे हुए जलते हुए अंगारे हर हर महादेश कहते सब आगए सिंध की नारे हर हर महादेश कहते सब आगए सिंध की नारे राम इस पार को सिया उस पार है बीच में गहरा सागर जिसका शत्योजन विस्तार है राम सोच में पड़े इस विशाल सिंध से कोन अब पार उतारे हर हर महादेश कहते सब आगए सिंध की नारे हर हर महादेश कहते सब आगए सिंध की नारे दे तु बंध का जब निर्मान हो तब इस संकट से परित्रान हो आज राम जी का मन सर्व आपदा हरन गिरजा पति को पुकारे हर हर महादेश कहते सब आगए सिंध की नारे हर हर महादेश कहते सब आगए सिंध की नारे सागर कट पर कटक ले बैठे हैं रघुनाच लंका मेरा वर नहीं सुने किसी की बात मन दो दरी ज्यान गुण भरी सुकन्या मयदानव की पति को समझाने की चेश्टा उसने यथा संभलती सुनिये स्वामी आप हुचा है अब चुकन्थ तक पानी नहीं जान की के कारण हो जाए न जान की हानी चिया सोप अबिलंब उन्हें पिय राज करोनिश्कन तक सिंधु पार कर राम पहुचने वाले है लंका तक रावन से लोहा लेना बच्चों का केल नहीं है दानव और मानव की शक्तियों में कोई मेल नहीं है किसी भात आभी गए यद्वे सागर पार सबके सब बन जाएंगे असरों के आहार मन्दोगर को देखई एहमपूर व्याख्यान आवैचा दरबार में मुटिमान अभिमान निजबुप्त चरों से पूछ रहा वहराम कहां तक आया है क्या दिग्विजयी रावन की लंका पर किसी भल की छाया है कहे उठे सभासत हम न कोई शंका शंका खरते हैं त्रिभवन जिन से भैभीत कहां वे नरवानर से जरते हैं अनुजवी भीषण आ गया उत्तम अवसर पाई आज्याले आसन ग्रहन कर बोला सिर्माय यज्यपी तुम निगमा गम ग्यानी तदपी सुनो इतकी यह बानी ओ बुधुजन तजे परिस्त्री ऐसे चोथ कश्रा पित चंदा जैसे ओ ग्यानिन पर यह भेद उजागर प्रतन पराए लेतन सागर ओ तुम समरत सागर की नाई कही कारण एही भूल गोसाई काम प्रोध मत लोब सब भोर नरक ले जाए इन्हें तजों जों हरी भजों जैसे संत भजाएं सचिव वैद्य गुरु ओ सभैं सच न कहें यदिस्पश्ट राज धर्म तन शीग ही हो जाते हैं नश्ट ओ जो यतार्थ सब कहा विवीशन मालवान ने किया समर्थन ओ मालवान रावण के नाना उन पर भी दसशीश रिसाना जो न सुने माने न किसी की इतसे भरी सिखावन उस दुरा ब्रही छली अची कपची का नाम है रावन बुरा भाला अग्रज से सुनकर पदा घात भी सेहकर राज सभा तज चला विवीशन नीति बचन सब कहकर वीकर विश्य अपमान का धोकर व्यथित अधीर वहां विवीशन आ गया जह राजत रघुवीर सुग्रीवा दिले प्रभु को बताया रावन का भाता यहां आया पता नमाया विके मन का कारण क्या है राम मिलन का निश्चर आया है यहां लेने कोई भेद कहिए तो बंदी करूं या फिर दूसिर चेद नेति कहे संदिक्ध व्यक्ति को बंदी जाए बनाया ओ संदेह तो फिर संदेह से जाए लाव उठाया किंतों से क्या बाज़ागे जाओ भक्ति में बंदा बंदाया लेने भेद नहीं आया वो भेद बताने आया जाओ सुग्रीव विभीशन को समान सहित यहां ले आओ मैं हूँ मित्रों का मित्र उसे अपने अनुभव से समझाओ मम चिंतन से चिंता जाए दर्शन से कोटिक पाप कटे मिलने से चार पडार्थ मिले अनुकंपा से त्रयताप मिटे लाने अति थी विशेश को देखूरा सन्मान सूपी और अंगत चले संगवीर हनुमान जयति राम भग्मान आये वहां विभीशन लेकर जहां शर्णा गत्वत्सल रगुवर जुगल नयन की द्रिष्टि ब्रात्य वल पर जब पड़ी तब होई आनंद व्रेश्टि लगावी भीशन भीगने राम विलाकत त्रिग सजल उलकित हुआ शरीर बार बार कहने लगा त्राही त्राही रगुवीर मैं निश्टर रावन का भाई कहता देकर राम दुहाई तुम ही अब मेरे पित माता राखो शरण निभानाता राम हरे श्री राम हरे भत परायन राम हरे तुम लोभमान माया मद मद सर या पलायन तुम दर्शन कर राम हरे श्री राम हरे भत परायन राम हरे ओ वास नर्क का बहुत बुरा है दुष्ट संग से किंत भला है राम हरे श्री राम हरे भत परायन राम हरे ओ मिल वर्दानी चरण कमल से अब मैं हूं सब भाति कुशल से राम हरे श्री राम हरे भत परायन राम हरे सुन हूं बिभिशन शरना गत्वों जो जन हमसे आश्रय मांगे उनकी रक्षा धर्म हमारा निर्मल मन से जो अनुरागे शत्रु के भ्रात के बात ही क्या हमें आश्रित शत्रु भी शत्रु न लागे रघुकुल वाले त्यागे प्राण परंतु न शरना गत्वों त्यागे सक्खे भरति निश्काम तुम्हारी जिसमें स्वार्थ न कोई पर मेरा दर्शन अमोग है जो निश्फल नगी होई ऐसा कहकर करुणा सागर निर्मगा सागर से दिलक विभी शन के मस्तक पर किया परम आदर से दस शीष चड़ाने पर शिव जीने जी संपत्ति जो रावन को वह अतिसं कोच भाव से दी श्री राम ने मित्र विभी शन को रावन के रहते राजा का पद मिला अनुज को रखवर से सब बोल उठे शी राम की जय लगे पुष्प बरसने अंबर से प्रभु जग पालक खल दल घालक पूछें सुग्रीव विभी शन से गंभीर जलदी को पार करें किस जतन कौन से साधन से है एक बान में शक्ति आपके पोट समूद सुखाने की पर नीति कहें सागर से विनए कीजै कोई मार्ग सुझाने की ओ नीति विभी शन ने जो बताई वह लक्षमन को तनिक न भाई ओ बोला सुनो रमा के नागर मारो बान सुखाओ सागर ओ शांत हो लक्षमन बल बीरा करहु प्रतीक्षाधर मन दीरा ओ सागर कु निज्विन ये सुनाई कर प्रणाम बैठेर घुराई पीछे पीछे विभी शन के रावन ने अपने दूच पठाए दूच वे कपटी वानर का तन धर के सागर के चट आए वानर वीरुन दूचों को स्वामी सुग्रीव के सन उखलाए पासुग्रीव की आज्या सेनिक अंग भंग करने को धाए बोले दूच के राम की आन जो कोई हमें विकलांग बनाए दूचों को बंधन से चोड़ा कर लक्ष्मन जीने जी एक पाती पाथी में लिखा था के सुन रे रावन असुरा धम खुल घाती वो सीता सविने लोटा दे वो सीता सविने लोटा दे कश्च तेरी नगरी में जो पाती जा फिर बन उस मृच्यू का भाजन जो तेरे सर पे मंड राती तेरे संग ही मिट जाएंगे इक लख पूत सवालक नाती उधर दूत लंकेश से कह रहे सब वृत्तांत इधर प्रतीक्षा सिंधु की कर रहे लक्षमी कांत सिंधु यथावत शांत सिंधु विनय करते रहे तीन दिवस तक राम दक्षिन सागर ने लिया नहीं उत्तर कांत चर संधान की यार घुवर ने लगा उबलने सागर ताप मान बढ़ दया सिंधु का लगे जुलसने जलचर तब रतनाकर प्रकट हुआ ब्रह्मन का वेश बनाकर प्रभु की सेवा में लाया रतनों से थाल सजाकर मून जलधि में आपकी क्या गाउं गुलमाल हाच जोड विनती करूं सुनिये राम किपाल तुम मर्यादा पुरुशोत्तम हो प्रभु में आधिन तुम्हारे हूँ तुमने जो सिखाई मर्यादा मैं उसको ही मनधारे हूँ रतना कर सुनो नहीं मंगल अब और विलंब लगाने में सहयोग तुम्हारा वांचित है लंका तक से तु बनाने में नल नील नाम के दो भाई रभु काम आपके आएंगे वे जो पत्थर हैं केंगे वो पानी में डूब न पाएंगे जो सब के बंधन काटे उनके हाथों यदि बंध जाऊंगा तो खारा होने पर ही जग में अक्षय कीर्ति कमांगा उत्तर सटवासी असुर कोहुचाएं मुझे पीर उन पर छोड़ो नाच जो मुझे पर साधा पीर उन्हें बधो रगवीर एव मस्तु कहरामने हरासिंधु कात्रास सागर को हरे शक्ति पर हुआ पूर विश्वास निज ग्रह किया निवास जय श्री राम लंका तक सेतु अभी बाधा जाना है उसके लिए विशाल परवत खंड बड़े बड़े विट्षों को उप्योग में लाना है परंतु नर्वानर की मैत्री में श्री हन्मान जी सेत्वण्ध का काम संपन कर चुके हैं प्रभु ने विभीशन को शरण देकर अपने शरणागत वच्सल होने का प्रमान दिया तथा उसका राज्टिलक करके लंका पर विजय प्राप्ति का संकेत भी दे दिया बाल कांड में राम लला के योगी भीर धियान गम्यम संदर्थम रूप का दर्शन हुआ तथा भुवन मुविनी जानकी जी का पाणि ग्रहन कर कोटी काम रती को लज्जित करने वाली मनहर जोडी परिलक्षित हुई अयोध्य कांड में भ्राताओं के प्रेम का संदर्थम उदाहरन मिला अरण्य कांड में नैसर्दिक संदर्य तथा मनिजन मिलाव की संदर्था अवर्णनिय थी किश्किन्धा कांड को संदर्था प्रदान की नर्वानर की मैत्री ने परन्तु इन मेंसे किसी भी कांड को संदर नहीं कहा गया कांड सुन्दर तब हुआ जब सत्यम शिवम सुन्दरम के रुद्रावतार श्री हनुमान जी राम जी का सहीयोग करने आये श्री हनुमान जी का नाम संकत मोचन केवल भक्तों के संकत दूर करने के कारण नहीं वरन भगवान श्री राम के संकत दूर करने के कारण पड़ा औरना चूला फूंपने के बरावर था वे चाहते तो जनकनंदिनी सीता को सुकोमल पुछ्प के जमान उठा ले जाकर राम जी को अर्पित कर देते परंत उन्होंने स्वामी के श्रेय में भागीदार होना दासोसित नहीं समझा और वे कदाचित माता को ले भी आते तो राम जी के रामावतार का हैतु पूर्ण कैसे होता असरों के भाहर से रसातल में जाती हुई पित्वी की रक्षा कैसे होती श्री हनमान जी ने अपने लौकिक स्वामी सुग्रीः एवं पारलोकिक स्वामी श्री राम जी दोनों पर ही पूर्ण निश्था रखे सुन्दर कांड के पठन श्रवन से यह जीवन हो जाए सुन्दर वर्तमान में सुन्दर कांड का पाट भविश्य बनाए सुन्दर मंगल के अवतारी का जब मंगल सर्व मिलाए सुन्दर सुन्दर तम हनुमान के कारण ही यह कांड कहाए सुन्दर रामो राजमनि सदा विजयते रामम रमेशं भजे रामेणा भीता निशाचर चमू रामायत स्मैनम रामान्नास्ति परायनं परतरं रामस्यदा सोष्म्याहं रामेशित्तलय सदा भवतुमे भोराम मामुद्धर नागेंद्रहाराय तिलोचनाय भस्मांगरागाय महेश्वराय निच्याय शुत्धाय विगंबराय तस्मैनकारायनमह शिवाय वंदाकिन सलिल चंदन चर्चिताय नंधीश्वर प्रतमनाथ महेश्वराय मंदार पुष्व पहुपुष्व सुपूजिताय तस्मैनकारायनमह शिवाय शिवाय गोरी वदनाव्य विंद सूलाय दक्षत्भरनाशकाय श्री नीलकंचाय व्रशभध्वचाय तस्मै शिकारायनमह शिवाय वशिष्थ कुम्भोध भवगोत मार्य मुनींद्र देवार्चित शेकराय चंद्रार्कवेश्वानर रोचनाय तस्मै वकारायनमह शिवाय यज्यस्वरूपाय जटाधराय तिनात हस्ताय सनातनाय दिव्याय देवाय दिगंबराय तस्मै शिकारायनमह शिवाय सेहमत हो श्रीराम सागर की दियुकिसे दोले से तुललाम बाधो सब अविलंब मिल ओ जामवंत नल नील बुलाकर बोले सब योजना बताकर राम पे रखो द्रिडवेश्वास से तु बनेगा बिना प्रदास ओ राम का नाम सुमिर कर्मन में सब जुट जाओ से तु बंधन में श्री राम जै राम जै जै राम राम आएगा राम के काम जामवंत हनुमंत नल नीलंगद कपिभाल शिला वरिक्ष लाने लगे कहे जै राम क्रिपाल रामा जै से वीर सिंदु पर से तु बनाने लगे छोड़े राम नाम जो लिख कर फूल समान हुए वे पत्थर राम सिया के मिलन हे तु पत्थर जुड़ जाने लगे सैनिक ज्यान राम का धरे से नामे प्रभुता हस भरे अलग अलग नामों से हरी अपना काम आपको ही करी कार्य जो दुश कर था जो असंभव नाम प्रभाव से हो गया संभव से तु बंध को देख देख भगवन मुस्काने लगे राम जी बोले इस परम रमणिय भुमी को देख कर मेरे हिदय सिंधु में ऐसी भावना हिलोरें दे रही है कि मैं अपने आराज शिव शंकर का जो तिरलिंग यहां स्थापित करूँ सागर तट पर राम शद्धा भाव भगती सहित शंकर उरन का वेधि पूर्वत स्थापित किये ओ शिव को पूजे राम जतन से वचन कहें ये अंतर मन से ओ शिव समान प्रिय मोही में कोई शिव पूजत मम पूजा होई जै महादेव शिव हर महादेव मम प्रिय गारी श्वर महादेव ओ शिव से द्रोह तनिक जो रांखे सो मम कृपा प्यूश न चाखे जै महादेव शिव हर महादेव मम प्रिय गारी श्वर महादेव ओ नाम तुम्हारा रामेश्वर हो भक्तों के लिए शेयस कर हो जै महादेव शिव हर महादेव मम प्रिय गारी श्वर महादेव हे शिव शंकर आपकी महिमा गम अपार पंचाख्षर के मंत्र को नात करो स्वीकार ओ ममश्वाय ओ ममश्वाय ओ ममश्वाय राम प्रिपासे हो गया सेतु बंध निर्मान अब लंका को लक्ष कर सिना करे प्रयान शंभु करें कल्यान सेतु बंध से पार हो सेतु बंध समरान लंका पंच सुवेल गिरी तहां किया विश्वान सेन्य सहित शियान लंका नगरी है सर्मई और राजा राक्षस वर्मई बरदान प्राक्त अभिमानी है ये रामन श्री राम की अमर कहानी है ये रामन श्री राम की अमर कहानी है लंका में श्री राम के सेनिक युद्ध प्रवीर अश्रों को करने लगे करना सिका ही शत विक्षत राक्षस राक्ष सेंद्र रावन के द्वारे आ पहुचे व्याकुल हो बोले राम लखन प्रभु नगर हमारे आ पहुचे यह समाचार सुन अंबर से रावन धर्थी पेगिरा जैसे गंभीर भया वह अतल सिंधु का पिरिक्षों ने बाणा कैसे यह काम असाधारण करना साधारण जन का काम नहीं उस राम की शक्ति अपरिमित है वह केवल मानव राम नहीं आश्चर ये छुपाता हसता हुआ मंदोदर के सन्मुख आया मंदोदर ने मतवाले को फिर से मधुस्वर में समझाया जिन नाराय ने धरे समय समय अबतार आई है में अब स्वयम अरने को भूभार लेके राम अबतार ये वही विश्ण भगवान है जिन्होंने योग नीद से उठ किया मधुकै तब संहार धर्म धरित्री संत सुर इनका करें उद्धार धर के विविद अवतार मंदोदरी रावण को विश्ण जी के विशय में बता रही है मत्स्यावतार कूर्मावतार इन्होंने ही धारण किया तथा धर्वाराहरुप यही श्रीहरीलाय प्रित्तिवीहिरन्याक्षुखल से छुडाके हरिन्यकशिप संहारा नर सिंग बन बली को छकाया रूप भामन बनाके परशुराम हो विटादिया सहस्र बाहु महिमा अनन्त वेद ठक गएगा के वही श्रीराम आज आये हैं हमारे धाम उनको प्रणाम करो शरण में जाके बैर उचित है उससे जिसे बुधिवल से जीता जाए उनसे कैसा बैर के जिनका पार न कोई पाए तुम में और शीराम में सौमी सुन लो अन्चर ऐसा सूरज और जुगनू की चमक में पार्थक के है जैसा विश्णू की प्रशन सा सुन रावन कुपितो कहने लगा मैं तेरा पाणी ग्रहन करके लाया मैंने तुझे महरानी बनाया बलशाली पत्रों की माता होने का गोरा प्रदान किया तु है किशत्र के गुणों का बखान किया जा रही है वह बोली महराज मुझे तो आपके हिट की चिंता सता रही है हाथ जोडविनती है यही सीता फ्रभ को लोटा दो मांग बस इतनी सी है मांग की लाली अमर बना दो कौन मूर्ख सिता जैसी निधी पाले ने पर खोता सागर में आकर सरिता का बहिर गमन नहीं होता सभा बैठ मन्त्रिन सोंबूझे यही विधि कहो शत्र से जूझे हस हस कहें सभा सद सारे नर्वानर आहार हमारे रावन पुत्र प्रहस्त नीति भरे बोले वचन हो ये दंब में ग्रयास पित भूले हित अहित तुम राम दूत हनुमान जो आया उसने सारा नगर जलाया जब भीषण आतंतु मचाया क्यूं तब उसको पकड न खाया जो लंका तक आ गए बांध के सिंदु विशाल वे अब तुमको खाएंगे रखो प्राण समाल सुन सुत कैसे वचन रावन गया रिशाई बोला मेरे वन्ष को तुने दिया लजाई निर्खत निजभुजबीस चला दंभ में शूर हो कहने को दस सीज सुमत किन तु नहीं एक में राम को ऐसा पड़ा दिखाई जैसे घटा कही पर छाई ओ दूर ही दामिनी दमकत देखी प्रबन सुनी गरजना भिसे की पूछ बिवीशन से रहे चकित चित रघुनाच कहो मित्र कहा हो रही बिन रित्व की बरसात लगती जो घन धोर घटा है भाता के छत्र की छटा है करण फूल भावी के ऐसे दमक रहे जो दामिनी जैसे वादक ऐसे वाद बजाएं घन गरजन का भ्रम उप जाएं नहीं रावन को शत्रु की चिंता राम का आना कुछ नहीं गिनता राम जी ने शल संधान किया और महल की और छोड़ दिया राम बाण से घूमी पर गिराम कुट संग छाट्र करण फूल भी जब गिरे व्यापा भय सरवत्र हम गया निच्च बंद हुआ गाना वादक भूले बाद बजाना रामन साध अचूक निशाना सूचित कर दिया अपना आना आहट हुई ना अस्त्र की दीख पड़ा नहीं बान पर इस घटना से हुए कम्पित सब के फ्रान रावन ने सब से कहा जाओ लो विश्रान पर भय के परवेश ने निद्रा का क्या कान मुकुट और कनफुल गिरने से मंदोदरी को भयाकुल देख लंकेश ने कहा मारानी शीष सुरक्षित हैं तो मुकुट बहुत आ जाएंगे इन करण युगल में करण फूल हम लाकर कयम सजाएंगे नहीं शीष पहोदे छत्र मुकुट तो सीधी शीष की बारी थी नहीं घड़ी दो घड़ी पहने की मेरी सुहाग पर भारी थी प्रियवर है यही चात्रा तुम से बारं बार प्रीत करो शीराम से हट और बैर बिसार तुम कहती हो मैं करूं अपने शत्र से प्रीत रावन की अरधांगिनी और इतनी भयवी भयत चंचलता जूट छल दुस्सास दुर्भूत्ति निर्दयता संदेह भ्रम तन में रोग अशुद्धि नारी अब गुण की खान बता फिर उन लोगों के बीच चला जिन्हें उसकी ही जयगानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है भोरभय जागे रघुराई जामवन्त ने युप्ति सुझाई बाली सुत अंगद प्रवल निर्भय चतुर दुरंत रावन पर भेजो उसे दूत बना भगवन्त प्रभ बोले अंगद से तुम हो नीति कुशल और ग्यानी कार्यसिद्ध हो जिससे कहना रावन से वही बानी शान्ति दूत बन चलाप की आज्याशीश संजू के ऐसा दिन आशीश के लोटू सफल मनूरत हो के नगर प्रवेश किया तो हो गई रावन के बेटे से भेट अंगद को यू लगा के भूके सिंग को मिल गया जूँ आखे के बात बात में बात बढ़ गई दोनों वीर लड़े भर पे गुमा फिरा अंगद ने ठेका सीधा गया धूल में लेट देखने वाले सन रह गए रावन के सुत को मित जान हो भैभीत लगे कहने सब लोट के आ गया फिर हनमान कोला हल मच गया नगर में निश्चर भागे लेकर प्रान अंगद को बिर पूछे देने लगे सबहा कहीं की पहचान वीर बांकु राजा जटा राज सभा के द्वार तित उत चित वै सिंग सं निर्भै बालि कुमार अंगद ने अपने आने की सूचना देखर एक निश्चर को रावण पर भेजा निश्चर ने लोट कर कहा चलिए महाराज ने बलाया है रामदूत दरबार में जाकर बैठ गया निज़ पूछ बिछाकर अंगद को रावण लगा ऐसे काजल का परवत हो जैसे व्रिक्षों जैसी लगी भुजाएं शीशों से गिरी शिखर लजाएं नाक कान मुख लग रहे से गिरी की गहन गुफाएं जैसे रावण के आचंक से कम्पित सब के फ्रान पाप तनुज तनधार कर बैठा ले अभिमान जिसके अंग अंग से छल के शोर्य यही वो अंगद आदर में उठ खड़े हुए रावण के सभी सभासद सभासदों का देख आचरण वदशानन क्रोधित सब को बिठाया हिर बोला कर अंगद को संबोधित कौन कहां से आया है तू रे उश्रिंखल बंदर क्यू उत्पाथ मचा रखा है मेरे पुर के अंदर निर्भे बोला मैं बाली सुथ अंगग नाम है मेरा पिछली रात ही डाला है श्री राम संग यहां देरा जान शंभु का भग राम ने तुमसे नह निभाया दूत बना कर शान्ती संदेशा दे कर मुझे पठाया राम नाम सुद कर रावन ने त्रोध में बोध गवाया वही बोलने लगा निरंकुष जो कुछ मन में आया रे कुल घालत रे मूनमती मेरे पॉर्ष से अंजाने आया है यहां प्रान गुमान तेरे पिता का जो हत्यारा तू बन उसका दूद पधारा क्या रावन की शक्ति न जाने राम के गुण चो बहुत बखाने वो पत्नी के विरह में कातर क्या कर लेगा रण में आकर उसके दल में कौन है ऐसा जिससे लड़े वील मुझ जैसा मुझ समान शिव भक्त न दूजा शीष चढ़ा की शिव की पुजा रे अभिमानी कहीं जुका नहीं जो आदर से शिव कब रीजें ऐसे सर से तू लेकर कुबेर से लंका अपनी कहकर पीटे डंका अरे बाली ने तुझे कांख में दाबा क्या बढ़ बढ़ कर गाल बजावा रे अभिवेकी रे अभिचारी छल से हर लाया परमारी शक्तिमान स्वेच्छा से खेले जो भाए भुजबल से ले ले भुजबल से ले ले दुश्कृत्यों का दंड तू पाएगाओ दंड शमाराम की जान हिं और क्रोधागनी प्रचंड हो ख्यमादान का अन्तिम अवसर मत खो मूढ दंभ में रहे कर बर्शाली नहीं किसी से डरते शमायाचना निरबल करते राम है नर हनुमान है वानर नर वानर से काहे गढ़र अपना पक्ष रखते हुए रंगद ने कहा क्या केवल श्री राम है नर हनुमान है केवल वानर क्या गंगाजी मात्र नदी हैं कल्प विक्ष बस तरवर काम धीनुचा केवल पशु है नारी केवल अबला रे पुलस्त्यके नाती तेरा ज्यान कुंद है उत्ला लंकेश ने कहा तू तो बड़ा वाचाल है तेरा राम भी ऐसे ही अनर्गल बोलता होगा खलके मुख से सुन प्रभु निंदा भूमिते मारा हाथ का पिंदा ओ भगे सभासद भय के मारे मुक्ट गिरे रावन के सारे सिर पर वो रखने लगा तुने समहार समहार अंगद ने प्रभु के निकट मुकुट भेज दिये चार अंगद की इस प्रिया पे दशानन गया भी भर पीवर स्वर में बोला अपने सेनिकों को टेर कर मरकटों से भालों से खीन कर दो भूमी को जाओ उन तपस्वियों को जीवित ही बांध लो सुनके खलके बोल उसका रक्त खौलने लगा अंगद यू रोश भरे सर में बोलने लगा वद उसका कर यहां जो धूत बैठा राम का राम पीछे देख पहरे बल उनके नाम का तुनिश चरपति और मैं प्रभु सेवत का दास राम नाम का अमित बल रखूं अपने पात अंगद विश्वास में भर कर फिर बोला ओ तू अपने चरपर इत्राए राम नाम बल नेरा बढ़ाए ओ नहीं चाहिए सेनिक मेला तुझको मैं ही बहुत अकेला ओ वीर बली यो धाये तेरे दिगा सकें यदिपग को मेरे तो मैं देता हूँ वचन बिना किये संग्राम सीता जी को हार कर लोट जाएंगे राम राम प्रताप सुमिर करमन में प्रभु का ध्यान लगाया राम भरो से अंगद ने दर्वार में पाओं जमाया गड़ गयो खंब हमारो अर गड़ गयो खंब हमारो हिम्मत होई तो याहे उखारो पग नहीं हिले को हमसे हारो बोलो राम जी की जय पग नहीं हिले को हमसे हारो बोलो राम जी की जय एक एक जो घौधा आवे एक एक जो घौधा आवे बलेडी चोटी को लगावे पग नहीं हिले आप हिल जावे बोलो राम जी की जए भग नहीं हिले आप हिल जावे बोलो राम जी की जए दंभ सूर बीरन को माटी में हिलाए दियो राबन के सुत मेघनाद को अराए दियो राम को प्रताप राबन को दिखाए दियो राबन को आते देख पग को हटाए दियो बोला रे अभिमानी बोला रे अभिमानी तब की चरन पकड बरगानी देकर उन्हें सिया महरा ने बोलो राम जी की जय श्री राम जी की जय राजा राम जी की जय खोसिता राम जी की जय चहुदिस अपनी जैज से सुनने का अभ्यास वो क्या बोले राम जैज राम न जिसके पास रावन का मुख आर से यू हो गया मलीन मध्य दिवस का चंड्रमा जैसे आभाहीन मंदो दरी जो हिता हित भली भाग समझती थी बोली हम राजा हो प्रजा के विनाश को रोकू फिर वही मंदो दरी वही रावन लगी नीति के वचन सुनावन किन्तु मृत्यु जिसकी नियराई उसे नीति नहीं पड़े सुनाई ये बात सिधुई रावन से कितने ही वीजारोपण से बंजर में फसल न आनी है ये रामायन श्री राम की अमर कहानी है अंगद ने लोट कर राम चरण गही ली ने कहा तुम प्रताप से मैं कोतुक बहु की ने दिना जुए दस मुकुट गिराए चार मुकुट तुम निकट पठाए सामदाम दंदोर भेद इन मुकुटों के नाम इनके द्वारा शत्र को विजय करो श्री राम सुनत चतुर अंगद की वानी अक्ति प्रसन भय सारंग पानी जामवंत हनमंत बुलाए संग सुक्रीव विभीशन आए प्रभु सब के संग मन प्रणा कर रण भूमी में कैसे ठरण धर अब क्या रण नीत बनानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है निपुण विभीशन रिक्ष पति कप्ति किया विचार चार द्वार को घेर ने जूथ बनाएं चार असुरों के लिए काल संदेसा लाया नया सवेरा राम किसे नाने लंका को चारों और से घेरा बजने लगे युद्ध के भाजे योधा लगे गरजने पापी के घज का ललकारा धर्मवान की धजने श्री राम जी ने चारों द्वलों के संचालन हेतु स्योग्य सेन्यापति नियूक्त कर दिये शेनिक अपने अपने स्वामियों का जैगोश करते हुए रण प्रागण में उतर पड़े धर्म का अधर्म से न्याय का अन्याय से छिड़ गया है घोर संद्रा जीतने महासमर चल पड़े है भीरवर कहते हुए जैश्री राम लंका के दुरगम दुर्ग पर चड़े ऐसे वानर नहीं जैसे दुरगा के सिंग है रावण के योधा मित रहे हैं ऐसे राम जैसे दीप जोती राक्ष सिंग है बानर भालू हा करके दानव दल पर करें प्रहार जूज रहे रावण के योधा माया मंदित ले हतियार भक्त भरी है राम के दल में रावण दल में शक्ति अपार गहरी होती जाए लडाई कोई भी नहीं माने हार तीरों पर तीर चले वीरों से वीर भीडे युद्ध न ले थमने का नाम जीतने महा कमर चल पड़े है वीर बर कहते हुए जैश्री राम वानर भालू असरा पर भारी पढ़ने लगे वे रण से पलायन करने लगे तो रामन ने कहा रणवी में उखों के लिए लंका में कोई स्थान नहीं मैं उन्हें जीवित नहीं छोड़ूंगा नित्रण में सैन्याहान वन्ष हान हो रही रावण की बुद्ध चिंतु कुंचित हो सो रही रणचंडी मुंडों की माला फिरो रही लंका की धरती को रक्त में गुबो रही या कुल मंदो दरी आशंका से भरी सोच सोच रण का परिणाम जीतने महासमर चल पड़े हैं वीरवर कहते हुए जैश्री राम देखत घटा असरों का दलवीर अकमपन और अतिकाए चारों और हुआ अंधियारा ऐसी माया दई फिराए एक को एक न पड़े दिखाई बानर भालु रहे अकुलाए अगनिबान से दिया रामने पल में माया की मिर मिटाए माया विक और माया पती में माया पती का ही पलड़ा भाली रहा आधी सेना का हुआ एक दिन में संघार सच्चिव बुला करने लगा तब लंकेश विचार रण में अब किसे भेजा जाए युद किस प्रकाद जीता जाए रावन के नाना मालेवान ने कहा युद को यहीं रोख दिया जाए और विश्नु के अवतार श्री राम जी से समझोता किया जाए रावन बोला नाना प्चारे हो गए हैं बल बुधि तुम्हारे मत ग्यानी को सीख सिखाओ निज प्राणों की कुशल मना नेग नाद बोला रावन से कल जब लोटूँगा मेरन से गर्वित होकर कंठ लगाना विजय हार मुझे को पहनाना मेग सागरत तहुआ बेग नाद आ गया उसकी गर्जना से युद्ध क्षेत्र थर थर आ गया कहां रामक्ष्वन जो बनते भगवान अंगत सुक्रीव कहां कहां नुमान कहां है विभीषन जो द्रोही निजब्रात का सबसे पहला लक्ष है वही मेरे घात का युद्ध में करूंगा शूर वीरों की नीत से देखता हूं कौन जीतता है इंद्र जीत से मेग नाद माया वी योधा लगा छोड़ने ऐसे बान पंखों वाले नाग तनेकों जैसे भर के चले उडान भायल होकर निर्बल होकर भाग चले वान अर बलवान अपने दल को देख के विच्रित अनुमत धाय काल समान बजरंगी महाशैल उप्ताया महाबली की ओर चलाया देखते आता भारी गुधर मेग नाद जाचणा गगन पर हांक मारती बहुत लगावें मेग नाद पर निकट न आवें जाने कपने कितना बल है इसी दिये निशर ओजल है रामचंद्र के निकट अब आ पहुचा घननाद डाले शस्त्र अने इक और कहे बहुत दुर्वाद दुर्वचनों पर ध्यान कुछ दिया नराम उदार नश्ट कर दिया दुष्ट का पल में शस्त्रागार माया वी आकाश पे चड़ कर बरसा रहा विपुल अंगार पल में प्रगटा रहा भूमी के गर्भ से भीशन जल की धार रक्त मांस हट दिया गिरा की अशुच पदार्थों की भर्मा चला धूल का अंधन कर दिया अध्या राच होर अपार आकुल व्याकुल भाल कप्रि अस्थिर त्रस्त अधीर दल को विचलित देख कर जतन किया रघुवीर कहा दंभी का छूत्र सुत और कहा विश्णू विराट राम ने एक विवान से दी सब माया काट अंग दादि कपि साथ और शरासन हाथ ले नबा राम को मात लक्षमन जी चले युद्ध को ओ लक्षमन नेगनाद भट भारी दोनों आमित शक्त के धारी ओ भिड़ गए दोनों सिंग परस पर दोनों में कांटे की टकर ओ धन विद्यामें लक्षमन पंडित अश्वसार की रथ किये खंडित ओ मेघनाद अनुमान लगाया अब प्राणों पर संकट आया शक्त वीर गात नी लखन की ओर छोड़ दी उसने धसके वक्ष में लखन की चेत नाहरी शाहता था रंका ले जाए वो लखन को मूर्चित ने विपल किया उसके हर जतन को उठा लखन को ले चले महावीर हनमन्त कपिने निकट अनन्त के पोँचा दिया अनन्त देख स्टब्ध भगवन्त गाम को लक्ष मन प्राणों से प्री उसके प्राणों पे संखट आया जो प्रभु के लिए निश्दिन जागा आज उसे जाए न जगाया जा मुवन्त ने भेजिके हनुमत लंका से वैद्य सुशेन बुलाया संजीवन दे सकती है जीवन वैद ने ये रघुवर को बचाया मैंने संजीवन निकले हनुमान जी करने को दुश करका पवन के हिवेग से पवन पुत्रूल चले कहते हुए जैजिरा शेशावतार के मूछित होने से स्थिपी बड़ी गम्भीर हो गई है राम जी मनुज की भाती विलाब करके कह रहे हैं मेरे लक्षुमन मेरे प्राण प्यारे खोल अकियां के भैया पुकारे लाड ले ये आयोध्या नहीं है कोई लंका में अपना नहीं है कोई लंका में अपना नहीं है तू समर बीच क्यूं सोगया रे खोल अकियां के भैया पुकारे तुझको वनवास में संग लाया रण में जोका असुर से लडाया रण में जोका असुर से लडाया दोश अक्षन है मेरे सारे खोल अकियां के भैया पुकारे है पवन सुत की प्रतिपल प्रतिशा ये मेरे धैर्यकी है परिक्षा सुर्या कर डुबो दे नक्तारे खोल अकियां के भैया पुकारे राम जी लखन की दशा देखकर अर्ध रिक्षिप्ट हो गए हनुमान और समय दोनों ही की वरगति से उड़े जा रहे थे माया वी कालने मिरावण ने भेज कर बाधा उपस्थित की हनुमत के मार्ग पर रावण का चेला राम नाम रट रहा सुन सुन कर ध्यान बज रंगी का बट रहा जी राम जे राम जे जे राम पवन देव का तुसे पुतर कालनी मिसे मेरा नाम मैं हूँ राम नाम का तोता तेरे रोम रोम मेराम किते से आया किते न जावे मैं जानू तन के है काम बाबा की कुटिया में बच्चा थोड़ा सा कर ले विश्राम नहाले धोले साफ सुथ्रा होले भूक प्यास कुछ ना लागे तन ऐसा मन तुसे खा दियू रे जिस परवत पे जाना से पल भर में बहां पहुंचा दियू रे अर नई जाना तो संजीवन बूटी भी यही मंगा दियू रे लच्मन ने जीवित करके तेरे राम का कष्ट मिता दियू रे कपी से जल की मकरी ने कहा कालने मी दैत्य है हनुमत आगे बढ़े बल भर में भेज के कालने मी कोयम के धा दिश्टी में संजीवनी तन में शक्री राम की मुख पर जैश्री राम यह हिमाले परवत है यहां सभी बूटियं जगमगा रही है इन में संजीवनी कौन सी है पहचानना बड़ा कठी है बूटी संजीवनी जब नचीन पाए हनुमत ने परवत का परवत उठा लिया हनुमान जी अयोध्या के आकाश को पार कर ही रहे थे कि सहसा एक बाण के प्रहार से परवत सहित भूमी पर आगे रहे बाण सनाने वाले कोई और नहीं राम जी के ही ब्राता श्री भरत जी थे उन्हें क्या पता था कि भूमी गत होने वाला कौन है कहां जा रहा है उसका एक भी पर नश्ट होना रक्ष्ण के प्राणों पर कितना भारी है भरत जी के वल इतना जानते थे कि राम जी की एवध्या की रक्षा करना उनकी पहली जमेदारी है हनुमान जी मूर्चित अवस्था में भी श्री राम जै राम जै जै राम कहना नहीं भूले भरत जी को राम भक्त पर बान चलाने का बड़ा खेद हुआ बेसुद पवन पुत्र जपते थे श्री राम जै राम जै जै राम धरत में पूछा आप कौन है और इस परवत से क्या काम परवत ले जाना है वहाँ जहां मूर्चित लक्षमन गाखुल राम हनुमत गोले कलकत अवेरा लक्षमन के जीवन की शाम बोले भरत के आपकी सेवा में है उपस्थित मेरा बान पल भर में वहाँ पहुचा दूंगा जहां है मेरे जीवन कान नमन भरत को करके बोली आज्या दे अब पेम निधान राम खुपा और तवकताप से जा पहुचेगा ये घनमान लेके संजीवनी पहुचे हनमान जी आई जो लक्षमन के काम जाग उठे लक्षमन करने लगा जन जन धनमत की शक्ति को प्रणा अनमान जी ने सुशेण वैदे को सधन्यवाद यथा स्थान पहुचा दिया रावन का प्रवल प्रतापी भ्राता कुम्व करने छे महीने सोता और छे महीने जागता था नीद तूटने पर मनो मदिरा सैक्णो महिशादी मांगता था समय से पूर्व कभी निद्रा नहीं त्यागता था रावन ने उसे जगाने के लिए बड़े ढ़ोल नगाडे घड़े आल पिटवाने आरंभ किये और थोड़ी दिर के लिए बंद किया अपनी वीरता का ढोल पीटना कुम्व करन क्योंकि नीद में सोया था इसलिए उसे जगाना संभव हुआ रावन जो जाक कर सोया था उसे ना अंगत जगा सका ना हनुमान ना मंदुदरी ना माल्यवान कुम्व करने भी उसे समझाने का बिथा ही प्रियत्म किया उसके हित का उफदेश अवश्य दिया कि तू जिससे वैर मो ले रहा है वह नर नहीं नारायन है और सीता साक्षा जगदंबी का महलक्ष्मी है तूने मजे देर से जगाया है अब तो पानी सर से उपर चड़ाया है कुम्व करन बोला तूने पाप किया रावन रजा का विनाश हुआ राजा के कारन तू है अन्याई किन्तु मैं तेरा व्रात हूँ नीति के विरुद्ध है तू फिर भी तेरे साथ हूँ कुम्व करन कुद्ध हो निकल पड़ा युद्ध को शोर शक्ति वीरता कधा अग्रज को देखकर चरणों के शीश धर कर रहे विवीशन प्रणाम जाता प्रणाम तादर प्रणाम रिदय लगाकर अनुज को देखकर आशिरवाद कुम्व करन कहने लगा भाव भरे संबाद पिये दंब की वारुणी मद माता लंकेश नहीं सुन रहा काल वश कोई हित कर उपदेश तूने शरण राम की पाई राम ने तुझ पर दया दिखाई दूर हुए तेरे दुख दूशन तात हुआ निश्चर कुल भूशन फिर वोरा मुझे काल वश नहीं निजपर का ध्यान तन मन से भज राम तू यहां से कर प्रस्थान प्रभु को विभीशन ने बत लाया व्रिहदाकार महाभट आया समाचार महाभट का पाया कट कटाए प्रभु का दल धाया बड़ बड़ परवत व्रिक्ष उठाकर वानर भालू करें प्रहार कुम्भ करण यू सहता जैसे हाथी सहे पुष्प की मार कुम्भ करण महसिंग के आगे वानर भालू लगे सियार रुंड मुंड का धेर लगाए जुंड के जुंड करे संहार जब हनमान मुष्ट का मारी गिरा धरा पर चक्कर खाए उसने जब कतिगात किया तो अंजनी पुत्र हुए असहाए वीरवली नल नील पचारे कुम्भ करण ने क्रोध में आये मसर्द ये कितने कप भालू उनकी गिंती करी न जाये अंगदादी कप मर दिकर बलधरने सुग्रीब दाब लिये निज कांख में करप्ता यह निरजीव हो हो सचेत बज रंगी जागे हिर सुग्रीब को खोजन लागे होते ही चैतन्य का पीश्वर कांख से खिसके तन धीला कर हुए स्वतंत्र तो जपट पड़े वे कुम्भ कर्ण पर के उड़ चले गगन की ओर नाक कान काट कर पकड़ के पाउं उनको कुम्भ कर्ण ने गिरा दिया कपीश होने का घमंड धूल में मिला दिया उठे जटक के धूल और खल पे पुनिप्रहार कर समीप रामजी के आगाए कुरंट वीरवर जयत कृपाने धान बार बार बोलने लगे रहस्य कुम्भ कर्ण के छरों का खोलने लगे शैल व्रिक्षुले भालों कपि कहकर जैशीराम दोड़ पढ़े महदैच्य से करने सब संग्राम कुम्भ कर्ण मध्य पान कर मतवाता हो गया था महिशों के आहार ने उसका बल और भी बढ़ा दिया हाथों लाथों दाथों से कपि भालू महाखल ने दल डाले असुरों की धरती पर बहचली सुरसंतति के रक्ष पनाली प्रभु बोले हनुमान सुग्रीव से तुम्रहों सेना के रखवाले मैं आया उसे पाठ पढ़ा कर जो न पढ़ा अभी राम के पाले राम के बान के भाजन का नहीं टलता काल किसी के टाले दुर्मिवार को जीतना खाना किसी का काम असुरुदमन को अंत तै रण में आये राम राम अपरिमित शक्ति के स्वामी कुम्भ करण माया की खान एक सिध से एक माया से नई नई शस्त्र करे संधान कुम्भ करण के तन में धसकन निश्वल हो लोड का आये बान राम की ओर महादान अब ने शैल चलाया वज्ज समान महादैच्य के दुशास पर प्रभ को आया क्रोध प्रशंड परवत कर दिया टुकणे टुकणे काट दिये दोनों गुझ दंड पहले प्रभु ने उसके दल को दल कर खलका हरा घमन बुग भैला प्रभु पर जपता तो पा गया वज्जत दंड ओ दंड कुम्भ कर्ण को परमगति की प्रदान जगदीश मेज दिया दस शीश के निकट बंध का शीश देकर सब को सांपना रावण ने किया शांथ पर यह अघटन कर गया अंतर को आक्रांथ यहानी बहुत रावण को खली बोला विशाद कर अरे बली कोई तुझ सा कहां बलिदानी है यह रामएल शीराम की अमर कहानी है यह रामएल शीराम की अमर कहानी है मेघनाद विक्राल पुनेह समर में आ गया तूट पड़ा बनकाल सेना पर शीराम की मायारत पर बैठ कर पहुचा नभ पर जाए मेघनाद शस्तस्त के नेघ रहा बरसाए शक्त शूल बर्ची और सेमर खरसा असिक्रपान और पत्थर वानर भाल उठा गिड़ चरवर देने लगे उसे प्रत्ततर खलने ऐसे आयुद डाले हुए निरुप्तर लड़ने वाले कितर वितर सेनिक हुए सारे कुछ आहत और कुछ गय मारे लक्षमन हनमत नील नल और रंगद के साथ काका जी का भी किया खलने जर जर गात जोधा जिगज देखके हारे वयम राम रण बीच पधारे सनमुख जब देखे न घुडाया योधा दुगनित पोध में आया लगा जूज ने राम से मेहनाद बलवी नाग रूप धर ने लगे उसके छोड़े तीर श्री राम जी नट के समान अनेक दिखावटी चरितर करते हैं जिनके नामस्मरंड से मुनी भव की भासिकार डालते हैं जिनसे सकल चराचर बंधे हुए हैं वे भला किसी के बंधन में आ सकते हैं राम जी के नाग पाश में बंधने की लीला आपके मन को भी बांध कर रख देगे तनिक सुनिये प्रभू ने किस किस को कैसे कैसे बंध रखा है किश लीला करमात को बंधा मोह में पूज्य पिता को भाथाओं को स्नेह में बंधा कह रिद वचन प्रजा को जनक विदेह को शोर्य से बंधा प्रेम से जनक सुता को परशुराम को विनय भक्ति से बंधा शंभु उमा को शिव शंकर थे कंठ हार से कर लिये अंद विभूशित मेग नाद की सिध्धि को सार्थक कर दिया होकर मूर्षित इसलिए बाधने वाले ने स्विकार किया बंध जाना नाग पाश थे कर्तन का था गरुण को श्रेय दिलाना जिंद्र जीत देने लगा जब सिना को त्राश जाम बंत ने सब उसे हैं का महल के पास जुवन पत श्रीपत शीता पति रख पति माया पति भगवान नाग पाश में नर समान कर चरित बंधे माया की खान देव और देविंद्र हुए भैभीत नाथ को मुर्चित जान नारत की आग्या से प्रेदित गरुण को ने आये हनुमान हुए पाश मुक्त राम और लक्षुमन जो खेल समझ कर लड़ते रण अब उनकी बारी आनी हैं ये राम एडशी राम की अमर कहानी है ये राम एडशी राम की अमर कहानी हैं रण भूमी छोड़ कर मेघनाद निकला एक महायक्य करने कुल देवी को कर सिध्ध अमरता के वर से जोली भरने रगुवर से कहा विभीशन ने यद्यग्य सफल हो जाएगा तो दुर निवार दानव का अन्तु प्रभु सहज नहीं हो पाएगा रामाग्या पाकर लखन विभीशन सुप्रिवरु हनुमान चले उस ओर जहां पर सिध्धी है तु साधक की अगनी प्रचंड जले वहगी के सान पे रुधिर और समिधा में महिश चड़ाता है उस अनल तेज को तेजवन्त हनुमत का तेज भुझाता है हनुमान द्वारा यग्य भंग हो गया तब इंद्रजीत उठ यग्य से धाया लिये त्रिशूल चप्याय लक्षमन निकट देख बायू प्रतिकूल नेगनाद एक बार लक्षमन पर शक्ती प्रहार कर चुका था अपने त्रिशूल लेकर उनकी और दोड़ा लक्षमन पर जो शूल चलाया लक्षमन ने उसे काट गिराया छल बल को शल से लगा लड़ने नहीं पाया कोई उसे पकड़ने कभी ओजल कभी तकट हो कभी निकट कभी दूर अंगदारी का मदलगा योद्धा करने चूर मन विचार लक्षमन के आया बहुत खेल मैंने खल को खिलाया राम प्रताप सुमीद कर मन में मारा बान असुर के तन में इंद्रजीत के वक्ष में विधा लखन का बान राम लखन का कर स्मरण रजेवीर ने प्राण छल बल कोशल भूल कर हो माया ते मुक्त रावन सुत की आत्मा ओई राम सैयोक्त दिन प्रयास बिन शम किये फल में पवन कुमार रख आये युबराज का शबलंखा के गवार कपी की जय जय गार लक्षमन के हाथों हो गया वध जिंद्र जीत विचीत्र का श्री राम की जय बोल सुरयश गाउठे सौमीत का रगवीर के लगवीर नाशक दूर निवार अजेय के रख शक सुरो के जय ति जय भू रख हो तुम प्रब धेय के रावन alert के निधन से इस संग्राब में विजय की अंतिम आशा भी हार गया उसे तो फुत्र की मिर्शु का समाचार ही मार गया अब शेष रह गया अराम जी की हाथों उसका भौतिक मरन जा गई चैतना जागी बोला वचन के जूँ बैरागी यह संसार असार है देखो तनिक विचार आया है सोझाएगा अपनी अपनी बार निशी चर ने निशी भर दिये नीती भरे उपदेश पर न किसी के कम हुए शोक कश्ट भैकलेश दुख में सुलोचना डूब गई सबसे बड़ी उसकी हानी हुई पत्य जैसी निधी कहँ पानी है ये रामयन शीराम की अमर कहानी है ये रामयन शीराम की अमर कहानी है कोई कुछ भी कहे रामयन था बड़ा बद्धिमान उसने एक स्वार्थी की भाती केवल अपने ही कल्यान पर नहीं सोचा वरन बंधु बंधव पुत्र पौत्र सजातिये सबका उधार कराने के बाद रामजी के साथ रण में दो-दो हाथ करने का निश्य किया और अपनी भव्यता पून मृत्य को निमंत्र दिया यह महा समर्थ आप पहुँचा है अपने अंतिम चरण तक राम की विजय तक रावण के मरण तक बीती रेन भालू का पिधाए नगर के चारो द्वार पे आए रावण ने निज सुभट बुलाए उनको ऐसे बचन सुनाए सुनो सैन को बैर्ग मैंने निज भुजबल पर मोल लिया है अपनी लडाई आप लडूँगा मैंने ये संकल्प किया है शत्र को इसका ज्यान नहीं है किस रणवीर को छेड़ दिया है उसका जीवन क्या जीवन जो मृत्यू से हो भैभीत जिया है समर भूम में आख में चौली जीवन और मरण की संग मेरे वे आएं जिनको आन है अपने प्रण की चानों का हो बोह जिने कर जाएं अभी पलायन रणवी मिखों का पुर्षों को नहीं चमा करेगा रावन योही निकला यूद्ध को मद माते की भाति त्योही पीछे चल पड़े अपशकुनों की पाति बैठा जो रत पर अश्वरत को खीचने से नट गए हाथों से गिर गए शस्त्र मस्तक से मुकुट हट हट गए खरस्वान स्यार उलूक भीध निनाज करत भयावना हर कोई सूचित कर रहा अब गहन संकट आवना ओ दंभी इनकी करे न चिन्ता शकुन अप शकुन कुछ नहीं गिन्ता ओ निकुलाले चतुरंगिनी से ना क्या परणाम से लेना देना ओ रत और रत पर सजी भजाएं सब पापी का गोरब गाएं ओ जुंड के जुंड अश्प और हाथी साथ अनगिनत पैदल साथी जै शंकर कहकर बढ़ा सजा युद्ध के साथ दर बरले रन भूमि मी जट गया राक्षस राज सुभटों से बोला दशकंधर मसल के रख दो भालू बंदर कानों में ये बोल जो आए दोनों के दल रन को धाए फिर बोला राम और लखन है मेरे आखेट मैं ही इन्हें चड़ाओंगा महाकाल की भेट तीखे नक और पैने दात हैं राम थे वीरों के हतिया बड़ बड़ पेड उखाने जड़ से रावन दल पर करें प्रहार जिजन रूप जोड पाते ही वीर करें वीरों पेवाद दोनों दल में गूझ रही राम और रावन की जय जय खार जय रंकेश जय अधेश हर हर महरे जय शी राम रावन रत आरूड राम विरत और बिन कवच वेद विवीशन गूड जान्यों चाहत राम से दूर करो शी राम चिंता मेरे चित की इम जी तब संग्रा बिना कवच बिन रत प्रभो राम जी ने विवीशन को सहज भाव से समझाया विजय नहीं उस रत से मिलती जिस पर बैठा रावन विजय प्राप्ति जिस रत से होती सुन लो सके विवीशन शौर्य धैर्य के दो पई ये उस रत को खीच रहे हो बल विवेख दम पर उपकार के घोडे चार जुते हो शमा दया समता की डोर गोडों को जोड़ चलाएं सत्यशील की ध्वजा पता का उस रत पर पहराएं परमेश्वर का भजन सारती रत को हां के अविरल ऐसे रत का रती शत्र के आगे हो नहीं निर्वल राम तो निर्वल के बल हैं अनाश्रित के आश्रे हैं एक रत की क्या बात है दश्रत नंदन को नहीं कृत्रिम रत से कां वर नित रत पर बैठ कर जीतूंगा संग्रां संतोष की तलवार हो और ढाल हो बैराग की शक्ति अपरिमित बुद्ध की रखे जो हो वो जग जई पुत्तम धनुष विज्ञान कातर कश हो मन अविचल बिमल शमयम नियम का बान धारी हो दसो दिश में सपल पूजा गुर और बीप्रकी जो कर ले निशकाम योदानिस संदेह वो हो अभिजित संराम ऐसा रत ऐसे अस्त शस्त्र रखते हैं सुरक्षित यत्र तत्र ये वेद पुरान की बानी हैं ये रामयड शीराम की अमर कहानी हैं ये रामयड शीराम की अमर कहानी हैं निज निज दल को प्रेरित करते रावण अंगद और हनुमान प्रण भेरी और मारू बाजे फूक रहे वीरों में प्राण काटे नोचे मीजे डपटे दुष्टों को प्रभ के बलवान काड अटणियां असुरों की कपि भालू पहने हार समान अपनी से ना देख के विचलत रावण हो गया क्रोध से लाल चला वीस भुज दंडों मेले दसको दंड प्रचंड कराल बाण भालू कपि कोई उन लगने लगे कि जैसे विशधर ज्याल राम कदल हो विकलप कारे त्राही ताही रग वीर क्रिपाल राम जी ने राहे माम ताहे माम सुनकर लक्षमन को युद्ध के लिए प्रेरित किया जाए नगल का आत्म पल इसलिए लक्षमन वीर हर प्रणाम रभ को चले भरन शंग में तीर रावन से बोले लखन करके धन टंकार मुझसे तक्रा क्या रहा कपिरिक्षों को मार रावन ने रोध में आकर कहा तू ही मेरे सुत का घाती तू ही मेरा लक्ष प्रधान आज करूंगा शीतल छाती ले प्राणों के बदले प्राण लक्ष मनने रावन के दस शीशों में मारे सोसो बान बान प्रविष्ट हुए शीशों में गिर्शिकरों में सर्प समान कोटी कोटी आयुध रावन के हाथ से कंडित हुए प्रकन के फिर लक्ष मनने शस्त चलाके रख दियरत सार्थी मिटाके वक्ष स्थल में मारे शत्शर गिर्पड रावन मूर्चित होकर जब मूर्चा गई चेतना आई तब रावनने शक्त चलाई पल भर के लिए ब्रह्म से पाई शक्ति कर गई अपना काम दिया शक्ति ने शक्ति मान को मूर्चित कर थोड़ा विश्राम चला उठाने मूर्चित को तो सारा शोर्य हुआ वेदाम पवन पुत्र के मुष्टि घात से रावन भूला शक्ति का नाम रावन को जो लखन थे भारी शैल समान ले आये उन्हें फुश्प सम राम निकट हनुआन अग्रज ने जब अनुज के यश्का किया बखान लखन हुए चैतन्यकर वचन संजीवन पान श्री राम ने लक्षमण जी को उनके बल शम्ता तथा दायतों का स्मरन कराया जागी शक्ति लखन गेतन में ब्रह्म शक्ति गई निल गगन में राम प्रभु को शीश जुका कर वो नह चले धनवान सजाकर ऐसा बान शेश ने साधा शेश हो गया रावन आधा डाल सार थी तन को रथ में रन तज चला महल के पथ में रावन को संग्राम में हार न थी श्विकार हो गयतत चन यग्यरत होते ही उपचार जो ही विवीशन को पता चला के हट धर्मी यग्य को बैठ गया है वे चिंदित होकर राम जी के निकट आए जग्य की बात विवीशन ने रगुवर को तुरित बताई कहां यग्य हुआ सफल तो होगी खलवध में कठिनाई रामा ज्यापा अंगदादी कप्ली यग्य स्थल को दोडे करने लगे विद्वन्स यग्य का वक्षस्थल कर चोडे पदा घात अंगद का सहकर रावण तनिक नडोला करकटाक्ष ख्रोधित बाली सुत रावण से युम बोला तू दिख विजयी बने और संग्राम में पीछ दिखा कर यहाँ विजय श्री का वर्मांगे वक्षसा ध्यान लगाकर यग्य ध्वन्स कर चतुर कपि पहुँचे प्रभू के पास रावण फिर लड़ने चला लेकर अन्तिमास प्रण की ओर चला तो लगे होने अप शकुन अमंगल कारी उड़ उड़ बैठें गिद्ध सीरों पर स्वान सीयर रूदन करे भारी काल के हो आधिन असुर के मुद्गै नैन गई मति मारी पत्के हट और अपशकुनों से चिंचित मंदो धरिवेचारी आशंका से अमंगल की अब आकुल मंदो धरिवेचारी रावण को पुने युद्धातुर देख देवगन प्रभुसे विंति करने लगे दारुन दुख हम देवों को दिया मुढ मतिय तामस देही रक्षा करो अब रक्षा करो हे सुरगण वत्सल रामसनेही सुर नर मुन नहीं केवल खलके सुर नर मुन नहीं केवल खलके प्लास से घोर जूखी वैद ही और ना खेल खिलाओ उठाओ को दंड तो दंड करो वजते ही और ना खेल खिलाओ उठाओ को दंड तो दंड करो वजते ही ओ देव वचन सुन प्रभु मुसकाए रण के सारे साज सजाए हो जटा जूट को किया व्यवस्थित बीच बीच में पुष्प सुशो भित जीर वीर रख वीर की रण की साज निहार पुष्प व्रिष्टी कर देव गण करते जै जैकार जै शीरां जै उधेश इतने में खल से ना आई वानर से ना से टकराई धनुर्वेद ग्यातार धुराई बाणों की एक जड़ी लगाई लगत बाण दिगज चिक करही लट पटाए घर नी पर परही रुधिर बहे देहन से ऐसे परवत से जरना बहे जैसे युद्ध भयावेह देखकर रावन करे विचार मुझे को रचनी चाहिए माया अगम पार रावन रत आरूड है पाव पिया दे राम दुखित देव गण सोचते कैसे हो संद्राम इंद्र ने भेजा मात ली रथ के साथ तुरंत अर्ष सहित रथ पर चड़े युद्धा तुर शीकंत ओ श्री रघुनात को रत पर पाकर द्विगुणित बल से धाये वानर ओ खपी रिच्छन जब खल दल ढाया तब खल पति विस्तारी माया ओ अगणित राम लखन प्रक्टाए भ्रमित होये कपी भालु डराए ओ ये भ्रमित लक्षमन भी पल को पढ़ न सके रावन के छल को भय भीत मर कट भालु अच्रज में पढ़े सो मित्र से कोतक विचित लखें लखन संग सर्वंकित चित्र से देखी जो सेना चकित आतंकित ठकित विस्मित डरी एक बान कर संधान हरिने निमिश में मायारी एक बान कर संधान हरिने निमिश में मायारी राम जी सैनिकों को संबोधित कर बोले तुम रन क्लांत हुए बहुत मेरे सैनिक व्रिंद द्वंद यद उनका लखो जिन में अंतर द्वंद गर्जन करता रावन आया प्रध्मबान शब्दों खचलाया बोला रहे तापस वनवासी ज्यान सुनाने के अभ्यासी खर्दूशन त्रिशिरा के घाती तुम कर्ण के निठुर निपाती सब के नाम के बज रहनूगा गिन गिन कर में बदला लूगा शूर्पन खा को कर दिया करण नास काहीर दो अंगों के नाम दो जीवन लूगा ची मेरा वन ख्रोही हठी त्रिभुवन में विख्यात मेरे बंबी ग्रेहे पड़े सब ग्रेहे जोडे हाथ बाली छुपकर बढ़ने वाले आज पड़ा रावन के पाले वैदे ही का देखन सपना देख तुझाता जीवन अपना रावन का अनरगल प्राव सुन राम ने कहा यद शब्दों के बान का कोश हुआ होशेश तो शस्त्रों में वारता होने दे लंकेश होने दे लंकेश मेती सुना था हूँ मैं तुझको यदि कुछ तेरी समझ में आए तीन प्रकार के पुरुष जगत में होते जो आगम ने बताए एक गुलाब जो केवल पुष्प दे आम के जो पल फूल लुटाए कट हल फल दे कुछ भी नखल दे वो ना किसी श्रेणी में आए ऐसे ही नहीं कंच में तेरे डालूंगा मैं काल का पाशाँ पहले उनको भेजूंगा जिने तुझसे युद्ध की है अभी नाशाँ तेरे पापी हाथों में दूंगा तेरे पापी हाथों में दूंगा घोर निराशाँ मेरे वीर बताएंगे तुझको पाप और धर्म की क्या परिभाशा वीरों चित अब सर दिया वीरों को भगवान एक एक कर लेने लगे सब रावन के प्राण गदा चला हनुमान देखते भूले तो नहीं करनावार शक्तिमान पर पदा घात कर निजबल जाचे बालिक मार शीश चड़े नल नील उचल कर शीशों से रह केश उखार जाम बंत सुग्रीव बिभीशन परक रहे शस्त्रों की धार जितने पक्षी आमिश भक्षी सबको है आनंद अपार खाने लगे हताहत काया गिद चील बाज और सियार राम और रावण के सोजन्य से आजी अथेश्ट मिला आहार शोनित की अपवित नदी वो मुर्दों पर चड़ करते पार रण की शोभा देख देख कर नाचें भूत प्रेत बैताल पर उनके संग उनकी सहचरियां नभ पर नाचें दे दे ताल चाम उन्डाएं बजा रही कर ताल उठा धर्की से कपाल लाल रक्त से योगिनियों के हुए होठनक जिवा लाल इन लोक में कभी कहीं पर हुआ नहीं ऐसा संग्राम दोनों दल के योध्धा जूझे ले निजिनिजि स्वामी का नाम महा समर हो रहा निरंतर निकले नहीं कोई परणाम आनि देख दोनों दल की सनमुख़ा आये रावण और राम रावण ने माया से निर्मित प्रगटाए भूत प्रेत अगणित से ना जिन देख दरानी है ये रामयन शीराम की अमर कहानी है दशानन आसुरिय माया का उत्तर उत्तर विस्तार करता गया दानव ने फिर अगनि प्रकट की उची उची जिसकी लफटें वे लफटें ना तेदारों सी राम की से ना से लिपतें चारों और से अगनि लगा कर उपर से बालू बरसाई प्रलयकाल का दिश्य देख कर देने लगे सब राम दुहाई फिर माया से रच दिये बहु तेरे हनुमान हर हनुमान के हाथ में दे दिया इत पाशान लगा राम भक्तों का मेला चहुदिस हनुमत राम अकेला मारों काटों की भन करते राम बान से भी नहीं डरते प्रभु पहले दुष्टों को छूट देते हैं फिर शक्ति का वमन करा लेते हैं फिर करते हैं एक ही ऐसा शरसंदान शल बल माया शस्त्र का करता जो अवसान साथ खशनिक माया नश्ठ हो गई परंत माया भी अभी जीवित है रावन जो जो शस्त चलाए रघुबर उनको काट गिराएं कल के प्रगट किये नागों को प्रभु के बान गरुण बन खाएं रावन पर पर करे प्रमान तुपापी में बल कचुक मुनाई राम कप्रण और रावन का हट बार बार रण में टकराई बीस भजा और दस शीशों पर रावन घर्थ करे अभिमान पुर्ष सुक्त में पुर्षोत्तम के अंगों कायू किया बखान शीश सहस्ट सहस्ट पाद बुजनेत्र सहस्ट सदाच विमान इतना सब कुछ होने पर भी तनिक नहीं गर्वित भगवान खीशर भुज खल के प्रभु काट काट गए हाथ भुज नवीन मस्तक नए जुड जाएं हर बार रावर्ण ने जो शीश शीवजी को अरपन किये उनके फलस वरू राम जी के काटने पर भी उसके शीश पनह पनह जोड जाते थे भुज दंडों में कैलाश उठा लेने के कारण भुज दंड काटने पर भी उतने के उतने ही रहते थे ये शीश और भुज दंड केवल हाड मास के नहीं थे ये तो शीवजी के दिये हुए वर्दान थे और शीवजी के वर्दान अराम जी काटने ये कैसे संभाव हो सकता है राम जी के निकत विभीशन को खड़ा देख रावन को भीशन प्रोधाया उसने प्रचंड शक्ती रखने वाली अमोग शक्ती विभीशन की ओर फैंकी जब मेंगनाद ने लक्षमण पर वीर घातीनी शक्ती चलाई तो वह शक्ती प्रहार सहकर लक्षमण को बचाने का अफसर राम जी को नहीं मिला प्रभु की मित्परायन तो देखिए कि शत्रु के अनुझ पर उसके अग्रजद्वारा चलाई गई शक्ति का प्रहार प्रभु ने अपने वक्ष पर सेहन किया राम जी की यही तो विशेशता है कि वे शर्णागत का आगा पीछा जाति, कुल, धर्म, पद, जाने में न उसकी रक्षा में प्राणपन से जुड़ जाते हैं यद्य पि यह शक्ति प्रहार राम जी के लिए फुश्व भार सेहने के समान था तथा पि उनकी घड़ी भर की मूर्चा और तनिकसाभी कष्ट विविशन के लिए असहे हो गया वे रावन को अनेक संग्याय देते हुए गदा लेकर्स पर जपट पड़े दोनों में तुमुल युद्ध हुआ विविशन को क्लांत देख हनुमान जी ने युद्ध का पाला संभाला रावन ये नहीं जानता था कि इनी हनुमान जी की पूजा वे शिव के रूप में करता रहा है और शिव जी की अनुकमपा से ही उसका भंडार वर्दानों से भरता रहा है युद्ध में तो केवल एक ही नाता होता है वे शत्र से शत्र का एक ही भाषा चलती है वे शत्रों की प्रदर्शन होता है केवल शौर्य का एक ही परिणाम होता है जीत हार या पलायन हनुमान और रावन में कोई भी पलायन वादी नहीं था उन दोनों का युद्ध भूवी पर ही नहीं आकाश में भी हुआ दोनों ने देवों से प्रशन सा पाई मृत्युन जे का वर्दान होने के कारण रावन की मृत्यु संभव न जानकर हनुमान जी श्री राम जी के पास लोटा है अब राम जी ने निरनायक युद्ध के लिए शस्त्र संधान किया शस्त्र भी जब रावन से टक्रा टक्रा कर निश्वर्भाव होने लगे तो अन्तत है राम जी को विभिशन से पूछना ही पड़ा मुझे पर खोलो भेद ये है रावन के भ्रात बान विपल क्यों जाई क्यों प्राण नाए हाथ प्रभुलाब नहीं अब शक्तिवाण और समय अकारत खोने से रावन अजे रावन अबाद नाभी में अम्दित होने से यह भेज जानते ही रगपत ने ऐसा शरसंधान किया मारुत की भाति पहुच जिसने नाभी का अम्रित सोख लिया फिर उन शीशों को काट दिया जिन में अभिमान समाया था उन भुजदंडों को फिथक किया जिन से सीता हर लाया था यू रुंड मुंड हो गए भिन पर नर्तन करता रहा रुंड धर्ती पे गिरातों को चल गए वानर भालु जुंड के जुंड इस पार महा आतंकु मचा वह महादानव उस पार गया श्री राम चंड की सेना को मरते मरते भी मार गया कहां राम कहां लक्षमन कहकर उस भाक्यवान ने तान तजे वहदुल लभ गति पाई मिलती नहीं जनम जनम जो राम बजे छल बल माया चत्राई से वह कैसा लाभ उठा बैठा श्री राम अभी लंका में हैं वह उनके धाम में जा बैठा प्री राम कारा और विष्ण कावा उस नाम में नारायन का नामान रूप हरिधाम में जाना निर्धारित था रावन का भाग्यवान संसार में रावन जैसा ना हैं जो तिरूप हो जाबसा शीहर के मुखमा हैं वज्योति शक्ति का शुभ संगम श्री उर्शोत्तम का अंतरतम अब रावन की रजधानी है ये रामयन शी राम की अमर कहानी है ये रामयन शी राम की अमर कहानी है ओ तेज पुंज मिन तेज समाहित देख शंग और ब्रह्मा हरशित ओ जय ध्वानी से प्रत्रिध्वानित दिशाएं सुर नर नाग मुनी स्तुति गाएं दुर धर्ष दुर दमनिय दानव का दमन तुम ने किया सुर मनुज नाग धरित्ति संतों का महातुख हर लिया जय जय अकारण कारुणिक सुख धाम हो यश धाम हो रावन विडेता पूज वर सुखार विनय प्रणाम हो रावन विधेता पूझ्यवर स्विकार विराय प्रणाम शिवजी को अरपित होने वाले शीशों कैलाश को उठाने वाली भुजाओं का सन्मान यू किया गया राम के बाणों ने रावन के भुझ शीश धरे मन दो जरी आगे शीश भुजाएं सोसो शर्सम मन दो दरी के उर में लागे प्राणे श्वर के छूटे प्राण तो टूटे अमर सुहाद के धागे विधिने दे दिए जीवन भर को सूनी रहन और दिवस आभागे सुर नर्मनी का भाय मिटा धर्ती का भार घटा परंतु नगरी और महरानी का शोक बढ़ता है लंका पति लंका से गया चुम लंका की उजडी हरियाली रंग गई परिधानों से तन पे पड़ी मैं धव्य की छाया काली मंदो जरी के सुन महा माया मंदो जरी के सुन महा माया सबकी विंती सुनने वाली रखना सदा अक्षुन सियासत बनती के सिंदूर के लाली दूमिल होना कभी सीता भग बनती के सिंदूर के लाली सबकी पीर समझने वारे रखवीर ने सांतुना देने हैतु विभीशन को मंदो दरी के निकट भेजा आभवी के निकट विभीशन सुना रहा जीवन का दर्शन नश्वर जग की नश्वर माया नश्वर हर सुख नश्वर काया खोकर भ्रात महावल धारी मेरे भी मन को दुख भारी अश्रु लाए रख्त कनाता सब मिल जाए मिले नहीं भ्राता विसंगतियां अपने स्थान पर और नाता अपने स्थान पर विकल विभीशन देखकर लखन से बोले नात साथ विभीशन के रहो विचलित सिति में तात राम जी के आदेशा नुसार लक्षमन ने कम किया विभीशन के दुखा भार लक्षमन ने बहु विधी समझाया लोट विभीशन प्रभु पर आया कहा विभीशन से अब जाओ शोक भुलादा ये तुनिभाओ पुत्रों की अनुपस्ति पिमें है ये करतव तुमारा रावन के तामस्तन को करो पावन पावक द्वारा महा प्रतापी महा बली महा रावन यू न मरेगा राम प्रसंग में सदा जगत रावन का स्मरण करेगा रावन के पार्थिप शरीर के पास बैठी मंदोदरी कह रही है मंदोदरी अब क्या करे प्रगुवर का बुणगा बस यही जाने राम सा नहीं कोई क्रिपानी दा ओ ऐसी क्रिपा क्रिपानी धिकीनी तुमको दुर लभ चम गती दीनी एक सती के वचर शवन कर सुखी हुए सुरसिध मुनीश्वर वीरोचित सन्मान दे कर सब लोका चार अनुज ने अग्रज का किया देहदा संस्कार लखन से बोरे प्रभु खिले छै प्रमखों को सात्थ जाव विभीशन संग तुम लंका नगरी तात्थ हनुमत अंगद नील नल जाब बन्त कपिराज इनकी साक्षे में करो राज तिलक पूर्णाज ओ तुम सब जानत लखन सुजाना वचन बद्ध मोहि नगर नजाना ओ तुम सब मेरे अंग हो भाई मेरा काज करो अब जाई रामा क्या सुन लखन ने तनिक नलाई बार तिलक विवीशन का किया विधिविधान अनुसार राज तिलक संपन्न कर लोटे रगवर निकट लक्षमन परम प्रसन प्रतिनि धित्व कर रामका विवीशन को साधु बात देते हुए रामजी बोले रावन महादालव महाभट दुर निवार जटिल कठिन दुशकर था उसका वध तुम्हारे साथ बिन सहयोग बिन जो संग मेरे यश तुमारा नित नया कर गाएंगे वे बिन प्रयास और श्रम भवो दधि से सहज तर जाएंगे वे बिन प्रयास और श्रम भवो दधि से सहज तर जाएंगे सारे दायचो पुण कर रगवर को अब सरवाधिक महत्यपुण दायचों का स्मरन हो आया रगवर ने अनुमत को बुलाकर अंचर की अभिलाश बताई सिथा की सुधिले आने की दूसरी बारदई से वकाई नगरी में देखके हनमत को लंका की प्रजा उजन को धाई दर्शन के अभिलाशी कपी को दूर से सीता मात दिखाई दर्शन के अविलाशी कफि को दूर से सीता मात दिखाई हू मोन प्रेश्न हनुमत ने की ना मा वो है चीना या नहीं चीना ओ तुझ से मेरा पूत्र का नाता पूत्र को कैसे भूले माता ओ रामदूत अतुलित बलवाना देखत ही सीयने पैचाना ओ सविस्तार सुत कहां बुझाई अनुज सेन प्रभु की कुसलाई तुम्हरे उन्य प्रताप से कुशल कोशलाधीश अनुज सहित संग्राम में जय हुए जगदीश ओ राम कृपासे शुभ दिन आया अवि चल राज विभीशन पाया ओ राम विजय सुन जनक दुलारी गर्वित आनंदित भई भारी और हनुमान जी को आशिरवा देते हुए कहा पूत्र जगत तुझको कहे समसद गुण काधा लखन सहित तेरे रिदे सदा बसे श्रीरा भनुमत ने जान की मात से आशिश की मिधि पाई राम दूत ने राम प्रिया की राम को कुशल सुनाई बैदे ही की कुशल जान निशिंत हुए रघुराई बाले बुर्त अनुज रावण का दोनों लिये बुलाई सुनो बिभीशन तुम लंका पति नगर मिसिया तुमारे हनुमत संग साधर ले आओ अब उसे निकट हमारे रामा ग्यापा सब वहां पहुँचे जहां विराजित सीथा सीता की से वारत देखी बहुन शरीवी नीटा सिया राम के पनर मिलन की बिलाने कर जानकर अनुमत आदी अच्चत प्रसंद है स्तान दासियों ने सिय को कराया रघुवर के अनुरूप सजाया अनुसया ने दिये जो भूशन किये वही सीताने धारन फिर सुंदर पाल की मगाई कुई आसीन जान की माई होंगे अब राघब की दर्शन सोच सोच बढ़े रिदयस पंदन शने शने पाल की चल रही है सिया के दिव्यरूप की जियोती चारो ओर जल रही है लिये ओ मंग भालू कपी धाए सिय की एक जलक मिल जाए कपी मेरा आदेश निभाओ सिय को पाओ पया देलाओ जनक नंदिनी धीर गवाए रघुवर मन की मन में चुपाए दोनों को हैं विलन प्रतीक्षा मध्य खड़ी एक और परीक्षा राम ने सिता जी को अगनी देव के संडक्षन में रखा था अब समय आ गया है कि उन्हें सादर भुला लिया जाए राम जी का मन तव ये भी है कि लंका में रहने के कारण सीता पर मिच्चा कलंक थथा लोकों का वाद की छाया न पड़े प्रभु वस्तु स्थिति को जानते हुए सीता जी को ऐसा आदिश दे रहे है जनहित सिया सतीत्व का दे दो आज प्रमान अगनी कुंड को पार कर पालो अपना स्था सीता जी की वाणी में कैसा विश्वास भरा है इसे कसोटी से डर कैसा यह तो स्वर्न खरा है हो विवश सिया की आज्या से लक्षमन जी ने की अगनी प्रगट अब पावन और पावन तम आ गए एक दूजे के निकट निकट उन राम चंद्र का स्मरन किया जिनके पदशंकरवन दित हैं उन पदपंकज पर प्रीति सिया की जिससे तिभवन परचित हैं है रोम रोम में राम वही जीवन में नहीं अन्य द्रिष्टि में स्वप्न धान चिन्तन में मन ही मन प्रभु की जय बोली निर्भय निर्डै से नहीं डोली ऐसी शक्ति सियाने पाई आँच पे चल कर आँच न आई लो अगनी देव प्रकर प्रबल चंगन से शीतल हो गए एक निर्मला के स्पर्ष से कुछ और निर्मल हो गए लो का पवाज कलंक चाया जल गए छण मात्र में यू सीता दे ही राम को पावक ने धर दे है लक्षमी दी जू विश्न को सागर ने सस्ने राम के वाम भाग में सीता ऐसी लगत भली रे नव इन दीवर के सन मुखजों स्वर्णी में कमल कली रे नारत शारत शेश वेद ये है शोबा बरने न पावे जैसी आराम प्रिलोक दसों दिशी अरस अहर निशी गावे यूं भगवती और भगवान मिले यूं बिछले तन से त्रान मिले लीला की रीत पुरानी है ये रामयन शीराम की अमर कहानी है सीता जी सानंद रामजी से कह रही है ओ बार बार तुमको रघुराई है तु पूरती पर मेरी बधाई ओ मैं व्रितांत समर का सारा सुनती थी त्रिजटा की गवारा ओ असुरों की इस रजधानी में थी उनकी निगरानी में ओ मन से मान वी निश्चरिकाया स्नेह मात्रिवत उन से बाया ओ त्रिजटा ने दिया यो सत्राक्षन छाया भी नहीं हुई अपावन ओ धन्य करोब सारंग पानी स्वयम सुना कर समर कानी भगवान भगवती को शेय देते हुए बोले असुर्दमन में व्यस्त थे जदपिराम के हाथ तदपिलक्ष के सिद्ध बन सदास याथी साथ ओ नाथ आपका यही बड़ा पन श्रेय करें आरों में वित्रन ओ तीनों लोक से आपका लाता लगे गाब स्तुतियों का ताता मातली जब भगवान के लिए रथ लेकर आया था अब बढ़ाई देकर विदाई ले रहा है विदाई ले विमान ले चला गगन को मातली तो देव राज इंद्र ने विजय पे दी स्वरां जली इंद्र यूँ भी नम्रस्वर में प्रभु से पूछने लगा विरक्त चित कैसे जाए आपको सुखी किया श्री राम ने सहज भाव से कहा सुनो इंद्र मेरे दिये दिये जिनों ने प्राण दो तुम अम्रित ब्रिष्टि से उनको जीवन दान राम की कल्यान कारी अभिलाशा जानकर प्रभ की खितकारी आग्या मान कर सुर्पति ने अम्रित बरसाया राम के दल ने जीवन पाया बरसा रावन के भी दल पर पर जीवित हो जगेन निशिचर दशरत जी सशरीर वे प्रगट वे खुंठ से धन्य हो तुम रगुई गर्वित हो कहने लगे तुके दर्शन पाय परम प्रसन भए प्रभुई चरण में सिरनाई मधुर वचन कहने लगे हे पूज पिता श्री आपके शुब करमों का फल मैंने पाया रावन का वद कर पाने में आशिश आपका कामाया सुनव चन पूत्र के तन पुल का वल छाई नेना सजल हुए रग खुल की कीर्थी हुई ग्रिगुणित देवों के मनोरच सफल हुए राजीव नयनने स्नेहिल द्रिष्टि से खोए पितु का दरस किया दश्रत नंदन है विश्व रूप प्रभु ने इंगित से बता दिया फिर पिता पुत्र को बार बार कर शधापूर प्यणाम चले संपन राम निधि से होकर दश्रत जी पुनी सुरधाम चले चतुर मुखों से ब्रह्म वेद रूप में हुए मुखर नमन दशा नरज्याई सुभट सुधीर वीरवर तुम्हारे शर अमोग हैं अनन्त वाहु बल प्रभो तुम्हारे वाक्य भ्रम वाक्य और प्रण अटल प्रभो सुरस्वार की चिरकाल के ऐसे स्तवन गाने लगे हम परपरी जब भीर तब रघवीर तुम्ह सुरहित जगे जै जै रमापति जै सियापति ग्रेहन अभिनंदन करो रावण की आवद अवद पर चिरकाल अब शासन करो महि मांगा जब सब चले अपने अपने स्थान तब क्रिपुरार प्रगट भए करने सुयश बखान शिवजी की ध्यान समाधी में सदैव श्री राम जी रहते हैं दोनों एक दूसरे को अपना आराज्य कहते हैं जय अच्यत अविचल अविकारी मम आराध राम धन धारी जिस क्षण किया शंभु धन खंडित तत क्षण तुमने किया प्रमाणित तुम ही रावन दमन करोगे भूमि संत सुरत्रास हरोगे तुमने अपने बचन निभाए अंशन सहित अबध में आए जप तप साधन भजन में तुमी रमापति राम तुमसे सदा प्रकाश मै शिव का अंतरधाम जिस दिन राजोगे प्रभू सजाराम दरबार सफल करेंगे नैन हम राजन रूप निहार ओ शिव जी गए विवीशन आया नम्र निवेधन प्रभू ही सुनाया ओ महल पधार स्नान प्रभू कीजे रण की कांति और श्रम छीजे ओ अतुल संपदा हे नारायन कीजे अपने दल में वित्रण ओ मुझ आयोग्य को प्रभू अपना के अब अध्रे चलो दास बना के नगर महल धन संपदा मोहिवांचित का छुना ही चिंता करके भरत के निमिश कलब समझा ही यद निरधारित अवध में अवध न पहुचा राम विकल भरत लेगा नहीं फिर जीवन का नाम करके मेरा अस्मरन सके तुम राज करो चिर काल धरा पर मेरी द्रिष्टी में भरत लखन और तुम में नहीं है कोई अंतर फिर दूंगा वह धाम के जिसमें फिर दूंगा वह धाम के जिसमें सादू संत विराजे जाकर महल की ओर चला है विभीशन राम का वंदन करके सादर महल की ओर चला है विभीशन राम का वंदन करके सादर लंका का राजा अगनित रतनों से पश्पक रत भर लाया इन रतनों में समाई हुई है रावन द्वारा संचित माया सुन प्रभु का आदेश विभीशन सुन प्रभु का आदेश विभीशन ये बैभब नभ से बरसाया खान सके तो उगल जीया वानर भालू ने जो धब्य उठाया नववस्त्रालंकार पहन पहन सैनिक सकल जहां श्री राम उदा तह पहुँचे हर शित हिदे कपिरच्छन के संग राम लखन करें रसिकता मने मुकता वहुरंग कंतर पत्थर से लगें निज निज ग्ह अब जाओ सब प्रभु बहु विधि समझाओं लहर राम समद्र की सिंधु छोड कहां जाएं राम छोड गतिनाई जसके तस बैठे रहें जब सब शिचिल शरीर कब बोले यूम रिद्वचन के पासिंधु रघुवीर सुनो सकल धरिधीर ओ तुमरे बल पर रावन मारा ओ जीवन मेरने तुमारा ओ राज तिलक सैयुत बिभेशन राजा बना तुमारे कारण प्रेरित हो प्रभु वचन से राम रूप उरधार अपने अपने ग्रिहन को लोट चले मन मार सजल नयन सुग्रीव और अंगद नल नील और विभीशन अंतर दशा जान कर इनकी द्रवित हुए रगु नंदन पुष्पक पर संग लेने पर धिल उठे पुष्भ मुर जाए अवद मुकी शीराम ने उनको ऐसे वचन सुनाए घर जैसा कुछ और नहीं चाहे फिर लो जगत समुचा लक्ष्मन जननी जन्म भूमि का स्थान स्वर्ग से उचा उत्तर दिशिकी और राम ने दिव्य विमान चलाया एक रिक्स्तान रिखा सीता को समर्ब तांत सुनाया सुनो सियायश लखन का गाता है यहस्तान तिंद्र जीत को जीत कर यही किया निश्प्राण देवों को दिया त्रान अंगद और हनुमान के हाथों जीवन हार यहां सदा को सो गए आशुर पर्वताकार बहुत हुआ संदार ओ कुम्ब करन अतुलित बलशाली रामबान से सद्गति पाली ओ शुर नर्मुनी के दुख का कारण यहां बधा मैंने महरावन ओ करके स्थापित मम प्रियशन कर सेत बंध बांधा सागर पर ओ सपत्नीक शिवजी को न मन कर बोले राम जय अचिरामेश्वर्ण जय महादेव शिवहर महादेव मम प्रिय गादिश्वर महादेव दिखावास विश्राम का वन परवत प्रत्येख सियस किया विशेश कर शबरी का उलेख कर प्रणाम आश इश ले रिशिगन को कर धन्य चित्र कूट पहुचे प्रभू वंद्य दंड कारन्य कलि मल हरनी पावन करनी सलिला सहज कल्यान की आदित्य तनया भग्नियम की ये है यमुना जान की हर की प्रिया होने से जल पर नीली मा से इच्छा गई ब्रिजधाम को कर त्रिप्त गंगा से मिलन को आ गई हर के पदाम बुझ से प्रवाहित दिव्य सुरसरि वैश्नवी मिर्खत कहा राघवने गंगा को न मन कर राघवी मम पूर्वजों की देन जान विसगर संतति तारिणी है जान की तु और गंगा उभयमम प्रियकारिणी है जान की तु और गंगा उभयमम प्रियकारिणी ओ अवदपुरी रमनी या सुहावनी त्रिविधताप भवरोग नशावनी ओ हरशित मन और पुलकित तन से प्रभु करयावध को नमन गगन से पुनितीत राज प्रयाग का रगुराज ने वंदन किया मानव त्रिवेणी ने त्रिवेणी नीर में मजन किया जाते समय था जो दिया उस वचन को पूरण किया जग पूजनी आजान की ने गंग का पूजन किया जग पूजनी आजानकी ने गंद का पूजन दिया वैदेही की विने पर प्रमुदित होकर गंद लहर लहर में कह रही हो अहवात अभंद सजा रहे प्रभुशंग विप्र परायर राम ने दिये विप्रों को दान अक्रिम भेगे अबद में महावीर हनुमान यूं बूले भगवान ओ हरशित मन और पुल कित तन से नमन अवध को करूँ गगन से ओ बटुक रूप धरी हनुमत जाओ कुशल भरत को जाए सुनाओ पवन वेग से उड़ चले पवन पुत्र हनुमान भरत वाज के धाम पुनी पहुंचे श्री भगवान बहु प्रकार मुनी पूजन करके आशिश दीनी मोद मन भरके बार बार कर मुनी पदवन्दन ले आशिश चले रघुनन्दन पीर्थ शिरो मनी पुन्ने प्रयागा सहज राम से जाए न त्यागा स्वामी शिंग वेर पुर आए नित्र निशाग के भाग जगाए राम लखन सिया को देखकर निशाद की अवस्ता ऐसी हुई खड़ा अर्ध विक्षित सा रहा निशाद पुकार नाओ कहां केवट कहां खेहरा बारंपार गंगा तट पर राम ने दिया विमान उतार जिदय लगा रहे मित्र को करुणा के अवतार ओ ऐसे करणा धाम को तज कर मैं सोया स्वी राम न भज कर ओ मैं जडवत यह मर्म न बूझा भबतारक जल्यान न दूझा ओ कल युग केवल नाम धारा सुमिरी सुमिरी नरूत रहे पारा ओ जो प्रभुरण की गाथा गाते बुधि विवेक बल बैभब पाते सत्य में वजयते रहे सदा जगत में व्याप्त यहां आपचारिक हुआ लंका कांड समाप्त आस्था रखो रामायन में यद जीवन के भीशन रण में तुम्हे सेज विजेशी पानी है यह रामायन श्री राम की अमर कहानी है जै श्री राम लंका धनपति कुवेर की थी इसलिए उसके स्वर्ण मई होने में कोई संदेह नहीं किया जा सकता फरन्तु रावन के हस्तगत करने दे के कारण उसकी कांती कलुशित अवश्य हो गई थी जब वहां अगनी परिक्षा की अगनी प्रज्यूलित हुई तो उसके प्रखरताप से नगरी मुक्त हो गई निशाचर क्रिक्पाप से आज धरित्री भार मुक्त, सुर्नर्मनी भय मुक्त, सीता बंधन मुक्त, रावन जीवन मुक्त, सुग्रीव रिन मुक्त, हनुमान रण मुक्त, रामजी प्रण मुक्त मुक्तों की इस गाथा को सुनने वाले प्राणे लाख चोरासी योनियों के आवागवन से मिस्संदे मुक्त होंगे लंका के दुर्ग पर अब धर्म की धोजा फेहरा रही है दिशा दिशा सत्यमेव जयते गा रही है चारों और बज रहा है श्री राम विजय का डंका रावण बद से राम के हरी होने में रही न शंका यहां का राजा धर्म परायन नहीं चरित्र से रंका अवध पुरी में हो गई परिनत लंका रही न लंका आपादमस्तकं यस्य विजय श्री अंकितं रामचंद्रम धनुष हस्तं जितसंग्राम नमाम्यां सूय पुत्रम पवन पुत्रम आली पुत्रम सेचरं विधी पुत्रम विश्रवा पुत्रम दशरत्र पुत्र नमूस्तुते श्रीशिदा रामं सब गुण नामं युगल मूर्ति मनहारी उर्ष्पक आरूढम लक्षमन सहितं शोहा सिंधु खरारी जय जय महमाया प्रभु की छाया महालक्षमी महासीता राघव पियकारिणी विश्पाधारिणी पुनेह पुनेह परिणीता जय विष्णु रमापति राम सियापति सर्व अमंगल हारी उए उत्तरोन मुख राजा दशरत के उत्तराधिकारी जो धर्म धरित्री सुरसंतों का सनरक्षन करते हैं हम उत्तर कांड प्रवेश हेत उन प्रभु को नमन करते हैं सिया राम सुमिर कर शिव गोरी की कृपा सहज पाएंगे श्री राम के पूरवजबन शजद भजबज भवजल कर जाएंगे जय भगवत जय जय भगवान जय लक्षमन जय जय हनुमान जुत गति से उड़े पुश्पक विमान अवध कुरी को शुब प्रस्थान राम जी को भली भाति ग्याद था कि भरत निर्धारित अवधि से एक दिन भी अधिक प्रतिक्षा नहीं कर पाएगा तब ही तो उन्होंने हनुमान जी को अयुद्या जाने का आदेश देकर भरत के नाम अपना संदेश देकर पहले ही भेज़ दिया था हनुमान जी ने जाकर देखा कि भरत जी राम ने हपियुश पीने के लिए कैसे व्याकुन है भरत जी की विरह व्यथा वरणन से परे है राम विरह के सिंधु का भरत न पावे पार यूँ आए हनुमान जूँ डूबत को आधार हनुमान जी यदि मूल रूप में योध्या जाते तो भरत जी कदाचित उनके मिलन के सुखत आश्चरे को न सह पाते इसलिए हनुमान जी जो विपर रूप धर के राम जी से मिले थे वही रूप बनाकर भरत जी के सनमुख प्रस्तुत हुए आगन तुक विपर को देखकर भरत जी पूछने लगी तुम हो कौन कहां से आए तुम्हें देखकर रिदय जुडाए बोले कपि निज परिचय देकर मैं हनुमान राम पद किंकर जैसे मेगा च्छन आकाश देखकर तुष्णा हारिनी विष्टी की सुखद कल्पना से प्रिथ्वी ये सोच कर प्रफुलिद होने लगती है कि उसकी प्रतिक्षा की अवधी अवसमाप्त होने वाली है भरत जी की दशावी कुछ ऐसी ही थी राम दूत आया जानकर वे भावे भर हो गए भरत न पूछा भ्यान भरत का जाक नहीं स्वामी को हनुमत बोले स्नेह सहित करते थे स्वरन तुमी को पवन पुत्र को भरत ने उचकर सादर जय लगाया राम दूत और राम व्रात ने मिल के परम सुख पाया देख भरत की दशानैन से अश्र प्रेम के छलके कपी बोले वे वचन के जिन से विरह भार हुए हलके आठोयाम नाम जब जिन की गुण गाथा तुम गाते सखुशल सी तालकन संग वे शीग आयोध्या आते आगमन का समाचा सुनते ही भरत को ऐसा अभास हुआ पंगो को पग ज्यों मूख को बानी मरना सन को जीवन यू हनुमत से मिला भरत को धीर भरा आश्वासन प्रभु के अबज आने की अबज में शेश एक ही दिन है चोदह वर्ष में यही एक दिन बारी भीर्ग कठिन है परन्तु अनुमान जी के आश्वासन ने इस कठिन दिन को कुछ सहज कर दिया है नीके नीके शकुन सब हो रहे चार हो चल के भोर की सोच चुके सब आनंद विभोर आएंगे उदल किशोर जुका भरत कोशीश कपि पहुचे रगुवर निकट कुष्ट कोशला अधीश कुषल भरत की जान के कहा आगमन राम कहा गुरुवर से प्रभुनिष्ठ यह सुख कर समवाद सुन। अर्ष निमर्ण वशेष्ठ आएंगे ममिष्ठ ओ समाचार सुन मंगल कारी जागे तंद्रित महल टारी ओ माताओं की ममता जागी जागे रिदयराम अनुरागी ओ नैन लगे सियराम की दिशे में कोई न सोया अंतिम निशि में ओ मंगल भवन का सुनकर आना हुआ रंभ सुमंगल गाना लखन सिया संग प्रभुवर पहली यात्रा को दोरा दे चले अवध की और अवध पती अवध की महिमा गाते उस यात्रा और इस यात्रा में अंतर धरा गगन का भिन्न भिन्न अनुभव पद यात्रा और रत आरोहन का सुदीर्ग चौदेह वर्ष पश्चात राम जी अवध हुन मुखी हुए और यह कहने का सुवजर आया मैं राम आयोध्या के प्रति उम्रे स्नेह सलिल में बहते हुए निज जन्म भूमी तक आ पहुचा जै मात्र भूमी की कहते हुए यह भव्या योध्या कर्म भूमी है धर्म वीर राजाओं की है अनुक्रमनी का अंतहीम पूर्वजों की पुञ्य कथाओं की ओ रुचिर मधुर रमनी ये सुहानी अवद पुरी पुरियों की रानी ओ यह सर्यू वैकल्पिक गंगा मोक्ष प्रदाई निपातक भंगा ओ सरल सहीष्णु राम विश्वासे अति प्रियमों है अवध के वासे ओ जन जाने वैकुंथ को सुन्दर अवध मोहे वैकुंथ से बढ़कर यह नगरी है सब विधिमाहान स्थल पुर्णवान दृप धर्मवान रववन्शियों की रजधानी है यह रामन श्री राम की अमर कहानी है आज अयोध्या में किसी की दृष्टी घुमी पर है ही नहीं सबकी आँखें आकाश पर रगी हुई हैं और यह आँखें तो चार रातों की नहीं चोदेह वर्षों की जगी हुई हैं आत्माएं रामरस में पगी हुई हैं शरीर जीवित हैं तो यही आशा लेकर कि कब राम जी बिमान को धर्टी पर उतारें और वेकव राम लखन सीता की त्रिमूर्थी को निहारे अंत तह तर्दिक्षा के अंत होने का अंतिम दिन आही गया उत्रा नगरी के निकट आग्या पाई विमान सिया लखन अरुनव अतिति संगलाए भगवान पुश्पक से प्रभुवर यूं बोले अब सेवा निव्रेत तो होले है कुबेर तेरा अधिकारी कहना हम उसके आभारी स्वामी से मिलने का सुक है राम भिछडने का भी दुख है प्रभु को छोड़ के प्रभु की घर तक प्रत्या गमन करें अब पुश्पक भरत संद सब लोग आए क्रभु के घरस को सहकर राम व्योग पीच वर्ण क्रिश तन भै देखे राम वशीष धनुष धरा उपर घरा रिनय शील गुरु नीश लखन सहीत गुरु पद गहे रिदय लगाकर पूछते कुशल सुगुरु गुन धाम नाथ कृपा से आपकी सकुशल है ये राम द्विजवत सल निजधर्म निभाया विप्रजनों को खीष नबाया राम स्वामि भगवन अरु अग्रज देखि भरत पूजे पद पंकद ओ चरनन परे उठे न उठाए बर्बस राम भरत उरनाए ओ तन पुलकित अर भावक अंतर नेन कमल से जल बह जर जर धागा है भरत मूती है राम दीपत है भरत जोती है राम एक चंदन है एक पानी है ये रामायड शीरम की अमरतानी है विचोह पीडित रदयों के मेल विलाब का क्रम आरम हुआ नाथ मिले शत्रूग्न से लेकर से अपार प्रिदय लगा वादसल्य की उस पर की बोचार मिले परस पर भरत रूलक्षुमन करते हुए प्रेम मधु वर्शन तुम हो भरत राम प्रियकारन सिया कहे यश रहे चिरंदन रिप सूदन सिय के बदपर से नेह सुमन उस पर भी बरसे जगमग हुई नगर में ऐसे तीन चंग यहां चमके जैसे राम चंद्र में चंद्र है चंद्र मुकी है सी गौरवर्ण शशिसमलखन यह त्रिचंद्र कमनी ओ दर्शन दे त्रिमूर्ति सुखराशी विरह जनित विड़ा सबनाशी को तुक किया राम ने ऐसा देखा सुना कभी नहीं जैसा यथा योग्य सब से मिले बन प्रभु राम नेक सुनावा शिव ब्रहम का आराया विवेक अत्प्रभता प्रत्येक राम लखन को देखकर योँ दाड़ी सब मात्थ नव प्रसूति का धेन ज्यूं बच्छ देख नव जात सहज दुब्ध करे पात प्रतिक्षा से पथराई माताओं की आखें सुखाश उसे गीली होने लगी मात्तितों के प्रारंभ का बात सलिये खिदयों में हो नहीं करवट लेने लगा जो प्राण चेतना और ग्यान लुप्त प्राय हो गए थे वे रामलखन सीता के लोटने पर पुने संचारित होने लगे माताओं का मन दर्शन मात्र से त्रिप्त नहीं हुआ वे रामलला के मुख से दो गुल सुनकर अपने आपको धन्य कर लेना चाहती थी रघुनात माताओं से बोले बचन सीह सुधासने वे बचन विरह विदीन हरदयो है तु संजीवन बनी ओ मल प्रक्रिती कुछ मधुर चितवन और कुछ रंग शाम से संकुष्ट माताओं हुआ साक्षात कर निज राम से परिपूण माताओं हैं हुआ सर भीट सुत गुल धाम से कर राम की सेवा लक्षमन ने भ्राता का धर्म निभाया है श्री राम से कर यह ग्यात सुमित्रा ने अतुलित सुख पाया है कोशल्या और सुमित्रा को शद्धा से शीश जुकाया है पर पैके इसे मिलने पर लक्षमन का मन सकुचाया है करके पद स्पर्ष सास मूंके सिय चरण धूली सर पर धरती हर सास वधू के आँचल में अक्षय सुहाग का सुख भरती सब राम सिया की युगल मूर्थ को भाव विभोर विलोक रहीं वे जान मांगलिक समय नैन जल को नैनों में रोक रहीं ओ छविदेखत नैना नगाएं आरती हरण की आरती गाएं युगल सुपावन सीताराम ओ रामलखन सिय सनमुक पाकर तनमन धन सब करें चावर सीताराम जै सीताराम जनमन भावन सीताराम ओ पुनिकोशल्या मात विचारे ओ मलांग की मितानव मारे सीताराम जै सीताराम पाक नसावन सीताराम ओ एक नारायन एक महमाया शब्दों में यश जाए लगाया सीताराम जै सीताराम प्रेम के सावन सीताराम समझ गई यहराम नहीं केवल कोशल चन्द मन ही मन गर्वित जननी पारही परमानंद हुए उपस्थित वालु कपी मन हर नर तनरार रामा ज्या से गुरु चरन वंदे बारंबार गुरु की जै जै कार श्री राम सेना को संबोधित कर बोले सेना की बढ़ाई करते हुए बोले ओ मुनिवर ये सैनिक ममनागर पार करा लाए रन सागर ओ मुझ पर हुए समर पित सारे ये मुझ को प्राणों से प्यारे प्रभु ने माता का परिचय यूं दिया प्रिभुवन पत की बात को सबने किया प्रणां माता बोली तुम मुझे यूं प्रिय जैसे रां दर्शन दे संत्रिप्त कर पुरवासी नरनाद सानु जिस ये संग प्रभु रहे अब निजभवन पधार राम जी कभी किसी को यथोचिस सन्मान देना नहीं भूले राम लला से बढ़के नहीं था के कई को कोई और सुहा था राम किसी भी कारण से नहीं भूले उनसे नहकाना था जननी के घर पीछे पहले जननी के घर पीछे पहले कई कई के घर आये विधा था लजित का संकोच मिटे यही यतन करें बहुविधी सुखदाता कल की बात पे डाल या वनिका आज की बात करें सुखदाता ओ जब निजभावन गमन किया भगवन परम सुखी हुए परिजन पुरजन ओ गुरुवर ने रिप्राओं को बुलाकर इतकी बात कहीं समझाकर लगनवार की थी योग सब शेयस्कर हैं आज उचित समय है अबध के राम बने महाराज पुरुवशिष्ट के वचन सभी विप्रों को बहुत सुहाए अब व्यवधान पड़े न तिलक में हर कोई यही मनाए दुजगन ने राज्या विशेक्त के सुन्दर साज सजाए सर्यू सहित विविध नदियों के जल से कलश भराए निर्मल जल मंगल कलश और मोहोर्त शुभ जान इच्छाते भगवान की कपिदलने की आस्नान जटा भरत की राम ने सुलजाई निजहाथ सुलजी सारी उलजने जटा जूट के साथ अपने केश राम बिखराए गुरु से आग्या मांग नहाए सिये को सास उसनान कराए वन उपवन की जूल हटाए वैदेही का दीव्यतन प्रतिमा का पर्याय प्रतिमा को भी किंतुनित धोया पोचा जाए माताय कदाचित ये नहीं जानती कि सीता महालक्ष्मी का रूप है और महालक्ष्मी कन्या है सागर की जिसका जीवन सागर में वतीत हो उस पर जल धालने का क्या प्रोविजन आभुशन उन्हें पहना रही है जो स्वर्ण कांता राद दिन सोना रुपा दान करती है वस्त्र उन्हें पहना रही है जो संसार भर की लज़ट हकती है ऐसा करना इनकी अज्ञानता नहीं वरन स्निह की पराकाश्ठा है सासुओं ने सिया का ऐसा सिंगार किया जैसा सक्षियों ने विवाह के पूर किया था विविध बतन बूशन पहिराए सिया की शोभा कहीं न जाए ओ राम संज्यू सोहे सीता कचम दिवस की यो बरीता महरानी महराज ये दोनों तिम लोख के माताओं के आज देख हुए जीवन सपल रेम के जवार ने उमणव शिष्ठ के मनसागर का वेग बढ़ाया मंचो चारण कर महराजा है तु सिंहासन देव्यम गाया सिंहासन की स्वर्णिम कांती ने दिनकर को निस्टेज बनाया लोट गया एक बार जो आकर फिरवही शुब दिन लोट के आया लोट गया एक बार जो आकर फिरवही शुब दिन लोट के आया राम जी के राज्याविशेक के लिए सर्व तीठों का जल्वगाया गया है कलशों पर दिठोना लगाया गया है ताकि वहजन अमरित ही रहे और राम जी का राज्याविशेक निर्विखन संपन हो सके लोटती हुई वर्दानी तिठी का वरण बड़े सन्मान से किया जा रहा है लोग आनंदाती रेक में विगत की कड़वी स्मृतियों को विलीन कर देना चाहते है सब विधी से यही मना रहे हैं कि फिर विधना वाम नहो और उनसे कभी दूर उनका राजा राम नहो दूजी का न स्वस्ती वाचन में मुखर है ओम स्वस्तिना इंद्रो विधश्रवाह स्वस्तिना पूशा विश्ववेराह स्वस्तिना स्तार्चो अरिष्टनेवी स्वस्तिनो विहस्वतिर्ददातु विज स्वस्ति वाचन कर रहे गुरुवर करी मंदल तिलक आनन्द घन चाये हुए पाताल से वैकुंच तक गंधर्व गाएं तब सरानाचे बजे शुब दुन्दुभी बरसे सुमन राज्या भिशेक निमगन सुर्नर मुनिसभी जिन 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 भूले तब दिन आया दीर्ग प्रतीक्षित आज भाल पर कबके चंदन रोली हुए सुशोबित सजा रामजी से सिंगासन सियस रामस सजित रामसिया के आगे कोटिक रति और काम पराजित कहते काक भुशंड जी मैं क्या कहूं खगेश यह शोभा नहीं कह सके वेदशार दाशेश लीला परम विशेश ओ निज निज ढंग स्तुतिया कर सारे सुरगन अपने धाम पधारे ओ चारण वेश वेद धरियाए नेति नेति कही प्रभुगुण गाए जैस गुण निरगुण प्रकट ओजल एक अनेक नमोस्त ते जै सत्य सनातन अभिनव चेतन राम रमेश नमोस्त ते जै सारंग पाणि असुर निकंदन जै समरेश नमोस्त ते जै बचन परायन श्री नारायन सर्व हितेश नमोस्त ते अज शंभु पूजित लक्ष्मी सेवित चरण भव जल यान हैं आई अहिल्या देविगंगा तब पदों का अगान हैं ए ज्यानती तम ज्यानती तम कथन चिंतन से परे अमवेद सीमित जेद बंचित रक्ष रक्ष हरे हरे ओ यहरस केवल शिवही चाके चाक चाक इरजासन भाके ओ लीला देख लूट सुकराशी स्तुति गावे शंकर कैलाशी जै शानता कार रमार अमनम जै तुर निवार दानाव दमनम जै मेघ वर्ण मंगल करनम जै योग जनास्यत्र दय हरनम जै सूर्य वंश अवतन्ष प्रभो भ्रात प्रय ओरस अन्ष प्रभो शर्णागत की तुम ही गटि हो आश्रित जन की सुख संपति हो नहीं आदि माध्य अवसान कहीं रामम विहीन कोई लोक नहीं तिहुं काल अवास्थित अक्षय हो जग तुम मैं है तुम जग मैं हो निश्क्रिय रहकर भी सक्रिय हो हरी तुम हर रूप में हर प्रिय हो जगनायक हो रणनायक हो तुम ही शिव के शिव दायक हो बस इतनी कृपा भगवान करो अनुपाई निभक्ति प्रदान करो परिभाशत कर राम को शंभु चले निजधाम तब सुख सुविधा प्रद दिया वास कपिन को राम दिन दिन प्रभु के प्रतिवरी भक्ति प्रेम प्रतीत माया बस सुधी नहीं पड़ी गए मास छेवीत श्री राम विविधा वतार धर आते रहे हैं संभवाम युगे युगे का वचन निभाते रहे हैं यूगी जन उनके ध्यान समाधी में कल्प पर कल्प बिताते रहे हैं उनके संसर्द में रहकर छे माह की अवधि व्यतीत करना एक श्वास के लेने और छोड़ने के समाम अंतर है वे तो राम जी ही हैं जिन्हें निमिश निमिश का अभास होता रहता है उनके साथ आये अतिथिगन के अपने अपने कारेक्षेत रहें यदि विवीशन को विदाई न दी तो लंका में धर्म की धोजा कौन फैराएगा सुग्रीब को विदाई न दी तो किशकिंधा का राजकाज कौन चलाएगा अंगत को विदाई न दी तो युवराजपत को कौन सजाएगा जाम बंद को विदाई न दी तो लिक्षों का सन्मान कौन बढ़ाएगा नल्नीर को विदाई न दी तो फिर कहीं कोई सेत बंद कौन बनाएगा हनुमान जी को विदाई न दी तो पिता केशरी और माता अंजनी का अनंद कौन बढ़ाएगा यदि निशाद राज को विदाई न दी तो फिर किसी राम या भरत का अतिछे कौन करेगा कौन उन्त पर सर्वसर लटाएगा यदि ये सब आयोध्या में ही रहे तो मेरी माय में पड़े-पड़े इनका जन्द युहीं बीच आएगा यही सोचकर प्रभु ने सबको बड़े प्रेम से संभोधित किया हनमानंगद और जामवन्त नल नील निशाद और कपिराया सबका आभार प्रकट कर प्रभु ने मृदु स्वर में मधु बरसाया हनुमान रूप धर स्वयम सदाशिव मेरी सेवा में आये सीता की खोज लक्ष मल के प्राण उनके सहयोग से ही पाए नल नील निश्राप जो पाया था वो सिद्ध यहां वरदान हुआ इनके थे के पाशाणों से एक से तुबंद निरुमान हुआ अंगज ने पाओं जमाया तो रावन के पाओं खाड दिये बाली के बल शाली बेटे ने बड़े बड़े वीर पचाड दिये सुग्रीव के योधाओं में थी एक होड लगी बल दानों की थी धर्म के दीपों से तक कर उन माया वी तुपानों की श्री जामवन्त से समय समय पर नीति भरे निर्देश लिये महराज विभीशन नेरावन पर विजय के सारे मन्त दिये तुम सब हो मेरे अंतरंग यहां रह सकते हो जीवन भर पथ किंत तुम्हारा देख रहे आशित पर जन और सूने घर अब अपनी अपनी जन्म भूमी की और सभी प्रस्थान करो कल्यान तुम्हारा निश्चित है बस मेरा सुमिरन ध्यान करो श्री राम सब के प्राम चेतना आभास अनुभव अनुभूति और आधार भूत हैं जो माया ब्रहम ने जीव पर डाली है अब ब्रहम ही उस माया से जीव को विरत होने को कह रहे हैं प्रान ही शरीरों को विदाई दे रहे हैं तो शरीरों कास्ते तो क्या हो अतेव यहां हर कोई अपने रहने का कारण जुटा रहा है कोई कहकर और कोई मौन रहकर राम जी को अपना निवी दिन सुना रहा है जाने को प्रभु कहे चुके तो भी सब असहाई चुम्ब की यद्व्यक्तित्व की माया तजी नजाई नहीं विस्ले रधुरा माहराजा श्री राम ने सुन्दर भूशन वसन मंगाए किश्किन्धा पति के तन परवे भरत ने स्वयम सजाए लंका पति को वस्ता भूशन लक्षमर ने पहनाए तिलक इनी आथों से लगा तो माहराजा कहलाए अंगद अचल अंग हो बैठा आसन से नहीं दोला दिनय भरे अवरुद कंठ से धीरे धीरे बोला अंत मुसमय पिताशी ने मुझे आपके अंक में डाला मात पिताब आप ही मेरे तुम सब की सुधी रहेगी मेरे अंतर बीच निरंतर दूर नहीं होते दूरी से बंधु सखा और प्रियवर धरत लखन आये शीमा तक देने उन्हीं विदाई हनुमत ने सुख्रीव से मांगी प्रभ की और से उखाई मन की कहें तो राम चरन को तजना कब मन चाहे हरी इच्छा से सहने पढ़ते विरह के दुख अनचाहे अंगद कपिसे कहना तको नमन दंदवत कहना एक अकिंचन की भगवन को सुरति कराते रहना केश्री जी पर राम का सुने है अंजनी माता पर सीता की ममता विजाई हुए आज्याले सुख्वीव से लोट आय हनुमन्त सुन अंगद की भावना द्रवित हुए श्रीकंत प्रभु निशाद को कर संभोधित बोले मधुर वचन मित्रोचित एक वनवासी का अभिवादन किया विचापल को का आसन महनि स्वार्थ नेह निर्वाः सर्वस अरपन करना चाहा राम निशाद को रिदे लगाके इज यू बोले समय विदाके चिंतन मेरा पवीत्र करते रहना नियम से बाते रहना मित्र यह पुर निज पुर जान के शिंग वेर पुर आ गया राम चरण उरधार अब निशाद वर्णन करे राम स्वभाव उदार ओ मैं रजकन वे सूर समाना तो भी मुझे मित्र ही माना राम हरे श्री राम हरे नित्र परायन राम हरे ओ सुधिन मेरी बिस्राना स्वामी राम नमामी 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 राम हरे श्री राम हरे मित्र परायन राम हरे गिरिजा से यूं बोले महेश यह भली भात जाने रमेश कहां कैसी प्रीचिनिवानी है यह राम यड़ श्री राम की अमर कहानी है यह राम यड़ श्री राम की अमर कहानी है सिंहासन बैठे प्रभोख हरशित हुए त्विलोख नहीं मन चिन्ता रोगतन गए दैल्य दुख शोक राजा राम को धोक राम राज की सापना हो गई विज्य अनुसार स्क्रेभु बन पति हुए अबध पति करसी मित विश्कार राम की जय जयकार अयोध्या कैसी पुण्यमई है साक्षात साकेत बन गई है पजाजन आनंद से फूले नहीं समा रहे हैं प्रेम निमग्री नाच रहे हैं गा रहे हैं राज करती विराजे राजा रामजी संग सोहे सिया महारानी अनुपम्षा अश्वत अभिनव प्राकृत अनपमशा शुक्त धीनव प्राकृत जोड़े सरस सुहानी सुहानी राज गर्दी वी राजे लाजा रामुजी संग सोहे सिया महारानी राज गर्दी वी राजे लाजा रामुजी संग सोहे सिया महारानी सब धर्म मार्ग पर चलते शुब संस्कारों में ढलते जन जलते नहीं परस पर सद भाव के दीपक जलते सपने में भी कोई किसी को नहीं पहुचाता आनी रहानी राज गरदी विराज राजा राम जी संद सोह सिया महरानी गज सिंग हिरन गउमों के संग जल एक घाट पर पीते हैं स्वाभाविक बैर भुला कर सब रामा शृत होकर जीते हैं एक प्रभू से अनुप्राणित हैं जगते सारी पानी रे पानी राज गरदी विराजे राजा राम जी संद सोह सिया महरानी पतियों पर नारिया समर पित उरुष है एक पतनी व्रत धारी त्रेता सत्य युगदारू पांतर सब बर्मार्थी वेदाचारी धन धान्यसे पूरित वसुधा धन जब मांगो जल देते शेरित के भल दीतर बर प्रभू विन मांगे भल देते बस अभाव का ही अभाव है शिव कहें सुनो शिवानी शिवानी राजगदी विराजे राजा रामजी संग सोहे सिया महाराणी कोई दीन हो तो कहें दीन बंध ओ अनाथ तो दीनानाथ कहें करुणा सागर कहें हगवन को यदि किसी नयन से अश्रुब हैं पूर्व पदवियों से नहीं प्रभु की महिमा जाए बखानी बखानी राजगदी विराजे राजा रामजी संग सोहे सिया महाराणी राजगदी विराजे राजा रामजी संग सोहे सिया महाराणी अनपमशाश्वत अभिनम प्राक्रिक योडी सरस सुहानी सुहानी राजगदी विराजे राजा रामजी संग सोहे सिया महाराणी साम काम आए वहाँ जहाँ आज ज्यानी होई दाम किसे दे जब फिर धन रहा न कोई दंड तुके वल रह गया सन्यासी के हाथ राजा रामजी कीजए रामजी कीजए रामजी कीजए चारों दिशिते प्रमुख रिशी आए प्रभु दरवार अभिनंदन करे रामका लेकर हरश आपार प्रभु करे रिशी सत्कार कर्षप वशिष्थर अत्रि गोतम सुमूनि विश्वामित्र जी यमदगनी भारत वाज इन रिशी सप्त से नगरी सजी साक्षात दरशन रामका कर परम सुख पाने लगे रभुवर कमल के कुंज की स्तूति प्रमर बन गाने लगे धर्ती डोले अंबर कापे सुनके रामधर श्टंकार रामबान यक चल जाए तो रुके सिष्ट का हर व्यापार सुर्संतुष्ट मनुजमन निर्भै सुनके रावन का संगार संकट हरन धर्म संस्था पक राम आपकी जैजैकार राम आपकी जैजैकार जिंद्र जीत को जीतना था अति दुश्कर कार्य साधु वाद इस विजय पर लोधन वेदाचार्य राम जी आश्यरे चकितो कर पूछने लगे बोलो रिशिगन कुम्बकर्न रावन जब दोनों थे बलधा फिर क्यों मुझे बधाई देते लेकर इंद्र जीत का नाम इंद्र जीत अतुरित पलशाली मेधावी अभिजित संग्राम रक्ष्मन जी ने बद किया उसका आपसे प्रेरित होके राम रिशिगन ने रावन के कुल के विश्य में बताया कन्यामुनित्रिण विंदु की रिशिपुलस्त्य गुणखान पड़ी जो रिशिकी द्रिश्टितु हो गया गर्भाधान फिर वो ले रिशिगन पुलस्तिर्श जगत पिटा ब्रह्मा का अंश उनसे विश्रवा और विश्रवा से कुबेर रावन अवतंश ब्रह्मा से वरपा के रावन करने लगा दस्मुक से दंश गटने लगी सजनों की संख्या बढ़ने लगा दुर जनों का वंश राम जी पापियों का नाश कर धर्म का प्रकाश कर सिंग हसन पर आसीन हो गए हैं अब यहां धर्मात्मा पुर्णियात्मा महात्माओं का हावा गमन लगा रहता है ठश्न पूछते जाते रघुवर मुन जन देते जाते उत्तर स्वयम्रमा पत ग्यान के सागर बूंद बूंद से भर रहेगा अगर राज का अज तो चल रहा न्याए नीति के संग मुन जन का सत संग है दिन चरिया का अंग राम चले भ्रातन सहित करने इतन विहार शीतल मंदल बवन बहे संग प्रिय बवन कुमार स्वयम्र प्रतिपालित प्रकृति के अवलोकन का आनंद अनिर्वचनिया है विकसित प्रकृति की ऐसी सुश्मा जैसे हो सुंदरी अनुकमा नवकलियां पंखुरियां खोले स्वागत है श्री राम से बोले दर्शन को सनका दिक आए बंदन कर प्रभुनिकट बिठाए ब्रहमा नंदन दश्रत नंदन इन से जगमग कर रहा उपवन सलत सनन्दन सनातन और श्री सनत कुमार दर्शन करता चार है दर्शन दाता चार शामलतन नीरज नयन शोभा गुण के धान मोहित्म निजन तक रहे राम रूप अविराम इनकी दशा अब लोकन करके चल चल करें नैन रघुवर के ओ लीजे सुमनी प्रणाम हमारे बडे भाग्य जो आप पधारे ओ विना प्रयास मिला सत संगा पाप विना शक भव भय बंगा ओ विशय भोग बंधन ही बंधन और सत संग मोक्ष का साधन राम की माया का पड़ा ऐसा सुखद प्रभाग वे प्रश भुटित स्थवन बन मुनि जन्मन के भाब जय पूल पराद पर बुर्शोतम सब देवों में तुम अन्योतम तुमें उपनिशदों ने पूल कहा यह पूर जगत तुम से प्रक्रटा तुम स्वयम सिथ संपूर प्रभो कोई पूर मिले तो पूल रहो यहे श्रीकांत अचल उधर है अखिल निखिल तुम पर निर भर कैग्यान निधान गुमान रहित सामर्ध्यवान खुर्सर्वसरित शिवपूजक हो शिवदाता हो विधिपालक स्वयम विधाता हो सित्प्रग्य तुम्ही सरवाग्य तुम्ही धर्माग्य तका मर्माग्य तुम्ही सीमा बर्ध असीमित हो कहीं लगु हो कहीं विष्टारित हो कल्यान मूटि कल्यान करो पदव्रीति अखंध प्रदान करो गुण माला मैं ओ मुखर सनकादिक गुण घां पुने हैं पुने हैं प्रभु पदपर से गए ब्रहम के धां रिशीराम दरस को आते रहे प्रभु से प्रशाद में पाते रहे जो उनकी अम्रितवानी हैं ये रामायन श्रीराम की अमर कहानी हैं श्री हनुमान राम से बोले मस्तक नवाचरण में कुछ कोतु हल जिग्यासा कुछ प्रश्ण भरत के मन में आप से पूछ न पाए संकोची स्वभाव के कारण संत असंतों की व्याख्याब करे कि पाकर भगवन प्रभु जिनकी व्याख्या करे वे संत असंत दोनों ही भागवान हैं संत असंतों को यू जानों जू कुठार और तरुवर अंग अंग वह तरुके काटे निर्मम निर्दय होकर काच के लिए असंत प्रकृति चंदन तरु काट गिरावै संत प्रकृति चंदन कुठार में फिर भी सुर्वी बसावै सरल चित को मल प्रकृति रिदय दया की खार संत करे धर्मा चरन मन में रख भगवान संत वास्तव में निराकार परमात्मा के साकार पति निधी हैं क्रोध मान मद मोह प्रलोभन इनसे दूर संत कर विच्रन हर्श विशाद में नहीं कोई अंतर काटे करम धीर दिढ़ रहकर करें कामना सब के सुख की द्रवित कथा सुनकर पर दुख की नीतिनियम से संत न डोले करवे बचन कभी नहीं बोले भक्त करें निश्काम संत जन भगवत भजन ध्यान जब चिंतन विनए शांति वैराग्य है भूशन सदा प्रसन नकलेश नकरंगन निंदास्त तिसमान ही जाने मैं उन्हें मानू वो मुझे माने ये सब लक्षन जिन में पाओ संत जान उन्हें शीष जुकाओ पसंत जन की रहती हैं सदा अशुध भावना किसी के पुन्य गर्म यदि सुखों के रूप में फलें तो एर्शा और देश से बिना ही अगनिवें जलें बुद्धि विवेक और धर्म का छाया से हो नास दुष्ट जनों के संग से भला नर्क का वास जाओ न उनके पास सच से नहीं कुछ नातेगारी जूट के ये सच्चे व्यापारी बोले बचन मोर के जैसे खाएं सर्प कठी नहीं ऐसे परधन परस्त्री पर सुख लोते मिशे भोग के विसन न चूटे परनिंदा पर चर्चा भाएं स्वार्थ न इनके मन से जाएं सज्जन दुर्जन तो रहे आधिकाल से संग प्रीतिनी तीन की प्रिछक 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 है रंग सुल आँखे खुल जाएं मन की परभाशा सज्जन दुर्जन की ऐसे श्री राम बखानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है रामुप देश की शंकला इतकर सरस अटूट सुर नर्मनी पुनी पुनी रहे गुण मन मुखता लूट कब हु कराम रजाहे प्रबोधें कितने हु प्रश्न करो नहीं क्रोधें देव पुदेश कभी मुनी जन को देते दिशा ज्यान दर्शन को ओ दुर लभतम मानव तन पाना जडता वश्मत किसे गवाना ओ परमारत सम धर्म न दूजा परमाथी की जग कर पूजा अगम अतल है ग्यान प्राप्ति में विगन अनेक है जपतप सेयम ध्यान इनसे भी मन नहीं बन्दें हो जाए विद्यावान कठी नाई से ग्यान पान तो भी मोह सुजान भक्त बिना कोई प्रिय नहीं ओ बिन सत्संग भक्त नहीं आवे भक्त बिना नर मोहिन पावे ओ पुन्य कर्म बिन संत न भेटे संत मिले तो संशय मेटे गुप्त भेद करता प्रकट मैं तुम पर कर जोड़ मेरी कृपान प्राप्त हो शिव का सुमीरन छोड़ वान्चित भक्ति के मार्ग में नहीं श्रम नहीं प्रयास मेरी प्राप्ति को चाहिए बस मुझ पर विश्वास धन्य धन्य नर्नारिवे अवद में दिन का वास सयम सच्चदानंद घन उनकी बुझाबे प्यास गुरु वशिष्ट नजाने कबसे अपना मन तवे मन ही में सजोए हुए थे उचित अफसर पाकत ले निज कथन राम पेद्वारे एक दिन सुमनी वशिष्ट पधारे राम दिया गुरु को परमादर पादो देख लिया गुरु पदधो को मुनि बोले सुनो रघु कुल चंदा कर्म पुरोहित का आति मंदा ब्रहुमा का आदेश जो पाया कुल गुरु वन रघु कुल में आया आने का एक और था कारण यहां अब तरेंगे नारायन देख नरोचित चरित तुम्हारा मोह बढ़ा विरत मन हारा पाने दरश सर्व दुख हारा उपरोहित्य कर्म स्विकारा सुन गुरु वचन राम मुस्ताने बोले वचन विनीत सुहाने वेदों के लिए विष्णु मैं जग के लिए भगवान परशिक्षा बिन आपकी हा जड्मती पाशान ओ आपन सोया ग्यान जगाया शिशु को राम प्रबुद्ध बनाया ओ मैं गुरु चरन सदान गामी क्या प्रिय करूं आपका स्वामी वशिष्ट जी ने बड़े विनित भाव से कहा यही एक वर मांगता देहु क्रिपा करना जनम जनम छूटे नहीं पदपंधज का साथ आदर्श राम का है महान ब्रह्मा हर शिव सा गुरु का सान यह बात उनी से जानी है यह रामायन श्री राम की अमर कहानी है यह रामायन श्री राम की अमर कहानी है एक दिन अमराई में आये दश्रत नंदन चारों भाई बैठन को दिया भरत पीतां बर पवन के सुतने पवन चलाई जग पर जिन की छाया उन्होंने आमर के विक्ष से छाया पाई दोनों मधफल देने वाले ये अमराई वोरघुराई दोनों मधफल देने वाले ये अमराई वोरघुराई देवरिशी नारद आ पहुँचे नारायन नारायन गाते विश्णू स्वरू पी राजा राम को महलक्षमी का स्मरण कराते नारद और नारायन गाते नारद और नारायन दोनों ना अक्षरते नाम सजाते नाम में ना होने पर भी नारायन ना कह कर न फिराते एक है नाम का पत्मा अक्षर इस कारण दोनों दोनों को भाते वीना मधुर बजाय सुत्ति गावें गायन कुशल प्रभु के सनमुख आय प्रभु रिसुनावें प्रभु चरित जय मंगल मूलं भक्तन कूलं प्रणत पाल भगवन्ता जय भव दुख हरणं शुब शुब करणं आद्रचित श्रेकन्ता युग नेत्र कमल युग चरण कमल युग हस्त कमल कमनियं जय कमल कुञ्ज है सुगुण कुञ्ज जय मदन मान दमनियं जय मंगल मूलं भक्तन कूलं प्रणत पाल भगवन्ता जय भव दुख हरणं शुब शुब करणं आद्रचित श्रेकन्ता दश मौलिक परधन धर्म सुवरधन रंजन सुर नर्मुनिके गुण गिनत नामे आनंद पामे भक्ति सुकीरति सुनिके जय मंगल मूलं भक्तन गूलं प्रणत पाल भगवन्ता जय भव दुख हरणं शुब शुब करणं आद्रचित श्रीकन्ता पंचानन शिव चतुरानन प्रह्मा शेश सहस मुखधारी अविरल बरने पर बरन न पामे महिमानात तुम्हारी जय मंगल मूलं भक्तन गूलं प्रणत पाल भगवन्ता जय भव दुख हरणं शुब शुब करणं आद्रचित श्रीकन्ता हे देव तुम्हारे सब नामों में राम नाम मत प्यारा नारत ये मनावे जग तुम्हे ध्यावे इसी नाम के द्वारा जय मंगल मूलं भक्तन गूलं प्रणत पाल भगवन्ता जय भव दुख हरणं शुब शुब करणं आद्रचित श्रीकन्ता जीमन नारायन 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 गुण गा कर गुण ग्राम के करके कोटी प्रणा ले अशीश फीराम से नारत गए निजुधा करके कोटी प्रणा ओ शिव बोले मेराम कहानी यथा सुनी कही कथा भवानी ओ हरियनन्त अगनित गुण धारी नाम अनेक विविध अवतारी सिंधु बिंदु और भूमि के रज कणगिन ले कोई राम चरेत्र असंख की गण ना किन्तु न होए ओ विमल कथा हारी तक पहुँचाए सुनकर भक्ति अचल हो जाए राम हरे श्री राम हरे मंगल मय सुखधाम हरे काकभ शुन्ड गरुन सन गाई उमा कथा सोई तुम्हे सुनाई राम हरे श्री राम हरे मंगल मय सुखधाम हरे ओ राम की गाथा कच्छुत बखानी अब का कहों सुखधाम भवानी राम हरे श्री राम हरे मंगल मय सुखधाम हरे ओ कह गिर्जा मै धन्य पुरारी राम कथा सुन मंगल कारी राम हरे श्री राम हरे मंगल मय सुखधाम हरे ज्यान ध्यान वेरा आग्य तप राम चरण परने इस विधि बाया काक ने मेटो शिव संदे धन्य धन्य है काक भुशंडी महाग्यानी महाध्यानी राम भक्त पक्षी की गाथा शिव से सुनो शिवानी राम की भक्त लिये मन में नाथ के चर्च लिये मन में एक महा संत की आत्मा बस्ती कागा के तन में काग का मोल नकमा को संत का मोल नकमा को उस महा भाग के जीवन में मेरी आँखों से जांको महा देवी उसकी जीवन में मेरी आँखों से जांको यह काक भुशुन्दी एक समय हर की नकरी में हर जन था शिव शंकर का था परमभक्त और गुर के स्नेह का भाजन था गुर का अपमान शिष्य द्वारा शिव जी के शाप का खारन था लिये जन्म से हैसर परंतु न भूला जो उसका ग्यानार जन था ब्रहमन जन्म में लो मशुरिष से वाद विवाद की ठानी महग्यानी ने महारिशी से वाद विवाद की ठानी लामभक्त पक्षी की गाथा शिव से सुनो शिवानिया वेप्र बस हठ पर अड़ जाता वो अपनी हठ पर अड़ जाता लो मश निरगुण और ब्रहमन अपने सगुण के गुण गाता शाप लो मश रिशी से पाया या तक्षन बन जा काग त्याग कर ब्रहमन की काया शाप देने पर उसकी कोई प्रतिक्रिया न देख रिशी को आश्यर हुआ और वे जान गए कि हरी इच्छा से ही उन्होंने ऐसा शाप दे डाला रिशीवर में दोबर दिये देवरहमन को शाप रिशीवर में दोबर दिये देवरहमन को शाप बाल रूप का ध्यान और राम मंत्र का जाप राम हुए प्रकट अयोध्या में नाथ हुए प्रकट अयोध्या में आनंद लूटने लगा पाग हरी की शिश लीला में वुआ काक भुशुंदी से भागी पी राम की लीला में राम जी देख अपनी छाया नाच पे देख अपनी छाया कागाने राम लला का जूटा प्रेम सहित खाया आते ही प्रेम प्रशाद ज्यान का संकुरू गाया राम जी हसे पुकाग भुशुंडी उनके श्री मुख में प्रवेश कर गया वहां उसने देखे अगानित ब्रह्मान अनेकों सुष्टिया देवी देवता ब्रह्मा विश्णु महेश राम के अनेकों अवतार परंतु हर अवतार में राम जी गारू एक ही जैसा देखा और राम जी हसे तो काग भुशुंडी पुने बाहार आ गया हुआ गरूण ब्रह्मित श्री राम को देखा जब नागों के बंदन में करता विचार क्यांतर है मानव में और नारायन में निगमागम है असमर्थ राम जी की महिमा के वर्णन में फिर राम की माया जान सके कहां शक्ति विष्ण के वाहन में गर्ण उड़े तो पंखों से निकले वेदों की भानी हन्य धन्य है काक भुशुंडी महाग्यानी महाध्यानी राम भक्त पक्षी की गाथा शिब से सुनो शिवानी अभेरे दूर किये भ्रम के कागने की मिरहरे भ्रम के कहचर्क गर्ण से रगवर मर्यादा पुर्षोतम के भुशुंडी ने उपकार किया जर्ण पर यह उपकार किया पीराम कथा का हर पसंद समझा कर खोल दिया सेवक के आगे स्वामी का घटना क्रम खोल दिया हे पार्वति काग भुशुंडी का निवास स्थान भी बड़ा रमणी है सुमेरु के उत्तर में नील परवत परवत पर चार स्वर्णिम शिखर शिखरों पर चार व्रिक्ष पीपल के तले ध्यान पाकर के तले जब यग्य आमुर की छाया में मानसिक पूजा तथा विशाल वर्गत के तले अनंत राम कथा पाक भुशुंडी आज भी कहता रहता सुनो उमाधर हंस्तन मैंने भी एक बार पाक भुशुंडी से सुनी रामायन सुकसार भुशुंडी वह का गाक्षी है महत्मा वह का गाक्षी है यो निर्गुण प्रभु की सगुण रूप का सच्चा साक्षी है यह अलिक निरन्यन के सरूप का दर्शक साक्षी है नाम प्रभु का भजना चाहे राम निस जिन भजना चाहे जिस तन में पाया गान काग उसे नहीं तजना चाहे जिस तन में समा ए राम काग उसे नहीं तजना चाहे काग भुशुन जी के कथा सुनकर आपने यह अनभव किया होगा कि श्री राम प्रानी मात्र पर खिर्पा करने वाले हैं उनके लिए प्रत्यक जीवात्मा एक है यह कथा विश्वेशर शिवजी ने विश्वरूपा पारवती जी को सुनाई सुनकर परम अहलादित होई महमाई शिवजी के कृपापात्र राम मै काग भुशुन जी को उनके सौभागे पर मेरी ओर से और आप सब की ओर से कोट इशह बदाए सुनत गरुण के वेन कन चाई पुल का बली आश्रू से डब डब नैन हरशित काग भुशुन जी धन धन काग भुशुन जी की तुम तो रामो दर में डोल के आए अगणीत जीवों ब्रहमांडों लोकों के अनुभव संग में लाए गेरे थे भ्रहम के जो अंधेरे दूर अंधेरे वो सारे हटाए खाग भुशुन जी के शीमुख से सुन राम कथा फूला न समाए सोचे गरुण हो जाऊं धन्य जो हर पद की सेवा मिल जाए खाग भुशुन दीवी नीत भाव से पक्षी राज से बोल रहे हैं आप हैं सब विधी पूज हमारे जाती में श्रेणी में पद में बड़े हैं आपको मोहन भ्रह्म नहीं शंका आपको मोहन भ्रह्म नहीं शंका ज्यान ही ज्यान से आप भरे हैं आपके माध्यम से रघुनात ये शस्पी काग को करने चले हैं राम समान उदाग रिदय दानी वरदानी नहोर हुए हैं दोनों पक्षी जानते राम कठा कासार तदपी परस परमानते पुनह पुनह आवार हे खगपत जो आपने किया निज्मों बखा गाले रखते मोह में सब को यू भगवार गहमा शिवना रदसन का दिख मोह से कोई बच नहीं पाया माया कोना उन्होंने छुआ तो उनको मोहित कर गई माया कागभु शुन्डि गर दोनों कागभु शुन्डि कर दोनों पर ऐसी पड़ी माया की छाया राम खता में रम के उन्होंने जग का हर एक पदार्थ भूलाया आत्मु पदेश करे मुनी शेष्ट जो तक चप उन्होंने भी ये बताया किस किस को नहीं मोहने अंध किया जगमाई काम विवश ना चान हो ऐसा जन को ना है त्रिबवन में को ना है मोह से मोहित हो काम से पीडित हो कितने सुजानों ने विवेक खो डाला है ऐसा कोई देखने में कहीं पे भी आया नहीं त्रिश्णा के वश हुआ जो नामत वाला है बुद्धी को तूरंत हरे चेतना को भैके परे रिदय को भस्म करे क्रोध वो जवाला है काम क्रोध तृष्णा मोह इन व्यू हुमे मन माया ने डाला माया पति ने निकाला है है कोने साग्यानी तपसी बलवीर गुणों का धाम यहां जो लोब संबरण करके जीवन जीता हो ने इश्काम यहां ये लोब कराता पाप मृच्च को पाप गेर कर लाता है जो लोब की धार में बह जाए वो दोनों कूल गवाता है है कोन चंचला लक्ष्मी के मद में जो तेड़ा हुआ नहीं जिसने प्रभुता पाई उसने प्रभु का भी कहना सुना नहीं है कोन जो घायल हुआ नहीं मृगन नीस्त्री के बाणों से आश्चर यक छल की प्रतिमा को सब चाहें बढ़कर प्राणों से ओ रजगुण तम गुण ये गुण ऐसे पाकर हो नर पागल जैसे कोई युक्ति ना आये काम वही बचे जिन्हे राखे राम हो कौन अचूता मान और मद से पद डगमग करें भारी पद से कोई युक्ति ना आये काम वही बचे जिन्हे राखे राम हो युवन ज्वर जब तन को तपाए कौन है जो आपाना गवाए कोई युक्ति ना आये काम वही बचे जिन्हे राखे राम हो यश्की रति की नाशिनी ममता हो ना प्रभावित किसमे ख्रमता हो युक्ति ना आये काम वही बचे जिन्हे राखे राम हो इर्शा सारे सुगुण जलाए करे कलंकित ना मुड भावित कोई युक्ति ना आये काम वही बचे जिन्हे राखे राम हो शोक रूप मारुत जब आये द्रड व्रिख्षों की जड़े ही लाए कोई युक्ति ना आये काम वही बचे जिन्हे राखे राम हो चिंता ना गिन किसे न खाए माया पंत किसे न भुलाए कोई युक्ति ना आये काम वही बचे जिन्हे राखे राम हो तन लकडी और कीट मनोरत जिसे न लागा कौन वो समरत कोई युक्ति ना आये काम वही बचे जिन्हे राखे राम पुत्र प्रतिष्ठा संपदा ये इच्छोएं तीन कौन है जिसकी बुद्ध को करती नहीं मलीन मोहक माया नाम का यह संक्रामक रोग एक दूसरे से इसे धारण करते लोग अतिविशाल वलवान माया का परिवार है किस में इतना ग्यान जो विस्तित वर्णन करें जीव और ब्रहम के माध्य में माया का है स्थान ब्रहम शिव भयभीत हूं इसको बैरिन जान दूर रखे भगवान सारा संसार माया का परिवार कहां तक विस्तार कोई जान न पाया है काम क्रोध लोब से न पती माया दल के हैं इनका आतंक तीनों लोकों में छाया है दंब कपट पा खंड महा योध्धा हैं किसी से न हारे जग इनोंने हराया है स्वामी सभी की माया दासि श्री राम जी की उसे नहीं व्यापी जिसने राम जी को ध्याया है यत्य पिमाया कुछ नहीं है एक शाया मात्र तद पिभेद यह जानते राम क्रिपा के पात्र ओ शिव के संग रह गौरी बन के लक्षमी बन संग नारायन के माया पत्य के जो है दासि माया का नहीं उनमे वासि ओ जिसने सब को नाच नचाया नाच रामिंगित पे वो माया माया पत्य के जो है दासि माया का नहीं उनमे वासि तीनों लोकों में राम कथा अपनी अपनी बोली में सदा कहता सुनता हर प्रानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है राम को शीव जी परम प्रिया शीव के प्रान है राम एक रूप दो नाम को गिर्जा करे प्रणा ये है प्रसंग पियुश पानकर पार्वती जी ने शीव जी का बार बार आभार प्रकट गिया कथा जो रचि मानस मेरा की नात कृपा कर मोसन भाकी राम कथा सुन मंगल कारी रोम रोम शीव का आभारी शीव के शीमुक से रामायन अत्वुत भाव पून पारायन राम कथा सुन मर्म ये बूझा राम सियासम चरत न दूझा शवन ठके नहीं मन भरे सुन कर प्राण जुडाएं शीव तुम कहते ही रहो हम सुनते ही जाएं उमा को प्रसंदेख शीव जी परम प्रसंद हुए और बोले मंगल मैं सुख कर गुण धर की हमें उत्तर वासी रगवर की अब उत्तर कथा सुनानी है ये रामायन शी राम की अमर कहानी है ये रामायन शी राम की अमर कहानी है उत्तर रामायन ने परिस्थितियां राम जी को धर्म संकट तथा सीता जी को अपवादों में डालती गई राज्या भिशेक का आनंद सार्व भोमिक था जिसका उपभोग सुर नर्मोनी सबने किया आज सिया राम जी ऐसे व्यक्तिगत आनंद में लीन हैं जिसे दामपत्य जीवन का शुभ परिणाम जानते हैं इश्वर का वर्दान मानते हैं शोत अगन आए आपको आयो ज़दे चलते हैं और सिया राम जी के आनंद से अवगत कराते हैं सिया राम जी आनंद पूर्वक्त समय बिताने लगें स्वपन संजोकर भीत में खोकर पागत से अनजाने होकर संग संग रह विगत दिनों की जथा बुलाने लगें अशोक वनिका सौरभ जरी विविध विटप बहु पूश्वो भरी प्रियतम के संग प्रियकारिणी दोल रही बन के सहचरी वर्षों में कुछ मदुक्षन पाए जिन में क्राण में कटर तब आए हाथ में आते ही ये मदुक्षन हाथ से जाने लगें वर्षा गई शरद दित गई लभ निर्मल हुआ फित भी नए सियका मुख पड़ राम नहीं जाना गर्ववती हुई मंगल मैं कब विवाह हुआ कब मधुरज नी भगवत भगवती साजन सजनी देल युकतिक शिप सुक कर सुक्टे अश्रुब हमें लगें इस दुरलब्दम कुपलब्धी पर भगवान भगवती से कूछ रहे हैं किस अवसर पर आंत रिके क्या इच्छा सिय बोल हर इच्छा हर मोल पर ले जाएगी मोल क्या इच्छा सिय बोल मुनि जन का सत्संग हो और हो विपिन विहार ताकि मिले संचान को संस्कृति और संसार प्रभु ने कहा हमें तुम्हारी मांग सहर स्वीकार तुम्हारा वन विहार हो मुनि दर्शन हो भावी संतति को आरियोचित संस्कार मिले सिद्धों को आशिरवाद प्राप्त हो इससे उत्तम और क्या हो सकता है राज महल का हरश अब नगरी में हुआ व्याप्त समाचार जिसने सुना किया परमानंद प्राप्त किया परमानंद प्राप्त माले महल में बढाई किया बनने चली माई समाचार सुद्धाई किया बनने चली माई कोशल्य सुमित्रा के तई माई पूली नगराई सीता पर करके लिछार बनी मुख्ता कोश रुटाई मुख्डों पर लाली छाई माजे महल में बनाई किया बनने चली माई समाचार सुद्धाई किया बनने चली माई अगराम के राज कुवर से रगुवंश का नाम चलीगा माटी के दीप जली बरसों अब तुल का दीप जलीगा ये बाज कही शहला आई माजे महल में बनाई सिया बनने चली माई समाचार सुद्धाई दिया बनने चली माई अंकर में लिये उमंगे महराजा राब के जारे कर भर्ष को आशिश देले सुर्णर मुनियाज पधाए सुख की सरिता रहाई आई में महल में बनाई दिया बनने चली माई समाचार सुख दाई दिया बनने चली माई सीता मात कीजे शीराम चन्द कीजे बोलो आज के आनंद कीजे नगरी आनंद में ड्यूग गई और शीराम संभावित संतति के आगमन की सोच कर आनंद से अभी घूत हैं गुरु वशिष्ट एक सुखत संभाद लेकर पस्थित हुए कि आर्यावर्द के स्वनाम धन्य मुनिगण अयोध्या पधार रहे हैं रखु कुल वर्धिनी सीता को आशिद बाद ले हैं मुनिगण का शुखागमन हुआ आध्याद्र की अविलल धारा बहने लगी किसी को समय के व्यतीत होने का भान ही नहीं रहा राम जी को भद्र नामक दूद के आने पर राज काज की सुधी आई पूछा सरवत्र कुशल तो है दूद ने कहा महराज एक स्थ्री आपके दौार पर न्याय की भीक मांगने आई थी न्याय नपाकर निराशुकर लोट गई राम जी ने कहा न्याय में विलंब होना न्याय नमिलने के समान है और यह अपराद राजा के लिए कदाबिक शमय नहीं अब से ऐसे नहीं होगा राम जी ने संतों की सुधसंग का लाव लिया उन्हें समुचित संवान देकर विदा किया तद पश्चात लेकर हर्ष अपार विदय में राम सखाओं मज्ज पढ़ारे ये वो सभा है निच्च के जिसमें बहते हास्य विनोज के धारे बोले राम के तुम सब मित्र हो बोले राम के तुम सब मित्र अशी मित्र है अधिकार तुमारे निसन कोच कहो हमसे क्या कहते लोग विशय में हमारे जानने की जिक्या सा है क्या कहते लोग विशय में हमारे मित्र गण बोले घर घर करते लोग प्रशन सा रगवर आपके रण को शलकी आपने उस धश ग्रीव को मारा थाह नहीं ती जिसके बलती गर्व से कहते सुनते कथाएं गर्व से कहते सुनते कथाएं सब राजन के चरित्र वी मलकी हा देवी सीता को लेकर बातें अवश्य करें कुछ हलकी महरानी सीता के विशय में बातें अवश्य करें कुछ हलकी प्रजार क्या क्या कहें मित्र कहो कुछ स्परश्ट किन बातों से हो रही कित्स्या की नश्टे मित्रों ने प्रजा का मतामत रखा फिर राम जी का मन रखने के लिए कहने लगे नहीं विश्वास योग्यवे बातें जिन से अगनी की हूं बरसातें अगनी कहीं सरवत्र न फैले हो न वंच के आचल मेले किसी वस्त किसी नाम के कारण यदि विरोध कर जन साधारण तक्षन उसका त्याग करेंगे धर्म ज्याय से नहीं फिरेंगे महराज महरानी की विशे में सपश्ट तो नहीं परंदु जन साधारण दवे सोर में अवश्य कह रहा है सीता को गोजी में उठाके ले गया रावन रत पे बिठाके क्या अशोक बाट का में रखकर छोड़ा होगा लाभ का अबसर लोग आपसे कहने में डरते क्यूं नहीं घ्रिणा सियासे करके वैदेही का उदाहरन देगी हस्त्री उनके पथ पे चलेगी जनगन का मनत आव्य सुन हत प्रभ रह गए राम सभा भंग करके चले करने को विश्राम विश्राम कहा नित्रा कैसी जब मानस में हो पुथल पुथल आगामी कल की सोच सोच राजा चिंतित और राम विकल सीता ने गुप्त चरों से राघव की जिन्ता को जान लिया कुछ निश्यकर रघुवर के कक्ष में सहसा स्वयम प्रवेश किया वे राम जी से पूछने लगी संपूर स्विष्टी को संभालने वाले प्रभू आज विचलित क्यों है प्रभू बोले सीते यह राजमकुट मेरे शीष का भार बनता जा रहा है और राज सिंगासन मुझे पूरवजों का प्रण स्मरण करा रहा है मैं इतना बड़ा दायत वहन करने में क्लांती का अनुभव करने लगा हूँ वेदे ही बोली नाथ आप शत्योजन सागर पार करने में क्लांत नहीं हुए विकट भटों से संग्राम करने में क्लांत नहीं हुए चराचर के प्रतिपालन में क्लांत नहीं हुए तो छोटे से अवद पर शासन करने में क्लांती कैसी शुभे सागर पार कराने में तुम्हारे पुनर दर्शन की उतकंठा थी संग्राम लड़ने में फवन्पत्र हनुमान तथा असन्क्य वानर वीर योद्धाओं का सही योग था यहां तो एका की राजा है और उसका राज धर्म नहीं देव आपके मानसिक तनाव एवं शारिजिक प्लांति का एक मात्र कारण है सीता राजव आपने मजे दिया हुआ हर वचन निभाया है पून की है मेरी हर इच्छा स्मरण कीजे अपने पूरवजों के समक्ष किया हुआ प्रण कि राजधर्म ने शिथिर्ता लाने वाली प्रियसे प्रियवस्तु का मोह नहीं करेंगे अब समय है आपके राजधर्म पालन तथा मेरे नारी धर्म स्थापन का उचित है अपने अपने हेतों की पूर्ती हेतों हम प्रिथक हो जाएं लोकिक द्रिष्टी में आप मेरा परित्याग कर दीजे सीता के निर्णे ने राजा को बल दिया तथा राम को निर्भल कर दिया जो राम सिया के मध्य हुई वह संध कोई ना जान सका दोनों की निशित लीला का अध्याय नया आरंभ हुआ दुविधा की स्थिती में पड़े राम जी ने अनुजों को बुलवाया जनगन में व्याप्त सिया के प्रति जो संशय है वह समझाया लक्षमन के पौंके नीचे से धरती खिसक गई जैसे ये सोच किस तब्ध भरत के प्रजाने ऐसा सोच लिया कैसे मतिमंद प्रजाने जो सोचाओ राम ने कैसे मान लिया शत्रुघन व्यतित क्या धाता श्री ने सियकों दोशी जान लिया बोले अनुज के भगवती सती है सीता मात जनमत हो या राजमत हम सहमत नहीं ना प्रजा व्यर्थ करे बात राई का परवत तिल का ताड़ बनाने पर भी प्रजा की बाती राजा को सुननी ही पड़ती है हम किस किस का मुख बंद करेंगे किस किस को समझाएंगे प्रस्तुत यदि किये प्रमान तो फिर अपवाद और बढ़ जाएंगे राजा का धर्म ये कहता है नहीं कभी प्रजा को रुष्ट करें देकर बलिदान त्याग करके सब भादि उसे संतुष्ट करें है मेरी शपत तुम्हे मेरा निरने अमान्य मत कर देना निर्मम ही सही मेरी आग्या पर ये आग्या शिरधर लेना लक्षमन कल प्रात है काल सिया को रत में बिठा कर ले जाना जहार शिमनियों के आश्रम हो वही कही छोड़ उनको आना यह निर्णे श्रीराम का ग्रेहन करें नहीं बोध शपत बध सुमित्र पर कैसे करें विरोध सुमित्र अनिच्छा से प्रात है जथ सिया के लिए ले तो आए कापसी को बैठा कर परंतु रत एक पग नहीं आगा जाए लधना तु जो लिख लिखे वो कोई पढ़ नहीं पाए तु जब जैसे चाहे वैसे तु जब जैसे चाहे वैसे सब को खेल खिलाए विधना तु जो लेक लिखे वो कोई पढ़ नहीं पाए कभी दंडक वन कभी अशोक वन वन में ही जी कहसियां का जीवन दोवन गमन में एक ही अंतर तब थी स्वेच्छा अब निश्कासन राज कुमारी राज वधू को जनक दुलारी राम प्रिया को फिर तू बन ले जाए विधना तु जो लेख लिखे वो कोई पढ़ नहीं पाए तुने चुनकर जो दुख चांटे सबके सब सिता को बाटे पुष्पों में पलने वाली को तुने रे दिये काटे ही काटे बन शूलों से अधिक विशेले तू जो शूल चुभाए विधना तु जो लेख लिखे वो कोई पढ़ नहीं पाए राम की छविले मानस पट पर तत्वी हीन सिया गंदा तट पर सोचे जथित लखन की विजय अप कैसे पाए धर्म संकट पर राम ने सिय को त्याग दिया है पती ने सची को त्याग दिया है कहते हुए सक चाए विधना तु जो लेख लिखे वो कोई पढ़ नहीं पाए सुख की इती पर दुख के अत पर तू ही मोहर लगाए विधना तु जो लेख लिखे वो कोई पढ़ नहीं पाए तेरा लिखा समझ नहीं आए कभी कोई पढ़ नहीं पाए रामा अग्या पालन करने के लिए लक्षमन सीता जी को यहां ले तो आये हैं परन्तु अब यह समझने में समर्थ हैं कि उन्हें एकाती वन में कैसे छोड़ कर जाए सीता जी यह सोचकर प्रसंद हैं कि राम जी ने उनकी मनों कामना पूर्ण करने के लिए उन्हें वन में भीजा है पर राम जी का मत है कि जन्मत के विरोध के कारण सीता का त्याक करना ही न्याय संगत है फिर गुरु वशिष्ट का भी तो निर्देश यही है कि जिसके प्रति आसकती हो और जो राजधर्म पालन करने में बाधक बने उसका परित्या कर देना ही उचित है लक्षमन जी सोच रहे हैं कि विधना ने उन्हें कैसी विशम परिस्थिती में डाल दिया है क्या उन्हें माता से पुत्र का नाता ऐसे ही निभान होगा उन्हें बिना कोई कारण बताए एवध्या लोग जाना होगा लक्षमन जी की इस समय है कि इंक करतव या विमूढ अवस्था वे समझ नहीं पा रहे हैं कि कैसी है राम जी की ये न्याए विवस्था गंगा का जल शीदल है पर मन में लखन के जल रही द्वाला ज्वाला के उस ताप में अपने आपको अब जाए न संभाला सीता से रोते हुए कहें लक्षमन सीता से रोते हुए कहें लक्षमन मैंने जपी जिनकी गुण माला काम उन्ही श्री राम ने सोपा लोख में निंदा पाने वाला राम ने ऐसा कौन सा काम दिया तुम्हें बोडो सुमिता के लाला लक्षमन जी ने अपना अंतरभाव निवेजन करते हुए कहा पावन ता की जीवित प्रतिमा सीय जैसी नहीं तीनों भुवन में वह देवी जिसके लिए शद्धा भगतिया पार है मेरे मन में आज्या हुई उसे छोड़के आँ एका की इस निर्जनवन में ऐसा करने से पहले मुझे मृत्युवरन कर ले इसी ख्षण में विधिका लिखा यही हरी इच्छा यही लक्षमन नीर ना लाओ नयन में हरी इच्छा ऐसी ही क्यूं है मैं कुछ समझ न पाता राम के राज धर्म पालन पर शोब से मन भर आता रिशिमनियों के दिव्यत पोवन है जहां जनक सुजाता छोड़ चला मैं वहां तुम्हें करना विशाद मत माता सीता हो के लखन के भरत हो सब प्रभुपद अनुगामी वही किया है वही करेंगे जिससे तुष्ट हो स्वामी हाथ जोड़ इतनी सीविनिती करना रगुनन दन से सिया तजी तो सिया की चिनता भी तज दे अब मन से छे सौमी प्रनात से करना इतना और निवेदन भूल व्यक्ति गत रोश पुत्रवत करे प्रजा का पालन विदित राम को है के राम मय मेरा तनवन जीवन बहप यश मैं दूर करोंगी हूँ आज मेरे कारण कहना के प्रभो करे राज धर्मयों पालन जिससे हो राज अकंड अचल सिन्हासल कर देती मैं प्रान विसरजित गर्भ वती को पर यह वरजित राम कि थाती गर्भ में मेरे चहुंदिश से दाईत ये गेरे श्री राघव को सौप कर राघव की संसार करोंगी मैं इस लोक से मंगल मय प्रस्थान मेरे आसों का ये बहना मेरी सासों से मत कहना निशकासन का दुख नहीं किन्चित दुख है सेवा से हुई मन्चित गुरुजन से कहना मेरा बारं बार प्रना परजन पुर्जन संगले पुशल रहे श्री राम लक्षमन सीतामा की परिक्रमा करके कर चरन स्पर्ष चले चरन धूली सिरधर के सोच रही सिया पति परित्यक्ता जाए कहां ले गर्भावस्था कोन उसे संग्रक्षन देगा श्रेह का आश्रय कहां मिलेगा सीता के नयन गंगा यमना लक्षमन के नयन सावन भादों साप्षी गंगा का पानी है ये रामायन श्री राम की अमर कहानी है ये रामायन श्री राम की अमर कहानी है लक्षमन से उनका अंतरमन पूछ रहा है कि तू कौन सा अफकीर्दी कमाने का कारे कर चला है क्या सीता को अकिली छोड़कर जाने में तेरा मन विशाथ से नहीं जला है अब ये तो राम ही जाने कि क्या करने में किसका क्या भला है विधी और विधना का लखन सेहन सका शड़ यंत्र रत पर यू बैचा के जियों आहत खग पर तंत्र ओ आवध की शोभा छोड के वन्यें लोटा लखन शोभलिये मन में ओ कुछ मुनि पुत्र अरण्य विहारी वहां आये जहां जनक दुलारी सीता जी को देख विश्मित हुए ओ विश्मित हो तच्छन वहां आये गुरु बैठे जहां ध्यान लगाए ओ वालमी किके करपद बंदन करने लगे सिया का वर्णन ध्यान मगन गुरुदेव को ध्यान से जगा कर मुनि कुमार कहने लगे सर्ता निकट शविमान है जीवन्त प्रतिमा रूप की छिटकी है वन में चान ने उस दिव्य रूप अनूप की माता के धर्शन मात्र से मन में स्वयम शद्धा जगे वह भूमे पर आकाश से फुतरी कोई दे भी लगे वह भूमे पर आकाश से फुतरी कोई दे भी लगे है स्वयम से धाकिन तो लगती है कोई असहाएसी दुख हारणी है पर दिखे दुख से भरे अध्याएसी लालेत्य से परिपून का किस बात हम बरणन करें जो तिर्मई का आप चल कर स्वयम अब लोकन करें रिशित्रिकाल दर्शी चले मुन पूत्रों के साथ वहां आए राजे जहां वहलक्ष्वी साक्षात देव्य प्रभा साक्षात जान रिदे की तीर को देखनन में नीर धीर बनाने को उसे बोले सुनी सुधीर वालवी की गंभीर ऐसे वचन चिन में सिया की प्रशंसा भी थी और अपना आश्वसन भी तुम जनक नंदिनी रामरंजनी सती साधवी सीता हो निश्काप निरंजनी निश्कलंक तुम निस्संदेह पुनीता हो जान की मुझे तुम जनक जान निज्पिता मान विश्वस करो ऐ निकट तपोवन वहा निरापद निर्भय निध्य निवास करो जो आग्या कहकर नारायन की स्वामिनी चली हात जोड रिशिवर की हो अन्गामिनी वालमी की सीता को लेकर पहुँचे मुनिपत्निया जहां पर सीता का दाये त्थमाया कहा के रखना स्निह की छाया रिशी शेष्ट किया क्या शिरोधार्य करके तपो मूर्ती रखने लगी वैदेही का ध्यान देख रेख करने लगी सीय की मात्र समान वालमी की के रूप में जनक रंदिली को जैसे पुनेह जनक जी मिल गए गुरुदेव के आश्रम मी माता जान की रहने लगी वासल यधारा देव के व्यवहार से बहने लगी रगवन्ष के दीपक निरंतर गर्भ में पलते रहे पतिदर्शनों के हेतु व्रत उपवास भी चलते रहे भारी मन और शितिल तनलिये शियवन में रख लखन राम के राज महल में आए अस्त व्यस्त शिराम के लोचन सजल सिक्त से पाए राम से कुछ पूछा नहीं जाए लखन से कहा न जाए चलन पकड़कर अगरज के यूँ अनुझ उन्हें समझाए यद्यपी अनुझ का अगरज को समझाना सज़ता नहीं तथा पी परिस्थिती ऐसा करने पर विवश्च कर देती है विदित जगत पतियाँ आपको जग का सार असार प्रूर काल की चाल से बड़े बड़े गए हार महराज आप सर्वग्य हैं भली भाती जानते हैं जग स्विष्टाने स्विष्टी के समय ही प्रलय काल लिख डाला है हर दिवस ने अपने अंतर में एक सघन रात्र को पाला है जन्मोर मरन उत्थान पतन ये प्रकृति के नियम अटल सारे दुर्योग अवांशित जुटते हैं सैयोग लुटें प्यारे प्यारे प्रभु आपके जैसे सिंग पूरुष किसी स्थिती में नहीं व्याकुल होतें कुछ पाकर मोह नहीं करतें कुछ खोकर धैज नहीं खोतें सुनकर लक्षमन के बचन राम को थोड़ा सा संतोश हुआ राजा की विवश्टा पर सोचा और निठूर दैव पर रोश हुआ वैदेही के वनगमन के पश्चात राम जी ने अपने अंतहपुर को भी वन का रूप दे दिया है दोनों यंत्रचारित की भाती अपनी भूमिकाएं निभाने में संलगन है सीता जी भावी संत्यतिकों संभालने में तथा राम जी शासंद की वागडोर संभालने में तलीन है यद्य भी ये घटना क्रम स्वयम के बनाए हुए है तद भी इन चरित्रों में दोनों भली भाति समाए हुए है पिथक रहकर भी मानसिक संतुलन बनाए हुए है सीता पति राजा राम इधर ग्रिह में रहते ग्रिह क्यागी से तन से तो पालते राज धर्म मन से परंत वैरागी से जनगन में द्रिण सैयत रहते एकांत में होते नैन सजल सीता की चित से भी पल भर ओजल न हुए वे नैन कमल सीय सोचे प्रिय को शांती न दी केवल अपवाद ही सुनवाए अरधान शुन दुख का बाट सकी अब क्या अरधान गिनी कहलाए दायत तो ग्यान करतव्य बोधरे दोनों जागा करते हैं सियवन में राजभवन में राम जनहित ही सोचा करते हैं एक आश्रम एक महल में वैदे ही रघुराज निज संकल्पों में बंधे करते निज निज काज महाराणी महाराजा के लिए जगदीश जगनमाता के लिए विधना की गति अनजानी है सीता के विछोह से आकरान राम जी का हदै बुला सुनो लखन हुए चार दिवस मुख राज काज से मोडे बरखा हूं लेकद विशाद चादर वियोग की ओडे जोड सभा सद मंत्री पुरोहित फिर दरबार सजाओ या यही तो कार्यार थी आए हो तो शिग्र बुलाओ राम जी को समरन हुआया राजा अन्रिग और ब्राह्मनों का प्रसम्द वे श्टाप से भैवी थो कहने लगे और अधिक दिन मैं योही बैठा यदि चुप चाप मुझे मिध पीडित को न दे कोई न्रिग जैसा श्राप राम जी ने लक्षवन्ट से राजा अन्रिग को मिले श्राप की कथा कहना आरम किया एक दिन राजा अन्रिग के द्वारे निजविवाद ले विप्र पदारे उनकी आर ध्यान नहीं दे के बैठा रहा मंत्र ना लेके राजा का साक्षात न पाके ब्राहमन उठे क्रोध में आके अभि मंत्रित कर छिड का पानी बोले श्राप योप्त कटवानी गाए याचकों से छुपने वाले सदा जगत से छुपा रहेगा तुबन के गिरगित धराख नीचे युही युगों तक पड़ा रहेगा निजला भानी पर ध्यान न दे राजा न्यायो चित कार्य करे शास्तों ने ये नीत बखानी है ये रामायन श्री राम की अमर कहानी है देखें इस पार कौन राम जी के समक्ष पस्चित हुआ है भिग के सुत श्री चवन रिशी शत्मनियों के साथ राम की द्वारे पर खड़े मांग रहे साक्षाक तीनों लोकों के ज्यायार्थियों के लिए राम का दरबार सरवदा खुला है नारायन के घर ना का प्रावधा नहीं कहा सु मंत्र ने राम से आकर सुनिये संत परायन रघुवर्ड करने को एक चत्य निवेदन रिशिगन चाहें आपके दर्शन प्रभु बोले नविलंब लगाओ सादर उने यहां ले आओ महराज ने सिंगासन से उठकर रिशियों का वहवादन किया रिशिगन को प्रभु ने दिया संतोचित सन्मान निज निज आसन बैठ सब करें राम गुंगान ओ जयति राघव मंगल करनम जयति हरि भक्तारति हरनम हर दूशन त्रिशिरारिकु मर्दन वीस घुजा दस शीष का परदन ओ जय पुरुशोत्तम जय करुणानव बिविद स्वरूपी प्रत युग संभव बचन परायन जय श्री राम प्राहिमां प्राहिमां स्तुति के पश्चात रिशियों ने अपना संकट निविदें किया फेरात लवणां सुर के कारण धर्म धर्ती द्वस्त हैं सुर्मनुज मुनि उस जैठ्य के आतंक से अतित्रस्त हैं मधुपुर में रह दीनों पुरों पद आप दाडाता है वो यज्यादिकर विद्वंस नित्मुनि विंद को खाता है वो पाप ही सर्ब समर्थ हैं आपका है आधार जग संघारक का करें नात शीक्र संघार रिशीगन को धैर्य बनाते हुए राम बोले आपकी आग्यार अपना दाइत्म करूंगा पालन आप रहे आश्वस्त किसी से भय नहीं करें अकारन लबना सुर के प्राण हरेगा मेरा अनुजरि पुसूदन बचन बढ़ है दैट दमन को चारो दशरत नंदन रामानुज शत्रगन के अपना नाम सार्थक करने का समय आ गया है दुर्निवार बहे दैट है अहनकार का रूग्न वधकर शत्रवध का यश्पाओ शत्रूग्न निज कर से शीराम ने अनुज किया अभिशेक्त बढ़ा बंग का आत्म बल कलश हुए जल रिक्त बान अमोग अनुज को दे प्रभु ने यूं वचन उचारे इसी बान से महा विष्णु ने मधु कटव संधारे लवना सुर के शिर छेदन को जो शर तुमें थमाया रावनवध को भी मैं वहशर नहीं उपयोग मिलाया रिशिगर ने एक विशेश रहसे का धाटन किया लवनवश धरमद को शिव से शूल मिला वरदानी शूल के रहते कर नहीं सकता कोई उस वनश की हानी शूल सुफूजित हो गानव के अंतहपुर में रहता शूल पे भूला फिलता खल जो चाहे जिससे कहता राम जी ने शत्रभुन को भेजने के पूर ऐसी रननीती बनाई पहले भेजो सैन्य को फिर तुम करो प्रयान जाओ वक्स विजयी भवर शंभु करें कल्यान रिप सूदन चला सैन्य के एक माह पश्चात ताके आगमन शत्रु का होना शत्रु को ग्यात निकल अवध से मार्ग में कर दो निशी विश्राम आप पहुचा शत्रु ग्न शी वालुमी की कैधां रिशी को किया प्राम कर जोड महर रिशी से रिप सूदन यूँ विनय भरी वानी में कहें रिशी वर पवित्र इस आश्रम में एक निशी प्रवास की अनमति दें रिशी बोले मेरा आशम तो एक श्वाक वंशियों का घर है हे दश्रत मेरे परम मित्र अभिमान मुझे रग कुल पर है जब तक जी चाहे यहां रहो स्विकार करो मधु अभिवादन रामानुज आसन ग्रेहन करो लोपाध्य अर्ग्य दश्रत नंगन संभव है तुम्हारे शुभाग मन से कोई शुब संबाद मिले हम सब जिसका पठ देख रहे वह कमल कदाचित आज खिले मुनि कुमार रिश के निकट आये ले उल्हास बोले चलिये शीग्र अब वन देवी के पास कुई भर्वति आस विधना भी कभी कभी रहस्य पून संजोग मिला देती है नातों को गुप्त रखती है और नातेदारों को बुला लेती है शक्त्रुग्ल एक अनभिक्य अतिथी की भाति अनाया से बालकों के जन्मोस सब में सम्मिलित होने चले आये हैं चाया हर्ष अपार अर चाया हर्ष अपार वन में हो रह मंगला चार वन देवी के दो सुकुमार आज पधार गए वन देवी के दो सुकुमार आज पधार गए जन्में बालक प्यारे ओ बालक प्यारे प्यारे मुख पर रविशश के उज्यारे इनके मुखडे देखन हारे मन हार गए इनके मुखड़े देख नहारे मनहारे बंधु यूगल के फूलों जैसे तन है लगता है जैसे राज कोश के रतन है रिशी वाल मीकिने जातक संस्कार किये छोटे छोटे प्यारे प्यारे कुश लब नाम दिये प्रभु से सब यही मागे इनके भाग्य दिनों दिन जागे इनको अला बला नहीं लागे मंतर मार ले दिशिवर जल अभी मंतित करके मंतर मार ले नमन है राम जी व्यापक द्रिश्टी वाले को घर बैठे देखे कुल दीपों के उजाले को मेहल में नगरी में आनंग चाए रहे उर्वासियान जाने मंगल गाए रहे सुर्णर्मुन हरशावे सुर्णर्मुन हरशावे सुर्गन दिव्य सुमन बरसावे विन पहुचाए चार दिशा में समाचार गए बन देवी के दोस कुमार आज पधार गए शत्रगन रिशिश रे आशीश जमना पार गए ओ जमना पार गए श्री राम की आग्या सिरधर के शत्रगन को राक्षस बढ़ करके वहाँ धर्म घजा पहरानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है शत्रगन शत्रदलन को मधपूर पहुँच गए वीर प्रवर्शत प्रुगन घेर कर खड़ा हुआ मधपूर का द्वार लोट रहा दानव जंगल से करके मुनियों का संगार अट हास कर बोल रहा श्रुशंकर तुम हो बड़े उदार भूके सिंग को अनाया से भेज दिया उतम आहार द्वन्द युद्ध में दोनों करते एक दूजे पर मुष्टि प्रहार मुष्टि प्रहार में हार गया तो मारा भारी विक्ष प्कार एक जूदर के बान न कर दिया एक विक्ष के खंड हजार खिसिया करदान अबने भारी विक्ष दिया मस्तक परमार व्रेक्ष प्रहार से मूर्चित हो गया अवज का छोटा राजकुमार मूर्चित परमृत का ब्रह्म करके और असुर ने किया नवार रामानुज को देखके मूर्चित हुआ ति लोक में हाहाकार दोपल में मूर्चा तूटी तो लिया वीर ने धनश संभार राम ने बान अमोग दिया जो छोड़ दिया वो अब की बार एक ही बान में लवणा सुर को पहुचा दिया मृस चुके द्वार धरमात मा की गिजै हो गई पापात मा की हो गई हार चार दिशा में गूजे राम और रामानुज की जै जैकार निरधारित है अंत तहे अभिमानी का अंत ग्रिश्म गय पर व्रिष्टि हो पत धर विगत वसंत सुर नर्म निनाग सुरक्षित है सब जिस मधुपुर से परिचित है शत्रुघन की अब रजधानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है शत्रुघन ने नगरी को सरवांग सजाया भज अवधुपुरी का मधुपुरी में फेहराया अवध का मोह राम के दर्शन मन खीचे दो दो आ कर्शन जहां जन में हैं जहां पले हैं रिप सुधन पिर वही चरें ओहच आयोध्याधां विगत सुम्रितियों से भरें परमपुनीत प्रणां रामपदां बुझपर करें चोदे है वर्ष विताय लोटे थे प्रभु अवध में मुख रहे अनुज दिखाय बाड़े है वर्ष व्यतीत करें शत्रगुन कहें घर की माया से मोहित हो घर आया हूं जिस कार्य हेत आग्यादी थी वह कार्य पूण कर आया हूं उस दुर निवार दुर जेय तैत्य का दुर लभतम संहार किया प्रभु आप किया शिशनों का पर चड़ रणसागर को पार किया अपने अग्रज राम की अब मानो यह बात लाट जाओ प्रियम धो पुरे यहां विता दिन साथ सुख अधिक समय नहीं तिकते हैं राजाविहीन रजधानी में ऐसे हो जाते हैं विलुक्त जों सांज का सुरज पानी में है आपकी आग्या शिरोधार्य शत्रू ने दीनवानी में कहा गुरुजन के चरण बंधन करके राजा निज राज्य में लोट रहा निध्यनियम से राम का सजता रहा दरबार नाथ ज्याय करते रहे धर्मनी ती अनुसार एक दिवस भरत जी से कहने लगे राम जी मुझको अभिलाशा है राज सुय यग्य की एक श्वाकू अंश का चहुदिशी विस्तार हो आधिपत्य राम का सबको स्वीकार हो हाथ जोड भरत जी करते ये निवेदन आश्याय पर आपके ठिके है नाच पिरुवन हो विनाश भूतल का जिसमें दिष्टी गोचर आपके लिए उचित नहीं वो यग्यर अगुवर दिया अनुज के बचन को अक्रजने सन्मान जगत विनाशक यग्यका कर दिया स्थागित विधान शी राम जी की यह नीति अनुसरन के योग्या है बाल वृद्या तरण की आयू पे दो मत ध्यान तच्छन ग्रहन करो कोई देता यदि सत ग्यान ग्रहन करो सत ग्यान लक्षमन ने राम जी को यग्य की एक और युक्ति सुझाए यद यग्या आपको है अभिष्ट तो यह सुझाब देता लक्षमन है यग्या शिरो मण अश्वमेद करें उसी यग्य का आयो जन कहते हैं जिसको अश्वमेद भगवन उसी महा यग्य द्वारा सुर्पत को मिला ब्रहम हत्या के महा दोश से छुटकारा सुमित्र तुमारा यह सुझाब श्रेयस कर मंगल कारी है संपन यग्य करने में किंतु असमर्थ अमंगल हारी है इस यग्य हें तुकल ल्यान मैं सीता की आवशकता है यह धर्म यग्य संपन धर्म पत्मी बिन नहीं हो सकता है गुर्व शिष्ट बोले के जूं करो यग्य संपूर्थ रखो संग विधान में सियकी सुवरन मूर्थ सियकी सच्चाई नहीं जदपिस्वर के पास सदपि विकल्प नहीं कोई पून करे जो आस गुरु का करो विश्वास गुरु वर का मंगल मै सुझाव अभि लंब राम ने मान किया इस महाय अग्यका कार्यभार लखन और भरत को सुंप दिया बनने लगी रिशियों पुरोहतों के साथ रित्विजों की सुची सुची में सम्मिलित विभूतियां होने लगी उची से यूची यग्यहे तु निशित हुआ देव्यने मिशारण्यां मनुशत रूपा के महां तपसे स्थान वरण्यां धन्यक्ति इर्थ पति धन्यां रामजी अपने स्मृति कोश में अंकित नाम लिखाने लगे सब को आमंत्रन भिजवाने लगे लक्ष्मन द्वारा यज्या मंत्रन निच्र विभीषन को भिजवाया मानर पति सुग्रीव कोण की सैन्य सहित साधर वुलवाया सुर्णर मुन यक्षों गंधर वो नागों तक्नियों था पहुचाया राम ने फिर करने वाले हर राजा का शुभ नाम लिखाया पुर्वासी इश्टों मेत्रों को यग्यकी किथी और स्थान बताया भरत को भेजा आगे आगे लेशत कोटी स्वर्ण मुद्राई करने लगी अनुसरन भरत का शस्त्रों से सजित से नाए आज्या हुई वानिकों को पत में क्रयवे क्रय के हाठ लगाएं जन्मन रंजन जितुनती नट सिन्य सवारी के संग जाएं गायन वाधन नच्च प्रवीन पुर्श और नाई सभा को सजाएं राम जी के अन्ता की यह भी कामना थी रहें यग्य में शीश पर माताओं के हाठ स्वर्न मूर्ति सियकी रहें सब वधूं के साथ राम जी ने यह निर्देश भी दिये बने अतिफियों के लिए सुरुचि पूर्ण आवास खुदा तिशा का हो नहीं कहीं तनिक आवास वह तत परता से करें जो जिसका करता अग्यां या चक जन मांगे बिना पाएं वांचित द्रभ्यां सब को आगे भेज कर दे दे कर आदेश अश्रमेध के हे तु अब स्वयम चले अवधेश जब यग्यस्थल को जाकरनाथ निहारा बोले अद्भुत अपूर्व सुन्दर्मन हारा यज्यवेदि का परम सुहावन मनिमय रित्विजगन के आसन सुरभिकरे आघ्रान द्रमधन वायु सुवासित दिखेन चंदन यज्यस्थल पर विराजमान प्रमुख विवुतियों के नाम सुने हैं गुरु वशेष्ठ संग वामदेव जाबालि सुमुनी का शप हैं और अनेक रिश ज्यान पायों निधि मूर्तिमान जप तप हैं ओ त्रि उद्गा त्रि अद्वार्यों ब्रह्मन यज्य है तुझो वन्चित हैं उनका वरण किया प्रभुने आशीश लिया आकांशित महराजाओं को महिमा मंधित करने वाला है यह अश्वमेद यज्य यही यज्य इतिपूर्व हुआ महराज सगर के द्वारा उनके सुथों की मुक्ति है तुपलाई गई घंगा धारा सुर्नर्मुनिनाग सुर्सिद दल के जल यहां पधारे उचितासन दे सभी राम ने यथा स्थान बैठारे इस महायग्य में किस-किस ने कौन-कौन से परग्रहन किये हैं वो तावे श्वामेत्र बने हैं चवन रिशी उद गाता श्रिंगीरिशी अध्वरियुत ब्रहमन मुनिवशिष्ट वेक्याता डाले खील नवल कन्याएं गाए मंगल गायन करा रहे हैं विधिविधान से सुमुनि पंच सुर्पूजन पंच पूजी देवों के नाम और प्रभाव इस प्रकास हैं गणपति सुर्य विष्ण शिव दुरगाव पंच देव कहलाएं गणपति के सुमिरन से कार्य में बाधा विघन न आएं सुर्य करें पथ आलो कित और विष्ण जगत के त्राता शिव करते कल्याण तो दुरगति नाशनी दुरगा माता पंच देव का पुजन करने वाले अवश्य सफल मरो रत होते हैं मांडवी संग शुत की तिवर मिलाईं कंचन कलशों में रासुक जल भर लाईं लज्जानत जल ढारन लागी प्रभु के चरण पखारन लागी प्रभु ने उनको चरण धुलाई तीन दिशा की दी चक्राई अलोकिक वातावरण में ये केखा शारम हुआ शत कोट कंच मिल वेद मंत्र उचारें स्वाहा स्वाहा कहकर आहुतियां बारें स्वाहा अगनी देव की भार्या यूनिज धर्म मिभाए आर्या जिनका नाम मंत्रों में आये यज्य भाग उन तक पहुचाए कपिदल परिवेशन करें प्रेम सहित आहार और विभीशन रिदय से करें अतिची सत्कार यज्य को दिवस 21 हुए अब छोडेंगे वह अश्व जिसे रगुकुल की की पढ़ानी है ये रामयन शीराम की अमर कहानी है गुर्भय बूले वशिष लागाम अधुमास मनोहर है सुयोग अब जत्ती पात और सिधा योगीनी सुक कर गुर्भ और चंद्र के मंगल युति सकलान पूलता विधा यज्यक अश्व छोड़ने की यह सुतिति सुलगन सुसिधा परम सुदर्शन अश्व लखन प्रभु की सेवा में लाए बोले राम शीग्र गामी को शीग्र सजाया जाए जैसे ही पूजन के दव्य शत्रभन के हाथ में आए साधू साधू के उठे साधू बाग कोने बात बजाए राम निश्व कर कमलों से लक्ष्मन को मुकोठ पहनाया गुरु वश्ष ने शुप्र भाल पर एका अरुण सजाया सुन्दरिया अश्व को लगी बहुविति सिंगार सजाने प्रिष्ट भाल और कंठ प्यांके मंगल चिन सुहाने अभिमंत्रित कर अश्व को रहे साधू जन छोड़ अश्व है यदि बेजोड तो रक्षक भी बेजोड लिखा अश्व के भाल पर रगुवर का संदेश पढ़कर रामा धीनु जिसको सकर नरेश रामानुज रामप्रियम शेश रूप सौमित्र जिनके चिंतन मत्र से होता चित्त पवेत्र सौमित्र चले जय करने सब राजा भू मंदल के वेश्वास भरे नैनों में जलके रे विजैशी जलके पथ तक की रही मैलों में उर मिल की मांग की लाली बनवास मेरा मुसिया की जगते हुए की रखवाली नाता ने स्वार्त ने भाया इच्छुक न हुए किसी खलके सौमित्र चले जय करने सब राजा भू मंदल के लंका मीराम के पीछे प्राणों का दाव लगाया संजीवन इलाए पवन्सुत तो फिर से जीवन पाया शक्ती का दिया प्रत्युत्तर लक्षमन के बानने चलके मेश्वास भरे नैनों में जलके रे विजैश्वी जलके उस शक्ती से भीगा तक था वैदेही का निश्का संग भु आरिदय अविदिन की आना रामा ग्या का उल्लंगन सोने किसी या कोन मन कर फिर घाओ हरे हुए कलके सोमित्र चले जय करने सब राजा भूमंदल के लक्षमन है प्रकरते जोमय और अश्वपरमा करशक दोनों है निडर निर्भीक प्रतापी दुर्गम पंत प्रवर्तक भज छत्र चवर चर मासन संग सेनिक रगवर दल के सोमित्र चले जय करने सब राजा भूमंदल के आश्वप लक्षित गती भरे जोमदमत समीर उसे लियंचन में रखे सैत लक्षमनवीर लेतर कश्में कीर चतुरंगिनी सेना चहंदिशी में जैलाभ कमाती चलती है रामा श्रिक रामा धीनों की संख्या को बढ़ाती चलती है लक्षमन बलात किसी राजा पर बल का प्रयोग नहीं करतें भूपाल स्वयम भीष्टी लेकर श्री चर्णों में सिर्धरतें ग्रामों नगरों का प्रांतों का लक्षमन उठान कराते हैं बावडी कुए तालाब नहर मंदिर निर्मान कराते हैं जो भेट चड़ाते हैं राजा उनको ही लोटा देते हैं उससे दुगनी आ जाती हैं जो अवध को भिजवा देते हैं त्रिभुवन के राजा राम उन्हें क्या काम किसी के वईभव से वे तो बस इतनों चाहते हैं सब लोग रहें मिलकर सबसे ओ राम राज बेस्तार तो जग में धर्म पुने हैं संस्था पित हो वों सब आदर्श चरित्र आचरण जन जन का मर्यादित हो सर्यू तमसा गोमती होकर गंगा तत पर आ गए लक्ष्मन गंगा जैसे पूछे अब किसे त्याग ने आए हो रगु नंदन लक्ष्मन चारो और निहारे हो जाएं कहीं सियके दर्शन राजा के न्याय की जाज ने गिरके दूर किये लक्ष्मी नारायन सिता कहां गंगा न बताए मुख नहीं खोले नीरव कानन श्री राम निरंतर यग्य करें लक्ष्मन भूमंदल पर विचरें दोनों को सिध्य भी पानी है ये रामयन श्री राम की अमर कहानी है ये रामयन श्री राम की अमर कहानी है जै श्री राम दिग विजय हे तो छोड़ा गया अश्व अपना कार्य बड़ी कुशलता से संपन करता जा रहा है राजन्य वर्ग श्री राम पर समर्कित हो अपना अस्चित्व रभु की श्री चर्णों पर धरता जा रहा है विविद राजाओं का द्रव्य रख कुल के कोश को भरता जा रहा है परंतु वास्तविक विजय भिशेश है यह समय है उत्तर रामायन में श्री राम के उत्तर आधिकारियों के प्रवेश का आईए हम कथा को रिशी वालमीकी के आश्रम में लिए चलते हैं और शुभारम करते हैं लवकुष कांड का अश्वमेध की धूम है यत्र तत्र सर्वत्र वालमीकी को भी मिला यज्यामन तन पत्र सीता से कहें उलहसित राम के नंदन माच रोकरे हम दिवे आयोचा घंदन महाराच राम ने कियाया के आयोचन हम गाएंगे रिशिवर विरचित रायन भात युगल अच्चरी कुलसित अपने रदे का कोतुहल माताश्री के सन्मुख रख रहे हैं कैसे राजा कैसी नगरी कैसे महल हाट और डगरी पहले सर्यों सान करेंगे फिर नगरी में पाओ धरेंगे बन दिवी की साज उतारो स्वयम को महारानी सा समारो चलो आयोच्चा पेज बुलाएं कोतुहल बढ़ता ही जाएं कुश लव आगे की योजनावी माता को बता रहे हैं पूजे की कोश या माता जिनके पूत्र राम जगनाता मात सुमेत्रा पर बलिहारी रहुवर पर जिननी जिनी धिवारी देखेंगे देखेंगे करिमाई चिनकी बूधि मन्थरा फिराई कुमार ये भी नहीं जानते के जो बंदेवी है वही सीता है नैन युगल होंगे सफल निरख जान के मात रखेंगे युगबाद पर युगमसक युगबाद इनकी जिग्यासा तो बढ़ती ही जा रहे है ये तो अवत के आयोजन और अतितियों से भी परशित है निशिचर पत के संग है निशिचर वानर पत के संग है वानर श्री हनुमान जी इनका विशेशा कर्शन है गुर्देव ने ये भी बताया है आयोगदान हनुमान कभारी दुशकर कारी के बलधारी पत्रों के ज्यान, कुतुहल तथा अवत के प्रसंगों ने सीता को विच्रीत कर दिया बाल वचन सुन व्याकुल सीता रिशी पर आए हरी पर रीता यक्य करे राजा बिनरानी किस विधि संभव कहो भुनि ज्यानी मैं अपने अधिकार से वंचित बाम भाग में कान सुशो भित दिये वचन प्रभु भूल गए क्या मख व्रत हितनी जुव्रत से गिए क्या सीता की उद्युद्म का देख वाल्मी की जी उन्हें यथा संभव समझाने का प्रैत्म कर रहे हैं धीरज धारिणी धरती की सुते यू धीरज की पूझी नगवा नहीं केवल दशुरत पुत्र राम यह नाम सत्यवरत सैयम का अविकारी में ढूडे विकार यह दुर्बलमन की है दुर्मति अब से नहीं आदिकाल से तू पत्नी है और हरी तेरे पत्नी अब वालविकी जी अपनी स्थिति स्पष्ट करते हुए कहते हैं ए सर्व विदित तलवार त्याग मैंने लेखनी उठाई हैं श्री रघुवर के प्राकच्य पूर्व उनकी गुण गाथा गाई हैं मैं अपने नायक राम को यदि रामक से दिगता देखूंगा हुआ रीज गुणों पर कवी तो खीज दुरबासा रूप भी ले लूँगा रविदित कदाचित पश्चिम से हो सकते हैं प्राचीत अजकर संभव है शीतल प्रक्तित्याग शश अंगारों में जाए विखर चाहे असंतुलित हो सुमेर संतुलन राम नहीं खो सकते मर्यादा चोड़े सिंधु राम मर्यादा चित नहीं हो सकते राम रिदय में है तेरा सदा सुरक्षित सान जो घटना घटती उसे हर की लीलामान भगवत को पहचान नहीं तुझको आश्रय दिया मैंने अब लाजान तू लक्ष्मी जगदंब का बोले मेरा घ्यान राम विश्ण भगवान महर्शिवालमिक ने अपने इश्टुतिधर शिश्य युगल को रामायन महानदी के सातों घाटों पर ले जाकर प्रत्चेक प्रसंग का पारायन कराया लवकुष्ण ने कथा नकेवर्ष्रवन की वरन आत्मसाध करके उसकी पुनःवरित्ती भी की फितुमात्रि परायन राम, भ्रात्रि स्नेही राम, गुरु निष्ठ राम, एको पत्नी वर्ती सितापती राम, तापस वेशी शे राम, मित्र प्रेमी राम, संत समर्थक राम, धर्म प्रवर्तक राम, शेष्ट धनुर्धर राम, भक्त वत्सल राम, राम के प्रत्य ग्रूप पर भात युगल की श्रद्धा प्रगाण होती गई राम यात्रा का यहरत उत्तर कांड पर आकर अटक गया लवकुष जानकी जी के निश्कासन को नहीं पचा पाए राम जी के प्रति अपने अटूट विश्वास को डगमगाने से नहीं बचा पाए बालकों ने जगदंबिका सीता को अपने मन मंदिर में देवी माता के स्थान पर भिठा रखा था उनके साथ अन्याय हुआ तो गुरुदेव से आकरोश भरे स्वर में पूछने लगे करने हे तु ऐसा करने पर विवश्ट थे वे नहीं चाहते थे कि वैदेह की छवी किसी भी कारण से तनिक भी धुमिल हो पूर्वजों के मान सनमान का दायत तो था राजा राम पर उन्हें रखुकुल के प्रण की रक्षा भी करनी थी लवकुष ने पूछा अच्छा गुरुदेव बताईए क्या उन्होंने सीता जी को गर्भावस्था में अकेले बन भेज कर अपने वचन की रक्षा की गुरुदेव राम के पक्ष में बोलते रहे परंतु उनके तरकों से संतुष्ट न होकर लवकुष अपनी माता बंदेवी के पास आए और अपनी जिग्यासा उनके सन्मुख रखी कि सीता जी ने राम जी के अनुचित निर्णे पर कैसे शीष जुका दिया अन्याय को मौन रहकर सहना भी अन्याय का समर्थन करने जैसा है फिर माता जान की मौन क्यों रही सीता ने कहा क्यूंकि वे मानव राम के भावख्रदय और महाराजा राम के कर्तवे बोध को भली भाती जानती थी लवकुष ने पूछा माता आप यह बात कैसे जानती है माता बोली जिन गुरुदेव ने तुम्हें रामायन सिखाई है उन्होंने वह कथा मुझे भी सुनाई है बालक सीता जी के समझाने पर भी तथ्य को भली भाती न समझ पाए अश्वमेध का चल रहा नित्यज्या नुष्ठान लवकुष के मन पल रहा सीता का अपमान देवी का अपमान इस महायज्य की पूराहुति में दिवस बचे अब थोड़े से और नियम यज्यका सर्व विदित आहुतियां डालें जोड़े से इस हे तु यज्यका अश्वसोप रिप सूधन की निगरानी में और मिल संग आहुति देने को लक्षमन लोटे रजधानी में प्रवल अश्वशत रूगन संग जा पहुचा उस ओर वन में विचरन कर रहे थे जहां युगल किशोर लवकुष युगल किशोर भव्यसु सजित अश्व को देखकर उसे पकड़ने की उतकंठा तब और भी तीवर हो गई लवकुष ने जब उसके मस्तक पर लिखी इस चेतावनी को पढ़ा यह श्री राम जी के अश्व मेध यग्य का अश्व है इसे दिग विजय हे तो छोड़ा गया है इस चेतावनी को पढ़ने वाले राजा राम जी की आधिंता स्विकार करके अपने राज्य का अवद के महाराज्य में विले कर दे और यग्य को सफल बना जिन्हें इस पर आपत्ति हो या अपनी शक्ति पर अभिमान हो वे युद्ध के लिए प्रस्तुत रहे सहियोगा गांच्छी महाराज रामचंद्र लवकुष ने इस आश्य से अश्य को रोक लिया कि इसकी खोज में महाराज रामचंद्र आएंगे और उनके प्रशनों के उत्तर भी में जाएंगे ऐसे दृतगामी अश्य को जब दो बालकों ने पकड़ लिया तो अयोध्या की सेना के आश्यरे का ठिकाना न रहा लवकुष बोले हमें यह चिनोती स्विकार है महायोगी बालवी की जी यह सारा दृष्य ध्यान समाधी में दिव्य दृष्टी से देख रहे थे रन भूमी में डट गए लवकुष दोनों ब्राता ये नहीं जाने जिन से लड़ते उनसे है क्याना आता रन भूमी में डट गए लवकुष दोनों ब्राता शक्त रुघन बड़ी सेना के साथ है नन्हे नन्हे बालकों के छोटे छोटे हाथ है भिड़ गए बालक बड़े बड़े वीरों से काट के गिराने लगे तीरों को तीरों से वे शैत्र उघन जो शैत्र को लगते काल समान स्तंभन अस्त से हर लिया उनका भी अभिवान इससे वे हारे वालमी की हैं जिनके शिक्षा दागा ये नहीं जाने जिनसे लड़ते उनसे हैं क्या नाता रण भूमी में डट गए लब पुष दोनों राता अश्र छोड़ाने लच्मन आय काट दिये उनके भीवान धन विद्या में कुशल है दोनों नए नए शस्त्र करे संधान ये नहीं ऐसे वैसे योधा बात ये ली लक्ष मनने जान कैसे ले गोई इनसे लोहा ये तो रखवर की संधान लब कुशने फिर साज कर छोड़े ऐसे तीर मूर्चित निजगल बल सहित हो गए लक्ष मननी जो देखे इनका रण कौशल अच्रज में फड़ जाता ये नहीं जाने जिनसे लईते उनसे है क्या नाता रण भूमी में डट गए लग कुश दोनों ग्राता रण से मन मत करें निवेडन दिव्यद्रिष्टि प्रभु करो प्रदार उनका दरस करा दो मुझी को लब कुश है जिनकी संता लब कुश में जब पड़े दिखाई मातास या राम भगवान युगल मूर्त बच्चों में देखकर उन्हें प्रणाम करें अनुमार लब कुश में भी राम है अनुमत में भी राम चहुदिस माया राम की राम के हैं सब का राम ही खेल खिलाने वाला राम ही खेल रजाता ये नहीं जाने जिनसे लड़ते उनसे है क्या नाता रण भूमी में डट गए लब कुश दोनों भाता रण भूमी में डट गए लब कुश दोनों भाता आई भरत लिए सेना अपाग हाथों में बड़े बड़े हतियार लब कुश के वालों के बदले करने लगे ब्रहमास्त्र प्रहार वीर युगल के वाल का बिनातिये फ्रतकार नाग पाश में सयम ही बंधगे पवन कुमार लब कुश भरत का युद्ध देखकर हनुमत आनंद पाता ये नहीं चाने जिनसे लड़ते उनसे है क्या नाता रड़ भूमी में डट गए लब कुश दोनों भाता रड़ भूमी में डट गए लब कुश दोनों भाता विजित हुआ जब राम को सब योधा गए हाथ निर्णय किया के हम स्वयम जाएंगे इस बार लेकर शस्त्रागाः अपनी ही संतान से करने को संग्राम अपनी शक्ति को जाचने निकल पड़े श्री राम ले शिव जी का ना ध्यानस्त बालमी की जी ने जब श्री राम का शभागमन देखा तो उनका मुखमंडल आंतरिक हर्ष से देदी प्यमान हो गया वे जान गए उन्हें जिस पल की प्रतीक्षा है अब उसके आने में कुछ ही पलों की दिर है लवकुष ने जब रण प्रांगन में देखा जगमग सूर्य को आते आपका स्वागत है श्री राम जी आप ही यदि पहले आ जाते नाम के नियोधा पर हम जर्च समय अपना नागवाते बानों का करते ना अपव्य निर्वल को बंडी ना बनाते सीधे करते आप से प्रश्मार सीधा उतर आप से पाते तुमने हमारे अश्व की गति में क्यों डाला व्यव धान बताओ दिग्विजई को मुक्त करो आदेश सुनो ना विलंब लगाओ राम का क्रोध भयंकर है राम का क्रोध भयंकर है मत बोध गवा कर क्रोध बढ़ाओ यदि किसी प्रश्न का चाहिए उतर तो तुम राज सभा में आओ तक्षण अश्व को मुक्त करो हट छोड़ो ना और विलंब लगाओ राम का आदेश अंसुना कर उन्होंने अपना हिंद्र ने सुनाया विजय प्राप्त हम पर करें या फिर वाने हार आश्व छोड़ना अल्य था नहीं हमें स्वीकार तुम वालमी की महाग्यानी के संसकारों से संपन्द हुए हम देख तुम्हारी ख्षत्य सुलब वीरता परम प्रसंद हुए यद्य पिवा चाल हथी हो तुम्हम तद पिख्षमा कर सकते हैं सीमा उल्लंगन करने पर परिणा मुल्टा कर सकते हैं हम कहते हैं नगिलाब देव शब्दों के बान प्रहारों से चाहे तो रणकाशी गडिश करे पीरों से तरवारों से ये सुनके धनुष पर प्रचन्चा जैसे ही चड़ाई रगवर ने तत्तुत्तर को संधान किये शर लवकुष युगल धनुरधर ने जू ही तक्राने चले दीप और जन्जावात मुनिन कर मध्यस्तता रोके बढ़ते हात यू बोले मुनिनात यदि हम समय पर ना आ जाते तो आज अवश्य ही कोई अघटन घट जाता पुण्य है तुम्हारे बड़े रामजी निकट खड़े स्वर्श करो प्रभुजी के चरण कमल को राजा पिता तुल्य होते प्रजा संतान जैसी आदर दोवस इस नाते निर्मल को शमय आचना करो उस अपराध की जो आहत किया महराज श्री के दल को सुनो सुनो युवराज करना ना ऐसा काज लज्जित करे जो आज आने वाले कल को वीरों ने तीरों को रोका यज्याश्व रामजी को सुपा गुरु देव की आग्या मानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है लब कुष्र को अवध आने का देया मन्तन लक्षमी से मिले बिन लोट गए नारायन जनुनी के निकट पुत्राए दोडे दोडे जानती है माताश्री रन भूमी में आपकी फुत्रों ने कैसा कोशल दिखाया तनि ठ्यार से सुनिये लखन भरत शात्रूप बवन सुद्र सफपे गिरी बाणों की विद्युत स्टंभ नात्र यू हम में चलाया मूर्चित कर उन्हे बंदी बनाया अंत मिराजा राम पधारे चलने को थे शक्त हमारे हार गरे हम दो बिरहारे प्रश्न रहे गरे रोब सिधारे पुत्रों का कथं सुनमाता स्टब धर रह गई और सोचने लगी पिता पुत्र में आज यदि हो जाता संग्राम ना जाने संग्राम का क्या होता परिनाम भटने वाले अगठन की आशंका से आतंकित सभय रिदय और सजलन यनसिय बोली होकर ख्रोधित तुम पर प्रभु और प्रभु पे तुमारे आयुद यदि चल जाते हैं जब तब साधन ब्रत आराधन मेरे नीश्वल जाते व्यात नहीं है तुम्हें आज कैसा नर्थ हो जाता सदा सदा के लिए तूट जाता रग कुल से नाता समझ नहीं पाए बालत माता का आशे क्या है जू नैनों से अशुब हैं हमसे का दोश हुआ है चरण धरे विर्ती करे पूछे दोनों भ्रात किस कारण मन खिन्न है कुछ तो बोलो मात ओ सीता बस रोती ही जाए कुछ नहीं बोले कुछ ना बताए ओ समाधान बन गुर्वर आए भेदर दै का मुख पर लाए ओ बन देवी के राज दुलारों साबधान हो सुनो कुमारों ओ ओ आज समय की मांग यही है बात कहें वह जो न कही है यह बन देवी यही तुम्हारी सीता माता राम और तुम मैं है तिता पुत्र का नाता धर्म विवश निपने रानी को घर से निकाला पहद भूल सिया ने तुमको जाया पाला संतानों चित कर्म अब करो वीर बर्वान उने है दिलाओ मात को होया पद संमान ले अपना अभियोग अयोध्या नगरी जाओ जन आंदूलन करा वहां जन जन को जगाओ बोलो मैं अंगारे भर कर गीत सुनाओ तुम संदिक प्रजा का हर संदेख मिताओ गुर्वर से आशीश ले मां से अनुमत मांग कुवर अयोध्या को चले मन में लेकर आग आरा पुला गाते चले नगरी को जगाते चले जित के माध्यम से लगकुषिये प्रस्ण उठाते चले धरती तुमारी पावन राजा तुमारा न्याई अन्याय की प्रकृति तुम्ही कहां से आई अवधवासियो उत्तर दो मौन मत रहो उत्तर दो उत्तर दो उत्तर दो इन तशनों का उत्तर दो धरती तुमारी पावन राजा तुमारा न्याई अन्याय की प्रकृति तुम्ही कहां से आई अवधवासियो उत्तर दो मौन मत रहो उत्तर दो संदेह किया तुमने क्यों कर सियासती पर क्यूंगलिया उठाई निर्दोश भगवति पर रावन और सोने की लंका जिस महरानी ने ठुकराई सक्वी पर छादे कर माता राम के संग आयो जाई बोलो रे एक मूढ के कहे का किसने किया समर्थन भर से गई निकाली वैदे ही किसके कारण ओ महाजनों उत्तर दो मान मत रहो उत्तर दो तुम ही करो हमारी शंकाओं का निवारन तुम ही करो हमारी शंकाओं का निवारन राजा हुआ तुम्हारा लजित तुम्हारे कारण पश्चात आप करो करनी पर तुम अपन अंचर में झाखो जग मैं बन राण मैं सीता का मुल्य यतोचित आपो बोलो रे जग दंबे का सिया का सनमान का है चीना जो राम ने दिया था वो स्थान का है चीना ब्रहम ज्यानियों उत्तर दो मोन मत रहो उत्तर दो केवल नहीं कहानि तुमको सुनाने आए हम तो तुम्हारी सोई आत्मा जगाने आए अभी समय है जागो रे जागो मन से उतारो भ्रंकी चादर कांगो ख्षमा उस महदेवी सी जिसका किया अपमान अनादर ओ लो रे साक्षात विश्न लक्षमी जगरी तुमारी आए तुम दिश्टिहीन उनको पहचान क्यों न पाए बुद्धी जीमियों उत्तर दो मोन मत रहो उत्तर दो उत्तर दो, उत्तर दो इंफ्रशनों का उत्तर दो कोई उत्तर किसी के पास हो तो दे लवकुष ने उत्तर मांगकर सब को निर उत्तर कर दिया लवकुष इसी तयात्न में लगे रहें दिन रात रिदायों में स्थापित करें उन्हें भगवती मात बन जाए बिगडी बात हाट बात ग्रिह लांग कर लवकुष के स्वर्थाल पहुचे वहाँ विराज ते जहां राम जगपाल राम जी को जब विदित हुआ कि दो वनवासी मारमिक गीत गाते फिरते हैं नगरी की आत्मा को जगाते फिरते हैं क्रांति की लहर उठाते फिरते हैं जन्मानस को उसकी भूल का भान कर आते फिरते हैं तो श्री राम जी ने उन्हें अपने महल में बुला भेजा बंधु जुगल को यू लगा जैसे किसी याचक की जोली में अनायास ही चिंता मनी रतना आ गिरा अथवा वन में फूल चुनने वालों को आकाश कुसम का निमंत्रण मिल गया मन ही मन माताश्री को प्रणाम कर गुरुदेव का स्मरण कर राजमहर की ओर जाने को अग्रसर हुए राम जी ने बालकों को देखकर पूछा क्या तुम वही रिशी वालमी के शिश्य नहीं हो जिन्हें हम अबद आने का आमंत्रण देकर आये थे जी महराज आप तो अंतर्यामी हैं आप से क्या छुपा है गुरुदेव कहते हैं कि आप जगत पिता हैं इस नाते हमारे भी पिता हैं हमारे मानस में श्री वालमी की विरचित रामकथा है जिसे हम श्री राम के सन्मुख सुनाने की रामजी से ही आग्या चाहते हैं रामजी ने कहा कुमारो तुम्हारा स्वागत है कल दर्वार में आकर सर्व साधारन के सन्मुख रामयन का पारायन करना श्री रामजी के आत्मज, वैदेही के तनय, रगकुल के कुलदीद, गुरुबालमीकु के शिश्य, लवकुष के सभामे पस्थित होने के पूर। दरवार में थी जन जन को प्रतीक्षा, धात युगल के आने की, प्रभुने भी प्रशन सा सुन रखी थी, रस्मय कथा सुनाने की। मुनिगन मोहित हुए छविनिहार, सुधि जन साधारण भूल गए, प्रतिविंब स्वयम के देख रौम, स्वागत अभिवादन भूल गए। भद्र बालकों ने शिश्ता के साथ निवेदन किया। रघुपति प्रस्तुति की अनुमति दें, अब घट हैं व्यग्र छलकने को पाने को आपसे, साधुबाद प्रतिक्रिया सभा की लखने को। रघुनात विनम्र बालकों की गुरुदत शिश्टता पर रीधे। गायन सुनकर क्या गति होगी जब नैन नैन छविलक भीजें। लव कुश की चब देखकर कह रही तीनों मात। हम को तो बालक लगी राम लखन साक्षात। बाल रूप साक्षात। सुई गिरे तो धनी करें छाया ऐसा मून। नैन श्रवन में घोड है कितना पाय कून। खुलने को है मून। ओम्रीम श्रीम वदवद वागवाद निनमह। ओम्रीम श्रीम वदवद वागवाद निनमह। साद मारे साथ। सानी पागारे सारे मापनास। पागेश्वरी नमस्तुप्यं वन्देवी नावाद नी। पाणि पुस्तक तथा माल्यां। शाश्वती शार दे नमह। शुक्लाम वरंधरे देवी। शुभपद मासन संस्तिता। स्वरम देवाणी देमातः। मुनि मन विपिन विहारिनी। तण्मामि पार्वती देवी। सर्वशक्ती समन्विते। कल्यान रूप आदीश्वर। नमः शिवाय नमः शिवाय। ओ नमः शिवाय नमः शिवाय। अखंड मंडला कारं। ज्यात्तं येन चराचरं। तत्पदं दर्शितं येन। तस्मै श्री गुरवे नमह। तस्मै श्री गुरवे नमह। सुमिरे हम पितुमात। साफ्षा भगवत भगवती। मांगे दोनों भ्रात। स्निया शिश परंकृपा। हम है लगु सब भाति। वित्यावय गुण ज्यान में। वित्वच्चन की पाति। शमा करें सब दोश्त्रुटी। प्रचक्षा प्रच्याक्ष। जितने देवी देवतां। हम कहें सर्वसमाक्ष। गुरु प्रगत्राभव कथा। कैसा अपूर्व सैयोग है। श्री राम अपने आत्मजंसित। अपनी ही आत्मपथा श्रवण करने जा रहे है। इनकी प्रस्तुती तन को शुद्धता, मन को स्थिल्था, प्राणों को उर्जा और आत्मा को पर्मनन्द प्रदान करेगी। कैसा हमारा विश्वास। ये रामायन श्री राम की अमर कहानी है। लिखने वाला एक सन्या से जाने वाले दो अरवासे सुनने वाला हर प्राणी है। ये रामायन श्री राम की अमर कहानी है। ये रामायन श्री राम की अमर कहानी है। लवकुष राम जी के प्राकट्चे का कारण बता रहे हैं। असहनी यहोनी लगा रामन का दुश्कित्या। पाप दिमिर में छुप गला उज्वल धर्मा देट्य। असुराधम से द्रस हो कायोगों की धार। ब्रहमा से करने लगी तृत्वी करुण बुकार। उसने अपना मनोभाव प्रकट करते हुए कहा। ए प्रहमुदेव रामर नाम कापदा से सुष्टी को बचाने की कोई युक्ति सुझाई। जकत जनकने युक्ति सुझाई। विन्ति जाए हरी को सुनाई। कौन कहे हरी कहां मिलेंगे। बोले शिव जह स्मरण करेंगे। शिव प्रिय हरी और हरी प्रिय शंकर। हरी का पता शंक उसे पाकर। स्वर प्रथ्वी के सर में मिलाया। सबने हरी को तेड़ जगाया। प्राहिमा, प्राहिमा, हे नारायन दुख बन्जन प्राहिमा। सुन विकल व्यथित प्राणों की आरतवानी। चादी प्रभु की चेतना जगत कल्यानी। यू बूले मंगल भवन अमंगल हारी। प्रति युग संभव की प्रति बधता हमारी। हो अभय देव गन प्रिथिवी सिद्ध सुरेश्वर। हम हे तु तुमारे प्रगटेंगे नर्वन कर। प्रभु ने बताया के रामावतार का सूत्रपात कहां से हुआ। ओ कशप अदिति महातप करके ज्यान अखंद रात दिन भरके। ओ हमसे जोड़ा नेह कधागा पुत्र रूप में हमको मांगा। ओ जब वे हुए कौशल्या दशरत। पूरन करने उनका मनोरत। ओ अपनी प्रतिकृति बन हम आए। अपने अंश संग में लाए। भरत, लक्षमन, शत्रग्न, ये रामजी के ही अंश है। सूर्यवंच में ले लिया जब हमने अवतार। होने लगी प्राकट पर चगुदिश जय जयकार। युगल किशोर राम जनमोजव का वनन करते हुए उच्साहित होकर गा रहे हैं। हुए प्रकट क्रिपानी धी देव दयानी धी देखर वचन निभाया। पितु दशरत माता कोशल्याने अकठनी असुख पाया। धन चेत्र माक में शुखल पक्ष की नवमी दिथी सुखकारी। माध्यान समर्चन दर्शन दीनहा नाथ चतुर भुझधारी। इंगीर शिने कामेशी अग्य कर सुफल देमन हारी। शीराम भरत लखन शार प्रुघन सुत चार तीन महदारी। नैना फिराम छबिशाम वर्ण शुभा सरवांग पमल की। कोस्त भुमनी भिगुरिशी चरण चिन्ध से गरिमा वाक्ष स्थल की। पगतर में अंकित चीन अश्च शुभ उनवेश्ण भग आरा। कोशल्या मा की विनती सुन बालक समरोदन ठाला। प्रभु ज्याना दीतम ज्याना दीतम अगम अपार नंता। पुरुशोतम अन्योतम सरवोतम सुगण कोश शीकनता। हम रूप विराट के विस्तृत गाथा छोटे मुख क्या गाए। श्री राम सिंदु के कत्रामरत को बिंदु बिंदु छलगाए। राजा तश्रत को जोथे पन में वहनी भी प्राप्त हुई है। जिसकी महिमा तिनो लोकों में चहुद शिव्याक्त हुई है। यह राम गठा का प्रत्म सर्ध कोई आसन से मत डोलो। जन्मो सब में जो पाया है उस आनद की जै बोलो। राम भत्रम नमहा भरत शेष्ठम नमहा लखन शेषम नमहा शत्रुभन अनुचम नमहा। लव कुछ कहते जा रहे राम कथा अभी राम। जग पालक बालक बने कोशल्या के धाम लीला करें ललाम। माताओं के इरदय वातसले से भरने लगे हैं। दश्रत जी परंप्रसन होकर आकाश पर पगधरने लगे हैं। दश्रत अजीर विहारी जी को लव कुष्र ले आए हैं गुर कुल विद्याध्ययन को। सुगूरु वशिष्ठ ग्यान स्मरण करा रहे हैं। खुले से जगा रहे हैं भुजग शयन को। गुरु मा अरुन धति स्नेह पुष्प वारती हैं। सानुज दुलारती हैं राजीव नयन को। वर्शों पो रोहिताई की हैं रघु कुल की। वशिष्ठ जीने ऐसे योग्या शिष्य के चयन को। विद्यानी धी पुन है विद्यार्जन कर सानुज राजमहर लोट आये हैं। जो है उद्गम ज्यान के जिन पर विद्याशेश। उन्हें देख जननी चकित गर्वित हैं अब धेश। विस्मित उमा महेश। रभु के गुलकुल से लोगते ही रिशी विश्वामित रुपस्तित हो गए। दश्रत जी सोचे बिना दे दे कुछ भी दान। विश्वामित्र तो मगते मानों तन से प्राण। रिशिले चले राम लखन को करने मख की रखवाली दश्रत जी ने हे तू समझ कर प्राणा धेक लिदे डाली। पद धूली से तार अहिल्या पद प्रावित गंदर नहा कर। ओ विश्वामित्र के अनुगत उस नगरी में ओ गई रघुवर। जहां विश्णू का पंथ निहारे लक्ष्मी खेरो दधिवाली। दो बंधू के दर्शन करके हर द्रिष्टी हुई मतवाली। मिठिला की फुलवारी में रजयों के फूल खिले हैं। अन जाना परचित बनके युग युग के मित मिले हैं। मैंनोने नयन निधि पाकर निज अंतर बीच छुपाली। रखी है जानक निजिया को पाने की शर्त निराली। राजा महारा राशिय की अभिला शाले कर आए। सब हारे किन्तो किसी से शिव धनुष उठा न उठाए। शिव धन कर भंग जनक के प्रण की त्रभु लाज बचाले। फिर सजगई राम के हाथों सीता की मंग में लाले। चारों भ्रातों के जोडे विधिने एक स्थान मिलाए। कोरी ने दिया अगर एक को चारों बेहनों निवर पाए। हरी की छा से छाई हरी आली ही हरी आली। जगदम बेने मिथिला से जगदिश्वर संग विदाली। बरवधों को संग ले घर लाटे बारात। अगद पुरी में हो रही आनत की बरसात। बंधु युगल संक्षित किन्तु सार गर्वित कथा कहते जा रही है। अतीत को वर्तमान में सजा रही है। निठुर नियती से क्या कोई जीते। रंग भरी दिन चिन में बीते। पालद कर रे पितु के वचन को। भवन त्याग प्रभुचन दिये वन को। गंग वेर पुर सौमी आए। मित्र निशाज के फाग जगाए। भवसागर से तार नहारे। गंग पार के वटने उतारे। के वटने कैसे लावखा सौदा किया। उतराई न लेकर राम के धाम में अपना स्थान आरक्षित करा लिया। यात प्राजनित यात ना सह कर। चित्र कोट पाँचे सी अरगुवर। पण कोटी लक्ष मनने छाई। देव भील बन हुए सहाई। भरत में लाप हुआ सुखदाई। जिस लेवन के व्यथा घुलाई। स्थाना तरण यहां से की था। अगणित मुनिजन को सुखदी था। चित्र कोट से आ गए पंचवटीर घुलीर। गोडावर के दीर फिर चलानी अजीखा तीर। राम कथा में अब जो पात्र आएगा। वह श्री राम को रामवतार के हेत्र के निकट पहुंचाएगा। विधना प्रीरित शूट लखाने क्रोधित की आराम और लक्षमन को। दह गई कराकर स्मरण राम के खल खंडन वाले प्रण को। मारेच का बद सेदा का हरण इस पंच गटे में घटित हुआ। हनुमत ध्वारा राम और सुग्रीव में मित्र का नाता गटित हुआ। राम और रावन का हुआ लंका में संग्राम। विजय धर्म की पाप पर रनका शुब करिना। हुए विजय शीराब। यदि नवी भी शन करती रावन का रह सुखाटन। राम की जैसे योधा को भी दुरनिवार था रावन। राज तिलक पहले की अप्रभु ने राजाज बनाया। अतिसंकोच भाव से दी छोटे को बड़े की माया। बोले राम विभीशन से अब सियकी कुशल सुनाओ। राम पिया सुख संचारनी संजीवनी को ले आओ। हनुमत अंगत और विभीशन राम के आग्या पाकर। लिये आ रहे सीता को साजर शिविका में बिठा कर। लव कुशक था वहां ले आए जहां प्रसंग अगनी बरसाए। गुरुजन शोतागन सुने मनोयोग के संग। आधि परिशा का यहां कैसा ने छुर कसंग। तसंग सुनने के पूर्वी शोतागन के दैकिकती बढ़ रही है। लव कुशकी छवी भी उग्र होती दिखाई पढ़ रही है। पग पग शिविका बढ़ती जाए। हर कोई दर्शन को धाए। कहा रामने सुनों कहा रों। शिविकारों को सिया उतारों। कौन पराया साए अपना। तुड रहा सी तागा सक्रा। गो कट वचन लगे प्रभु कहने। कठिन हुए जो सिय को सहने। रामजी के वचन रामवांड से कहीं अथिक घातक थे। सुनों सिया अब टिक पक भी आगे मधरना। निकठ हमारे आपा मांग न कलुशित करना। तुम इतने दिल निशाचरों में रहकर आई। स्कर्ष नहीं तो पड़ी अवश्य उनकी पर छाई। वांशित है तुम से हमें सतका आज प्रमाण। आगनी कुंड में बैठ कर रखो सुरक्षित प्राण। जनकवंश रगवंश को महिमा मंड़त करदो। सीता सतियों का चरित्र परिभाशित करदो। सक अपियश अपवाद अगनी में जब जल जाएं। तब तुमको सादर अपने वांवांग सजाएं। प्रत्यक्ष को प्रमाण की क्या वशक्ता है। राम ही जाने उनकी क्या विवश्ता है। बोली सीता सुनो लखन तुम धर्म पूत्र हो मेरे। अगनी करो संधान नाथ की संशय मिटे घने रे। मर मर जीती रही राम की करती रही प्रतिक्षा। प्रेम समर पन भक्ति का बदला है ये अगनी परिक्षा। लक्षमन जीने अगनी बान से अगनी देव प्रकटाए। वे अंबर को छूने वाले लपडे लेकर आए। इन तु अगनी की पहुच है के बल धाड मास के तन तक। जा नहीं सकती उसकी उष्णता किसी सती पावन तक। जिसे वे रह की अगनी तपा कर कुन्दन मना चुकी हो। उसे काश्ट की अगनी से कैसा भै। सुमिरन करके राम का सिरघर के आदेश। अगनी कुन्द में कर गई निरभर्तिया प्रवेश। हो नहीं सकती मैथिली अगनी तप से शेश। सीता भी तो है रमा यदि है राम रमेश। कृत कृत्य हुए पासिय का सर्श हताशन बन गए स्वयं कमला के लिए कमलासन। सब अंगारे परिनत हो गए कमल में। हुई हाँ हाकार से जय जय कारे कुपल में। धर्म की जय पर सतीतों की विजय पर महराज दश्रत सशरीर स्वर्ग से उपस्थित हुए। दश्रत बोले स्वर्ग से आकर माता मेरे दोशिक्षम आकर मेरे लिए हुआ बन जारन सारी कष्टों का मैं कारन। रामन हर ले आया बन के रामसिया चले विरह पगन से सब संकट तेरे शीन से हारे सिय तने दोड़ों कुल तारे। पुत्र ने पिता से एक अनुठी मां की। बूली राम के बाल हठ पून करो पितवाज। मेरी के कई मात को शमा करो महराज। श्री राम मर्यादपुर्शुत्तम उदार फिदय और स्वभाव से ही शमाशी है। दश्रत के केईया की मन्तरा बने नहीं पाशानों के। ये सारे नाम है वास्तव में विधना के घातक बानों के। कहते मैं श्रेष्ट धनुर्धर हूं मेरे बानों का जोड नहीं। ब्रहमास्त्र भले मैं रक्षों पर विधनास्त्र का मुझे पर तोड नहीं। है नेश्क लंक सिया प्रमानत करके जगते सामने। दी अगनी को ली अगनी से फिर मांग सीता रामने। सुरगन निलक्ष्मी विष्णु को शप्था सुमन अरपित किये। यश्कीति का दशरत सहित निजलोक को सब चल दिये। सादर युगल भदवंद कर निजलोक को सब चल दिये। सिय धर्मने मुब्रत शीला से यह गुधि राम की लीला से अनजानी थी अनजानी है। ये रामायन सी आराम की हमर कहानी है। अगनी परिशा का किया वर्णन जटिल प्रसंग। राजा गुरुजन और सभा सुनकर रह गए दंग। अगनी परिशा की अगनी के ताफ से लवकुष के सुकोमर फिदय भी जुलस कर रह गए। वे समझ नहीं पाए कि जब श्री राम को जानकी जी की पावंता पर दिढ़ विश्वास था तो ऐसी कठिन परिक्षा लेने का ओचित्य क्या था। फिर उन्हें समरन हो आए वालमीकी जी के वाक्य के वच्स कथा शांत चित्त से कहना मन का आवेश मन ही में छुपाए रहना। राम जन्म से अगनी परिक्षा तक की कथा सुनाई। जैसी श्री गुरु देव से सीखी वैसी ही दोहराई। उससे आगे का खट नाकम सुनिये अब रखुराई। कथा हुई आरंभ अबज से लोट अबज में आई। सूर्य वन्शी राम जब से अबज से कए प्रभात जैसे यहां का मार्ग ही भूल गया। अब जियोती लोटी है तसिया राम जी के ही संग। सानुच सिया संग राम जी किन हावध पुनरागमन। प्याकुल प्रतिक्षारत भरत से पुनी हुआ भावुक मिलन। ध्राता मिलन माता मिलन पर देव देपूष पांजली। उपलक्ष में लंका विजय के मन रही दीपावली। मंगल प्रदीप जले अबद में मन रही दीपावली। पथरा गए थे जो नयन रखुबर का पंधनी हारते। सियाराम लखन त्रिमूर्ती परवे हश्रु मुक्तावारते। छाई थी नीरव रात दिन सपने हुए थे हर्ष के। यहां सूर्य देवू दय हुए पश्चात चौद है वर्ष के। वर्दानी तिथी में सजी राज तिलक के साज। दश्रत के उवराज दिया। राम बने महाराज। आज बने महाराज। राम को राजा देखने का स्रपन दश्रत जी ने संजोया। उनके राम राज की कलपना अब जाकर साकार हुए। प्रिथवी पे राम राज हो गया सापित। जन जन से प्रभु नाय लगे करने। मंगलाय तन हरी बैठे जो सिंगासन तो सारे सुख लगे घर घर में उतरने। महारानी सितावाम भाग में विराज मान योगल स्वरूप से अम्रित लगा छरने। अनुपम शोभा से आयोध्या के पराजित हो स्वर्ग लगा ही इर्षा आयोध्या से चरने। दिन सानंद व्यतीत होते गए और आगे बढ़ता समय एक दिन अपूर्व सुख का समवाद लेकर पस्थित हुआ। सीता जी ने महालक्ष्मी रूप में नारत को अपना मानस पत्र माना, सीता रूप में हनुमान को पत्र कहकर संबोधित किया। माता पारवती के आशिरवाद से जिन राम जी को वर रूप में पाया आज उन्ही के सौजन्य से, त्रिलोक की बहुमूल्य संपत्ती अर्थात संतति के गर्भ में आने के लक्षन देखकर फूली नहीं समा रही है। अपनी आराधिता कार्तिक गनेश की जननी माता पारवती की भाती सीता जी भी जननी बनने जा रही है। सीता यू तो जगन माता है परंतु औरस संतान जिस सुकी डाता है उसका आनन शब्द में नहीं कहा जाता है। सीता राज महल में आकर सोचे आने वाले कल पर। आचल में जो फूल खिलेगा रगवर का प्रतिरूप मिलेगा। नन्हा मुख जब मात कहेगा खनभव कैसा सुखद रहेगा। बोलेगा जब बाबा कहेपर राज काज बूलेगे रगवर। ओ सुखद कल्प नाओं में होई सीता ना जागी ना सोई। ओ जग कर राम का पंत नहारे सोकर सुपन में शिशु को दुला रे ओ विगत वेदना भूल रही है सुख कहीं डोले जूल रही है। ओ सबका नेह सुधारस पीते दिन सानंद जा रहे वीते। चले एक सी चाल ये नहीं काल की रीती। विधना के संग मिल करे अत्याचार अनीती। लव कुशका आवेश भी सत्य को उजागर करने वाला है। पतिव्रत धर्म निभाकर जिसने जग में किया उजाला। सतीश रेश जिसके सतीश्व को जलाना पाई ज्वाला। सदा प्रजा को जिसने निज संतान समझ कर पाला। प्रजा ने उसको लांचित करके अप वादों में डाला। अप वादों में डाला। राजा ने पालन किया राजा का करतव्य। राम के मन में ही रहा जोन का मंतव्य। रगुकुल की प्राजीन पुरुहित मुनिवशिष्ट गुरुग्यानी। ऐसे अवसर परून की भी कुंठित हो गई वाणी। करना की मूरत माताओं को भी दयानाए। गुर्जन की गुर्तामाओं की मंताज लजाए। मानव रूम यहां गया राजा राम सिहार। सिय को निर्वा सित किया मन पर रख कर भार। पतिया क्या सिरधार के पन को किया प्रयान। वालमी की गुरुबर वहां मिल गए जनक समान। वहां जान की बात ले जाई दो संतान। अब छोटे मुख क्या करे जननी का गुलगान। देवी का गुलगान। यदि आप में तनिक भी मानवता है भावुकता है तो पूच्य भाव से देवी की दिन चर्या का श्रवन कीजिए। नित नित नदिया से भर भर लाए नीर नीर किन्तु नैनो से कभी न छलकाती है। कच्छिन कुलहाडी से वो काटती है काच गिन्तु कर्म लिखे को कोई दोश ना लगाती है। धन्य ऐसी देवी को सोयम चाकी पीसती जो चाकी में परिस्थिती की पिसमुस काती है। कर्म योगीनी का ध्यान रखे आना रखे राम राम जी का ध्यान वो नियम से लगाती है। करती आई है सारे जीवन संघर्ष और बच्चों को भी पाठ संघर्ष का पढ़ाती है। कर्म बताती है वो वीरवर छत्रियों का धर्म का भी उन्हें अव्यास कराती है। सक्षम सुत्रिण स्वाम लंबे स्वाभी माने और आत्म निर भर संतान को बनाते है। शक्ति मई शक्ति का संचार कर प्राणों में शक्ति का हो कहा उपयोगी वताती है। ये है राजा राम का ज्याय पूर दर्वार। ज्याय दिलाने मात को आए प्रभु के द्वार। उनके राजकुमार। रामायन की कोई भी घटना हमने घटाई है और ना बढ़ाई है। राम सियाजी की जीवन गाथा जैसी गुरुशी से सुनी वैसे ही सुनाई है। माता जी के निर्वल पावन चरत्र पर गालिख गलंक की किसने लगाई है। अबज निवासियों विचारों ने इश्पक्ष होके फिर कहो दोशी तुम हो किसी दावाई है। हो सकता है बाक्य हमारे। तुम्हे चुभे हो ती समाल। किन तुकलंकित हो माता तो। कैसे मौन रहे संतान। माता हमारी जान की जग पूचिता गुण धाम है। हम पूत्र है श्री राम की लबकुष हमारे नाम है। जिस धैर की प्रतिमा का जीवन पट गया वनवास में। मैं है आज भी जीवित है केवल पति दरस की आस में। मात की आस करो पितु पूरण। विरह विधित को जोब दर्शन राम सिया राम सिया राम जै जै राम। हम भी अपना भाग सवारे दोनों की आरतिमतारे राम सिया राम सिया राम जै जै राम। हम रगपल की दिव सितारी राम सिया आ राज हमारी राम सिया राम सिया राम जै जै राम। हम माता को सादर ले आ यूगल रूप हम को भी दिखाओं। राम सिया राम सिया राम जै जै राम। सिया राम सिया राम जै जै राम। रन ना यक गायक कुशल यूगल बंधु गुन खान। चाहे सब माता पिता तुम जैसे संतान। तुम ये कहते हो कि हो तुम रग कुल के दीप। रिदय हमारा भी करे अनुभव तुम्हे समीप। हम राजा है इसलिए विके प्रजा के हाथ और प्रजा तो मांगती हर प्रमान साक्षात। यद्य पे हम जानते हैं सिया सर्वता निर्दोश है तथा पे हम ये कहने को विवश हैं। सिय को होकर स्वयं उपस्थित करना होगा सत्य प्रमानित सत्की शपत उठानी होगी तभी पुनह महरानी होगी। एक भी उंगली उठे सिया पर नहीं हमेश वीकार ये प्रियवर। यदि वैदे ही उचित विचारे तो रिशिवर संग यहां पधारे। वालमी की कोरा मुने ने जाए है संदेश। सिया आगमन के यहां आकांची अबधेश। ओ पासंदेश तुष्ट है कभी वर। नहीं शंका कुछ अपने लिखे पर। ओ कहने से पहले हां या ना रिशिने मत सीता का जाना। ओ गुरुवर से बोली वैदे ही। आप जनक शुभ जिन तक से ही। ओ आप जुआ क्या तेंगे गुरुवर। पालेगी पूत्री मस्तक धर। सीता की ओर से स्विकारों की मानकर अबध चलना ही उसके लिए हितकर जानकर वालमीच जी ने कहा। है उचितक राजा के प्रियजन राजा क्या का सनमान करें। अब और विलंब न करके अयो ध्या नगरी को प्रस्थान करें। सीता के द्रिगतारों के लिए रगकुल के रखवारों के लिए। जाना नितांत आवश्यक है पुत्रों के अधिकारों के लिए। वैदेही भ्रमितों संदिक्धों के चौबारे में आ पहुची। राघवशश की चंद्र का धवल अब अधियारे में आ पहुची। सोगंध उठाए बिना सत्य को सत्य कहेंगे लोग नहीं। सहयोग बिना संभव होगा फितु पुत्रों का सैयोग नहीं। सबरानी का आगमन बिन बोले गए जान। सिया सुमन की सुरभिज्यों। सबने की आग्रान जगे चेतना घ्यान। नगर में नगाले पर आघात करते हुए उद्धोशक ने यह घोशना की। महराज राम जी की ओर से सर्व साधारन को सूचित किया जाता है कि कल यग्य मंडफ में जनकनंदनी सीता अपने मातित्व की शुदता प्रमानित करने को शपत ग्रहन करेंगी। सुरेंद्र, नरेंद्र, पनिंद्र, यक्ष, गंधर्व, देवी देवता, दिक्पाल तथा प्रजाजन। जिन्हें भी शपत श्रवन करनी हो, वे अनोपचारिक लूप से सभा में सम्मिलित हो सकते हैं। यज्यस्थल की ओर यू, सीता करें प्रयान। पूड़ा हुतिके हे तुझू, यज्य करें आवान। ओम पूडमदह, पूडमिदम्, पूडात पूडमुदच्यते। पूडस्य पूडमदाय, पूडमेवावशिष्यते। सीता गतिमान, समय गतिमान, विद्यमान मंच पर प्रभुप्रतीक्षुमान। पगपग बढती हुई, आई सियराम तक। दर्शन विभोर हुई, फूली प्रणाम तक। पहुच गई स्यकी द्रिष्टी राम, रिदय कक्ष तक। सरिता ज्यू सिंधु तक, वल्लर ज्यू बिक्ष तक। पूनाहुति देने की लगन भीती जा रही, आशन का कोई मुनिवशिष्च को सता रही। शुब पर शुब शीफल धरे, कहें व्यग्र मुनिनात। पूनाहुति दो यग्य की राम सिया के साथ। वर्षों पीछे राम सिया फिर आज निकट तम आए। लज्जा भार से नत है सीता राम भी कुछ सक चाए। एक दूजे पर पढ़ने वाली लोक द्रिष्टियां टालें। सदा मुखर रहने वाले नीरव आहुतियां डालें। सीता के अंतर में जलती स्वाभिमान की ज्वाला। रोश की ज्वाला में जलते हैं वैदेही के लाला। राम अवद पति अंतर जुंद की ज्वाला में जलते हैं। मन में प्रजा के संदेहों के कंगारे पलते हैं। ज्वाला में जल जहां रिदय हो रहे शात। शांत पाठ का चल रहा वहां पे मन तो चात। नशांत लवकुष नशांत लक्षुमन नशांत सीता नशांत भगवन। नशांत मातह नशांत गुरुवर नशांत प्रिच्वी नशांत अंबर। महायग्य की उणाहुत पर प्रतिज्वनित हैं सामुहिक स्वर। ओ शांती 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 ओ शांत कर भारो। युगल पदाम बुझ पर जुकी करने सिया प्रणा। ना जाने क्यूं चार पग पीछे हट गएरां करना सकी प्रणा। वास्तव में सीता तुम प्रणम्य मुझे को प्रणाम क्यों करती हो। जन मानस की छोड़ो तुम मेरे मानस मधविचरती हो। परशपत ग्रहन के हें तु सभा में तुमको आज बुलाया है। रख कर तुम पर विश्वास पूर्ण मैंने ये चरण उठाया है। क्या कहा राम ने सुना नहीं रभु के भावों को पढ़ा नहीं। अपने में अंतर नीन सियां विगता गत का कुछ पता नहीं। सीता के कुछ कहने के पूर्व रशिवालमी की जीबोल उठे। जो नाय तुला पर तुल न सकी उसे धर्म तुला पर तोल उठे। मैं वालमी की हूँ मनुका दस्वा पुत्र प्रचेता सपने में भी मिथ्या संभाशन किया न मैंने। सीता विमला शुद्धा साक्षात महालक्ष्मी है उसे बिन जांचे आश्रम में आश्र दिया न मैंने। मैंने जो सहस्रों वर्ष तपस्या विरल करके किये संचित पुण्य नष्ट हो जाएं वे पलभर में। यदि रखने सिय का पक्ष जूट का आश्रेलू में। यदि सिय की भक्ति न अविचल पाई हो रगुवर में। सीता का प्रेम प्रमान तुम्हें गौरी से मांगा। सीता का त्याग प्रमान तुम्हारे हित ग्रह त्यागा। सीता का शील प्रमान प्रलोभन पर नहीं दोली। सीता का चरित प्रमान कित्रण की ओट में बोली। किया अगनी परिक्षा दे कर प्रबल सतित्व प्रमानित, कितने ऐसे प्रमान सीता के पक्ष में संचित, हे राम, पूर्व पुर्षों में तुम्हारे सब्थे राजन, पर धर्म पत्नियों से प्रमान का थाना प्रयोजन। विधिने फेका जीवन में तुम्हारे उल्टा पासा, इसलिए शान्त होती न प्रमानों की जिग्यासा, जान की तनए ये लव कुछ दोनों पुत्र तुम्हारे, स्वीकार करो अपनी संतति कुछ भिना विचारे प्रिशिवाल मीक के सम्यक वचन श्रवन कर, नत मस्तक होयूं सादर बोले रघुवर। भेका व्यस्रिजक युग बोधक धर्म प्रणीता, शत शत प्रमान हर वाक्य आपका देता आप जनक जी के समकक्षी, आगम भासकर भ्रमतम भक्षी, आपके कारण हे मुनी राया, रही सुरक्षित राम की छाया विशिवर आपके हम आभारी, लबकुष की ये धर्म संसकारी, विदित हमें है देवी सीता, निशकलंक निरदोश पुनीता सत्क शील शुचिता सुगुण इनसे सिय संपन स्वयं करे दो शब्द तो, जन जन हो ये प्रसन शपत शुद्धता की ग्रहन, करे दरे मनधीर संदे हानल में पड़े समाधान का नीर उन्नत कर निजभाल मंतर गत्य से चल रही जप रही राम कृपाल माग रही बल और कृपाल विधनासिय से रूष्ट बार बार जाँचे उसे सब जिससे संतुष्ट चलीसिया करने वही खड़ी हुई जब यक्यकी कर परिक्रमाती सत्वंती के तेज से रविशशी हुए मलीन समय हुआ गतिहीन प्रहमा जी को आगे करके इस अवसर पर इंद्र पधारे विश्मे देवा जिच्य मरुत वसुत नाग गरुल जुणे रिशिगन सारे को तू हल से भरे बैठे सब कान लगाए नेत्र पसारे पावन ता किशा पत लेने को वैदे ही क्या बचन उचारे ये जी क्यासा ये हल कोई सिता जी की और निहारे सिता है सतियों की शिरूमनी शक्तियों का परयाए है सिता जिसकी रिचाए सत्य सनातन बेद का वो अध्याए है सिता सिता गाये त्रियोर गंगा सत गुण खा समुदा ये है सिता तुम से शपत का आग है करना ये तो बड़ा अन्याए है सिता पावनता पर प्रश्न उठाना बास्तव में अन्याए है सिता विधना राजा प्रजा सभी को थी इस तिन की प्रतीक्षा भोर विबादों अब वादों में जिसकी हुई समीक्षा राम आराजन करती रही जो राम पिलै कर बीक्षा मही जथी भगवती जिया फिर देने चली परीक्षा मन सावा चाकर मना राम का आरा धन किया यह सत्य है तुभू देवी अपने अंक में शरण दे स्वप्न में भी पर पुरुष का नहीं मैंने चिंतन किया यह सत्य है तुभू देवी अपने अंक में शरण दे रागव के आदेश का अक्षर सह पालन किया यह सत्य है तुभू देवी अपने अंक में शरण दे रामा तिरिक्तना मन्य नहीं नहीं सुमिरन किया यह सत्य है तुभू देवी अपने अंक में शरण दे रिदयस पंदन ने सदा राम का ही वंदन किया यह सत्य है तुभू देवी अपने अंक में शरण दे आदि मत्य अवसान बस राघव को अरपन किया यह सत्य है तुभू देवी अपने अंक में शरण दे अपने अंक में शरण दे मा से अधिक संतान की पीडा अनुहव करने वाला अरदय और किसी का नहीं हो सकता सीता पर होने वाले नियती के प्रहारों को धरती भी सीता की भाती इतने दिन प्रतिवात किये विना सहती रही पुत्री की मान मर्यादा पर आँच आते देख उसका विरुदय विदीर हो गया यदि यह लक्ष्मी नाराण की लीला है तो भी आत्मा को जगजोड़ देने वाली है महालक्ष्मी के रूप में सागर की आत्मजा सीता के रूप में पित्वी की तनया वैदेही के रूप में जनक जी की सुपुत्री पावंता को पावन करके सतियों की आचल में गरिमा भरके पुत्रों को पिता के संदक्षण में धरके अपना दायुत पून कर अपनी कथा का पठाक्षेप करने जा रही है धर्ती माता उसे सन्मान सहित ले जाने स्वयम आ रही है माता ने स्विकार किया पुत्री का करुण निवेदन धेजा नागों के सरधर कर सोने का सिंहासन स्वयम प्रगट हुई रिथवी देवी दोनों भुजा पसारे कहने लगी इस लोक के वासी नहीं अनुरूप तुम्हारे राम की संगिनी राम की सहचरी राम प्रिया वैदे परम सुकी निशिंत संग लख पुत्र और पिता सने जग रंबे चली जग से सब की फुशल काम ना करके आज सिया पर बरस गए सब दिव्यस मन अंबर के बालक रोते रहे गए राम हुए पाशान संग सिया के चल दिये मानु सब के फ्राण भूमी के गर्ब से भूपे आई भूमी जा भूमी में जा समाई ऐसी ले कर गई तू विदाई जो न जाए युगों तक भुलाई जग चुभोता रहा तुझको कांटे तूने सुक साख्य वर्दान बांटे पुष्प जैसी प्रकृती तूने पाई असकेस ने हिल सुरभी ही लुटाई जो पड़ी थी पुरुष के चरण पर उसको पहुचाया तूने गगन पर अब लानारी की गर्मा बढ़ाई क्या करें मात तेरी बढ़ाई विधि के अश्याय पर मनी रोया एक पाया तुदू जे को खोया पिद को पाया तू माता को खोया निधि पिता जेसे तूने मिलाई कौन तुछ से मिलाए गवाई राम के नाम में भाग तेरा पूज है चाग अनुराग तेरा पूज है चाग अनुराग तेरा जोति सत्यों में सत्य की जगाई तुझ को शत्य शत्य नमन सी तमाई भूमी पर वह भूमी जा निज भूमी काका कर गई कैसा समापन मर्म स्पर्शी स्टब्द हम सुनकर तनिक उनकी भी सोचें तब थे इस लीला के जो प्रत्यक्ष दर्शी हर ओर नी रवता केवल आरती हरन राम की आरत वानी गुज रही है मा भू देवी तनिक राम पर गया दिखा दो सीता लोटा दो मेरी सीता लोटा दो लक्षमी बिन अस्तित्व नहीं कुछ नारायन का उचित नहीं यू करुण अन्त इस रामायन का लंका से जिस वैदेही को लोटा लाया अपने घर अपने ही नगर में उसे गवाया सीता ने मेरे कारण सारे सुख जागे मैंने जीवन भर उससे प्रमान ही मांगे हे प्रित्वी वास्तों में मेरी सास तुही हो क्यो जामाता का भीरज यू तोल रही हो है कैसा क्रोध राम का यथेश्ट जानती हो तुम उठाओ शस्त्रिया की मेरी बार्त मानती हो तुम मुझे न दिव्ध सुष्टि के मिताने पर विवश करो प्रलै के पूर्वत मत प्रलै को लाने पर विवश करो वनों की सिंधु नदियों पर्वतों की स्थिती बिगाड कर उजड गया हूँ मैं तुम्हें भी रख दूंगा उजाड कर जग पालक के हाथ हो कहीं न जग संदार सिता लोटा दो मुझे कहता अंतिम बार भैर्य धारिनी धरनी ने सहे बचन के बार मौन रही यह सोच कर मौन मेही कल्यान वह मौन ब्रहमा जी ने तोड़ा जब देखा के धैर्य किसी महराम है आज़त चधिक अधीर व्यठित कर रहा है उन्हें सियविछोह का तीर लिये देव समदाए जगत पित जगपति निकट पधारे चतुरानन सुवेद वेताने ऐसे वचन उचारे रामो चित नहीं तात आपका ऐसे विचलेत होना यह तो आपकी माया है महा माया को यूंखोना ओ सिर्चित आप अपना वे है श्रीपति रूप निहारे तिर अविभाज जुगल जोडी की सकता तनिक विचारे जाने पर साकेत धाम उनिभेट सियासे होगी विरह काल है अल्प राम सीचा है चिरसें योगी जग से जाने वाले जग में आने वाले अपने वन्शजों में शिरकाल तक जीवित रहते हैं माता प्रितु को दे गई पुत्रों का दायक को दोनों में पाले जिये दोनों का व्यक्षित्व प्रभु ब्रहम बाक्य सुन शान्तु वे शियकी अनुपस्थिती से समझे जो हरी भूमे का निभानी है ये रामयन शीराम की अमर कहानी है ये रामयन शीराम की अमर कहानी है गए ब्रहम आनिज लोक जाते जाते कहे गए मिच जाएगा शोक लब खुश के मुख देख कर बीत गई एक रात पर प्रभात आया नहीं सीता जी के साथ हो गया जूं हर सुख विदा सिया सुनी धी खोकर रही माताएं अकुलाएं कोशल्या जी की दशा वर्ण करी न जाएं हो मूर्शित है दश्रत निकेतना ज्यान फिरे लोटे न चेतना हो मात सुमेत्रा बिजना डुलावें कै कै पगतल सहलावें ओ उर्मिल जल आचमन करावें मृत्युन जय मांडवी सुनावें ओ शुत की रचि कर गही कर ठाड़ी पढ़ी मुख भाव जाच रही नाड़ी ओ राजवैज ओ शभी देहारे सिया कहां से लाएं विचारे ओ सीता नाम का सुन संकीरतन तंद्रित तन में लोटा चेतन जैसीता जैशीलवती पदित पावनी महासती जैसीता जैशीलवती पदित पावनी महासती सुन सिया नाम जैतना फिरी बल भर को फिर चली राम की मार राम के घर को रख राम लला को जिसने अंक में भर के उस मा का शीश अब अंक में है रग भर के राम राम कहे कर तजे दशरत जीने प्रान सीता सीता कहे हुआ कोशल या निर्वान कालेश्वर को आ रहा क्रूर काल पर क्रोध जगनात को हो रहा अनाथत्व का वोध मैं जी मूल अमंगल का मैं कारण मात्रिगमन का राज धर्म में गौन हुआ मनत भेदाम के मन का शोक सिंध में राम चंद्र परपल दूबे उत्राए जो मरणों परांत होते त्वेलों का चार निभाए गई सुमित्रा के कैई भी कोशल्या के पत पर प्राण यहां त्यागे तो स्वर्ग में पुनह मिले प्राणे श्वर धर्म वती सीनों माने ऐसा पुण्य कमाया विधना ने जीवन चीना विधि से जीवन धन पाया माताओं को पारलोकिक उपलब्धी हुई परन्त इस लोग की वास्तवेक्ता तो यह है पुन्य त्रिवेनी मात्र की सबय ले गया चीन चारों भ्राता हो गए रमशेह मात्रिवीन राम भरत लक्षमनर पुसूदन मात्रि निधन पर रोए करने लगे निजकार पूर्ववत मन में मात्रि संजोए चक्रवात के घात नदी चुपचाप सहा करती है चक्रमुक्त होने पे यथावत शांत बहा करती है माता का कोई विकल्प नहीं नहीं ममता का पर आए कहीं प्रभुने भी बात ये मानी हैं ये रामयन शीराम की अमर कहानी है ये रामयन शीराम की अमर कहानी है प्रभु समय समय पर अश्मेद यज्यों का करते आयो जन उनसे दस गुणित महत पूर्ण था वाजपेय का सैयो जन गो सब अतिरात्रिवा अगनिष्टो मुका अविरत हो मुकाराते रहे दक्षिना स्वरूप स्वर्ण मुद्राएं दोनों हाथ लुटाते रहे पाशान समान राम के संग सोने के सिया विराज रही यू सपतनीक यज्ञानों श्ठानों के नियमों के लाज रहे वन के वन समिधा में भूगें अगरत आहुतियां पढ़ती रहीं पर यग्यकुंद और रामुहिदय के अगन निमिश्टों भुजी नहीं दस सहेत्र बर्शों किये पित्रित उष्टि को यग्य सर्वकाल चिंकित रहे सर्वहेत सर्वग युद्धों से निवृत यग्यों से आवृत रामजी के जीवन में फिर एक अजाब सराया कैके माता के देश से एक दिन रिश्वर गार के पधारे अगवाने करने पहुचे रग खुल के सुरज चांद सितारे इंद्र ब्रिहस्पति कोजू पूजे इंद्र ब्रिहस्पति कोजू पूजे यूमुनी वर के चरण पखारे साधुशे रोमानी प्रभुने स्वयम से उंचे आसन पर बैठारे गार्य महारिश्य प्रभुने स्वयम से उंचे आसन पर बैठारे मातुल श्रीने घोडे कंबल शाल मृदुल कालीन पठाए वस्त्रा भुशन रत्न अमोलक गार्गय मुनिश्वर संग में लाए स्नेहो पहार प्रभुने सानुच मस्तक नित्र रिदे से लगाए ऐसे सुखी हुए जैसे निर्धन चिंता मणिपा कर सुख पाए लगें पूछने बार्गय से बालक संश्रीरा सपरी बार सकुशल तो है मातुल अपने राम क्यूं पूछ रहे हो देव प्रश्न तुम ऐसा भगवान राम के मातुल को दुख कैसा वे रहे सदा चारों कुमार पर गर्वित बैठे सुदूर प्रमुदित आनन्दित हर्शित मातुल का संदेश सुनो तुम सुन कर निर्ण तुरत करो तुम है गंधर्व प्रदेश मनोहर तीन कोट गंधर्व जाहाँ पर राम विजैश्री उन पर पाओ रग कुल ध्वजावा फैराओ दृश्य मनोग्य लोक जन प्यारे सब विधि है अनुरूप तुमारे है सुरम्य सुंदर सुखद सिंधु नदी के कूल करो नगर निर्मान दो रगुपति मंगल मूल सिंधु नदी के कूल पाकर मुनि वर्गार यते मातुल का संदेश्र प्राणाधिक प्रिय भरत को देकर सने हादेश्र यू बोले अवधेश्र त्याग की तुमारे सारा जगत प्रशन सा करे प्रेम का अम्रित भरा रिदय कलश में पग पावरी को पूज दिया ऐसा सन्मान राम से विरक्त को भी कर दिया वश में दल बल अस्त्र शस्त्र लेके प्रस्थान करो पाओ गंधर्वों पे विजय जिन दश में भाव कही नहीं तुम वीरों में भी अग्रगण्य प्रित्थी करो वीर रगु वह्शियों के यश में अग्रज की आग्या सिरधर के अनुज चला दल बल संग लिये पैदल सवारों का तन शक्ती जन शक्ती शस्त्र शक्ती राम शक्ती संग्रह अशेश लिये शक्ती भंदारों का तक्ष और पुष्कल भरत के दो पुत्र सो भाग्य ये राम दूलारे के दूलारों का रण में जाने के पूर्व राजा राम चंद्रजी ने राज तिलक किया दोनों सुक्मारों का चले हैं वीर बांखुरे विजय की काम ना लिये के दुरने वार शक्त्र के दमन की भाव ना लिये पिशाच भूत प्रेत दानवादी संग जा रहे गगंचरों के जुंड संग संग उडते आ रहे ये सोचते हैं युद्ध में यथेश्ट मांस खाएंगे जो आज तक मिटी नहीं शुधा वो अब मिटाएंगे दुरगम पथ चल कर भरत पहुचे मातुलधां भरत युद्धाजित मिल चले लड़ने को संग्रां इच्छाधारी गंधर्वों के बलकी मिले न कोई था रण चंडी के मतवालों में बढ़ती जाए रण की जाएंगे मुंड बाहु कट-कट जुड जाएं रख नदी में बढ़े प्रवाह जिर ने हुआ नजीत हार पा लड़ते बीच गया सबता जूज रहे गंधर्व निरंतर ने लेकर शैलूश का नाम भरत की तैना दे रही उत्तर उच्चा रण कर जैशियाम सेना पति रण नीति बनाए पर रण नीति न आये काम देवों को भी स्मरण नहीं है कप देखा ऐसा संग्रां विचलित सेना देख भरत ने संवर तास किया संधान पीन कोटी गंधर्वों के फ़र लिये एक ही पल में फ्रां शत्र के दल में बचान कोई करना पड़ा जुध अवसान गाने लगी दिशाएं चारों जुधाजित राम जी के मातुल भरत राम जी का विशेश स्नेह पात्र और आम के पास दोनों ने ही चुधि में विज़े पाई सिंधो नदी के दोनों तट पर अनपम नगर बसाएं ऐसे प्राणियों से भरे भू मंदल पर बाद प्रलै के सिष्ची हो जैसे भरत युधाजित ही ये जान दुष्कर युध को जीता कैसे जन जीवन सामान्य हुआ फिर रहने लगे जन जैसे थे वैसे जैसे यहाँ पे हुआ ही न हो कुछ रहने लगे प्राणि फिर ऐसे दो पुत्रों में दो नगर दिये भरत ने बाच तक्ष शिला महानगर के तक्ष हुए सम्राच नगर पुष्कला बत हुआ पुष्कल के आधीन राज काज में हो गए राज कुवर कलीन भरत जी इतने दिन अबद विमुक थे परंत श्री राम सर्वदाउं के सन्मुक थे दोनों पुत्रों को स्थापित कर ओने शिंत भरत लोटे घर करके सर्ष राम पदपंकज बोले तुम कैवल नहीं अग्रज बंधु सखा पितु स्वामी सहारे हर नाते पे उज्य हमारे ऐसे वचन और मत कहना जिन को मान दूर पड़े रहना अग्रज ने अनुछ पर निहोदगार प्रगड करते हुए कहा सच पूछो तो भरत बिना मुझे को आराम कहा है जहां राम है वहा भरत जहां भरत है राम वहा है संग राम के सदा भरत का स्मरन किया जाएगा भात प्रेम में दोनों का दिश्टान से दिया जाएगा प्री राम जानते हैं कि भरत उनकी प्रतिशाया है भरत के पत्रों की और से निशिन थोकर एक और दायत उन्हें सौपते हुए राम जी ने कहा प्री अभरत राम के कांधों से कुछ कंदा इत्व का बोज करो लक्ष्मन पुत्रों के लिए सुरक्षित सुन्दर सान की खोज करो यज्य पि लक्ष्मन छोटा तका पि मैं सदारिनी लक्ष्मन का हूँ सुनिये भ्राथाशी पूर्वान चल अनुपम अपूर्व अतिपावन है वह ब्रह्म पूत्र प्लावित प्रदेश वहां कामाक्षी का शासन है साम्राच्य वहां का लक्ष्मन सुत अंगद को सेयश कर होगा रगुवर बोले होकर प्रसन वहां अतिप्रसन प्रियवर होगा राज्या विशेक किया अंगद का रगुवर ने पितु संग चलावे है बंदु पे शासन करने है चित्र केतु लक्ष्मन समान बलडारी अब है उसके राज्या विशेक की बारी अंगदेश सर्वत्र सुदर्शन सारी प्रितिवी का खर्शन गंगा वैतर रीव गंद की विश्मती नदिया ये अंग की है उत्कल नेपाल जहां तक अंग का है विस्तार वहां तक अंग पे चित्र के चुका शासन पातली पूत्र में दिया सिंहासन पुत्रों को शत्रूग्ध के दिये स्थान शुभ देख एक बना मधुरा अधिपती मालवा अधिपती एक एक का नाम सुभाह बाहु बली रणबांकुरा दूजा डरे नकाहु नाम शत्रूभाती प्रवल अनुजात मजों को निधिया बांटी लब खुश के लिए सोचा ही नहीं किस वार की जोर हमानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है ये है मृत्यू लोग है और मृत्यू लोग को परिभाशित करने के लिए तक चेक प्राणी को यहां मृत्यू का भरण करना पड़ता है किसी न किसी आयू में क्यागना पड़ता है धारण की हुई काया को भूलना पड़ता है जगत की माया को ज्यानी वही है जो मृत्यू को महोत्सर की तरह मनाते हैं उसके आने से पहले ही सांसारिक गायत्यों से निवृत्त हो जाते हैं राम जी भी लगभग गायत्यू मुक्ध हो जोके हैं जो कुछ अवशिष्ट है उसे पूर्ण करने में लगे हैं जानकी के भूमी में प्रवेश करने के पश्चात प्रभू भूमी पर विद्यमान अभश्ट रही है परन्तु विदेह होकर आत्मा तो विदेही के साथ ही विदा हो गई थी अब प्रभू की भी मानव दीला समाप्ति की ओर है काल राम से दिर्ग काल तक आँखें रहा चुराए जिसी प्रतिक्षा में किनाथ को ध्यान कब उसका आए एक दिवस वे काल रियंता राम का इंगित पाकर राम के गवारें साधु वेश में हुआ उपस्थित आकर काल ने लक्षमेंजी से निविदन किया मैं अक्बल का दूद हूँ सुनिये लक्षमन आर्य महाराज शीराम से मुझे व्यक्ष गतकार्य कर दीजे विनती मेरी भगवन से कर जोड दर्शन दी तच्छन मुझे कार्य दूसरे छोड विनय करूं कर जोड लक्षमन जी ने अविलंब रामजी से कहा सुनिये रगु कुल चन्द द्वार खड़े एक रिशी प्रवर पोटिक रविश शी मन्द सन्मुक उनकी कान्थी के सुनो लखन प्रिय प्राम सादर ले आओ उने निश्चित है कल्यान रिशिवर के साख्षात से ओ अरग्य पाध्य से करपद पूजन रिशिवर से उचे रगु नंदन ओ क्या संदेश महा मुनिलाएं करके कृपा सुनाया जाएं ओ जगत पिता ब्रहमा की बानी आपको सुननी मुझे सुनानी ज़िशी ने इस व्यक्तिकत साख्षात को गोपनिया रखने के लिए राम जी से कुछ ऐसी मांगती जो गुपत वारता हम में हो उसे और न कोई श्रवन करे यद श्रवन करे या देख भीले तो प्राप्त आपसे मरन करे स्वीकार हमे है महामुने हम श्रवन करे और आप कहे राम की ओर से निर्भय मिस संदेह और निश्चिन्त रहे लखन रहो तुम द्वार पर और ये रखो घ्यार राम और रिशिके मथ जो डालेगा गवधार जाएंगे उसके प्राण राम जी को काल ने काल से पूर्वकाल की कथा स्मरन कराते हुए कहा प्रभु प्रवयकाल परशात आप नित्रा निमगन थे सागर में संभव तह सुंदर सुखद स्वीष्टि का स्वप्न सजोए अंतर में मैं काल आपने सर्व प्रथम तब मुझे को ही प्रगटाया था पिंजरों से पंची ले जाने का दूत मुझे छेहराया था ए जग पालक जग सिष्टाने यह संदे सा भिजवाया है इधिवी पे आपके रहने का अब समय पूर हो आया है यदि योर अधिक रहना चाहें तो स्वेच्छा से रह सकते हैं पर परमधाम में रमा सहित सब पंच आपका तकते हैं प्रभु निर्धारित काल अब नहीं आपके पास शून्य काल में कर रहे स्वामिया अपने वास काल अपका अदास काल की व्याक्षा करते हुए राम जी ने काल से कहा हमको विदित पल चिन दिन माह वर्ष सुनो प्रियकाल ये तो अंग तुम्हारे है विदि के लिखे अनुसार तुमने ये अंग कहीं पे घटाए और कहीं विश्थारे है किनी का जीवन हुआ गर्भ में समाप्त कई लेते ही जनम पद लोक सिधारे है काल जई कोई भी तिकाल में नहीं है कहीं सत्य तो ये है के हम तुम ही सिहारे है कर ही रहे थे वार का अभी राम और काल दुर्वा सारिशी आ गए चल आन्धी की चाल इनकी ख्याति विशाल इस समय दुर्वा साता आना किसी दुर्वा सारिशी अत्र के आत्मज़ सिधियों के स्वामी है तपो बलधारी है पुण्यों से किये हैं कई वरदान प्रप्त पर अभिशापों के अक्षय भंदारी है लखन से बोले के संदेशा जो ये राम जी को समय है कम और काम बड़े भारी है करके न मन बोले लखन के गोपनिय मंत्रणा में व्यस्त अभी अवध विहारी है कहो राम उसे देप्रथम अभ्यागत पर ध्यान असेहनी यह अन्यथा अवहेला अपमान लखन धरम संपक में है राम की आग्या कैसे पाले रिशी की अवग्या से कैसे बचे रामानुज लखन उपस्थित है सेवा कह अनुप्रहीत करें प्रजा नहीं तुमने ऐसा सोचा कैसे करके अवग्या कोध हमेना दिलाओ लक्षवन करना सकेंगे हमको धागनी ध्यमे धारग राम और उसकी ये सत्ता हो जाएगी शाप्या तो भस्म अयुध्धा हो जाएगी बुरा न माने सत्यवचन लक्षवन कहता है हम दोनों के नासाग्रे क्रोध भरा रहता है आपका स्वेश अनंत अनंत नाम है मेरा हम दोनों को कहीं न कहीं दंभने घेरा एक शमता है कि मेरे मन में ममता है आप में शापित करने की अद्भुत शमता है पर्शुराम का स्वरण मुझे तू दिला रहा है मूरक रजकर को परवस्थे मिला रहा है भूके सिंख के जैसे मेरी अभी अवध्था बुला राम को तुरत करे कुछ मेरी ववध्था रखा मैंने आपको बातों में उलजाए ताकि प्रतिक्षा का समय खले नहीं मुनिराए मैं भी थाने रुपाए अवध्थ प्रिय लक्ष्मान के मन में ऐसा विचार आया मेरे वद्थ से अवध्थ का होता यदी कल्यान प्राणों से प्रिय अवध्थ पर योचावर है प्राण दुर्वासा के क्रोध से परिचित लखन कुमार चले राम की और फिर अवध्थ की और निहार वारता में व्यवध्थान की विवश्टा रकर करते हुए बोले विघन जो आकर मैंने डाला दुविधा ग्रस्था में प्रतिपाला ओ द्वार खड़े दुर्वासा मुनिवर तक्षन दर्शन का हट ले कर ओ यदिन आपके सन मुखाता देते शाफ अवध जल जाता ओ जुर्वासा को दर्शन दीजे अबद पुरी की रक्षा कीजे ओ द्वारे खड़े जान मुनिराई काल को दी रघुबर ने विदाई सीखे कोई राम से रिशिमु निखासत का तज प्रभुत पर शीवरन को करके प्रणाम प्रभु ने पूची कुशलाई मुनि दर्शन मात्क से भूल गए चत्राई क्रोधाग निपे जैसे पड़ गया शीतर पानी मृद बचन राम के सुन बोले मुनी ध्यानी रख कर वर्श सहेश चक नियमित व्रत उपवास आज उपस्त हम हुए खरदाता के पास पिछनी पर तुम राजते विश्ण रूप हे रां व्रत पारण के एतु हम आये हरी के धा साधु कक्ष में देकर आसन रघुवर भोज करें परिवेशन रिशिवर रुची रुची भोग लगाएं रघुवर भोजन देते जाएं अम्रिक रस चक हस्त कमल से भाव विभोर सुमुनि विभल से साधु वाद रघुवर को देकर मुनि वर चले विदाई लेकर प्रतिग्वन तुने रगे काल कथित संबाद अपने प्रण का कर स्मरण उपजा अधिक विशाद ओ किन करतव जब विमूढ नरेश्वर मुखनत नैन हुए है निरुझर ओ नात धर्म संकट में पड़े हैं धात बड़ा या वचन बड़े हैं ओ प्रिय रघुकुल प्रिय रघुकुल का प्रण इनसे कुछ कम प्रिय नहीं लक्ष मर्या ओ जब से राजा का पद पाया दुख अपनों को देता आया यदि घाओ लगा कभी कोई मेरे मन को तो पीर का अनुभव हुआ सदा लक्ष मन को यह सत्य राम को सदा रहे पर लक्षित जग राम से और लक्ष मन से राम सु रक्षित प्रभु के मन की जान कर दुविधा संकत पीर पर विनम्र निश्यय सुद्रिड करके बोलावीर मोह विवश्य प्रभु कुछ न विचारो मस्तक से प्रणभार उठारो हरिश्चंद्र से दश्रत जीतक सबने वचन किये हैं सार्थक आप हैं मर्याद अवतारी राम वचन का मूल्य है भारी मुझे अब क्या पर करदंदित करिधर्म को महिमा मंदित विकल राम जी ने एजिया निर्ण एक कल पर टाल निशी जग कर दरवार में आये प्रात एकाल मंत्री गुरुदेव सभासद को सारा वृत्तांत सुना डाला सच मुच्य धर्म संकट है परीक्षा रघुवर की लेने वाला यदि लक्षुमन को दंदित करते तो प्रभु दरवस्पगवाते हैं और बचन भी मुख होते हैं तो रघुपुल की रीतिल जाते हैं विशम परिस्थिति में सदा गुरु ही आते का गुरुवर पर निर्भर करें सुर नर्मुनी और राम चिमिरा चादित चतुर दिशी मान संत शुत ग्रंथ सब गुरु ही देते सुझा आगम समत पंच गुरु अशिष्थ बूले किस समय आने के लिए रुके थे घटने वाली घटनाएं हम पहले देख चुके थे बंधु विछोह स्वजन पर जन के संग सापेत में जाना तुमने स्वयम या निर्धार क्या अब तुमें बताना देते हैं गुरु मंत्र तुमें हम राम दिविध उपयोगी जिससे लखन के प्राण तथा कुल धर्म की रक्षा होगी सदा सदा के लिए लखन का परित्याग कर डालो परित्याग परियाय मृत्यु का नीत यही अपनालो मुनिवशिष्ट की हितो पयोगी सीखर दे कर धारण वचन की रक्षा को प्रभु ने ये वचन की ये उच्चारण अब से जीवित को मृतकों की गणना में धरता हूँ सबकी साक्षी में लक्ष्वन का परित्याग करता हूँ नैनों में राम जविरक मन में प्रभु भजके तक काल चले सो मित्र सभा को कजके जब राम ने क्यागा तब जी कर क्या करना लक्ष्मन ने सब विधी ये तकर समझा मरना पत्रों के न सिंदूर की लाली इसलिए मेहल पे रिष्टी न डाली उर्मिल से अनुमत नहीं मांगी ग्रिह त्यागा ग्रिह लक्ष्मी त्यागी चरण रुके सर्यू के तट पर अंतिम विधा अबध को कहकर उतर पड़े सर्ता के जल में कल्विलीन करने कल कल में लिया लखन ने योग से प्राणवाय को रोक कर गए महा प्रयान में देह सहित परलोक श्री राम के प्रत्यक्षय सने पुनिशेश नाग की धर के देह हर के हित सेज बनानी है ये रामायन श्री राम की अमर कहानी है ये रामायन श्री राम की अमर कहानी है लक्ष्मन के महा प्रयान के पश्चात सोच रहे हैं रगुनात अनुज सेवक रक्षक फून विश्वास लखन को खोकर क्या बचा है उनके पास जीवन संगिनी वह तो पहले ही छूड़ चुकी है अब मोह की यह अंतिम कड़ी भी ठूड़ चुकी है धीर धुरंदर धीरज खो रहे हैं अपनी रच्य हुई लीला को बिस्मृत कर बंधु के विचों से आकरां थो रहे हैं रोम रोम को राम के साले लखन विचों नैनों से चबी नहीं हटे मन से जाए नमोह दुस्ते हैं बंधु विचों जब आत्मा पर मोह कावरन पड़ जाता है तो मनुजोया परमात्मा भावगता की वेदना से बच नहीं पाता है सीता बिन जीवन शुन्यराम लक्ष्वन बिन जीवन हीन हुआ यू विकल सर्प जैसे मणी बिन व्याकुल जूजल बिन बीन हुआ यू लगे के जैसे जीवन में करने को अब कुछ बचा नहीं जैसे नितांत एका की हूँ संग भात पुत्र और प्रजा नहीं गुरु देव मुझे आग्या दें तो अब नर लीला संबरन करूं प्रिय भरत को देकर राज काज लक्षमन का पथ अनसरन करूं गुरु वर बोले नहीं भरत राम विन कोई सुख स्वीकारेगा यदि तन को प्राण तजीए तो तन कैसे जीवन धारेगा गुरु देव ने राम को यहगी स्मरण कराया आप हैं लक्षमी संग विश्ण रूप में सित सदा आवा गमन प्रसंग कहने सुनने मात को नाच आप अन्यत्र आते जाते हैं कहां यत्र तत्र सर्वात्र राम राम बस राम हैं ले प्रस्टाब जो राम का भरत पे गए वशिष्ट राम नहीं तो भरत नहीं बोला रगवर निष्ठ राम ही मेरे इश्ठ भरत ने अपना मनोभा प्रकट करते हुए कहा जब प्रभ को बनवास दिया गया तब मैं न था जाऊंगा बन गास वहां राम जहां जाएंगे जान भरत की भाव ना बोले भाव कराम मुझे कभी कहा भरत बिन सुख निव्रा बिश्रा एक प्रान दोना प्रेम मूर्ती राम से च्याग मूर्ती भरत कह रही हैं तब चरणों की पाद का पूजी चरण समान अब साक्षात चरण मिले कैसे तजू सुजान इन में ही खल्यान प्रेम के धाम भरत ने राम के साथ चरने का उन्हें एक और भी तर्क दिया प्रभू ही कहें कि मूर्ताया बुधि मानिकं पदवरदानी तज राजपद पाने को अब मैं उचित मानू माया संग रहने को या के माया पती भगवान संग आने को प्रभू जन जन पेलों ताई क्रिपा अनू मत देदी संग चलने की जाने अन जाने को भरत की विनती के अपनों की गिनती में रख संग ले लो इस पात की पुराने को अनू जों के पुत्रों में विभाजन धरा का किया सब को बनाया स्पामिठो और ठिकाने का देवी मैया सीता जी के स्वाभी मानी कुवरों ने कभी कोई हट नहीं किया कुछ पाने का कहते वशिट के उचित ये तमय है राम राम के आत्मज सिया सुतों को बसाने का उत्तरा धिकारियों को उत्तरा धिकार सौप कीजिए विचार प्रभु निज लोक जाने का उत्तर को शलका दिया लब को राज्य विरात कुष को घोशित कर दिया भारत का सम्राथ देधक्षिन का पास वीर गुणी धर्मा आत्मा एक से बढ़तर एक स्वयम किया श्री राम ने लब कुष का अभिशेक्ष गर्वित उनको देख्ष राम जी सबको यथा स्थान स्थापित करते जा रहे हैं महा प्रयान की दिशा में सरंधर के जा रहे हैं लब कुष लूप में राम विभाजित दो दो सिंगा सन पर स्थापित संदेशा मध पुर्भिजवाया गमन पूर्व शक्रगन बुलाया रिप सूदन ने विने सुनाई नेह जो मुझ पर है रघुराई चरणों की छाया में बिठाके लेचल ये निजदास बनाके होते सदा कनिष्ठ के सरवाधिक अधिकार इस कारण शत्रूगन की विन्ती की स्वीकार शीराम के महा प्रयान का संबाद पाते ही अगनित वानर अरुरिच अयोध्याए सबने अपने मनतव्य सहर्श सुनाए हमाए साथ गमन का निष्टाय करके अब धेश्टी लगी है निर्णै पर रघुवर के खल जो राम काम में सहयोगी हुए आज उन्हें ना कहना राम जी के वश्ट में कहाँ प्रभु सुग्रीव के मन को पढ़ कर बोले बचन लेह में जड़ कर मित्र अभिन अंग तुम मेरे मुझ पर तब उपकार घनेरे तुमने ऐसी प्रीटी भिखेरी तुम बिन कही नहीं गती मेरी जितने अनुचर मित्र तुमारे वे सबके सब मुझे को प्यारे ये से वक निस्वार्थ है बबत लिए निश्कार सबके सब वहां जाएंगे जहां जाएगा राम लंका पति से कहने लगे मेत परायन जब तक जग में तनजीव करेंगे धारन तब तक लंका पर होगा राज तुमारा निश्कल नहीं होगा ये वर्दान हमारा सीता जी हनुमान जी को अमर्ता का वर्दान दे चुकी थी उसका अनुमदन करते हुए राम जी ने कहा सुनो प्राण प्रिय के सरिनन्दन जब तक राम और राम आयन तब तक तुम धरती पे रहोगे राम कथा अविराम सुनोगे जामवंत से बोले रगुवर आयु तुम्हारी जब तक द्वापर द्वापर और कल युग की संधी पर ग्विविद मयंद के हो हस्ता शर जिन सब ने राम पद मेरत की उन सब को संगले रगुपत की योजना महा प्रस्थानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है ये रामायन शीराम की अमर कहानी है राम कथा का हो रहा अब यहां उप संधार आश्ट जन को संगले जा रहतार अन्हार जगत से जा रहतार अन्हार अगनी होत्र की अगनी शुब हर के आगे जाए बाज पे यके यक यका छत्र रहा सिर छाए राम की शोभा बरनी न जाए नर लीला करके शीराम लोट चले अब अपने धा सत्ता पाप की मिटा के जोत धर्म की जला के करके पूर यहां के काम लोट चले प्रभु अपने धा दहने पार्क में हैं शीदेवी विराजित वाम पार्क में हैं भूदेवी सुशोभित ओंकार और बशचकार संग वेदों की माता गायत त्री हैं मुखरिक अस्त शस्त नर्वन के चले संग भगवन के अस्त शस्त नर्वन के चले संग भगवन के चहुं दिशी गूजे राम ही राम लोट चले प्रभु अपने धा दिव्यवेद शी राम संग रहमन का तन्धार निज मुख से करते चले अपने मन प्रोचार लगे भ्रमर उन्जार ओ, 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 पश्चिमा भी मुख रग वीरा अब लोकन किया सरियो नीरा राम हरे जै राम हरे लोट चले निज धाम हरे ओ, ओ, उच्छर जल में उठ रही भवरे लहरे पुश्प माल बन सबरे राम हरे जै राम हरे लोट चले निज धाम हरे अंतिम बार प्रणाम कहें करके अंतिम स्नान सर्यू से अंतिम विदा माग रहे भगवान परमधाम को लक्ष कर जहां कड़े रघुनात ग्रहमा जी वहां आ गए लिये देव गण सात ओ राश राश फुष्पों की बर्शा सुर्गन कर रहे हर शा हर शा राम हरे जै राम हरे लोट चले निज धाम हरे ओ गाहन वादन अनुपम सद्भुत रिट्य अप्सराएं कर प्रस्थ। राम हरे जै राम हरे लोट चले निज धाम हरे ओ ब्रहमाजी बोरे रगुनंदन स्रीकारे वंदन अभिनंदन राम हरे जै राम हरे लोट चले निज धाम हरे ओ सानुज अब निज धाम पढ़ारे कब से सब वहां पंत निहारे राम हरे जै राम हरे लोट चले निज धाम हरे धरे शतुर्वज रूप प्रभूप या अव्यक्त स्वरूप स्वागत है हर रूप में चले त्रिभूबन भूप ओ रूप यताथ न कोई जाने केवल सीता ही पहचाने राम हरे जै राम हरे लोट चले निज धाम हरे ओ वही जाने तुम जहें जनाते कृपा पात्र कां सब को बनाते राम हरे जै राम हरे लोट चले निज धाम हरे गोप्रतार के घाच से सानुजुश्री रगवी अपने स्थाई लोक में गमन किया सशरीर बड़ी शुब घड़ी आई जोत जोत में समाई वे विलीन विष्ण मेरा फिर वही श्री हरी वही हरी धाम अपने मूल का रूप में अप है सित भगवान सिवबन में चहूर सब करने लगे गुनगान अपने अपने स्थाई राम हरे जे राम हरे नारायन अभी राम हरे शांताकार प्रभो वेश्वाधार विभो मूल सरूपम देव्यनूपम कमला पति परम प्रिपार जय जगदीश हरे जुम भवतन के प्रिपार जय जगदीश हरे नीन कभी कच्छपतन धार कभी लिया बरा हवतार कही नर सिंग कही वामन रूप परशु राम कही राम स्वरूप राम हरे जे राम हरे नारायन अभी राम हरे एरा जीव नयन विश्णू भुजग शयन देव दयारणव युग-्युग संभव दस अवतारों की माल जै जगदीश हर तुम भक्तन के प्रतिपाल जै जगदीश हर सब तुम में तुम हो सब माहि तुम से भिन कहूं कचुनाई हर तुम से बलबूत ही विवेक सूर्य एक रश्मिया अनेक राम हरे जै राम हरे नारायन अभिराम हरे देवप्रिय देवं छंकर प्रिय रामं नित्य चिरंतन सत्य सनातन फित चारों युगति हूं काल जै जगदीश हर तुम भब्तन के प्रतिपार जै जगदीश हरे नहीं गतिमान नहीं छविमान नहीं तब आदिमा ज्यावसान सयम को रखते नात सहेज जग में देते भी ग्रह भेज राम हरे जै राम हरे नारायन अभिराम हरे ब्रहम जीव माया तुमरी ही छाया जै लक्ष्मी पति जै माया पति सब पर रहे माया डाल जै जगदीश हरे तुम भब्तन के प्रतिपार जै जगदीश हरे नाम तुमारा कारण हार संबल आश्रय प्राणा धार अजपाजप का हो आप्यास सुखल प्रदायक द्रिर विश्वास राम हरे जै राम हरे नारायन अभी राम हरे नहीं जप तप साधन नहीं व्रत आराधन मंगल कारण केवल कीर्टन कीर्टन प्रिय राम रसाल जै जगदीश हरे तुम भगतन के प्रतिपाद जै जगदीश हरे राम हरे जै राम हरे रारायन अभी राम भत्राय राम चंद्राय मान से बरगो नादाय नाथा फीदाय अफ़त ए राम चंद्राय राम जै राम जै राम ब्रह्मा से उनके लिए यूं बोले भगवान मेरे अनुचर होकर जो जन यहां आए उनको भी उत्तम लोक में भेजा जाए ब्रह्मा ने कहा वे सब सद्गति पाएंगे संकानक लोकों में रखे जाएंगे भूमी पे जो कपी भालू गए थे देवों से खुच्पन हुए थे कार्य समापन कर जब आए सब निज निज देवों में समाएंगे थे सुप्रीव सूर्य के आत्मज। सूर्य में मिल गए वानर कनकज। जितने धी थे स्थावर जंगं। सब ने गति पाई सरवों कम। उत्तर रामायन का भक्त गण। लौकिक अन्त यहीं है। इसका अर्थ नहीं के राम के काथा और नहीं है। हर यनंत हर कथा नंता कोटी कोटी रामायन। सुर्य नर्मनि गंधर्व निरंतर करते हैं पारायन। हमने जो कुछ शवन किया जो सोचा लिखा गाया। वास्तव मेवे सब कुछ हम तक राम के द्वारा आया। प्रान वाय बन राम हमारे तन ने डोल रहें। हम स्तो के वल खोल रहे मुख राम ही बोल रहें। राम कथा शिव ने रखी मानस मत्य सजाए। देविय। मां खोती सुना सुन्दर अब सर पाय। ओ वही कथा लोमश ने पखानी। काक भुछुंदी हुए सुन ग्यानी। राम हरे जै राम हरे जग पालक सुख धाम हरे। ओ लोमश से जो काग ने पाई। कथा गरुण को वही सुनाई। राम हरे जै राम हरे जग पालक सुख धाम हरे। ओ वालमी की हुए नारद प्रेरित। किया कथा को काविस सहजित। राम हरे जै राम हरे जग पालक सुख धाम हरे। ओ अजवती तुलसी का मानस। जिससे छलका राम सुख धानस। राम हरे जै राम हरे जग पालक सुख धाम हरे। एक से एक बड़े यहां काव्य प्रवीन कवींद्र। उनके नख की जोत ले जिल मिल करे रवींद्र। ठाकुर ठाकुरानी सुनो चाकर की अरदास। प्रिजय मेरा मंदिर बना। उसमें करो निवास। जब जब जनम जहां जहां पाओं। युगल रूप की महिमागाओं। बहती रहे राम रसधारा। करता रहे स्नान जग सारा। राम राम सीय राम जजरम। राम राम रामें फिरामें की रवे रमें मनो रमें सहस्त नाम तक तुने राम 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 बरा अने। जैश्ती राम। नारायन स्वयम को नो अवतारों में लग्द कर चुके हैं दस्वे अवतार की समय को प्रतिक्षा है राम जी श्री हरी का सब्तम अवतार है प्रभु ने अपने प्राकट्य के लिए त्रेता युग एक्छ्वाकुवंश अयोध्या नगरी महाराजद अश्रत तथा महारानी कोशल्या का चुनाव किया जब हम रामायन का पठन शरवन करते हैं तो जिस युग में प्रभु ने अवतार लिया उसी युग में जीते हैं श्री राम अपने जो मर्यादित चरंचिन इत्वी के विशार वक्षस्तर पर अंकित कर गए हैं वे आज भी जियोके त्यों विद्यमान हैं महालक्ष्वी सीता ने जिस पतिवरत धर्म की स्थापना की वे आज भी नारी जाती को अपवर्ग प्रदान करने वाला है रामायन का कोई भी पात्र ऐसा नहीं जिसमें कोई न कोई विशेश्ता न हो महाराजा दश्रत केवल चक्रवर्ती समराथ नहीं थे अपित्व दस रत अर्थात दस इंद्रियों के नियंता थे तीनों माताएं ममता, करुणा तथा स्नेह की त्रिवेणी थी भरत की रति, लक्षमन की विरति, शत्रुग्न की सुगति, श्री राम की सुमति जिसे प्राफ्थ हो जाएं वह संसार का सबसे धनाध्य वेक्ति होका श्री हनुमान, परम शक्तिमान, राम जी में भस्ते थे जिनके प्राण उन्होंने नरवानर की मित्रता करा कर, वानरों को नरों से उची शेडी में पहुँचा दिया कपिश्वर सुग्रीव का सहयोग तथा जामवंद जी की नीती सराहना के योग्य हैं महराजा रावन कोटी कोटी धन्यवार के पात्र हैं, जो रामावतार का हेतु बने वे जानते थे कि कामस्तन से इश्वर भक्ति नहीं होगी और पापों का समुह नश्ट करने में परमात्मा के अतिरिक्त कोई भी सक्षम नहीं अतयव उन्होंने मंदोदरी यादि के लाग समझाने पड़ी दुराचरण के पत पर चरण बढ़ा दिये रावण ने अपने बंध बांधव, पुत्र पौत एवं सजातियों के उधार हेतु रामजी को पहले सुपा अपनी मुक्ति का उपक्रम अंतमी किया और मुक्ति का अवसर भी उन्हें उनके अनुज बिभिशन के सोजने से प्राप्थ हुआ यदि अक्षर का अक्षरण नहीं, धुनी का विद्धुंस नहीं, तो राम कथा कालातीत है, सार्व भोमिक है, अमर है रामायन केवल गाथा नहीं, वरन वेद रूप है, गायत्री की भाति जियोतिर्मई है जिन्होंने ये कथा पढ़ी या सुनी, उन्होंने प्रयाग आदी तीर्थों, गंगा आदी नदियों, नेमिशारणी आदी वनों, तथा कुरुक्षेत्र आदी धर्मक्षेत्रों की यात्रा पूण कर ले ये है पूणिय कथा आयुवर्धिनी, पापनाशिनी, तथा मनवांचित सुफलदाइनी है, जिसने रामायन का अन्शमात्र भी आत्मसात कर लिया, वह परमात्मा की अनुकंपा का अधिकारी हो गया हम रामजी के श्री चर्णों में अपनी याचि का माता जानकी के माध्यम से रखना चाहते हैं, उनसे निविदन करते हैं कि हे माता, जब सुफ़सर देखो, तो रामजी से हमारी दीन दशा तनिक बढ़ा चड़ा कर कहना, उन्हें दीन बंधु, क्रिपासिंधु, भक्त व अशरण की शरण जैसे विशेशणों का स्मरण कराती रहना, और यह भी विंती कर देना कि दास को अपने सगुन रूप की अनुपाएनी भक्ति ब्रदान करें, रामायन अनादि है, अनंत है, असमाप्त है, तो उसके समापन की घोशना कैसे की जाएं। कवि की अपनी सीमाएं हैं, कहता जितना कह पाता है, कितना ही कह जाए लेकिन अनकहा अधिक रह जाता है, और उसी अनकहे को कहने के लिए बार बार जन्म लेने की कामना करते हैं। रामायन का नहीं समापन, पुनि पुनि राम का प्रत्या वर्तन। जे राम हरे, सीता पति श्री राम हरे, गुणधाम हरे, सुख राम हरे। जे राम का पति श्री राम आयन जी की, रिखन हरने, शुब करने सभी की। आहे पिशिरा मायरी जीते तिल्य हर रिशुब तरी समीते वाल मी किने मंगल कारी कथा काव्य में प्रथम उतारी वेनित वंदन के अधिकारी प्रथम आरती करें उनी की आरती करें उनी की आरती शिरा मायरी जीते तिल्य हर रिशुब तरी समीते प्रहमादिक संग नारद गाएं सनकादिक गाते न अघाएं शारत शेश अशेश बताएं की रती श्री बजरंग बली की आरती शीरा मायरी जीते येदिन हर रिशुब करने सभी की मानस में शिवरकी सजाकर कही उमां से अब सर पाकर राम रामा पति गुण रतना कर महिमा अगम अपार हरी की आरती शीरा मायरी जीते येदिन हर रिशुब करने सभी की काग भुशुन्दि गरुण सन भाकी सित भय करि सुनी दो पाकी धन्य धन्य जिन शवणन चाकी राम कथा अम्रित समनी की आरती शीरा मायरी जीते येदिन हर रिशुब करने सभी की चारो वेद नेती कही परवस गावे शास्त्र पुरान सुगुन जस प्रानी पाथर राम है पारस स्वर्ण करेद ती महामनी की स्वर्ण करेद ती महामनी की आरती शीरा मायरी जीते येदिन हर रिशुब करने सभी की रगुकुल के निरिप धर्म धुरंधर दशुरत अक्षय कुण के सागर नारायन निजवचन निभाकर पद्री की प्रदान की तुशी की आरती करो महामनी की आरती शीरा मायरी जीते येदिन हर रिशुब करने सभी की कोशल यार मात सुमेत्रा कैकेई मधुमई चरेत्रा मात्रि सिवेणी परम पवेत्रा चरण धूली धर शीष इनी की आरती दिलो माता अश्री की आरती शीरा मायरी जीते येदिन हर रिशुब करने सभी की राम भरत लक्षमन रिप सूधन चार चंद्र अकलंक सुपावन महराजा दश्रत के प्रण धन चारो देन इन जननी की आरती चारो जाता श्री की आरती शीरा मायरी जीते दिलो हर रिशुब करने सभी की रगु कुल जनक वन्ष मेनाता एक के सुत और एक की सुजाता शुगल जोडियां आनंद दाता रवी शशी की आभा कर धीकी आरती चारो पती पती की आरती शीरा मायरी जीते दिलो हर रिशुब करने सभी की सीता मांडवी उर्मिल प्यारी लगु कन्या शुच की इर्ची जुलारी चारो पुष्क की एक भुलवारी एक ससुराल चार भगिनी ते आरती शीरा मायरी जीते दिलो हर शब कर सभी की राम बान से जो गए मारे वे खल भी सुर लोक सिधारे राम सभी के तारन हारे देश्चित सुगति राम उस परशी की आरती शीरा मायरी जीते दिलो हर शब कर सभी की सियारा मने क्रिपा लुटाई शीहन मान जीवे सहाई मैंने प्रशाद रूप में पाई यूठन गोस्वामी तुल सीखी आरती शीरा मायरी जीते दिलो हर शोब कर सभी की रामायन की आरती जो गाएं एक बार जग में दूर लब सुख मिलें राम मिलें उस पर चारा युग स्युलाक में राम सिया हैं व्याप्त हर अनन्त हर की कथा होगी कहां समाप्त ओ जब जब जग में आएंगे रावन तब तब कद तेंगे नारायन राम सिया राम सिया राम जे जे राम ओ युग भीते सिया राम को जाकर अंतर डार सकेन युगांतर राम सिया राम सिया राम जे जे राम ओ हर नर में बस तेरे घुराई हर नारी में सिया समाई राम सिया राम सिया राम जे जे राम ओ जब तक राम की तुष्टी रहेगी राम सिया राम जे जे राम एक रूप के दो है ना राम सिया राम जे जे राम सिया राम सिया राम जे जे राम निट्य कर जोड कर सदा कर परना लश्मीन आरायन भूड काम सिया राम जे जे राम आज अनन्त अलोकिक नम सुगधाम यशधाम गुरधाम जै राम राम सिया राम जे जे राम सिया राम सिया राम श्मास सिवास में अवी राम कहो जै जै जी जा राम जै सिया राम सिया राम ये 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